हम पूरे परदेश में सभी किसानों को उनके जीवन में जो परिवर्ट लाने की उम्मीद हम देखना चाहते हैं किसानों के जीवन में किसानों के परिवार में किसानों के भविश के लिए हम लोग क्या कर सकते हैं 70 साल बाद आज भी सरकारे आई और चली गई लेकिन इस देश में सबसे मेहनती सबसे मांदार लेकिन दुर्भागिवस सबसे वंचित कोई वर्ग है तो वो किसान वर्ग है इस देश में दोती हाई जनता जमीन पर काम करती है धर्दी का सीना चीर कर रानाज पैदा करती है 130 करोड़ों का पेट पालते हैं उस किसान को जो मान समान साहिता सयोग मदद मिलनी चाहिए उसके बच्चों को जो भविश मिलना चाहिए वो मिल नहीं रहा और मैं सवाल पूछना चाहता हूँ उन लोगों से दिल्ली में 8 साल से सरकार में बैठे यह वह भास्पा के साती हैं जो चुना पचार में बोलते थे कि हम किसान की आमनी दुगनी कड़ेंगे बोलो कहा कि निगा बीजयंपी ने हमने तो नहीं का आपको वादा करने के लिए लेकिन बीजयपी के साहती हो ने कहा आप वोट दो हम किसान की आमनी जोगनी हो रही है तो खाद की कीमत पेट्रोल की डीजल की बीच की यूरिया की बिज़ी की ये सारी कीमते आस्मान छू रही हैं कोई भला आदमी केंड की सरकार का आकर ये बोलने को तयार नहीं है कि ये महंगाई कम करने की कोशिश भी करेंगे आप उनसे पूछो गैस का सिल दो तीन बीगे में खीदी करते उस पर क्या बशता होगा क्या पालता होगा क्या बचाता होगा ये सवाल पूछो तो टेन की सरकार के लोगवीज़ेपे के साथ ही बोलते हैं हिंदुस्तान पाकिस्तान मुसल्मान हिंदू मंदिर मस्जिद किसी चर्चा में लोगों को कर सकते हो तो किसान पे जो प्रहारा आपने किया था ये तीन जो काले कानून बनाए थे अपनी जिद्व मनाए थे और एक साल तक किसानों ने देश की राजधानी में धरने दिये प्रदर्शन किया चक्का जाम किया तो एक साल के बाद जब चुनाम आने वाले थे तो हाथ जोड़के बोला ये तीनों कानून वापिस ले रहे हैं अब मैं जिसे पूसना चाहता हूँ कि किसके कहने पे तो आपने कानून बनाय थे और किसके कहने पे आपने वापिस ले लिए सेंख़ो किसानों की जान चली गई इस देश में किसान को जो हक और अदिकार मिलना चाहिए किसान के नमबर राजनीद सब करते हैं किसान के नारे सब देते हैं लेकिन सही माइने में किसान उसके परिवार को भला और भविश अगर बेदर करना कोई चाहता है उन लोगों के पैचान आपको करनी पड़ेगी मैं किसान परिवार में पैदा हुआ और मैं से बोलता हूँ कि मेरा जर्म गाव में नहीं हुआ मेरे पता जी एर फोर्स में थे तो जहांजा एर फोर्स का स्टेशन था माहा हमारे पोस्टिंग होती थी लेकिन जो किसान के दर्द को नहीं समझ सकता जो किसान के मुश्कुल को नहीं समझ सकता वो सरफ भाशन दे सकता है और मैं ये बात बार बार बोलता हूँ जब तक किसानों के बच्चे गरीब के बच्चे उन कुर्शे उपर नहीं बैठ जाएंगे जहां से इस देश के पर प्रदेश का कणार नहीं हो सकता जिसको पता होगा कि मुझे बैंक से गर 50 रुपे का लोन लेना है उसके सांगे चपल घिजाती है जूति घिजाती है बैंक के चकर काटते काटते हैं दो बार क्लर्क मिलेगा बोले का टेस्ट करके लाओ नोटराइस करके लाओ ये प्रमानप तो दस क्रोड का चेक उसी घर पहुंचाता है बैंक बेनेजर लिके जाए तो इस में फिलाल इतना है सचिन पाइलेट इस समय असंभूदित कर रहा है वालिंदू जी राकेश मोडिया जी मनीश यादव साहब सुभाष मील जो खंडेला से आए हैं मंच पर उपस्तित सभी न बच्चो मैं सबसे पहले आप सभी लोगों का धन्यवाद करना चाहता हूं कि आपने आज हम सब के कर दो तिन दिनों से इसी प्रकार के किसांध सम संगटित और आगे बढ़ने के रास्ति के तरफ उनको उनसे बातें की उनकी बात को सुना अपनी बात को रखा शेखावटी की इस दर्ती पर बीरों की जमीन है एतिहासी की मिट्टी है और यहां पर जब जब मुझे आने का मौका मिला है आप सबने अपार्स नहीं और प्रे देश में सबी किसानों को उनके जीवन में जो परिवर्त लाने की उम्मीद हम देखना चाहते हैं किसानों के जीवन में किसानों के परिवार में किसानों के भविश के लिए हम लोग क्या कर सकते हैं 75 साल बाद आज भी सरकारे आएं और चली गई लेकिन इस देश में सबसे मेहनती सबसे मांदार लेकिन दुर्भा के पर सबसे वंचित कोई वर्ग है तो वो किसान वर्ग है इस देश में दो तिहाई जन्ता जमीन पर काम करती है धर्ती का चीना चीर का रनाज पैदा करती है 130 करों लोगों का पेट पालते हैं उस किसान को जो मान सम्मान साहिता सयोग मदद मिलनी चाहिए उसके बच्चों को जो भविश मिलना चाहिए वो मिल नहीं रहा और मैं सवाल पूछना चाहता हूँ उन लोगों से दिल्ली में आठ सासे सरकार में बैठे हैं ये वो भाजबा क साथी हैं जो चुनाब पचार में बोलते थे कि हम किसान की आमनी दुगनी कर देंगे बोलो कहा कि निगाब बीज़ेपी ने हमने तो नहीं का आपको वादा करने के लिए लेकिन बीज़ेपी के साथियों ने कहा आप वोड़ दो हम किसान की आमनी दुगनी कर देंगे कि और सारी पूछान बेठे हैं मैं आप से पूछना चाहता हूं किसी की अंद्री दुगनी हो इक सदो कि अगर कुछ दुगनी चौगनी हो रही है तो खाद की कीमत पेट्रॉल की डीजल की बीच की यूरिया की बिजली की ये सारी किमत आसमान चुछ रही हैं कोई भला आदम केन की सरकार का करें बोलने को तयार नहीं है कि महंगाई कम करने की कोशिश भी करेंगे आप उनसे पूछो गैस का सिलिंडर 12 रुपे का क्यूं भिकरा है तो कहते हिंदुस्तान और पाकिस्तान आप पूछो किसान आज भुकमरी के गार बखड़ा है जो दो तीन बीगे में ख हुए पाकिस्तान मुसल्मान इंदू, मंदिर, मस्जिद इसी चर्चा में लोगों को समेटना चाते हैं लेकिन मैं चाहता हूँ हम सब चाहते हैं किसान को एक ऐसी रूपरेखा देनी जरूरी है किसान को मदद अगर आप नहीं कर सकते हो तो किसान पे जो प्रहारा आपने किया था ये तीन जो काले कानून बनाए थे अपनी जिद्व मनाए थे और एक साल तक किसानों ने देश की राजधानी में भरने दिये परदेशन किया, चक्का जाम किया तो एक साल के बाद जब चुनाम आने वाले थे तो हाथ चोड़के बोला, ये तीनों कानून वापिस ले रहे हैं अब मैं इसे पूसना चाहता हूँ कि किसके कहने पे तो अपने कानून बनाए थे और किसके कहने पे अपने वापिस ले लिए सेंकडों किसानों की जान चली गई इस देश में किसान को जो हक और अधिकार मिलना चाहिए किसान के नम राजनी सब करते हैं किसान के नारे सब देते हैं लेकिन सही माइने में किसान उसके परिवार को भला और भविश अगर बेदर करना कोई चाहता है उन लोगों के पैचान आपको करनी पड़ेगी मैं एक किसान परिवार में पैदा हुआ और मैं इसले बोलता हूँ कि मेरा जर्म गाउ में नहीं हुआ मेरे पता जी एर फोर्स में थे तो जहांचा एर फोर्स का स्टेशन था माहा हमारे पोस्टिंग होती थी लेकिन जो किसान के दर्द को नहीं समझ सकता जो किसान के मुश्कुल को नहीं समझ सकता वो सरफ भाशन दे सकता है और मैं ये बात बार बार बोलता हूँ जब तक किसानों के बच्चे गरीब के बच्चे उन कुर्शों पर नहीं बैठ जाएंगे जहांसे इस देश की प्रदेश की नीतिया लाग होती है तब तक वेस्का कल्णा प्रदेश का कलना नहीं हो सकता? जिसको पता होगा कि मुझे बैंक से जबर 50,000 रुपे का लोन लेना है उस किसान की चब्पल घिज जाती है जूती घिज जाती है बैंक के चक्र काटते है देश के अस्था के अंदर और कोई धन्ना सेट मोटा सामी को उद्योग पती बैंक मेनेजर को फोन कर दे तो दस क्रोड का चेक उसे घर पहुंचाता है बैंक बैंक बैंगे लिके जाए तो इस प्लेटिन में फिलाल इतना है सचिन पाइलेट इस समय असंबूदित कर रहे हैं बालिंदू जी, राकेश मोरदिया जी, मनीश यादव साहब, सुभाश मील जो खंडेला से आए हैं, मंचपर उपस्तित, सभी नितागन और इस किसान सम्मिलन में मौजूद मेरे किसान भाईयों, माताओं, भेनों, बुजुर्गों, नौजवान दोस्तों, प्यारे बच् कि आपने आज हम सब के निमंदरन को सुभीकार किया और इस किसान सम्मिलन में आप यहां सम्मिलित हुए हैं, पिछले दो-तिन दिनों से इसी प्रकार के किसान सम्मिलन हम लोगों ने पहले नागोर में किये, और कल मैं हनवानगर जिले में था, पीली बिन्ना में, बहाँ पर भी हमने किसानों को एकत्रित संगटित और आगे बढ़ने के रास्ति के तरफ उनको उनसे बातें की उनकी बात को सुना अपनी बात को रखा शेखावटी की इस दर्ती पर बीरों की जमीन है एतिहासी की मिट्टी है और यहां पर जब जब मुझे आने का मौका मिला है किसानों को उनके जीवन में जो परिवर्त लाने की उमीद हम देखना चाहते हैं किसानों के जीवन में किसानों के परिवार में किसानों के भविश के लिए हम लोग क्या कर सकते हैं 75 साल बाद आज भी सरकारे आई और चली गई लेकिन इस देश में सबसे मेहनती सबसे लेकिन दुर्भागिवस्ट सबसे वंचित कोई वर्ग है तो वह किसान वर्ग है इस देश में दोती हाई जन्नता जमीन पर काम करती है धर्ती का सीना चीर का रहनाज पैदा करती है एक सो तीस करड़ लोगों का पेट पालते हैं उस किसान को जो मान समान साहिता सयोग मदद मिलनी चाहिए उसके बच्चों को जो भविश मिलना चाहिए वो मिल नहीं रहा और मैं सवाल पूछना चाहता हूँ उन लोगों से जो दिल्ली में आठ साल से सरकार में बैठे हैं ये वो भाजबा के साथी हैं जो चुना पचार मे बोस्जों ने बोलते थे कि हम किसान की आमनी डुगनी कर देंगे उफ्ट दो हम किसान की आमनी दूगनी कर देंगे कि सारी किसान बैठे हैं मैं आप से पूछना चाहता हूं किसी की आंदनी दुगनी होई किसानों की अगर कुछ दुगनी चौगनी हो रही है तो खाद की कीमत पेट्रोल की डीजल की बीच की यूरिया की बिजली की ये सारी कीमते आस्मान छू रही है कोई भला आदमी केंद की सरकार का आकर ये बोलने को तयार नहीं है कें महंगाई कम करने की कोशिश भी करेंगे आप उनसे पूछो गैस का सिलिंडर 12 रुपे का क्यूं बिकरा है तो कहते हिंदुस्तान और पाकिस्तान आप पूछो किसान आज भुकमरी के गार बखड़ा है जो दो तीन बीगे में खेदी करते हैं उसमें क्या बशता होगा क्या पालता होगा क्या बचाता होगा ये सवाल पूछो तो केन की सरकार के लोग बीजेपी के साथी बोलते हैं हिंदुस्तान पकिस्तान मुसल्मान हिंदू मंदिर मस्जिद इसी चर्चा में लोगों को समेटना चाहते हैं लेकिन मैं चाहता हूं हम सब चाहते हैं किसान को एक ऐसी रूप रेखा देनी जरूरी है किसान को मदद अगर आप नहीं कर सकते हो तो किसान पे जो प्रहार आपने किया था ये तीन जो काले कानून बनाए थे अपनी जिद्म मनाए थे और एक साल तक किसानों ने देश की राजधानी में धरने दिये परदर्शन किया, चक्का जाम किया तो एक साल के बाद जब चुनाम आने वाले थे तो हाथ जोड़के बोला, ये तीनों कानून वापिस ले रहे है अब मैं इसे पूछना चाहता हूँ कि किसके कहने पे तो अपने कानून बनाए थे और किसके कहने पे अपने वापिस ले लिए सेंकडों किसानों की जान चली गई इस देश में किसान को जो हक और अधिकार मिलना चाहिए किसान के नमबर राजनीद सब करते हैं किसान के नारे सब देते हैं लेकिन सही माइने में किसान उसके परिवार को भला और भविश अगर बेदर करना कोई चाहता है उन लोगों के पैचान आपको करनी पड़ेगी मैं किसान परिवार में पैदा हुआ और मैं से बोलता हूँ कि मेरा जर्म गाव में नहीं हुआ मेरे पता जी एर फोर्स में थे तो जहां जहां एर फोर्स का स्टेशन था महां हमारे पोस्टिंग होती थी लेकिन जो किसान के दर्द को नहीं समझ सकता जो किसान के मुश्कुल को नहीं समझ सकता वो सरफ भाशन दे सकता है और मैं यह बात बार बार बोलता हूँ जब तक किसानों के बच्चे गरीब के बच्चे उन कुड़्शों पर नहीं बैठ जाएंगे जहां से इस देश की प्रदेश की नीटिया लाग होती है तब तक डेश का कल्णान प्रदेश का कल्णान नहीं हो सकता है जिसको पता होगा कि मुझे बैंक से घर 50,000 रुपे का लोन लेना है उसके सान की चपल घिज जाती है जूती घिज जाती है बैंक के चक्र काटते काटते हैं दो बार क्लर्क मिलेगा बोलेगा टेस्ट करके लाओ नोटराइज करके लाओ ये प्रमान पत्र दो क्या गिर्वी रखोगे दस चक्र काटेगा फिर किसी दलाल को दो पांच जाव रुपे पकड़ाएगा तब जाके उसको मिलेंके पचाहईजार रुपे यह अखीकत मनिये देश की विज समय असंबूदित कर रहे हैं वालिंदू जी राकेश मोडिया जी मनीश यादव साब सुभाश मील जो खंडेला से आए हैं मंच पर उपस्तित सभी नितागन और इसके सांट सम्मिलन में मौजूद मेरे किसान भाईयों माताओं भेनों बुज़ूर्गों नौजवान दोस दो प्यारे बच्चों मैं सबसे पहले आप सभी लोगों का धन्यवाद करना चाहता हूं कि आपने आज हम सब के निमंद्रन को सुभिकार किया और इसके सांट सम्मिलन में आप यहां सम्मिलित हुए हैं पिछले दो-तिन दिनों से इसी प्रकार के किसान सम्मिलन हम लोगों ने पहले नागोर में किये और कल मैं हनुआन गड़ जिले में था पीली बिन्ना में बहां पर भी हमने किसानों को एकत्रित संगटित और आगे बढ़ने के रास्ति के तरफ उनको उनसे बातें की उनकी बात को सुना अपनी बात को रखा शेखावटी की इस दर्ती पर वीरों की जमीन है एतिहासी की मिट्टी है और यहां पर जब जब मुझे आने का मौका मिला है आप सबने अपार्स नहीं और प्रेम दिया है मैं आप सब का कायल रहूंगा लेकिन आज इस मुद्टे को लेक आते हैं किसानों के जीवन में किसानों के परिवार में किसानों के भविश्च के लिए हम लोग क्या कर सकते हैं 75 साल बाद आज भी सरकारे आई और चली गए लेकिन इस देश में सबसे मेहनती सबसे मांदार लेकिन दुर्भागवश्च सबसे वंचित कोई वर्ग है तो व तिहाई जन्ता जमीन पर काम करती है धर्टी का चीना चीर का रानाज पैदा करती है एक सो तीस करोडों का पेट पालते हैं उस किसान को जो मान सम्मान साहता सयोग मदद मिलनी चाहिए उसके बच्चों को जो भविश मिलना चाहिए वो मिल नहीं रहा और मैं सवाल पूछना चाहता हूँ उन लोगों से जो दिल्ली में आठ साल से सरकार में बैठे हैं ये वो भाजबा के साथी हैं जो चुना पचार में बोलते थे कि हम किसान की आमनी दुगनी कर देंगे बोलो कहा की निगा बीजेपी ने हमने तो नहीं कहा आपको वादा करने के लिए लेकिन बीजेपी के साथियों ने कहा आप वोट दो हम किसान की आमनी दुगनी कर देंगे कि सारी किसान बैठे हैं मैं आप से पूछना चाहता हूं किसी की अंधनी-दुगनी होई-किसानों की अगर कुछ दुगनी-जोगनी हो रही है तो खाद की कीमत पेटरोल की डीजल की बीच की यूरिया की बिजली की ये सारी किमतें आस्मान छु़ रही हैं कोई भला आदमी क किन की सरकार का करें बोलने को तयार नहीं है कि महंगाई कम करने की कोशिश भी करेंगे आप उनसे पूछो गैस का सिलिंडर 12 रुपे का क्यूं भिक रहा है तो कहते हिंदुस्तान और पाकिस्तान आप पूछो किसान आज भुकमरी के कहार बखडा है जो दो तीन भीगे में ख बुसलमान, हिंदु, मंदिर, मस्जिद इसी चर्चा में लोगों को समिटना चाहते हैं लेकिन नहीं चाहता हूँ हम सब चाहते हैं किसान को एक ऐसी रूप रेखा देनी जरूरी है किसान को मदद अगर आप नहीं कर सकते हो तो किसान पे जो परहारा आप ने किया था ये तीन जो काले कानून बनाए थे अपनी जिद्म मनाए थे और एक साल तक किसानों ने देश की राजधानी में धरनें दिये परदर्शन किया चक्का जाम किया तो एक साल के बाद जब चुनाम आने वाले थे तो हाथ जोड़ के बोला ये तीनों कानून वापिस ले रहे हैं कि हम मैं इसे पूछान चाहता हूं कि किसके कहने पे अपने कानून बनाए थे और किसके कहने हैं आपने वापिस ले लिये को सेह उक्षान की जान चली गई कि इस देश में किसान को हक और अधिकार मिलना चाहिए कि किसान के नमबर राजनी सब करते हैं किसान के नारे सब देते हैं लेकिन सही माइने में किसान उसके परिवार को भला और भविश्य अगर बेदर करना कोई चाहता है उन लोगों के पैचान आपको करनी पड़ेगी मैं किसान परिवार में पैदा हुआ और मैं से बोलता हूं कि मेरा जन्म गाओं में नहीं हुआ मेरे पता जी एरफोर्स में थे तो जहां जा एरफोर्स का स्टेशन था महां हमारे पोस्टिंग होती थी लेकिन जो किसान के दर्द को नहीं समझ सकता जो किसान की मुश्कुल को नहीं समझ सकता वो सरफ भाशन दे सकता है और मैं ये बात बार बार बोलता हूं जब तक किसानों के बच्चे गरीब के बच्चे उन कुर्षे उपर नहीं बैठ जाएंगे जहां से इस देश की परदेश की नीतिया लाग होती है तब तक देश का कल्णान परदेश का कल्णान नहीं हो सकता जिसको पता होगा कि मुझे बैंक से गर 50,000 रुपे का लोन लेना है उसके सान की चपल घिज जाती है जूती घिज जाती है बैंक के चकर काटते काटते हैं दो बार क्लर्क मिलेगा बोलेगा टेस करके लाओ नोटराइस करके लाओ ये प्रमान पत्र दो क्या गिर्वी पांच जार रुपे पकड़ाएगा तब जाके उसको मिलेंके पचाहई जारुपे ये अखिकत मनिये देश की विजस्था के अंदर और को धन्ना सेट मोटा सामी को उत्योग पती बैंक मेनेजर को फोन कर दे तो दस क्रोड का चेक उसी घर पहुंचाता है बैंक मेनेजर ल और इस किसान सम्मिलन में मौजूद मेरे किसान भाईयों माताओं भेनों बुजर्गों नौजवान दोस्तों प्यारे बच्चों मैं सबसे पहले आप सबी लोगों का धन्यवाद करना चाहता हूं कि आपने आज हम सब के निमंदरन को सुविकार किया और इस किसान सम्मिलन में आप यहां सम्मेलित हुए हैं पिशले दो तिन दिनों से इसी प्रकार के किसान सम्मेलन हम लोगों ने पहले नागौर में किये और कल में हनवानगर जिले में था पीली बिंगा में बहाँ पर भी हमने किसानों को एकत्रित संगटित और आगे बढ़ने के रास्ति के तरफ उनको उनसे बाते की उनकी बात को सुना अपनी बात को रखा शेखावटी की इस दर्ती पर बीरों की जमीन है एतिहासी की मिट्टी है और यहां पर जब जब मुझे आने का मौका मिला है आप सबने अपार्स नहीं और प्रेम दिया है मैं आप सब का कायल रहूंगा लेकिन आज इस मुझे को लेकर हम पूरे परदेश में सबी किसानों को उनके जीवन में जो परिवर्त लाने की उम्मीद हम देखना चाहते हैं किसानों के जीवन में किसानों के परिवार में किसानों के भविश्च के लिए हम लोग क्या कर सकते हैं 75 साल बाद आज भी सरकारे आई और चली गई लेकिन इस देश में सबसे मेहनती सबसे मांदार लेकिन दुर्भा के वर्ष सबसे वंचित कोई वर्ग है तो वह किसान वर्ग है इस देश में दो तिहाई जनता जमिंग पर काम करती है धती का सीना चीर का रनाज पैदा करती है 130 करों लोगों का पेट पालते हैं उस किसान को जो मान समान सायता सयोग मदद मिलनी चाहिए उसके बच्चों को जो भविश मिलना चाहिए वो मिल नहीं रहा और मैं सवाल पूछना चाहता हूँ उन लोगों से जो दिल्ली में 8 साल से सरकार में बैठे हैं यह वो भाजबा के साथी हैं जो चुनाप प्रचार में बोलते थे कि हम किसान की आमनी दुगनी कर देंगे बोलो कहा कि निगा बीजेपी ने हमने तो नहीं कहा आपको वादा करने के लिए लेकिन बीजेपी के साथियों ने कहा आप वोट दो हम किसान कि आमने दुगनी कर देंगे सारे किसान बैठे हैं मैं आपसे पूछना चाहता हूँ किसी की आमने दुगनी होई किसानों की अगर कुछ दुगनी चौगनी हो रही है तो खाद की कीमत पेट्रोल की, डीजल की बीज की, यूरिया की, बिजली की ये सारी किमते आस्मान छू रही हैं कोई भला आदमी केंद की सरकार का आकर ये बोलने को तयार नहीं है कि ये महंगाई कम करने की कोशिश भी करेंगे आप उनसे पूछो गैस का सिलंडर 12 रुपे का क्यों भिक रहा है तो कहते हिंदुस्तान और पाकिस्तान आप पूछो किसान आज भुकमरी के एक आर बखड़ा है जो दो तीन भीगे में खेदी करते हैं उस पे क्या बचता होगा क्या पालता होगा क्या बचाता होगा ये सवाल पूछो तो केन की सरकार के लोग बीजेपी के साथी बोलते हैं एक पाकिस्तान मुसल्मान हिंडू मंदिर मस्जित एसी चर्चा में लोगों को समेटने चाहते लेकिन मैं चाहता है हम सब चाहते हैं कि astag को ए एक ऐसी रूप्रेखादेनी जुरूबी और को मदद अगर आप नहीं कर सकते हो किसान पे जुब्रहारा आप ने था ये तीन जो काले कानौन बनाए थे अपनी जिद्व मनाए थे और एक साल तक किसानों और देश की राज़ानी में धरनें दिए पज़्शन किया चक्कहयान किया तो एक साल के बाद जब चुनाम आने वाले थे तो हाथ चोड़के बोला यह तीनों कानून वापिस ले रहे हैं मैं से बूंसा चाहता हूं कि किस के कहने पे तो आपने कानून बनाए थे और किस के के हैं आपने वापिस ले लिए سैंक डोड गशानों की जान चली गई हुआ कि इस देश में खिसान को जो हक और अधिकार मिलना चाहिए इस किसान के नारीं सब देतेों लिकिन सही माइंने में किसान उसके परिवार को भला और भाविश अगर बेड़ करना कोई चाहता है ति उन लोगों के पैचान आपको करनी पड़ेगे मैं किसान परिवार में पैदा हुआ और मैसे बोलता हूं कि मेरा जर्म गाव में नहीं हुआ मेरे पता जी एर फोर्स में थे तो जहां जा एर फोर्स का स्टेशन था महां हमारे पोस्टिंग होती थी लेकिन जो किसान के दर्द को नहीं समझ सकता जो किसान की मुश्कुल को नहीं समझ सकता वो सरफ भाशन दे सकता है और मैं यह बात बार बार बोलता हूं तब तक किसानों के बच्चे गरीब के बच्चे उन कुर्शे पर नहीं बैठ जाएंगे जहां से बेश की परदेश की प्रदेश का कलना नहीं हो सकता जिसको पता होगा कि मुझे बैंक से गर 50,000 रुपे का लोन लेना है उसके सान की चपल गिस जाती है जूती घिस जाती है बैंक के चक्र काटते का नहीं दो बार क्लरक मिलेगा बोलेगा टेस्ट करके लाओ नोटराइस करके लाओ ये प्रमान पत्र दो क्या गिर्वी रखोगे दस चक्र काटेगा फिर किसी दलाल को दो पांच जारुपे पकड़ाएगा तब जाके उसको मिले के पचाईजार रुपे ये अखीकत मनिये देश की विएस्था के अंदर और और धन्ना सेट मोटा सामी को उद्योग पती बैंक मेनेजर क प्रफोन कर दे तो दस क्रोड का चेक उसी घर पहुंचाता है बैंक मेनेजर लिके जाएगा तो इस में फिलाल इतना ही है सचीन पाइलेट इस समय असंबूदित कर रहा है वालिंदू जी राकेश मोडिया जी मनीश यादव साहब सुभाश मील जो खंडेला से आये हैं सबसे पहले आप सभी लोगों का धन्यवाद करना चाहता हूं कि आपने आज हम सब के निमंद्रन को सुभीकार किया और इस किसान समयलन में आप यहां समलित हुए हैं पिछले दो-तिन दिनों से इसी प्रकार के किसान समयलन हम लोगों ने पहले नागौर में किये और कल मैं हनवानगर जिले में था पीरी बिन्गा में बहां पर भी हमने किसानों को एकत्रित संगटित और आगे बढ़ने के रास्ति के तरफ उनको उनसे बातें की उनकी बात क तो सुना अपनी बात को रखा शेखावटी की इस दर्ती पर बीरों की जमीन है एतिहासी की मिट्टी है और यहां पर जब जब मुझे आने का मौका मिला है आप सबने अपार्स ने और प्रेम दिया है मैं आप सब का कायल रहूंगा लेकिन आज इस मुद्टे को लेकर हम प ही किसानों के जीवन में किसानों के परिवार में किसानों के भविष्ख के लिए हम लोग क्या करसकते Х09 75 साल बाद आज भी सरकारे आएं और चली गई लेकिन इस देश में सबसे मेहनती, सबसे मांदार, लेकिन दुर्भागी वर्ष सबसे वंचित कोई वर्ग है, तो वो किसान वर्ग है इस देश में दो त्याई जन्ता जमीन पर काम करती है धर्ती का छीना चीर का रहनाज पैदा करती है 130 करों लोगों का पेट पालते है उस किसान को जो मान सम्मान साहिता स्योग मदद मिलनी चाहिए उसके बच्चों को जो भविश मिलना चाहिए वो मिल नहीं रहा और मैं सवाल पूछना चाहता हूँ उन लोगों से जो दिल्ली में 8 साल से सरकार में बैठे हैं ये वो भाजबा के साती हैं जो चुनाब पचार में बोलते थे कि हम किसान की आमनी दुगनी कर देंगे बोलो कहा की निगाब बीजेपी ने हमने तो नहीं कहा आपको वादा करने के लिए लेकिन बीजेपी के सातियों ने कहा आप वोट दो हम किसान की आमने दुगनी कर देंगे सारी किसान बैठे हैं मैं आप से पूछना चाहता हूं किसी की आमने दुगनी होई किसानों की अगर कुछ दुगनी चौगनी हो रही है तो खाद की कीमत पेट्रोल की डीजल की बीच की यूरिया की बिजली की ये सारी कीमते आस्मान चू रही हैं कोई भला आदमी केंद की सरकार काकर ये बोलने को तयार नहीं है कि ये महंगाई कम करने की कोशिश भी करेंगे आप उनसे पूछो गैस का सिलंडर 12 रुपे का क्यों पिक रहा है तो कहते हिंदुस्तान और पाकिस्तान आप पूछो किसान आज भुकमरी के कहार बखड़ा है जो दो तीन बीगे में खेदी करते हैं उसमें क्या बचता होगा क्या बचाता होगा ये सवाल पूछो तो केन की सरकार के लोग बीज़ेपे के साथी बोलते हैं हिंदुस्तान पाकिस्तान मुसल्मान हिंदू मंदिर मस्जिद इसी चर्चा में लोगों को समेटना चाहते हैं लेकिन मैं चाहता हूं हम सब चाहते हैं किसान को एक ऐसी रूप रेखा देनी जरूरी है किसान को मदद अगर आप नहीं कर सकते हो तो किसान पर जो प्रहारा आपने किया था ये तीन जो काले कानून बनाए थे अपनी जिद्व मनाए थे और एक साल तक किसानों ने देश के राजधानी में धरने दिये पदर्शन किया चक्का जाम किया तो एक साल के बाद जब चुनाम आने वाले थे तो हाथ जोड़के बोला हम ये तीनों कानून वापिस ले रहे हैं अब मैं जिसे पूसना चाहता हूं कि किस के के कहने पे तो आपने कानून बनाए थे और किस के कहने पे आपने वापिस ले लिए सेंख़ों किसानों की जान चली गई इस देश में किसान को जो हक और अधिकार मिलना चाहिए किसान के नमबर राजनीद सब करते हैं किसान के नारे सब देते हैं लेकिन सही माइने में किसान उसके परिवार को भला और भविश्च अगर बैदर करना कोई चाहता है उन लोगों के पैचान आपको करनी पड़ेगी मैं किसान परिवार में पैदा हुआ और मैं से बोलता हूं कि मेरा ज़र्म गाव में नहीं हुआ मेरे पता जी एरफोर्स में थे तो जहां जा है एरफोर्स का स्टेशन ता माहा हमारे पोस्ट ने होती थी लेकिन जो किसान के दर्द को नहीं समझ सकता जो किसान की मुश्कुल को नहीं समझ सकता वो सरफ भाज़न दे सकता है और मैं ये बात बार बार बोलता हूँ जब तक किसानों के बच्चे गरीब के बच्चे उन कुर्शें पर नहीं बैठ जाएंगे जाहां से इस देश की पर अलान प्रदिश का करना नहीं हो सकता जिसको पता होगा कि मुझे बैंक से गए 50 जार रुपे का लोन लेना है उसके सान की चपल गिज जाती है जूती कि जाती है बैंक के चक्कर काटते काट तो बार क्लर्क मिलेगा बोलेगा टेस्ट करके लाओ नोटराइस करके लाओ ये प जनना से मोटा सामी कोई उद्योग पती बैंक मेनेजर को फोन कर दे तो दस क्रोड का चेक उसी घर पहुंचाता है बैंक मेनेजर लिके जाए तो इस में फिलाल इतना है सचिन पाइलेट इस समय असंभूदित कर रहे हैं वालिंदू जी राकेश मोर्दिया जी मनीश याद दोस्तों प्यारे बच्चों मैं सबसे पहले आप सभी लोगों का धन्यवाद करना चाहता हूं कि आपने आज हम सब के निमंदरन को सुविकार किया और इस किसान समयलन में आप यहां समयलित हुए हैं पिछले दो-तिन दिनों से इसी प्रकार के किसान समयलन हम लोगों ने पहले नागौर में किये और कल मैं हनवानगर जिले में था पीली बिंगा में बहां पर भी हमने किसानों को एकत्रित संगटित और आगे बढ़ने के रास्ति के तरफ उनको उनसे बातें की उनकी बात को सुना अपनी बात को रखा शेखावटी की इस दर्ती पर बीरों की जमीन है एतिहासी की मिट्टी है और यहां पर जब जब मुझे आने का मौका मिला है आप सबने अपार्स ने और प्रेम दिया है मैं आप सब का कायल रहूंगा लेकिन आज इस मुद्टे को लेकर हम पूरे परदेश में सबी किसानों को उनके जीवन में जो परिवर्त लाने की उम्मीद हम देखना चाहते हैं किसानों के जीवन में किसानों के परिवार में किसानों के भविश्च के लिए हम लोग क्या कर सकते हैं 75 साल बाद आज भी सरकार हैं और चली गई लेकिन इस देश में सबसे मेहनती, सबसे मांदार, लेकिन दुर्भा के वर्ष सबसे वंचित कोई वर्ग है, तो वो किसान वर्ग है इस देश में दो तिहाई जन्ता जमीन पर काम करती है धर्टी का सीना चीर का रहनाज पैदा करती है 130 करों लोगों का पेट बालते है उस किसान को जो मान समान साहिता सयोग मिलनी चाहिए उसके बच्चों को जो भविश मिलना चाहिए वो मिल नहीं रहा और मैं सवाल पूछना चाहता हूँ उन लोगों से जो दिल्ली में आठ साल से सरकार में बैठे है ये वो भाजबा के साथी हैं जो चुनाब पचार में बोलते थे कि हम किसान की आमनी दुगनी कर देंगे बोलो कहा कि निगा बीजेपी ने हमने तो नहीं कि आपको वादा करने के लिए लेकिन बीजेपी के साथियों ने कहा आप वोट दो हम किसान की आमनी दुगनी कर देंगे सारी किसान बैठे हैं मैं आप से पूछना चाहता हूँ किसी की आमनी दुगनी होई किसानों की अगर कुछ दुगनी चौगनी हो रही है तो खाद की कीमत पेट्रोल की, डीजल की, बीज की, यूरिया की, बिजली की ये सारी किमते आस्वान चू रही है कोई भला आदमी केन की सरकार का कर ये बोलने को तयार नहीं है कि ये महंगाई कम करने की कोशिश भी करेंगे आप उनसे पूछो गैस का सिलिंडर बारा सुरुपे का क्यूं बिक रहा है तो कहते हिंदुस्तान और पाकिस्तान आप पूछो किसान आज भुकमरी के एक आर बखड़ा है जो दो-तीन बीगे में खेदी करते हैं उसमें क्या बचता होगा, क्या पालता होगा प्याख बचाता होगा यह सवाल पूछो तो केन के सरकार के लोग बीजेपे के साथी बोलते हैं हिंदुस्तान, पाकिस्तान, मुसल्मान, हिंदू, मंदिर, मस्जिद इसी चर्चा में लोगों को समेटना चाहते हैं किसान को एक ऐसी रूप रेखा देनी जरूरी है किसान को मदद अगर आप नहीं कर सकते हो तो किसान पर जो प्रहारा आपने किया था यह तीन जो काले कानून बनाए थे अपनी जिद्व मनाए थे और एक साल तक किसानों ने देश के राजधानी में धरने दिये, पदर्शन किया, चक्का जाम किया तो एक साल के बाद जब चुनाम आने वाले थे तो हाथ जोड़ के बोला, यह तीनों कानून वापिस ले रहे हैं अब मैं इसे पूछना चाहता हूँ कि किसके कहने पे तो आपने कानून बनाए थे और किसके कहने पे आपने वापिस ले लिए सेंकड़ों किसानों की जान चली गई इस देश में किसान को जो हक और अधिकार मिलना चाहिए किसान के नमबर राजनी सब करते हैं किसान के नारे सब देते हैं लेकिन सही माइने में किसान उसके परिवार को भला और भविश अगर बैदर करना कोई चाहता है उन लोगों के पैचान आपको करनी पड़ेगी मैं किसान परिवार में पैदा हुआ और मैं से बोलता हूं कि मेरा जर्म गाउ में नहीं हुआ मेरे पता जी एरफोर्स में थे तो जहां जाए एरफोर्स का सेशन था महां हमारे पोस्टिंग होती थी लेकिन जो किसान के दर्द को नहीं समझ सकता जो किसान की मुश्कुल को नहीं समझ सकता वो सरफ भाशन दे सकता है और मैं यह बार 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 बोलता हूं जब तक किसानो पर नहीं बैठ जाएंगे चहां से इस देश की पर्देश की नीटे अलग होती है तब तक देश का कल्णान पर दूनान नहीं हो सकता जिसको पता होगा कि मुझे बैंक इसे गर 50 रुपे का लोन लेना है उसके सान की चपल कि जाती है जूती कि जाती है बैंक चक्र काटते काटते हैं दो बार क्लर्क मिलेगा बोलेगा टेस्ट करके लाओ नोटराइस करके लाओ ये प्रमान पत्र दो क्या गिर्वी रखोगे 10 चक्र काटेगा फिर किसी दलाल को दो पांच जार रुपे पकड़ाएगा तब जाके उसको मिलें के पचाहईजार रुपे ये अखिकत मनिये देश की विजस्था के अंदर और और धन्ना सेट मोटा सामी को उद्योग पती बैंक मेनेजर को फोन कर दे तो दस क्रोड का चेक उसी घर पहुंच जाता है बैंक नितागन और इस किसान सम्मिलन में मौजूद मेरे किसान भाईयों माताओं भेनों बुजर्गों नौजवान दोस्तों प्यारे बच्चों मैं सबसे पहले आप सबी लोगों का धन्यवाद करना चाहता हूं कि आपने आज हम सब के निमंदरन को सुविकार किया और इस किसा नागौर में किये और कल मैं हनवानगर जिले में था पीली बिन्ना में बहाँ पर भी हमने किसानों को एकत्रित संगटित और आगे बढ़ने के रास्ति के तरफ उनको उनसे बातें की उनकी बात को सुना अपनी बात को रखा शेखावटी की इस दर्ती पर बीरों की जमीन ह है एतिहासी की मिट्टी है और यहां पर जब जब मुझे आने का मौका मिला है आप सबने अपार्स नहीं और प्रेम दिया है मैं आप सबका कायल रहूंगा लेकिन आज इस मुद्टे को लेकर हम पूरे परदेश में सभी किसानों को उनके जीवन में जो परिवर्त लाने की उम्मीद हम देखना चाहते हैं किसानों के जीवन में किसानों के परिवार में किसानों के भविश्य के लिए हम लोग क्या कर सकते हैं 75 साल बाद आज भी सरकारे आई और चली गए लेकिन इस देश में सबसे मेहनती सबसे मांदार लेकिन दुर्भागिवस्ट सबसे वंचि कोई वर्ग है तो वो किसान वर्ग है इस देश में दो तीहाई जन्ता जमीन पर काम करती है धरती का छीना चीर का रहनाज पैदा करती है एक सो तीस करड़ों का पेट पालते हैं उस किसान को जो मान समान साहता सयोग मदद मिलनी चाहिए उसके बच्चों को जो भविश मिलना चाहिए वो मिल नहीं रहा और मैं सवाल पूछना चाहता हूँ उन लोगों से जो दिल्ली में आठ साल से सरकार में बैठे हैं ये वो भाजबा के साथ ही हैं जो चुनाब पचार में बोलते थे कि हम किसान की आमनी दुगनी कर देंगे बोलो कहा की ने का बीजेपी ने हमने त आता हूँ किसी की अंगनी दुगनी होई किसानों की अगर कुछ दुगनी चौगनी हो रही है तो खाद की कीमत पेट्रोल की डीजल की बीच की यूरिया की बिजली की ये सारी कीमते आस्मान चू रही हैं कोई भला आदमी केम की सरकार का आकर ये बोलने को तयार नहीं है के महंगाई कम करने की कोशिश भी करेंगे आप उनसे पूछो गैस का सिलिंडर 12 रुपे का क्यों बिक रहा है तो कहते हिंदुस्तान और पाकिस्तान आप पूछो किसान आज भुकमरी के कहार बखड़ा है जो दो तीन बीगे में खेदी करते हैं क्या बचता होगा क्या बचाता होगा यह सवाल पूछो तो केन की सरकार के लोग बीज़ेपे के साथ ही बोलते हैं हिंदुस्तान, पाकिस्तान, मुसल्मान, हिंदू, मंदिर, मस्जिद इसी चर्चा में लोगों को समेटना चाहते है किसान को एक ऐसी रूप रेखा देनी जरूरी है किसान को मदद अगर आप नहीं कर सकते हो तो किसान पर जो प्रहारा आपने किया था यह तीन जो काले कानून बनाए थे अपनी जिद्व मनाए थे और एक साल तक किसानों ने देश की राजधानी में धरने दिये परदर्शन किया, चक्का जाम किया तो एक साल के बाद जब चुनाम आने वाले थे तो हाथ जोड़के बोला, यह तीनों कानून वापिस ले रहे है अब मैं इसे पूछना चाहता हूँ कि किसके कहने पे तो आपने कानून बनाए थे और किसके कहने पे आपने वापिस ले लिए सेंकड़ो किसानों की जान चली गई इस देश में किसान को जो हक और अधिकार मिलना चाहिए किसान के नमबर राजनी सब करते है किसान के नारे सब देते है लेकिन सही माइने में किसान उसके परिवार को भला और भविश अगर बेदर करना कोई चाहता है उन लोगों के पैचान आपको करनी पड़ेगी मैं किसान परिवार में पैदा हुआ और मैं इसले बोलता हूँ कि मेरा जर्म गाउ में नहीं हुआ तो जहां-चायर फोर्स का सेशन था माहा हमारे पोस्टिंग होती थी लेकिन जो किसान के दर्द को नहीं समझ सकता जो किसान की मुश्क्रों नहीं समझ सकता वो kasihण दे सकता है और मैं ये बात बार बार बोलता हूं जब तक किसानों के बच्चे गरीब के बच्चे उन कुर्षे उपर नहीं बैठ जाएंगे जहां से इस देश की परदेश की नीतिया लाग होती है तब तक देश का कल्णान परदेश का कल्णान नहीं हो सकता जिसको पता होगा कि मुझे बैंक से गर 50,000 रुपे का लोन लेना है उस किसान की चपल कि जाती है जूती कि जाती है बैंक के चकर काटते का दो बार क्लर्क मिलेगा बोलेगा टेस करके लाओ नोटराइस करके लाओ ये प्रमान पत्र दो क्या गिर्वी रखोगे 10 चकर तब जाके उसको मिलें के 50,000 रुपे ये अखीकत मनिये देश की वहस्था के अंदर और को धन्ना से मोटा सामी को उद्योग पती बैंक मेनेजर को फोन कर दे तो दस क्रोड का चेक उसी घर पहुंचाता है बैंक मेनेजर लिके जाए तो इस बलेटिन में फिलाल इतना है केश मोरदिया जी, मनीश यादव साहब, सुभाश मील जो खंडेला से आये हैं, मंचपर उपस्तित, सभी नितागन और इस किसान सम्मिलन में मौजूद, मेरे किसान भाईयों, माताओं, भेनों, बुजुर्गों, नौजवान दोस्तों, प्यारे बच्चों, मैं सबसे पह पिछले दो-तिन दिनों से इसी प्रकार के किसान सम्मिलन हम लोगों ने पहले नागौर में किये, और कल मैं हनवानगर जिले में था, पीली बिंगा में, बहाँ पर भी हमने किसानों को एकत्रित, संगटित, और आगे बढ़ने के रास्ती के तरफ, उनको उनसे बातें की, उनकी बात को सुना, अपनी बात को रखा, शेखावटी की इस दर्ती पर बीरों की जमीन है, एतिहासी की मिट्टी है, और यहाँ पर जब-जब मुझे आने का मौका मिला है, आप सबने अपार्स ने और प्रेम दिया है, मैं आप सब का कायल रहूंगा, लेकिन आज इस मु इवरत अलाने की उम्मीद हम देखना चाहते हैं, किसानों के जीवन में, किसानों के परिवार में, किसानों के भविश्य के लिए हम लोग क्या कर सकते हैं, 75 साल बाद आज मी, सरकार आई और चली गई, लेकिन इस देश में सबसे महनती, सबसे मानदार, लेकिन वर्ग है तो वह किसान वर्ग है इस देश में दो टिहाई जन्ता जमीन पर काम करती है धर्टी का चीना चीर का रानाज पैदा करती है एक सो तीस करड़ों का पेट पालते हैं उस किसान को जो मान समान साहता सयूग मदद मिलनी चाहिए उसके बच्चों को जो भविश मिलना चाहिए वो मिल नहीं रहा है और मैं सवाल पूछना चाहता हूं उन लोगों से दिल्ली में आठ साल से सरकार में बैठे हैं ये वो भाजबा के साथ ही हैं जो चुनाव पचार में बोलते थे कि हम किसान की आमदनी दुगनी कर देंगे बोलो कहा कि निगा बीजेपी ने हमने तो नहीं का आपको वादा करन होई किसानों की अगर कुछ दुगनी जोगनी हो रही है तो खाद की कीमत पेट्रोल की डीजल की बीच की यूरिया की बिजली की ये सारी कीमतें आस्मान चु रही हैं कोई भला आदमी केम की सरकार का कर ये बोलनने को तयार नहीं है कि महंगाई कम करने की कोशिश भी आप उनसे पूछो गैस का सिलंडर 12 रुपे का क्यों भिक रहा है तो कहते हिंदुस्तान और पाकिस्तान आप पूछो किसान आज भुकमरी के कार बखड़ा है जो दो तीन भीगे में खेदी करते हैं उस पे क्या बसता होगा क्या पालता होगा क्या बचाता होगा यह सवाल प चाते हैं लेकिन मैं चाहता हूं हम सब चाते हैं किसान को एक ऐसी रूप रेखा देनी जरूरी है किसान को मदद अगर आप नहीं कर सकते हो तो किसान पर जो प्रहारा आपने किया था यह तीन जो काले कानू बनाए थे अपनी जिद्व मनाए थे और एक साल तक किसानों ने देश की राजधानी में धबनें दिये पदर्शन किया चक्का जाम किया तो एक साल के बाद जब चुनाम आने वाले थे तो हाथ जोड़के बोला ये तीनों कानून वापिस ले रहे हैं अब मैं इसे पूछना चाहता हूँ कि किसके कहने पर तो अपने कानून बनाए थे और किसके कहने पर आपने वापिस ले लिए तो सेंगरों किसानों की जान चली गई कि इस देश में किसान गोजो हक और अधिकार मिलना चाहिए किसान के नमर रा नीजसे सब करते कि Lesson के नारे सब परदेतें ने कि सही मायने में किसान उसके परिवार को भला और भबिश अगर बैतर खना कोई चाहता है उन लोगों के पैचान आपको करनी पड़ेगी मैं किसान परिवार में पैदा हुआ और मैंसे बोलता हूं कि मेरा जर्म गाव में नहीं हुआ मेरे पता जी एरफोर्स में थे तो जहां जाए एरफोर्स का स्टेशन था माहा हमारे पोस्टिंग होती थी लेकिन जो किसान के दर्द को नहीं समझ सकता जो किसान के मुश्कुल को नहीं समझ सकता वो सरफ बाशन दे सकता है और मैं यह बात बार बार बोलता हूं जब तक किसानों के बच्चे गरीब के बच्चे उन कुर्शे उपर नहीं बैठ जाएंगे जांसे इस बेश की क्षिक उसक्का जिसको पता होगा कि मुझे बैंक लिए का लोन लेना है उसके सान की छपल कि ज्यादी जूती इस जादी है बैंक के चक्र काटते काट दो बार क्लर्क मिलेगा बोलेगा टेस्ट करके लाओ नोटराइज करके लाओ ये प्रमान पत्र दो क्या गिर्वी रखोगे दस चक्र काटेगा फिर किसी दलाल को दो पांच जार रुपे पकड़ाएगा तब जाके उसको मिलें के पचाहई जार रुपे यह अखिकत बनी है तो दस क्रोड का चेक उसी घर पहुंचाता है बैंक बेनेजर लिके तो इस बलेटर में फिलाल इतना है है सचिन पाइलेट इस समय असंबूदित कर रहे हैं वालिंदू जी राकेश मोर्दिया जी मनीश यादव साहब सुभाश मील जो खंडेला से आये हैं मंच पर उपस् सम्मेलन में में मौझूद मेरे किसान भाईयों बहताओं भेनों बुज़र्गों नौजवान दोस्तों अप्यारे बच्चों मैं सबसे पहले आप सभी लोगों का धन्यवाद करना चाहता हूँ कि आपने आज हम सब के निमंद्रन को स्विकार किया और इस किसाना समिलन में आप यहां समलित हुए हैं पिछले दो तिन दिनों से इसे प्रकार के किसान समेलन हम लोगों ने पहले नागौर में किये और कल में हनवानगर जिले में था पीली बिंगा में बहाँ पर भी हमने किसानों को एकत्रित संगटित और आगे बढ़ने के रास्ति के तरफ उनको उन हासी की मिट्टी है और यहां पर जब जब मुझे आने का मौका मिला है आप सबने अपार्स ने और प्रेम दिया है मैं आप सबका कायल रहूंगा लेकिन आज इस मुद्टे को लेकर हम पूरे परदेश में सभी किसानों को उनके जीवन में जो परिवर्त लाने की उम्मीद हम देखना चाहते हैं किसानों के जीवन में किसानों के परिवार में किसानों के भविश के लिए हम लोग क्या कर सकते हैं 75 साल बाद आज भी सरकारे आई और चली गई लेकिन इस देश में सबसे मेहनती सबसे मांदार लेकिन दुर्भागिवश सबसे वंचित कोई वर्ग है तो वो किसान वर्ग है इस देश में दो तिहाई जन्ता जमीन पर काम करती है धर्टी का सीना चीर का रहनाच पैदा करती है 130 करोडों का पेट पालते हैं उस किसान को जो मान समान साहिता सयोग मदद मिलनी चाहिए उसके बच्चों को जो भविश मिलना चाहिए वो मिल नहीं रहा और मैं सवाल पूछना चाहता हूँ उन लोगों से जो दिल्ली में आठ साल से सरकार में बैठे हैं ये वो भाजबा के साथ ही हैं जो चुनाप पचार में बोलते थे कि हम किसान की आमनी दुगनी कर देंगे बोलो कहा की निगा बीजेपी ने हमने तो नहीं कि आपको वाद दुगनी होई किसानों की अगर कुछ दुगनी हो रही है तो खांठ की कीमत पेट्रोल की डीजल की बीच की यूरिया की बिजली की ये सारी कीमते आसमान चुँ रही हैं कोई भला आदमी केंड की सरकार काहते बोलने को तैयार नहीं है कि चाहिए महंगाई कम करने की भी करेंगे आप उनसे पूछो गैस का सिलंडर 12 रुपे का चूंभ करा है तो कहते हिंदुस्तान और पाकिस्तान आप पूछो किसान आज भुकमरी के कहार बख़डा है जो दो तीन बीगे में खेदी करते उसमें क्या बचता होगा क्या पालता होगा यह सवाल पूछो तो कि इनकी सरकार के लोग बीजेपे के साथी बोलते हैं हिंदुस्तान पाकिस्तान मुसल्मान हिंदू मंदिर मस्जिद इसी चर्चा में लोगों को समेटना चाहते हैं लेकिन मैं चाहता हूं हम सब चाहते हैं किसान को एक ऐसी रूप रेका देनी जरूरी है किसान को मदद अग जो काले कानून बनाए थे अपनी जिद्व मनाए थे और एक साल तक किसानों ने देश की राजधानी में धरने दिये पदर्शन किया चक्का जाम किया तो एक साल के बाद जब चुनाम आने वाले थे तो हाथ जोड़ के बोला हम ये तीनों कानून वापिस ले रहे हैं अब मैं इसे पूछना चाहता हूँ कि किसके कहने पे तो आपने कानून बनाए थे और किसके कहने पे आपने वापिस ले लिए सेंकड़ों किसानों की जान चली गई इस देश में किसान को जो हक और अधिकार मिलना चाहिए किसान के नमबर आजनी सब करते हैं किसान के नारे सब देते हैं लेकिन सही माइने में किसान उसके परिवार को भला और भविश अगर बेदर करना कोई चाहता है उन लोगों के पैचान आपको करनी पड़ेगी मैं किसान परिवार में पैदा हुआ और मैसिते बोलता हूं कि मेरा ज़नम गाओ में नहीं हुआ मेरे पता जी एयर फोर्स पे थे तो जहां-जाए हिर फोर्स का सेशन था माहा हमारे पोस्टिंण होती थी लेकिन जो किसान के दर्ष गुजभ नहीं समझ सकता तो किसान की मुश्कुल नहीं समझ सकता वो सरफ भाशन दे सकता है और मैं यह बात बार बार बोलता हूं जब तक किसानों के बच्चे गरीब के बच्चे उन कुर्शे पर नहीं बैठ जाएंगे चाहं से इस देश की परदेश की नीतिया लाग होती है तब तक देश का कल्ण प्रदेश का कलना नहीं हो सकता जिसको पता होगा कि मुझे बैंक से गर 50,000 रुपे का लोन लेना है उस किसान की चपल घिज जाती है जूती घिज जाती है बैंक के चकर काटते काटते हैं दो बार क्लर्क मिलेगा बोलेगा टेस्ट करके लाओ नोटराइस करके लाओ यह प नहीं कोई उद्योग पती बैंक मेनेजर को फोन कर दे तो दस क्रोड का चेक उसी घर पहुंचाता है बैंक मेनेजर लिखे जाता है तो इस में फिलाल इतना है सचिन पाइलेट इस समय असंभूदित कर रहे हैं वालिंदू जी राकेश मोर्दिया जी मनीश यादव साहब स सबाश मील जो खंडेला से आए हैं मंच पर उपस्तित सभी नितागन और इसके सांच सम्मिलन में मौजूद मेरे किसान भाईयों माताओं भेनों बुज़ूर्गों नौजवान दोस्तों प्यारे बच्चों मैं सबसे पहले आप सभी लोगों का धन्यवाद करना चाहता कि आपने आज हम सब के निमंदरन को स भिकार किया और इस किसान सम्मिलन में आप यहां समलित हुए हैं। शेखावटी की इस दर्ती पर वीरों की जमीन है एतिहासी की मिट्टी है और यहाँ पर जब जब मुझे आने का मौका मिला है आप सबने अपार्स ने और प्रेम दिया है मैं आप सबका कायल रहूंगा लेकिन आज इस मुद्ध को लेकर हम पूरे परदेश में सबी किसानों क उनके जीवन में जो परिवर्त लाने की उमीद हम देखना चाहते हैं किसानों के जीवन में किसानों के परिवार में किसानों के भविश्च के लिए हम लोग क्या कर सकते हैं 75 साल बाद आज भी सरकारे आई और चली गई लेकिन इस देश में सबसे मेहनती, सबसे मांदार, लेकिन दुर्भा के पर सबसे वंचित कोई वर्ग है, तो वो किसान वर्ग है इस देश में दो तिहाई जन्ता जमीन पर काम करती है धर्टी का छीना चीर का रहनाज पैदा करती है 130 करोड़ों का पेट पालते हैं उस किसान को जो मान समान साहिता सयोग मदद मिलनी चाहिए उसके बच्चों को जो भविश मिलना चाहिए वो मिल नहीं रहा और मैं सवाल पूछना चाहता हूँ उन लोगों से दिल्ली में 8 साल से सरकार में बैठे हैं ये वो भाजबा के साती ह जो चुनाब पचार में बोलते थे कि हम किसान की आमनी दुगनी कर देंगे बोलो कहा कि निगाब बीजेपी ने हमने तो नहीं का आपको वादा करने के लिए लेकिन बीजेपी के सियातियों ने कहा आप वोट दो हम किसान की आमनी दुगनी कर देंगे सारी किसान बैठे हैं मैं आप से पूचना चाहता हूँ किसी की अंधनी दुगनी होई किसानों की अगर कुछ दुगनी चौगनी हो रही है तो खाद की कीमत पेट्रोल की, डीजल की, बीज की, यूरिया की, बिजली की ये सारी कीमतیں आस्मान चू रही है कोई भला आदमी केंद की सरकार का कर ये बोलने को तयार नहीं है कि ये महंगाई कम करने की कोशिश भी करेंगे आप उनसे पूछो गैस का सिलंडर 12 रुपे का क्यूं बिकरा है तो कहते हिंदुस्तान और पाकिस्तान आप पूछो किसान आज भुकमरी के एक आर बखड़ा है जो दो तीन बीगे में खेदी करते हैं उस पे क्या बचता होगा क्या पालता होगा क्या बचाता होगा ये सवाल पूछो तो केन की सरकार के लोग बीजेपे के साथी बोलते हैं हिंदुस्तान पाकिस्तान मुसल्मान हिंदू बंदिर मस्जिद इसी चर्चा में लोगों को समेटना चाहते हैं लेकि मैं चाहता हूं हम सब चाहते हैं किसान को एक ऐसी रूप रेखा देनी जरूरी है किसान को मदद अगर आप नहीं कर सकते हो तो किसान पे जो प्रहारा आपने किया था ये तीन जो काले कानून बनाए थे अपनी जिद्में मनाए थे और एक साल तक किसानों ने देश की राजधानी में धरने दिये पदर्शन किया, चक्का जाम किया तो एक साल के बाद जब चुनाम आने वाले थे तो हाथ जोड़के बोला, ये तीनों कानून वापिस ले रहे है अब मैं इसे पूछना चाहता हूँ कि किसके कहने पे तो अपने कानून बनाए थे और किसके कहने पे अपने वापिस ले लिए सेकड़ों किसानों की जान चली गई इस देश में किसान को जो हक और अधिकार मिलना चाहिए किसान के नमब राजनी सब करते हैं किसान के नारे सब देते हैं लेकिन सही माइने में किसान उसके परिवार को भला और भविश अगर बेटर करना कोई चाहता है उन लोगों के पैसान आपको करनी पड़ेगी मैं एक किसान परिवार में पैदा हुआ और मैं इसले बोलता हूँ कि मेरा जर्म गाव में नहीं हुआ मेरे पता जी एर फोर्स में थे तो जहांजा एर फोर्स का स्टेशन था माहा हमारे पोस्टिंग होती थी लेकिन जो किसान के दर्द को नहीं समझ सकता जो किसान की मुश्कुल को नहीं समझ सकता वो सिर्फ भाज़न दे सकता है और मैं यह बात बार बार बोलता हूँ जब तक किसानों के बच्चे, गरीब के बच्चे उन कुड़्शें पर नहीं बैठ जाएंगे चांसे इस बेश की परदेश की निके अलाग होती है तब तर बेश का कलना परदेश का कलना नहीं हो सकता जिसको पता होगा कि मुझे बैंक से गड़ 50,000 रुपे का लोन लेना है उसके सान की चपल गिज जाती है जूती कि जाती है बैंक के चकर काटते काटते का दो बार क्लर मिलेगा बोलेगा टेस्ट करके लाओ नोटराइज करके लाओ ये प्रमान पत्र दो क्या गिर्वी रखोगे दस चक्र काटेगा फिर किसी दलाल को दो पांच जाव रुपे पकड़ागा तब जाके उसको मिलेंगे पच्चाईजार रुपे यह अखीकत बनी है देश की वि और दिया जी मनीश यादव साब सुभाश मील जो खंडेला से आये हैं मंच पर उपस्तित सभी नितागन और इस किसान सम्मिलन में मौजूद मेरे किसान भाईयों माताओं भेनों बुजर्गों नौजवान दोस्तों प्यारे बच्चों मैं सबसे पहले आप सभी लोगों क धन्यवाद करना चाहता हूं कि आपने आज हमसब के निमंदर्ण को सुभीकार किया और इस किसान सम्मिलन में आप यहां सम्मिलित हुए हैं पिशले दो-तिन दिनों से इसी प्रकार के किसान सम्मेलन हम लोगों ने पहले नागौर में किये और कल मैं हनवानगर जिले में था पीली बिन्गा में वहाँ पर भी हमने किसानों को एकत्रित, संगटित और आगे बढ़ने के रास्ति के तरफ उनको उनसे बातें की, उनकी बात को सुना, अपनी बात को रखा शेखावटी की इस दर्ती पर बीरों की जमीन है, एतिहासी की मिट्टी है और यहाँ पर जब जब मुझे आने का मौका मिला है, आप सब ने अपार्स ने और प्रेम दिया है, मैं आप सब का कायल रहूंगा लेकिन आज इस मुझे को लेकर, हम पूरे परदेश में, सबी किसानों को, उनके जीवन में, जो परिवर्त अलाने की उमीद हम देखना चाहते हैं किसानों के जीवन में, किसानों के परिवार में किसानों के भविश्च के लिए हम लोग क्या कर सकते हैं 75 साल बाद آज भी सरकारे आई हो चली गई लेकिन इस देश में सबसे मेहनती, सबसे मांदार लेकिन दुर्भा के वशत, सबसे वंचित कोई वर्ग है तो वो किसान वर्ग है इस देश में दो तिहाई जन्ता जमीन पर काम करती है धर्टी का चीना चीर का रहनाज पैदा करती है 130 करोडों का पेट पालते है उस किसान को जो मान सम्मान साहिता सयोग मदद मिलनी चाहिए उसके बच्चों को जो भविश मिलना चाहिए वो मिल नहीं रहा और मैं सवाल पूछना चाहता हूँ उन लोगों से जो दिल्ली में आठ साल से सरकार में बैठे है ये वो भाजबा के साथ ही है जो चुनाप पचार में बोलते थे कि हम किसान की आमदनी दुगनी कर देंगे बोलो कहा की निकाब बीजेपी ने हमने तो नहीं का आपको वादा करने के लिए लेकिन बीजेपी के साथियों ने कहा आप वोट दो हम किसान की आमदनी दुगनी कर देंगे सारे किसान बैठे है मैं आपसे पूछना चाहता हूँ किसी की अमदनी दुगनी हुई किसानों की अगर कुछ दुगनी चौगनी हो रही है तो खाद की कीमत पेटरोल की, डीजल की, बीच की, यूरिया की, बिजली की ये सारी कीमतें आस्मान छू रही है कोई भला आदमी केम की सरकार काकर ये बोलने को तयार नहीं है केम महंगाई कम करने की कोशिश भी करेंगे आप उनसे पूछो गैस का सिलिंडर 12 रुपेगा क्यूं बिकरा है तो कहते हिंदुस्तान और पाकिस्तान आप पूछो किसान आज भुकमरी के कार बखड़ा है जो दो तीन बीगे में खेदी करते हैं उस पे क्या बचता होगा क्या पालता होगा क्या बचाता होगा ये सवाल पूछो तो केन की सरकार के लोग बीज़ेपे के साथ ही बोलते हैं हिंदुस्तान, पाकिस्तान, मुसल्मान, हिंदू, मंदिर, मस्जिद इसी चर्चा में लोगों को समेटना चाहते हैं लेकिन मैं चाहता हूँ, हम सब चाहते हैं किसान को एक ऐसी रूप रेखा देनी जरूरी है किसान को मदद अगर आप नहीं कर सकते हो तो किसान पे जो प्रहारा आपने किया था ये तीन जो काले कानून बनाए थे अपनी जिद्व मनाए थे और एक साल तक किसानों ने देश की राजधानी में धरने दिये पदर्शन किया, चक्का जाम किया तो एक साल के बाद जब चुनाम आने वाले थे तो हाथ जोड़के बोला, ये तीनों कानून वापिस ले रहे है अब मैं इसे पूछना चाहता हूँ कि किसके कहने पे तो आपने कानून बनाए थे और किसके कहने पे आपने वापिस ले लिए सेंकड़ों किसानों की जान चली गई इस देश में किसान को जो हक और अधिकार मिलना चाहिए किसान के नमबर राणीट सब करते हैं पकसान के नारे सब देते लेकिन सही मांइने में किसान उसके परिवार को भला और भविश अगर बेटर करना कोई चाहता है उन लोगों के पैचान आपको करनी पड़ेगी मैं किसान परिवार में पैदा हुआ और मैंसे बोलता हूं कि मेरा जर्म गाव में नहीं हुआ मेरे पता जी एरफोर्स में थे तो जहांचा एरफोर्स का स्टेशन था महां हमारे पोस्टिंग होती थी लेकिन जो किसान के दर्द को नहीं समझ सकता जो किसान की मुश्कुल को नहीं समझ सकता वो सरफ भाशन दे सकता है और मैं यह बात बार बार बोलता हूं जब तब तक किसानों के बच्चे गरीब के बच्चे उन कुर्षियों पर नहीं बैठ जाएंगे जांसे इस बेश की परदेश की नीतिया लाग होती है तब तक बेश का कल्णा परदेश का कल्णा नहीं हो सकता जिसको पता होगा कि मुझे बैंक से घर 50 जार रुपे का लोन लेना है उस किसान की चपल घिज्जाति है जूति कि जाती है बैंक के चकर काटते काटते काते हैं दो बार क्लरक मिलेगा बोलेगा टेस्ट करके लाओ नोटराइज करके लाओ यह परमान पत्र दो क्या गिर्वी रखोगे 10 चकर काटेगा फिर किसी दलाल को 25-20 रुपे पकड़ा सब्सक्राइब करना चाहता हूं कि आपने आज हम सब के निमंदरन को स्विकार किया और इस किसान सम्हिलन में आप यहां सम्हिलित हुए हैं पिछले दो तिन दिनों से इसी प्रकार के किसान सम्हिलन हम लोगों ने पहले नागौर में किये और कल मैं हनवानगर जिले में था पीली बिंगा में बहाँ पर भी हमने किसानों को एकत्रित संगटित और आगे बढ़ने के रास्ति के तरफ उनको उनसे बातें की उनकी बात को सुना अपनी बात को रखा शेखावटी की इस दर्ती पर बीरों की जमीन है एतिहासी की मिटी है और यहां पर जब जब मुझे आने का मौका मिला है आप सबने अपार्स ने और प पूरे परदेश में सबी किसानों को उनके जीवन में जो परिवर्ट अलाने की उम्मीद हम देखना चाहते हैं किसानों के जीवन में किसानों के परिवार में किसानों के भविश के लिए हम लोग क्या कर सकते हैं 75 साल बाद आज भी सरकारे आई हो चली गई लेकिन इस देश में सबसे मेहनती सबसे मांदार लेकिन दुर्भा के वर्ष सबसे वंचित कोई वर्ग है तो वो किसान वर्ग है इस देश में दोती हाई जन्ता जमीन पर काम करती है धर्टी का चीना चीर का रहनाच पैदा करती है एक सो तीस करोड़ों का पेट पालते हैं उस किसान को जो मान समान साहिता सयोग मदद मिलनी चाहिए उसके बच्चों को जो भविश मिलना चाहिए वो मिल नहीं रहा और मैं सवाल पूछना चाहता हूँ उन लोगों से जो दिल्ली में आठ साल से सरकार में बैठे है ये वो भाजबा के साथी हैं जो चुनाप पचार में बोलते थे कि हम किसान की आमनी दुगनी कर देंगे बोलो कहा की निगाभी जपी ने हमने तो नहीं का आपको वादा करने के लिए लेकिन बीजेपी के साथियों ने कहा आप वोट दो हम किसान की आमनी दुगनी कर देंगे सारी किसान बैठे हैं मैं आप से पूछना चाहता हूँ किसी की अंधनी दुखनी होई किसानों की अगर कुछ दुखनी चौगनी हो रही है तो खाद की कीमत पेटरोल की, डीजल की, बीच की, यूरिया की, बिजली की ये सारी कीमतें आस्मान छू रही है कोई भला आदमी केंद की सरकार का आकर ये बोलने को तयार नहीं है कि महंगाई कम करने की कोशिश भी करेंगे आप उनसे पूछो गैस का सिलिंडर 12 रुपे का क्यूं बिकरा है तो कहते हिंदुस्तान और पाकिस्तान आप पूछो किसान आज भुकमरी के कार बखड़ा है जो दो तीन बीगे में खेदी करते हैं उसमें क्या बचता होगा क्या पालता होगा क्या बचाता होगा ये सवाल पूछो तो केन की सरकार के लोग बीज़पे के साथ ही बोलते हैं हिंदुस्तानíst, पाकिस्तानों, मुसल्मान, हिंदूं, मंदिर, मस्यद इसी चर्चा में लोगों को समीठना चाहते हैं तो किसान को एक ऐसी रूप रहा देनी जरूबी है हिंद्धर आप नहीं कर सकते हो तो किसान पे जो प्रहारा आपने किया था ये तीन जो काले कानून बनाए थे अपनी जिद्व मनाए थे और एक साल तक किसानों ने देश की राजधानी में धरने दिये बदर्शन किया, चक्का जाम किया तो एक साल के बाद जब चुना मानने वाले थे तो हाथ जोड़के बोला, ये तीनों कानून वापिस ले रहे है अब मैं जिसे पूछना चाहता हूँ कि किस के कहने पे तो आपने कानून बनाए थे और किस के कहने पे आपने वापिस ले लिए सेंकड़ों किसानों की जान चली गई इस देश में किसान को जो हक और अधिकार मिलना चाहिए किसान के नमबर राजनी सब करते हैं किसान के नारे सब देते हैं लेकिन सही माइने में किसान उसके परिवार को भला और भविश अगर बेतर करना कोई चाहता है उन लोगों के पैसान आपको करनी पड़ेगी मैं किसान परिवार में पैदा हुआ और मैं इसले बोलता हूं कि मेरा जर्म गाव में नहीं हुआ मेरे पता जी एर फोर्स में थे तो जहांचा एर फोर्स का सेशन था वहां हमारे पोस्टिंग होती थे लेकिन जो किसान के दर्द को नहीं समझ सकता जो किसान के मुश्कुल को नहीं समझ सकता वो सरफ भाशन दे सकता है और मैं यह बात बार बार बोलता हूं जब तक किसानों के बच्चे गरीब के बच्चे उन कुट्षियों पर नहीं बैठ जाएंगे जांसे बेश की का करना नहीं हो सकता जिसको पता होगा कि मुझे बैंक से लिख 50 रुपे का लोन लेना है उसक इसान की चपटल गिज जाती है जूती की जाती है बैंक के चक्र काटते काट जो बार क्लर्क मिलेगा बोलेगा टेस्ट करके लाओ नोटराइज करके लाओ यह प्रमान पत्र दो क्या गिर्वी रखोगे दस चक्र काटेगा फिर किसी दलाल को दो पांच जार रुपे पकड़ागा तब जाके उसको मिलें के पचाहजार रुपे यह अखीकत मनिये देश की विश्था के अंदर और धन्ना सेट मोटा सामी को उद्योग पती बैंक मेनेजर को फोन कर दे तो दस क्रोड का चेक उसी घर पहुंचाता है बैंक मेनेजर लिखे जाए तो इस प्लेटर में फिलाल इतना ही है सचिन पाइलेट इस समय असंभूदित कर रहा है वालिंदू जी राकेश मोर्दिया जी मनीश यादव साहब सुभाश मील जो खंडेला से आए हैं मंच पर उपस्तित सभी नितागन और इस किसान सम्मिलन में मौजूद मेरे किसान भाईयों माताओं भेनों बुजर्गों नौजवान दोस्तों प्यारे बच्चों मैं सबसे पहले आप सभी लोगों का धन्यवाद करना चाहता हूं कि आपने आज हम सब के निमंदरन को स्विकार किया और इस किसान सम्मिलन में आप यहां सम्मिलित हुए हैं पिछले दो तिन दिनों से इसी प्रकार के किसान सम्मिलन हम लोगों ने पहले नागौर में किये और कल मैं हनवानगर जिले में था पीली बिंगा में बहाँ पर भी हमने किसानों को एकत्रित संगटित और आगे बढ़ने के रास्ति के तरफ उनको उनसे बातें की उनकी बात को सुना अपनी बात को रखा शेखावटी की इस दर्ती पर बीरों की जमीन है एतिहासी की मिट्टी है और यहां पर जब जब मुझे आने का मौका मिला है आप सबने अपार्स ने और प्रेम दिया है मैं आप सबका कायल रहूंगा लेकिन आज इस मुझे को लेकर हम पूरे परदेश में सभी किसानों को उनके जीवन में जो परिवर्त लाने की उमीद हम देखना चाहते हैं किसानों के जीवन में किसानों के परिवार में कुसानों के भविश्च के लिए हम लोग क्या कर सकते हैं सरकारे आइं और चली गए लेकिन इस देश में सबसे मेहनती सबसे मानदार लेकिन दुर्बा के पर सबसे वंचित कोई वर्ग है तो वो किसान वर्ग है इस देश में दो ती हाई जन्नता जमीन पर काम करती है धरती का छीना चीर का रहनाज पैदा करती है एक सो तीस करड़ों का पेट बालते हैं उस किसान को जो मान समान साहता सयोग मदद मिलनी चाहिए उसके बच्चों को जो भविश मिलना चाहिए वो मिल नहीं रहा और मैं सवाल पूछना चाहता हूँ उन लोगों से जो दिल्ली में आठ सासे सरकार में बैठे हैं ये वो हमने तो नहीं का आपको वादा करने के लिए लेकिन बीजेपी के स्यातियों ने कहा आप वोट दो हम किसान की आमनी दुगनी कर देंगे सारी किसान बैठे हैं मैं आप से पूछना चाहता हूं किसी की आमनी दुगनी होई किसानों की अगर कुछ दुगनी-चौगनी हो रही है, तो खाद की कीमत, पैट्रोल की, डीजल की, बीच की, यूरिया की, बिजली की ये सारी कीमते आस्मान छूरही है ओई भला आदमी केनकी सरकार का करे बोलने को तयार नहीं है कि ये महिंगाई कम करने की कोशिश भी करेंगे आप उनसे पूछो गैस का सिलिंडर 12 रुपे का क्यों बिक रहा है तो कहते हिंदुस्तान और पाकिस्तान आप पूछो किसान आज भुकमरी के कहार बखड़ा है जो दो तीन बीगे में खेदी करते हैं क्या बचता होगा क्या बचाता होगा इस सवाल पूछो तो केन की सरकार के लोग बीज़े पिक मुसल्मान हिंदू मंदिर मस्जिद इसी चर्चा में लोगों को समेटना चाहते है लेकिन मैं चाहता हूं हम सब चाहते है किसान को एक ऐसी रूप रेका देनी जरूरी है किसान को मदद अगर आप नहीं कर सकते हो तो किसान पर जो प्रहार आपने किया था ये तीन जो काले कानून बनाए थे अपनी जिद्म मनाए थे और एक साल तक किसानों ने देश की राजधानी में धरने दिये प्रदर्शन किया चक्का जान किया तो एक साल के बाद जब चुनाम आने वाले थे तो हाथ जोड़के बोला ये तीनों कानून वापिस ले रहे हैं अब मैं इसे पूछना चाहता हूँ कि किसके कहने पर तो अपने कानून बनाए थे और किसके कहने वे आपने वापस ले लिए सेंकड़ों किसानों की जान चली गई इस देश में किसान को जो हक और अधिकार मिलना चाहिए किसान के नमबर राजनी सब करते है किसान के नारे सब देते है लेकिन सही माइने में किसान उसके परिवार को भला और भविश अगर बेदर करना कोई चाहता है उन लोगों के पैचान आपको करनी पड़ेगी मैं एक किसान परिवार में पैदा हुआ और मैं इसले बोलता हूँ कि मेरा जनम गाउ में नहीं हुआ मेरे पता जी एर फोर्स में थे तो जहां जायर फोर्स का सेशन था माहा हमारे पोस्टिंग होती थी लेकिन जो किसान के दर्द को नहीं समझ सकता जो किसान के मुश्कुल को नहीं समझ सकता वो सिर्फ भाशन दे सकता है और मैं ये बात बार बार बोलता हूँ जब तक किसानों के बच्चे गरीब के बच्चे उन कुर्शों पर नहीं बैठ जाएंगे जहां से इस देश की परदेश की नीते अलाग होती है तब तक देश का कल्णान परदेश का कल्णान नहीं हो सकता जिसको पता होगा कि मुझे बैंक से गर 50,000 रुपे का लोन लेना है उस किसान की चपल कि जाती है जूती कि जाती है बैंक के चकर काटते काटते हैं दो बार क्लर्क मिलेगा बोलेगा टेस्ट करके लाओ नोटराइज करके लाओ ये प्रमान पत्र दो क्या गिर्वी रखोगे दस चकर काटेगा फिर किसी दलाल को दो पांच जार रुपे पकड़ाएगा तब जाके उसको मिलेंके पचाहजार रुपे ये अखिकत मनिये देश की वहस्था के अंदर और को धन्ना सेट मोटा सामी को उद्योग पती बैंक मेनेजर को फोन कर दे तो दस क्रोड का चेक उ सब्सक्राइब करना चाहता हूं कि आपने आज हम सबके निमंदरन को सुविकार किया और इस किसान संहिलन में आप यहां संहिलित हुए हैं पिशले दो-तिन दिनों से इसी प्रकार के किसान संहिलन हम लोगों ने पहले नागौर में किये और कल में हनौनगर जिले में था पीली बिन्ना में बहाँ पर भी हमने किसानों को एकत्रित संगटित और आगे बढ़ने के रास्ति के तरफ उनको उनसे बातें की उनकी बात को सुना अपनी बात को रखा शेखावटी की इस दर्ती पर बीरों की जमीन है एतिहासी की मिट्टी है और यहां पर जब जब मुझे आने का मौका मिला है आप सबने अपार्स ने और प्रेम दिया है मैं आप सब का कायल रहूंगा लेकिन आज इस मुद्टे को लेकर हम पूरे परदेश में सभी किसानों क लोग उनके जीवन में जो परिवर्ट लाने की उम्मीद हम देखना चाहते हैं किसानों के जीवन में किसानों के परिवार में किसानों के भविश्च के लिए हम लोग क्या कर सकते हैं 75 साल बाद आज भी सरकारे आई और चली गई लेकिन इस देश में सबसे मेहनती सबसे मांदार लेकिन दुर्भा के वश्च सबसे वंचित कोई वर्ग है तो वो किसान वर्ग है इस देश में दो तिहाई जन्ता जमीन पर काम करती है धर्टी का छीना चीर का रहनाज पैदा करती है 130 करणों का पेट पालते हैं उस किसान को जो मान सम्मान साहिता सर्योग मदद मिलनी चाहिए उसके बच्चों को जो भविश मिलना चाहिए वो मिल नहीं रहा और मैं सवाल पूछना चाहता हूँ उन लोगों से जो दिल्ली में आठ साल से सरकार में बैठे हैं ये वो भाजबा के साथी हैं जो चुनाब पचार में बोलते थे कि हम किसान की आमनी दुगनी कर देंगे बोलो कहा की निगा बीजेपी ने हमने तो नहीं का आपको वादा की दुगनी होई किसानों की अगर कुछ दुगनी जोगनी हो रही है तो खाज की कीमत पेट्रोल की डीजल की बीच की यूरिया की बिजली की ये सारी कीमते आस्मान चू रही हैं कोई भला आदमी केंद की सरकार का कर ये बोलने को तयार नहीं है कि महंगाई कम करने की कोशि भी करेंगे आप उनसे पूछो गैस का सिलिंडर 12 रुपे का क्यों भिकरा है तो कहते हिंदुस्तान और पाकिस्तान आप पूछो किसान आज भुकमरी के कार बखड़ा है जो दो-तिन भीगे में खेदी करते हैं उस पे क्या बचता होगा क्या पालता होगा क्या बचाता होगा यह सवाल पूछो तो केन की सरकार के लोग बीजेपे के साथ ही बोलते हैं हिंदुस्तान, पाकिस्तान, मुसल्मान, हिंदू, मंदिर, मस्जिद, इसी चर्चा में लोगों को समेटना चाहते हैं लेकिन मैं चाहता हूँ, हम सब चाहते हैं किसान को एक ऐसी रूप रेखा द काले कानून बनाए थे, अपनी जिद्व मनाए थे, और एक साल तक किसानों ने देश की राजधानी में धरने दिये, परजशन किया, चक्का जाम किया, तो एक साल के बाद जब चुना आने वाले थे, तो हाथ जोड़ के बोला, ये तीनों कानून वापिस ले रहे हैं, का इस देश में किसान को जो हग और अधिकार मिलना चाहिए, किसान के नमबर राज़नी जी सब करते हैं, खिसान के नारे सब देते हैं, लेकिन सही माइने में किसान उसके परिवार को भला और भविश अगर बेडर करना कोई चाहता है, उन लोगों के पहचान आपको करनी पड़ेगी, मैं किसान परिवार में पैदा हुआ, और मैसे बोलता हूं, कि मेरा जर्म गाउ में नहीं हुआ, मेरे पता जी एर फोर्स में थे, तो जहांचा एर फोर्स का सेशन दा, महां हमारे पोस्टिंग होती थे, लेकिन जो किसान के दर्द को नी समझ सकता जो किसान के मुशक्ल को नी समझ सकता UX जो स्रफ भाशन दे सकता है और मैं यह बार-बार बोलता हूँ जब तक किसानों के बचची और नहीं बैठ से इस बीश की परदेश की नीत्य लाग़ो होती है तब तक देश का कलना नहीं हो सकता जिसको पता होगा कि मुझे बैंक से घर 50,000 रुपे का लोन लेना है उस किसान की चप्पल घिज जाती है जूती घिज जाती है बैंक के चकर काटते का दो बार क्लर्क मिलेगा बोलेगा टेस्ट करके लाओ नोटराइस करके लाओ य किसी दलाल को 25,000 रुपे पकड़ाएगा तब जाके उसको मिलें के 5000 रुपे यह अखिकत मनिये देश की विजस्था के अंदर और को धन्ना सेट मोटा सामी को उद्योग पती बैंक मेनेजर को फोन कर दे तो 10 क्रोड का चेक उसी घर पहुंचाता है बैंक मेनेजर लिके जा बालिंदू जी, राकेश मोरदिया जी, मनीश यादव साहब, सुभाश मील जो खंडेला से आए हैं, मंच पर उपस्थित, सभी नितागन और इस किसान सम्मिलन में मौजूद, मेरे किसान भाईयों, माताओं, भेनों, बुजुर्गों, नौजवान दोस्तों, प्यारे सम्मिलित हुए हैं, पिछले दो-तिन दिनों से इसी प्रकार के किसान सम्मिलन हम लोगों ने पहले नागौर में किये, और कल में हनवान गर जिले में था अपीली बिन्गा में, बहाँ पर भी हमने किसानों को एकत्रित, संगटित, और आगे बढ़ने के रास्ति के तरफ उ और यहां पर जब जब मुझे आने का मौका मिला है, आप सब ने अपार्स ने और प्रेम दिया है, मैं आप सब का कायल रहूंगा, लेकिन आज जिस मुद्टे को लेकर हम पूरे परदेश में सबी किसानों को उनके जीवन में जो परिवर्त अलाने की उम्मीद हम देखना किसानों के जीवन में, किसानों के परिवार में, किसानों के भविश्य के लिए हम लोग क्या कर सकते हैं, 75 साल बाद आज भी सरकारे आई और चली गई, लेकिन इस देश में सबसे महनती, सबसे मांदार, लेकिन दुरभा के पर सबसे वंचित कोई वर्ग है, तो वो किसान इस देश में दो तिहाई जन्ता जमीन पर काम करती है, धरती का चीना चीर का रहनाज पैदा करती है, 130 करोलों का पेट पालते हैं, उस खिसान को जो मान सम्मान साहिता सयोग मदद मिलनी चाहिए, उसके बच्चों को जो भविश मिलना चाहिए, वो मिल नहीं रहा, और मैं स के साथी हैं, जो चुना पचार में बोलते थे, कि हम किसान की आमनी दुगनी कर देंगे, बोलो कहा की निगा बीजेपी ने, हमने तो नहीं का आपको वादा करने के लिए लेके, बीजेपी के साथियों ने कहा, आप वोट दो, हम किसान की आमनी दुगनी कर देंगे, इस सा आज की कीमत पेट्रोल की डीजल की बीच की यूरिया की बिजली की ये सारी कीमते आस्मान छू रही हैं कोई भला आदमी केंड की सरकार का आकर ये बोलने को तयार नहीं है कि ये महंगाई कम करने की कोशिश भी करेंगे आप उनसे पूछो गैस का सिलंडर 12 रुपे का क्यों बिकरा है तो कहते हिंदुस्तान और पाकिस्तान आप पूछो किसान आज भुकमरी के गार बखड़ा है जो दो तीन बीगे में खेदी करते हैं उसमें क्या बचता होगा क्या बचाता होगा ये सवाल पूछो तो केन की सरकार के लोग बीज़ेपिके साथ ही बोलते हैं किसान को एक ऐसी रूप रेखा देनी जुरूरी है किसान को मदद अगर आप नहीं कर सकते हो तो किसान पर जो प्रहार आपने किया था ये तीन जो काले कानून बनाए थे अपनी जिद्व मनाए थे और एक साल तक किसानों ने देश के राजधानी में धरने दिये पदर्शन किया चक्का जाम किया तो एक साल के बाद जब चुना माने वाले थे तो हाथ चोड़के बोला ये तीनों कानून वापिस ले रहे हैं अब मैं और इसे पूछना चाहता हूँ कि किसके कहने पे तो पाक और अधिकार मिलना चाहिए किसान के नमबर राजनी सब करते हैं किसान के नारे सब देते हैं लेकिन सही माइने में किसान उसके परिवार को भला और भविश अगर बैदर करना कोई चाहता है उन लोगों के पैचान आपको करनी पड़ेगी मैं किसान परिवार में पैदा हुआ और मैं इसले बोलता हूँ कि मेरा जर्म गाउव में नहीं हुआ मेरे पता जी एर फॉर्स में थे तो जहांजा एर फॉस का सेशन था महां हमारे पोस्टिंग होती character लेकिन तो वो किसान के दर्द को नहीं समझ सकता जो किसान के नहीं बैठ जाएंगे जहां से इस बेश की परदेश की नीतिया लागव होती है तब बेश का कल्णान परदेश का कल्णान नहीं हो सकता जिसको पता होगा कि मुझे बैंक से गर 50,000 रुपे का लोन लेना है उसके सान की चपल घिज जाती है जूती की जाती है बैंक के चकर का तो बार क्लर्क मिलेगा बोलेगा टेस्ट करके लाओ नोटराइस करके लाओ ये प्रमान पत्र दो क्या गिर्वी रखोगे दस चक्र काटेगा फिर किसी दलाल को दो पांच जाव रुपे पकड़ागा तब जाके उसको मिलेंके पचाहईजा रुपे यह अखीकत बनी है द बालिंदू जी राकेश मोर्दिया जी मनीश यादव साहब सुभार शमील जो खंडेला से आये हैं मंच पर उपस्तित सभी नितागन और इस किसान सम्मिलन में मौजूद मेरे किसान भाईयों माताओं भेनों बुजुर्गों नौजवान दोस्तों प्यारे बच्चों मैं स पिछले दो-तिन दिनों से इसी प्रकार के किसान सम्मिलन हम लोगों ने पहले नागौर में किये और कल में हनवानर जिले में था पीली बिंगा में बहाँ पर भी हमने किसानों को एकत्रित संगटित और आगे बढ़ने के रास्ति के तरफ उनको उनसे बातें की उनकी बात क जाने का मौका मिला है आप सबने अपार्स नहीं और प्रेम दिया है मैं आप सबका कायल रहूंगा लेकिन आज जिस मुद्ध को लेकर हम पूरे परदेश में सबी किसानों को उनके जीवन में जो परिवर्ट अलाने की उम्मीद हम देखना चाहते हैं किसानों के जीवन में किसानों के परिवार में किसानों के भविश्च के लिए हम लोग क्या कर सकते हैं 75 साल बाद आज भी सरकारे आई और चली गई लेकिन इस देश में सबसे मेहनती, सबसे मानदार लेकिन दुर्भा के пожष सबसे वंचित कोई वर्ग है तो वो किसान वर्ग है इस देश में दो तिहाई जन्टा जमीन पर काम करती है धर्ती का छीनाचीर का रहनाच पैदा करती है 130 करूबों का पेट पालते हैं उसके बच्चों को जो भविश मिलना चाहिए वो मिल नहीं रहा और मैं सवाल पूशना चाहता हूं उन लोगों से जो दिल्ली में आठ साल से सरकार में बैठे हैं यह वो भाजबा के साथ ही हैं जो चुनाब पचार में बोलते थे कि हम किसान की आमनी दूग नहीं कर देंगे बोलो कहा कि निगा बीजेपी ने हमने तो नहीं का आपको बादा करने के लिए लेकिन बीजेपी के साथियों ने कहा आप वोट दो हम किसान की आमनी दूगनी कर देंगे कि सारी किसान बैठे हैं मैं आप से पूछना चाहता हूं किसी की आमनी दूगनी होई किसानों की कोई भला आदमी केन की सरकार का कर ये बोलने को तयार नहीं है कि ये महंगाई कम टरने की कोशिश भी करेंगे आप उनसे पूछो गैस का सिलिंडर 12 रुपे का क्यूं बिकरा है तो कहते हिंदुस्तान और पाकिस्तान आप पूछो किसान आज भुकमरी के कार बखड़ा है जो दो तीन भीगे में खेदी करते हैं उस पे क्या बसता होगा क्या पालता होगा क्या बचाता होगा ये सवाल पूछो तो केन की सरकार के लोग बीज़ेपी के साथी बोलते हैं हिंदुस्तान पाकिस्तान मुसल्मान हिंदू बंदिर मस्जिद इसी चर्चा में लोगों को समेटना चाहते हैं लेकिन मैं चाहता हूं हम सब चाहते हैं किसान को एक ऐसी रूप रेखा देनी जरूरी है किसान को मदद अगर आप नहीं कर सकते हो तो किसान पे जो प्रहारा आपने किया था ये तीन जो काले कानून बनाए थे अपनी जिद्में मनाए थे और एक साल तक किसानों ने देश की राजधानी में धर ने दिये बदर्शन किया, चक्का जाम किया तो एक साल के बाद जब चुनाम आने वाले थे तो हाथ जोड़के बोला, ये तीनों कानून वापिस ले रहे है अब मैं इसे पूछना चाहता हूँ कि किसके कहने पे तो अपने कानून बनाए थे और किसके कहने पे अपने वापिस ले लिए सेंकडो किसानों की जान चली गई इस देश में किसान को हाग और अधिकार मिलना चाहिए लेकिन सही माइनने में किसान उसके परिवार को भला और भवश्य अगर बैटर करना कोई चाहता है उन लोगों के पैशान आपको करनी पड़ेगी मैं किसान परिवार में पैदा हुआ और मैं इसले बोलता हूँ कि मेरा जर्म गाउ में नहीं हुआ मेरे पता जी एर फोर्स में थे तो जहांजा एर फोर्स का सेशन था माहा हमारे पोस्टिं होती थी लेकिन जो किसान के दर्द को नहीं समझ सकता जो किसान की मुश्कुल नहीं समझ सकता वो सरफ भाशन दे सकता है और मैं यह बात बार बार बोलता हूं जब तक किसानों के बच्चे गरीब के बच्चे उन कुर्शियों पर नहीं बैठ जाएंगे जहां से इस देश की परदेश की नीते अलाग होती है तब तक देश का कल् जिसको पता होगा कि मुझे बैंक से गर 50 रुपे का लोन लेना है उसके सांगी चपल कि जाती है जूती कि जाती है बैंक के चकर काटते काटते का दो बार क्लर्क मिलेगा बोलेगा टेस करके लाओ नोटराइस करके लाओ यह प्रमान पत्र दो क्या गिर्वी रखोगे 10 चक बैंक मेरेजर को फोन कर दे तो दस क्रोड का चेक उसके घर पहुंचाता है बैंक मेरेजर लिके जाता है तो सचिन पाइलेट इस समय असंबोधित कर रहे हैं बालिंदू जी राकेश मोरदिया जी मनीश यादव साहब सुभाश मील जो खंडेला से आये हैं मंच पर उपस् पहले आप सभी लोगों का धन्यवात करना चाहता हूं कि आपने आज हम सब के निमंदरन को स्विकार किया और इस किसान समयलन में आप यहां समलित हुए हैं पिछले दो-तिन दिनों से इसी प्रकार के किसान सम्मेलन हम लोगों ने पहले नागौर में किये और कल मैं हनवानगर जिले में था पीली बिंगावे बहाँ पर भी हमने किसानों को एकत्रित, संगटित और आगे बढ़ने के रास्ति के तरफ उनको उनसे बाते की, उनकी बात को सुना, अपनी बात को रखा शेखावटी की इस दर्ती पर बीरों की जमीन है, एतिहासी की मिट्टी है और यहाँ पर जब जब मुझे आने का मौका मिला है, आप सब ने अपार्स ने और प्रेम दिया है, मैं आप सब का कायल रहूंगा लेकिन आज जिस मुझे को लेकर हम पूरे परदेश में सभी किसानों को उनके जीवन में जो परिवर्त अलाने की उम्मीद हम देखना चाहते हैं किसान के जीवन में किसानों के परिवार में किसानों के भविश के लिए हम लोग क्या कर सकते हैं 25 साल बाद आज भी सरकार आई और चली गई लेकिन इस देश में सबसे मेंटी शब से मांदार लेकिन दुर्भा के वर्ष सबसे वंचित कोई वर्ग है तो वो किसान वर्ग है इस देश में दो ती हाई जन्ता जमीन पर काम करती है धरती का छीना चीर का रहनाज पैदा करती है एक सो तीस करोडों का पेट पालते है उस किसान को चाहिए उसके बच्चों को जो भविश मिलना चाहिए वो मिल नहीं रहा और मैं सवाल पूछना चाहता हूँ उन लोगों से दिल्ली में 8 साल से सरकार में बैठे हैं यह वो भाजबा के साहती है जो चुनाब पचार में बोलते थे कि हम किसान की आमनिनी दुग नहीं कर बुख कहा कि निगा बीजयपी के सहतियों नेक आप वोट दो हम किसान की आमदनी दुगनी कर देंगे कि सार taş घृत मैं आप से पूछ ना चाहता हूं किसी की आमदी दूगनी होई कि सानों की अगर कुछ दूगनी चौगनी हो है तो खाद की कीमत पेट्रोल की डीजल की बीज की यूरिया की बिजली की ये सारी कीमते आस्वान छू रही है कोई भला आदमी केम की सरकार का कर ये बोलने को तयार नहीं है केम महंगाई कम करने की कोशिश भी करेंगे आप उनसे पूछो गैस का सिलंडर 12 रुपे का क्यों मिक्राईब तो कहते हिंदुस्तान और पाकिस्तान आप पूछो किसान आज बुकमरी के गार भगड़ा है जो дो तिन भीगे में खीदी करते उसमें क्या बचता होगा पालता होगा क्या बचता होगा ये सवाल पूछो तो केन की सरकार के लोग बीजेपी के साथ ही बोलते हैं हिंदुस्तान, पाकिस्तान, मुसल्मान हिंदू, बंदिर, मस्जिद इसी चर्चा में लोगों को समेटना चाहते है लेकिन मैं चाहता हूँ, हम सब चाहते है किसान को एक ऐसी रूप रेका देनी जरूरी है किसान को मदद अगर आप नहीं कर सकते हो तो किसान पर जो प्रहारा आपने किया था ये तीन जो काले कानून बनाए थे अपनी जिद्व मनाए थे और एक साल तक किसानों ने देश की राजधानी में धर ने दिये पदर्शन किया चक्का जान किया तो एक साल के बाद जब चुनाम आने वाले थे तो हाथ चोड़के बोला ये तीनों कानून वापिस ले रहे हैं हम मैं इसे पूछना चाहता हूँ कि किसके कहने पे तो आपने कानून बनाए थे और किसके कहने हैं आपने वापिस ले लिए सेंखड़ों किसानों की जान चली गई इस देश में किसान को जो हक और अधिकार मिलना चाहिए किसान के नमबर राजनी सब करते हैं किसान के नारे सब देते हैं लेकिन सही माइने में किसान उसके परिवार को भला और भविश अगर बेदर करना कोई चाहता है उन लोगों के पैचान आपको करनी पड़ेगे मैं किसान परिवार में पैदा हुआ और मैं से बोलता हूं कि मेरा जर्म गाउ में नहीं हुआ मेरे पता जी एर फोर्स में थे तो जहां जा एर फोर्स का स्टेशन था माहा हमारे पोस्टिंग होती थी लेकिन जो किसान के दर्द को नहीं समझ सकता जो किसान की मुश्कुल को नहीं समझ सकता वो सरफ भाशन दे सकता है और मैं यह बार बार बोलता हूँ जब तक किसानों के बच्चे गरीब के बच्चे उन कुर्षे उपर नहीं बैठ जाएंगे जहां से इस बेश की परदेश की नीते अलाग होती है तब तक बेश का कल्णान परदेश का कल्णान नहीं हो सकता जिसको पता होगा कि मुझे बैं और दो क्या गिर्वी रखोगे दस चक्र काटेगा फिर किसी दलाल को दो पांस जार रुपे पकड़ाएंगा तब जाके उसको मिलें के पचाहईजार रुपे यह अखीकत मनिये देश की वज़स्था के अंदर और धन्ना से मोटा सामी को उद्योग पती बैंक मेनेजर को कर दे तो दस क्रोड का चेक उसी घर पहुंचाता है बैंक मेनेजर लिके जाएंगा तो इस प्लेटिर में फिलाल इतना ही है सचिन पाइलेट इस समय असंबोधित कर रहा है वालिंदू जी राकेश मोरदिया जी मनीश यादव साहब सुभाश मील जो खंडेला से आए हैं म मैं सबसे पहले आप सभी लोगों का धन्यवाद करना चाहता हूं कि आपने आज हम सब के निमंदरन को सुविकार किया और इस किसान सम्मेलन में आप यहां समलित हुए हैं पिछले दो-तिन दिनों से इसी प्रकार के किसान सम्मेलन हम लोगों ने पहले नागौर में किये और कल मैं हनवान रजिले में था पीली बिंगा में वहां पर भी हमने किसानों को एकत्रित संगटित और आगे बढ़ने के रास्ति के तरफ उनको उनसे बातें की उनकी बात क तो सुना अपनी बात को रखा शेखावटी की इस दर्ती पर बीरों की जमीन है एतिहासी की मिट्टी है और यहां पर जब जब मुझे आने का मौका मिला है आप सबने अपार्स ने और प्रेम दिया है मैं आप सबका कायल रहूंगा लेकिन आज इस मुद्टे को लेकर हम पू किसानों के जीवन में किसानों के परिवार में किसानों के भविश्च के लिए हम लोग क्या कर सकते हैं पिचेतर साल बाद आज भी सरकारे आई और चली गई लेकिन इस देश में सबसे मेहनती सबसे मांदार लेकिन दुर्भा के वश्च सबसे वंचित कोई वर्ग है तो वो किसान वर्ग है इस देश में दोती हाई जन्ता जमीन पर काम करती है धर्टी का सीना चीर का रनाज पैदा करती है एक सो तीस करों लोगों का पेट पालते हैं उस किसान को जो मान सम्मान साहिता सयोग मदद मिलनी चाहिए उसके बच्चों को जो भविश मिलना चाहिए वो मिल नहीं रहा और मैं सवाल पूछना चाहता हूँ उन लोगों से जो दिल्ली में आठ साथ से सरकार में बैठे हैं ये वो भाजबा के साथ ही हैं जो चुनाब पचार में बोलते थे कि हम किसान की आमनी दुगनी कर देंगे बोलो कहा की निगाब बीजेपी ने हमने तो नहीं का आपको वादा करने के लिए लेकिन बीजेपी के साथ हो ने कहा आप वोट दो हम किसान की आमनी दुगनी कर देंगे सारे किसान बैठे हैं मैं आपसे पूछना चाहता हूँ किसी की अंधनी दुगनी हुई किसानों की अगर कुछ दुगनी चौगनी हो रही है तो खाद की कीमत पेटरोल की, डीजल की, बीच की, यूरिया की, बिजली की ये सारी कीमते आस्मान छू रही है कोई भला आदमी केन की सरकार का कर ये बोलने को तयार नहीं है के महंगाई कम करने की कोशिश भी करेंगे आप उनसे पूछो गैस का सिलिंडर 12 रुपे का क्यूं बिकरा है तो कहते हिंदुस्तान और पाकिस्तान आप पूछो किसान आज भुकमरी के कार बखड़ा है जो दो तीन भीगे में खेदी करते हैं उस पे क्या बचता होगा क्या पालता होगा क्या बचाता होगा ये सवाल पूछो तो केन की सरकार के लोग बीज़पे के साथ ही बोलते हैं हिंदुस्तान पाकिस्तान मुसल्मान हिंदू मंदिर मस्जिद इसी चर्चा में लोगों को समेटना चाहते हैं लेकिन मैं चाहता हूँ हम सब चाहते हैं किसान को एक ऐसी रूप रेखा देनी जरूरी है किसान को मदद अगर आप नहीं कर सकते हो तो किसान पे जो प्रहारा आपने किया था ये तीन जो काले कानून बनाए थे अपनी जिद्व मनाए थे और एक साल तक किसानों ने देश की राजधानी में धरने दिये परदर्शन किया, चक्का जाम किया तो एक साल के बाद जब चुनाम आने वाले थे तो हाथ जोड़के बोला, ये तीनों कानून वापिस ले रहे हैं अब मैं इसे पूछना चाहता हूँ कि किस के कहने पे तो अपने कानून बनाए थे और किस के कहने पे अपने वापिस ले लिए सेंकड़ों किसानों की जान चली गई इस देश में किसान को जो हक और अदिकार मिलना चाहिए किसान के नमबर अज़ नीट सब करतें किसान के नारे सब देते हैं लेकिन सही माइने में किसान उसके परिवार को भला और भविष्य अगर बैतर करना कोई चाहता है उन लोगों के पहचान आपको करनी पड़ेगी मैं किसान परिवार में पैदा हुआ और मैं से बोलता हूँ कि मेरा जनम गाव में नहीं हुआ मेरे पता जी एर फोर्स में थे तो जहांचा एर फोर्स का स्टेशन था माहा हमारे पोस्टिंग होती थी लेकिन जो किसान के दर्द को नहीं समझ सकता जो किसान के मुश्कुल को नहीं समझ सकता वो सिर्फ भाशन दे सकता है और मैं ये बात बार बार बोलता हूँ जब तक किसानों के बच्चे गरीब के बच्चे उन कुर्शों पर नहीं बैठ जाएंगे जहां से इस देश की परदेश की नीतिया लाग होती है तब तक बेश का कलना नहीं हो सकता जिसको पता होगा कि मुझे बैंक से गर 50,000 रुपे का लोन लेना है उस किसान की चपल गिज जाती है जूती गिज जाती है बैंक के चकर काटते काटते है दो बार क्लर्क मिलेगा बो ट्राइस करके लाओ ये प्रमान पत्र दो क्या गिर्वी रखोगे दस चकर काटेगा फिर किसी दलाल को दो पांच जार रुपे पकड़ाएगा तब जाके उसको मिलेंके पचाहँजार रुपे यह अखीकत बनी है देश की वहस्ता के अंदर और और धन्ना सेट मोटा सामी कोई पुद्योग पती बैंक मेनेजर को फोन कर दे तो दस क्रोड का चेक उसी घर पहुंचाता है बैंक मेनेजर लिके जाएगा तो इस बलेटर में फिलाल इतना है है सचिन पाइलेट इस समय असंबूदित कर रहे हैं सबी नितागन और इस किसान सम्मिलन में मौजूद मेरे किसान भाईयों माताओं भेनों बुजुर्गों नौजवान दोस्तों प्यारे बच्चों मैं सबसे पहले आप सबी लोगों का धन्यवाद करना चाहता हूं कि आपने आज हम सब के निमंदरन को स्विकार किया और इस किसान सम्मिलन में आप यहां सम्मिलित हुए हैं पिछले दो तिन दिनों से इसी प्रकार के किसान सम्मिलन हम लोगों ने पहले नागोर में किये और कल में हनवानगर जिले में था पीली बिन्गा में बहाँ पर भी हमने किसानों को एकत्रित संगटित और आगे बढ की उनकी बात को सुना अपनी बात को रखा शेखावटी की इस दर्ती पर बीरों की जमीन है एतिहासी की मिट्टी है और यहां पर जब जब मुझे आने का मौका मिला है आप सब अपार्स नहीं और प्रेम दिया है मैं आप सबका कायल रहूंगा लेकिन आज इस मुझे को लेकर हम पूरे परदेश में सबी किसानों को उनके जीवन में जो परिवर्त लाने की उमीद हम देखना चाहते हैं किसानों के जीवन में किसानों के परिवार में किसानों के भविश्च के लिए हम लोग क्या कर सकते हैं 75 साल बाद आज भी सरकारे आई और चली गई लेकिन इस देश में सबसे मेहनती सबसे मांदार लेकिन दुर्भा के पर सबसे वंचित कोई वर्ग है तो वो किसान वर्ग है इस देश में दो तीहाई जन्ता जमीन पर काम करती है धर्ती का चीना चीर का रहनाज पैदा करती है 130 करूलों का पेट पालते है उस किसान को जो मान सम्मान साहिता सयोग मदद मिलनी चाहिए उसके बच्चों को जो भविश मिलना चाहिए वो मिल नहीं रहा और मैं सवाल पूछना चाहता हूँ उन लोगों से जो दिल्ली में आठ साल से सरकार में बैठे है ये वो भाजबा के साथ ही है जो चुनाप पचार में बोलते थे कि हम किसान की आमनी दुगनी कर देंगे बोलो कहा की निगाब बीजेपी ने हमने तो नहीं कहा आपको वादा करने के लिए लेकिन बीजेपी के साथियों ने कहा आप वोट दो हम किसान की आमनी दुगनी कर देंगे सारी किसान बैठे हैं मैं आपसे पूछना चाहता हूँ किसी की आमनी दुगनी होई किसानों की अगर कुछ दुगनी चौगनी हो रही है तो खाद की कीमत पेटरोल की डीजल की बीज की यूरिया की बिजली की ये सारी किमते आस्मान चू रही है कोई भला आदमी केन की सरकार का कर ये बोलने को तयार नहीं है कि ये महंगाई कम करने की कोशिश भी करेंगे आप उनसे पूछो गैस का सिलंडर 12 रुपे का क्यों बिकरा है तो कहते हिंदुस्तान और पाकिस्तान आप पूछो किसान आज भुकमरी के गार बखड़ा है जो दो तीन भीगे में खेदी करते हैं उस पे क्या बचता होगा क्या पालता होगा क्या बचाता होगा ये सवाल पूछो तो केन की सरकार के लोग बीजेपे के साथी बोलते हैं हिंदुस्तान पाकिस्तान मुसल्मान हिंदु मंदिर मस्जिद इसी चर्चा में लोगों को समेटना चाहते हैं लेकिन मैं चाहता हूँ हम सब चाहते हैं किसान को एक ऐसी रूप रेखा देनी जरूरी है किसान को मदद अगर आप नहीं कर सकते हो तो किसान पे जो प्रहारा आपने किया था ये तीन जो काले कानून बनाए थे अपनी जिद्व मनाए थे और एक साल तक किसानों ने देश की राजधानी में धरने दिये पदर्शन किया चक्का जाम किया तो एक साल के बाद जब चुनाम आने वाले थे तो हाथ जोड़के बोला हम ये तीनों कानून वापस ले रहे हैं हम ने इसे पूछना चाहता हूं कि किसके कहने पे तो आपने कानून बनाए थे और किसके कहने पे आपने वापस ले लिये सेंख़डो किसानों की जान चली गई इस देश में किसान को जो हक और अधिकार मिलना चाहिए किसान के नंबराद नीचे सब गरते किसान ke नारे सब देते ह। लेकिं सही माइने में किसान उसके परिवार को भला और भविश अगर बेडर करना कोई चाहता है उन लोगुंके पहुचान आपको करनी पड़ेगी मैं एक किसान परिवार में पैदा हुआ और मैं इसले बोलता हूँ कि मेरा जर्म काव में नहीं हुआ मेरे पता जी एर फोर्स में थे तो जहां जा एर फोर्स का सेशन था माहा हमारे पोस्टिंग होती थी लेकिन जो किसान के दर्द को नहीं समझ सकता जो किसान की मुश्कुल नहीं समझ सकता वो सरफ भाशन दे सकता है और मैं ये बात बार बार बोलता हूँ जब तक किसानों के बच्चे गरीब के बच्चे उन कुर्शों पर नहीं बैठ जाएंगे जहां से इस देश की परदेश की नीतिया लाग होती है तब तक बेश का कलन परदेश का कलना नहीं हो सकता जिसको पता होगा कि मुझे बैंक से गर 50 रुपे का लोन लेना है उस किसान की चपल गिज़ जाती है जूती कि जाती है बैंक के चक्र काटते काटते है दो बार क्लर्क मिलेगा बोलेगा टेस्ट करके लाओ नोटराइस करके लाओ ये प्रवान पत्र दो क्या गिर्वी रखो में कोई उद्योग पती बैंक मेनेजर को फोन कर दे तो दस क्रोड का चेक उसी घर पहुंचाता है बैंक मेनेजर लिके तो इस प्लेटर में फिलाल इतना है सचिन पाइलेट इस समय असंबूधित कर रहे हैं बालिंदू जी राकेश मोरदिया जी मनीश यादव साहब पी नितागन और इस किसान सम्मिलन में मौजूद मेरे किसान भाईयों माताओं भेनों बुजर्गों नौजवान दोस्तों प्यारे बच्चों मैं सबसे पहले आप सबी लोगों का धन्यवाद करना चाहता हूं कि आपने आज हम सब के निमंदरन को सुविकार किया और इस क पहले नागौर में किये और कल मैं हनवानगर जिले में था पीली बिन्ना में बहाँ पर भी हमने किसानों को एकत्रित संगटित और आगे बढ़ने के रास्ति के तरफ उनको उनसे बातें की उनकी बात को सुना अपनी बात को रखा शेकावटी की इस दर्ती पर बीरों की ज लेकर हम पूरे परदेश में सभी किसानों को उनके जीवन में जो परिवर्ट लाने की उम्मीद हम देखना चाहते हैं किसानों के जीवन में किसानों के परिवार में किसानों के भविश के लिए हम लोग क्या कर सकते हैं 75 साल बाद आज भी सरकारे आई और चली गई लेकिन इस देश में सबसे मैनती, सबसे मांदार, लेकिन दुर्भागी वर्ष सबसे वंचित कोई वर्ग है तो वो किसान वर्ग है इस देश में दो तिहाई जन्ता जमीन पर काम करती है धर्ती का चीना चीर का रहनाज पैदा करती है 130 करूँ लोगों का पेट पालते है उस किसान को जो मान सम्मान साहता सयोग मदद मिलनी चाहिए उसके बच्चों को जो भविश मिलना चाहिए वो मिल नहीं रहा और मैं सवाल पूछना चाहता हूँ उन लोगों से जो दिल्ली में आठ साल से सरकार में बैठे है ये वो भाजबा के साथ ही है जो चुनाब पचार में बोलते थे कि हम किसान की आमनी दुग नि कर देंगे बोलो कहा की निगा बीजेपी ने खाद की की मट पेटरोल की डीजल की बीज की यूरिया की बिजली की ये सारी किमते आस्मान चू रही है कोई भला आदमी केंड की सरकार का कर ये बोलने को तयार नहीं है कि ये महंगाई कम करने की कोशिश भी करेंगे आप उनसे पूछो गैस का सिलिंडर 12 रुपे का क्यों बिक रहा है तो कहते हिंदुस्तान और पाकिस्तान आप पूछो किसान आज भुकमरी के कहार बखड़ा है जो दो-तीन बीगे में खेदी करते हैं क्या बशता होगा क्या पालता होगा क्या बचाता होगा यह सवाल पूछो तो केन की सरकार के लोग बीजेपे के साथ ही बोलते हैं हिंदुस्तान पाकिस्तान मुसल्मान हिंदू मंदिर मस्जिद इसी चर्चा में लोगों को समेटना चाहते हैं लेकिन मैं चाहता हूं हम सब चाहते हैं किसान को एक ऐसी रूप रेखा देनी जरूरी है किसान को मदद अगर आप नहीं कर सकते हो तो किसान पर जो प्रहारा आप ने किया था ये तीन जो काले कानून बनाए थे अपनी जिद्वा मनाए थे और एक साल तक किसानों ने देश की राजधानी में धरने दिये पदर्शन किया चक्का जाम किया तो एक साल के बाद जब चुनाम आने वाले थे तो हाथ जोड़के बोला हम ये तीनों कानून वापिस ले रहे हैं अब मैं इसे पूछना चाहता हूं कि किसके कहने पे तो आपने कानून बनाए थे और किसके कहने पे आपने वापिस ले लिए सेंखड़ों किसानों की जान चली गई इस देश में किसान को जो हक और अधिकार मिलना चाहिए किसान के नमबर राजनी सब करते हैं किसान के नारे सब देते हैं लेकिन सही माइने में किसान उसके परिवार को भला और भविश अगर बेदर करना कोई चाहता है उन लोगों के पैचान आपको करनी पड़ेगी मैं किसान परिवार में पैदा हुआ और मैं से बोलता हो कि मेरा जर्म गाऊ में नहीं हुआ मेरे पता जी Haire Force में थे तो जहाँ जा Air Force का station ता माहा हमारी Superman होती थी लेकिन जो किसान के बर्चालो हो निंख सकता जो किसान की मुश्केल को नहीं समझ सकता वो सिरफ भाषान दे सकता है और में यह बार बार-बार बोलता हूँ जब तक किसानों के बच्चे गरीब के बच्चे उन कुर्शें पर नहीं बैठ जाएंगे जहां से देश की परदेश की नीतिया लागो होती है तब तक देश का कल्णान परदेश का कल्णान नहीं हो सकता जिसको पता होगा कि मुझे बैंक से गर 50,000 रुपे का लोन लेना है उसके सान की चपल गिज़ जाती है जूती जाती है बैंक के काटते काट कार थो बार क्लर्क मिलेगा भोलेगा टेस्ट करके लाओ नोटराइस करके लाओ ये प्रमान पत्र दो क्या गिन्वी रखोंगे दस चक्र काटेगा फिर किसी दलाल को दो पा जाता है बैंक बेनेजर लिखे जाए तो इस बलेटर में फिलाल इतना ही है सचिन पाइलेट इस समय असंबोधित कर रहा है बालिंदू जी राकेश मोरदिया जी मनीश यादव साहब सुभाश मील जो खंडेला से आये हैं मंच पर उपस्तित सभी नितागन और इस किसान सम्मिलन में मौजूद मेरे किसान भाईयों माताओं भेनों बुजुर्गों नौजवान दोस्तों प्यारे बच्चों मैं सबसे पहले आप सभी लोगों का धन्यवाद करना चाहता हूं कि आपने आज हम सब के निमंदरन को सुभिकार किया और इस किसान सम्मिलन में आप यहां सम्मिलित हुए हैं पिछले दो तिन दिनों से इसी प्रकार के किसान सम्मिलन हम लोगों ने पहले नागोर में किये और कल में हन्वानगर जिले में था पीली बिंगा में बहाँ पर भी हमने किसानों को एकत्रित संगटित और आगे बढ़ने के रास्ति के तरफ उनको उनसे बातें की उनकी बात को सुना अपनी बात को रखा शेखावड़ी की इस दर्ती पर बीरों की जमीन है एतिहासी की मिट्टी है और यहाँ पर जब जब मुझे आने का मौका मिला है आप सबने अपार्स नहीं और प्रेम दिया है मैं आप सबका कायल रहूंगा लेकिन आज इस मुद्टे को लेकर हम पूरे परदेश में सभी किसानों को उनके जीवन में जो परिवर्त अलाने की उम्मीद हम देखना चा तरकार है और चली गई लेकिन इस देश में सबसे महनती सबसे मांदार लेकिन दुर्भा के वर सबसे वंचित कोई वर्ग है तो वो किसान वर्ग है इस देश में तो त्याई जन्नता जमीन पर काम करती है धर्टी का चीना चीर का रहनांज प्यदा करती है एक सो तीस क्रोडों का पेट पालते हैं उस किसान को जो मान सम्मान साहिता सयोँग मदद मिलनी चाहिए उसके बच्चों को जो भविश मिलना चाहिए वो मिल नहीं रहा और भाच्वा के बात्पा केम है जो चुनाब 50 में बोलते थे कि Сам किसान की आमदरी दुग निए कर देंगे बोलो कहा की नीकाब instagram आधकने कि लेकिन вид कि Fini के सालियों ने कहां आप वोड दो हम किसान की आमदरी दुग निए कर देंगे सारे किसान बैठें मैं आप से पूछना चाहता हूं किसी की अमनि दुग नी हुई किसानों की अगर कुछ दुगनी चौगनी हो रही है तो खाद की कीमत पेटरोल की डीजल की बीच की यूरिया की बिजली की ये सारी किमते आस्मान चू रही है कोई भला आदमी केन की सरकार का कर ये बोलने को तयार नहीं है कि ये महंगाई कम करने की कोशिश भी करेंगे आप उनसे पूछो गैस का सिलेंडर 12 रुपे का क्यूं बिकरा है तो कहते हिंदुस्तान और पाकिस्तान आप पूछो किसान आज भुकमरी के कार बखड़ा है जो दो तीन बीगे में खेदी करते हैं उस पे क्या बचता होगा क्या पालता होगा क्या बचाता होगा ये सवाल पूछो तो केन की सरकार के लोग बीज़पे के साथी बोलते हैं हिंदुस्तान पाकिस्तान मुसल्मान हिंदु मंदिर मस्जिद इसी चर्चा में लोगों को समेटना चाहते हैं लेकिन मैं चाहता हूँ हम सब चाहते हैं किसान को एक ऐसी रूप रेखा देनी जरूरी है किसान को मदद अगर आप नहीं कर सकते हो तो किसान पे जो प्रहारा आपने किया था ये तीन जो काले कानून बनाए थे अपनी जिद्व मनाए थे और एक साल तक किसानों ने देश की राजधानी में धरने दिये पदर्शन किया चक्का जाम किया तो एक साल के बाद जब चुनाम आने वाले थे तो हाथ जोड़के बोला ये तीनों कानून वापिस ले रहे है हम मैं इसे पूछना चाहता हूँ कि किसके कहने पे तो आपने कानून बनाए थे और किसके कहने पे आपने वापिस ले लिए सेंकडों किसानों की जान चली गई इस देश में किसान को जो हक और अधिकार मिलना चाहिए किसान के नमबर ना लीद थी सब करते हैं शरप किसान के नारे सब देते लेकिन सही माइने में किसान उसके परिवार को भला और भविश अगर बेदर करना कोई चाहता है उन लोगों की पहचान आपको करनी पड़ेगी मैं किसान परिवार में पैदा हुआ और मैं इसले बोलता हूँ कि मेरा जनम गाउ में नहीं हुआ मेरे पता जी एरफोर्स में थे तो जहां जाए एरफोर्स का सेशन था मां हमारे पोस्टिंग होती थी लेकिन जो किसान के दर्द को नहीं समझ सकता जो किसान की मुश्कुल को नहीं समझ सकता वो सरफ भाशन दे सकता है और मैं यह बात बार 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 बोलता हूँ जब तक कि जिसको पता होगा कि मुझे बैंक से गर 50 रुपे का लोन लेना है उस किसान की चपल गिज जाती है जूती घिज जाती है बैंक के चकर काटते काटते हैं कि दो बार क्लर्क मिलेगा बोलेगा टेस्ट करके लाओ नोटराइस करके लाओ ये प्रमान पत्र दो क्या गिर्वी रखोगे दस चक्र काटेगा फिर किसी दालाल को दो पांच जारुपे पकड़ाएगा तब जाके उसको मिलेगे पचाहई जारुपे यह अखिकत बनिये दे बालिंदू जी, राकेश मोरदिया जी, मनीश यादव साहब, सुभाष मील जो खंडेला से आये हैं, मंचपर उपस्थित, सभी नितागन और इस किसान सम्मिलन में मौजूद, मेरे किसान भाईयों, माताओं, भेनों, बुजुर्गों, नौजवान दोस्तों, प्यारे पिछले दो-तिन दिनों से इसी प्रकार के किसान सम्मिलन हम लोगों ने पहले नागौर में किये, और कल में हनवानगर जिले में था, पीली बिंगा में, बहाँ पर भी हमने किसानों को एकत्रित, संगटित, और आगे बढ़ने के रास्ति के तरफ उनको उनसे बातें की, उ अब जब मुझे आने का मौका मिला है, आप सबने अपार्स ने और प्रेम दिया है, मैं आप सबका कायल रहूंगा, लेकिन आज इस बुद्दे को लेकर, हम पूरे परदेश में, सभी किसानों को, उनके जीवन में, जो परिवर्त लाने की उम्मीद हम देखना चाहते हैं, किसानों के जीवन में, किसानों के परिवार में, किसानों के भविश्च के लिए हम लोग क्या कर सकते हैं, 75 साल बाद आज भी, सरकारे आई और चली गई, लेकिन इस देश में सबसे मेहनती, सबसे मानदार, लेकिन दुर्भा के बस सबसे वंचित कोई वर्ग है, तो वो कि जो應 करती है ढठी का चीना चीर का रनाज पैदा करती है kicked एकントपीश करो़ों का पेट पालते है उस किसान को जो मान समान साहता सयोग मदद मिलनी चाहिए उसके बच्छों को जो भविश्ष मिलना चाहिए वह मिल नहीं रहा और मैं सवाज पूछना चाहता हूँ उन लोगों से जो दिल्ली में आठ साल से सरकार में बैठे हैं ये वो भाजबा के साथ ही हैं जो चुनाब पचार में बोलते थे कि हम किसान की आमनी दुगनी कर देंगे बोलो कहा की निगाँ बीजेपी ने हमने तो नहीं का आपको वादा करने के लिए लेकिन बीजेपी के साथियों ने कहा आप वोट दो हम किसान की आमनी दुगनी कर देंगे इस सारी किसान बैठे हैं मैं आपसे पूछना चाहता हूँ किसी की आमनी दुगनी होई किसानों की अगर कुछ दुगनी सौगनी हो रही है तो खाद की कीमत पेटरोल की डीजल की बीच की यूरिया की बिजली की ये सारी कीमते आस्मान चू रही है कोई भला आदमी केंड की सरकार का कर ये बोलने को तयार नहीं है कि ये महंगाई कम करने की कोशिश भी करेंगे आप उनसे तो कहते हिंदुस्तान और पाकिस्तान आप पूचो किसान आज भुकमरी के कहार बख़डा है जो दो तीन बीगे में खेदी करते हैं उस पे क्या बचता होगा क्या पालता होगा क्या बचाता होगा ये सवाल पूचो तो केन की सरकार के लोग बीजेपे के साथी बोलते हैं हिंदोस्तान पाकिस्तान मुसल्मान हिंदू मंदिर मनदिर इस यह चर्चा में PL hochow को समेठ कि मैं चाहता है हम सब का थे किसान को एक ऐसी रूप रेखा देनी जरूरी है किसान को मदद अगर आप नहीं कर सकते हो तो किसान पे जो प्रहारा आप ने किया था ये तीन जो काले कानून बनाए थे अपनी जिद्व मनाए थे और एक साल तक किसानों ने देश की राजधानी में धरने दिये पदर्शन किया चक्का जाम किया तो एक साल के बाद जब चुनाम आने वाले थे तो हाथ जोड़के बोला हम ये तीनों कानून वापिस ले रहे हैं अब मैं इसे पूछना चाहता हूँ कि किसके कहने पे तो आपने कानून बनाए थे और किसके कहने पे आपने वापिस ले लिए सेंकड़ों किसानों की जान चली गई इस देश में किसान को जो हक और अधिकार मिलना चाहिए किसान के नमबर राजनी सब करते हैं किसान के नारे सब देते हैं लेकिन सही माइने में किसान उसके परिवार को भला और भविश अगर बेतर करना कोई चाहता है उन लोगों के पैचान आपको करनी पड़ेगी मैं किसान परिवार में पैदा हुआ और मैसे बोलता हूँ कि मेरा जर्म गाव में नहीं हुआ मेरे पता जी एर फोर्स में थे तो जहां जा एर फोर्स का सेशन था माहा हमारे पोस्टिंग होती थी लेकिन जो किसान के दर्द को नहीं समझ सकता जो किसान की मुश्कुल को नहीं समझ सकता वो सरफ भाषाण दे सकता है और मैं यह बार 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 बोलता हूं जब तक किसानों के बच्चे गरीब के बच्चे उन कुर्षयों पर नहीं बैठ जाएंगे जहां से इस बेश की परदेश की नीत के अलाग होती है तब तक देश का कलनान प्रदिश का कलनान नहीं हो सकता जिसको पता होगा कि मुझे बैंक से गर 50,000 रुपे का लोन लेना है उस किसान की चपल घिस जाती है जूती घिस जाती है बैंक के चकर काटते काटते हैं दो बार क्लर्क मिलेगा बोलेगा टेस्ट करके लाओ कोई धन्ना सेट मोटा सामी कोई उद्योग पती बैंक मेनेजर को फोन कर दे तो दस क्रोर का चेक उसी घर पहुंच जाता है बैंक मेनेजर लिके जाए तो इस बैलेटर में फिलाल इतना है सचिन पाइलेट इस समय असंबूदित कर रहे हैं वालिंदू जी राकेश मोड़ पूर्गों नौजवान दोस्तों प्यारे बच्चों मैं सबसे पहले आप सभी लोगों का धन्यवाद करना चाहता हूं कि आपने आज हम सब के निमंदरन को सुविकार किया और इस किसान सम्मेलन में आप यहां सम्मिलित हुए हैं पिछले दो तिन दिनों से इसी प्रकार क किसान सम्मेलन हम लोगों ने पहले नागौर में किये और कल में हनवानगर जिले में था पीली बिन्ना में बहां पर भी हमने किसानों को एकत्रित संगटित और आगे बढ़ने के रास्ति के तरफ उनको उनसे बातें की उनकी बात को सुना अपनी बात को रखा शेकावटी क इस दर्थी पर बीरों की जमीन है एतिहासी की मिट्टी है और यहां पर जब जब मुझे आने का मौका मिला है आप सबने अपार्स नहीं और प्रेम दिया है मैं आप सबका कायल रहूंगा लेकिन आज इस मुद्टे को लेकर हम पूरे परदेश में सबी किसानों को उनके और सब्सक्राइवन में किसानों के परिवार में किसानों के भविश्च के लिए हम लोग क्या कर सकते हैं 75 साल बाद आज भी सरकारे आई और चली गई लेकिन इस देश में सबसे मेहनती सबसे मांदार लेकिन दुर्भा के पर सबसे वंचित कोई वर्ग है तो वो किसान वर्ग है इस देश में दो तीहाई जन्ता जमीन पर काम करती है धर्टी का चीना चीर का रहनाज पैदा करती है एक सो तीस करों लोगों का पेट पालते हैं उस किसान को जो मान समान साहिता सयोग मदद मिलनी चाहिए उसके बच्चों को जो भविश मिलना चाहिए वो मिल नहीं रहा और मैं सवाल पूछना चाहता हूँ उन लोगों से जो दिल्ली में आठ साल से सरकार में बैठे हैं ये वो भाजबा के साथी हैं जो चुनाप पचार में बोलते थे कि हम किसान की आमनी दुगनी कर देंगे बोलो कहा की निगाब बीजेपी ने हमने तो नहीं कि आपको वादा करने के लिए लेकिन बीजेपी के साथियों ने कहा आप वोट दो हम किसान की आमनी दुगनी कर देंगे कि सारी किसान बैठे हैं मैं आपसे पूछना चाहता हूं किसी की आंदनी दुग नी होई किसानों की अगर कुछ दुगनी चोगनी हो रही है तो खाद की खिमत पेटरोल की डीजल की बीच की यूरिया की बिजली की ये सारी किमते आस्मान चू रही है कोई भला आदमी केन की सरकार का कर ये बोलने को तयार नहीं है कि ये महंगाई कम करने की कोशिश भी करेंगे आप उनसे पूछो गैस का सिलिंडर 12 रुपे का क्यूं बिकरा है तो कहते हिंदुस्तान और पाकिस्तान आप पूछो किसान आज भुकमरी के कार बखड़ा है जो दो तीन बीगे में खेदी करते हैं उस पे क्या बचता होगा क्या पालता होगा क्या बचाता होगा ये सवाल पूछो तो केन की सरकार के लोग बीज़पे के साथ ही बोलते हैं हिंदुस्तान पाकिस्तान मुसल्मान हिंदु मंदिर मस्जिद इसी चर्चा में लोगों को समेटना चाहते हैं लेकिन मैं चाहता हूँ हम सब चाहते हैं किसान को एक ऐसी रूप रेखा देनी जरूरी है किसान को मदद अगर आप नहीं कर सकते हो तो किसान पे जो प्रहारा आपने किया था ये तीन जो काले कानून बनाए थे अपनी जिद्व मनाए थे और एक साल तक किसानों ने देश की राजधानी में धरने दिये पदर्शन किया चक्का जाम किया तो एक साल के बाद जब चुनाम आने वाले थे तो हाथ जोड़के बोला ये तीनों कानून वापिस ले रहे है अब मैं इसे पूछना चाहता हूँ कि किसके कहने पे तो आपने कानून बनाए थे और किसके कहने पे आपने वापिस ले लिए सेंकडों किसानों की जान चली गई इस देश में किसान को जो अधिकार मिलना चाहिए किसान के नम राजनी त焦 करते हैं किसान के नारे सब देते हैं लेकिन सही मायने में किसान उसके परिवार को भड़ा और भविष अगर बेढ़ना कोई चाहता है उन लोगों के पहचान आपको करनी पड़ेगी मैं किसान परिवार में पैदा हुआ और मैंसे बोलता हूं कि मेरा जर्म गाव में नहीं हुआ मेरे पता जी एरफोर्स में थे तो जहांचा एरफोर्स का सेशन था मां हमारे पोस्टिंग होती थी लेकिन जो किसान के दर्द को नहीं समझ सकता जो किसान के मुश्कुल को नहीं समझ सकता वो सरफ भाषण दे सकता है और मैं यह बात बार बार बोलता हूं जब तब तक किसानों के बच्चे गरीब के बच्चे उन कुर्षयों पर नहीं बैठ जाएंगे जहां से इस देश की प्रदेश की निक्या लाग होती है तब तक देश का कलना प्रदेश का कलना नहीं हो सकता जिसको पता होगा कि मुझे बैंक से गर 50,000 रुपे का लोन लेना है उस किसान की चपल गिज़ जाती है जूती गिज़ जाती है बैंक के चकर काटते काटते है दो बार क्लर्क मिलेगा बोलेगा टेस्ट करके लाओ नोटराइस करके लाओ ये प्रमान पत्र दो क्या गिर्वी बैंक मेनेजर को फोन कर दे तो दस क्रोड का चेक उसी घर पहुंच आता है बैंक मेनेजर लिके जाता है तो इस प्लेटर में फिलाल इतना है सचिन पालेट इस समय असंबूदित कर रहे हैं बालिंदू जी राकेश मोरदिया जी मनीश यादव साहब सुभाश मील जो चारे बच्चों मैं सबसे पहले आप सभी लोगों का धन्यवाद करना चाहता हूं कि आपने आज हम सब के निमंदरन को स्विकार किया और इस किसान सम्मिलन में आप यहां समलित हुए हैं पिछले दो-तिन दिनों से इसी प्रकार के किसान सम्मिलन हम लोगों ने पहले नागौर में किये और कल मैं हनवानगर जिले में था पीली बिन्ना में बहाँ पर भी हमने किसानों को एकत्रित संगटित और आगे बढ़ने के रास्ति के तरफ उनको उनसे बातें की उनकी बात को सुना अपनी बात को रखा शेखावटी की इस दर्ती पर बीरों की जमीन है एतिहासी की मिट्टी है और यहाँ पर जब जब मुझे आने का मौका मिला है आप सबने अपार्स ने और प्रेम दिया है मैं आप सब का कायल रहूंगा लेकिन आज इस मुद्धे को लेकर हम पूरे परदेश में सभी किसान को उनके जीवन में जो परिवर्ट लाने की उम्मीद हम देखना चाहते हैं किसानों के जीवन में किसानों के परिवार में किसानों के भविश्च के लिए हम लोग क्या कर सकते हैं 75 साल बाद आज भी सरकारे आई और चली गई लेकिन इस देश में सबसे मेहनती सबसे मांदार लेकिन दुर्भा के पर सबसे वंचित कोई वर्ग है तो वो किसान वर्ग है इस देश में दो तिहाई जन्ता जमीन पर काम करती है धर्टी का चीना चीर का रहनाज पैदा करती है 130 करड़ों का पेट पालते हैं उस किसान को जो मान सम्मान साहिता सयोग मदद मिलनी चाहिए उसके बच्चों को जो भविश मिलना चाहिए वो मिल नहीं रहा और मैं सवाल पूछना चाहता हूँ उन लोगों से जो दिल्ली में 8 साल से सरकार में बैठे हैं ये वो भाजबा के साथी हैं जो चुनाब पचार में बोलते थे कि हम किसान की आमनी दुगनी कर देंगे बोलो कहा की निगाब बीजेपी ने हमने तो नहीं का आपको वादा करने के लिए लेकिन बीजेपी के साथियों ने कहा आप वोट दो हम किसान की आमनी दुगनी कर देंगे कि सारी किसान बैठे हैं मैं आप से पूछना चाहता हूं किसी की अमदनी दुगनी होई किसानों की अगर कुछ दुगनी चौगनी हो रही है तो खाद की कीमत पेटरोल की डीजल की बीच की यूरिया की बिजली की ये सारी कीमते आस्वान छू रही है कोई भला आदमी केन की सरकार का आकर ये बोलने को तयार नहीं है कि महंगाई कम तरने की कोशिश भी करेंगे आप उनसे पूछो गैस का सिलंडर 12 रुपे का क्यूं बिकरा है तो कहते हिंदुस्तान और पाकिस्तान आप पूछो किसान आज भुकमरी के गार बखड़ा है जो दो तीन बीगे में खेदी करते हैं उस पे क्या बचता होगा क्या पालता होगा क्या बचाता होगा ये सवाल पूछो तो केन की सरकार के लोग बीजेबी के साथी बोलते हैं हिंदुस्तान पाकिस्तान मुसल्मान हिंदू मंदिर मस्जिद इसी चर्चा में लोगों को समेटना चाहते हैं लेकिन मैं चाहता हूं हम सब चाहते हैं किसान को एक ऐसी रूप रेखा देनी जरूरी है किसान को मदद अगर आप नहीं कर सकते हो तो किसान पे जो प्रहारा आपने किया था ये तीन जो काले कानून बनाए थे अपनी जिद्म मनाए थे और एक साल तक किसानों ने देश की राजधानी में धरने दिये पदर्शन किया, चक्का जाम किया तो एक साल के बाद जब चुनाम आने वाले थे तो हाथ जोड़के बोला, ये तीनों कानून वापिस ले रहे हैं हम बैसे पूछना चाहता हूँ कि किसके कहने पे तो अपने कानून बनाए थे और किसके कहने पे अपने वापिस ले लिए किसान की जान चली गई इस देश में किसान को जो हक और अधिकार मिलना चाहिए किसान के नमब राजनी सब करते हैं किसान के नारे सब देते हैं लेकिन सही माइने में किसान उसके परिवार को भला और भविष अगर बेदर करना कोई चाहता है उन लोगों के पैचान आपको कर हुआ और मैसे बोलता हूं कि मेरा जरंगाओ में नहीं हुआ मेरे पटा Gil एएफोर्स में थे तो जहां-जाएफोर्स का स्थेशन यह माहा पोस्टिंग होती थी लेकिन जो किसान की अग Почему नहीं समझ सकता तो नहीं बाशन को नहीं के बच्चे उन कुर्षे उपर नहीं बैठ जाएंगे जहां से इस देश की प्रदेश की नीतिया लाग होती है तब तक देश का कल्णा प्रदेश का कल्णा नहीं हो सकता जिसको पता होगा कि मुझे बैंक से कर 50 रुपे का लोन लेना है उस किसान की चपल घिज जाती है जू तो दस क्रोड का चेक उसी घर पहुंचाता है बैंक बैंक बेनेजर लिके जाता है तो इस फिलाल इतना ही है सचिन पाइलेट इस समय असंभूदित कर रहे हैं वालिंदू जी राकेश मोडिया जी मनीश यादव साहब सुभाश मील जो खंडेला से आए हैं मंच पर उपस् सबी नितागन और इस किसान सम्मिलन में मौजूद मेरे किसान भाईयों माताओं भेनों बुजर्गों नौजवान दोस्तों प्यारे बच्चों मैं सबसे पहले आप सबी लोगों का धन्यवाद करना चाहता हूं कि आपने आज हम सब के निमंदरन को स्विकार किया और इस क पहले नागौर में किये और कल मैं हनवानगर जिले में था पीली बिन्गा में बहाँ पर भी हमने किसानों को एकत्रित संगटित और आगे बढ़ने के रास्ति के तरफ उनको उनसे बातें की उनकी बात को सुना अपनी बात को रखा शेखावटी की इस दर्ती पर बीरों की जमीन है एतिहासी की मिट्टी है और यहां पर जब जब मुझे आने का मौका मिला है आप सबने अपार्स ने और प्रेम दिया है मैं आप सबका कायल रहूंगा लेकिन आज जिस मुद्द्ध को लेकर हम पूरे परदेश में सभी किसानों को उनके जीवन में जो परिवर्त देश के लिए हम लोग क्या कर सकते हैं 75 साल बाद आज भी सरकारे आई और चली गई है लेकिन इस देश में सबसे महनती सबसे मांदार लेकिन दुर्भा के बश्च सबसे वंचित कोई वर्ग है तो वो किसान वर्ग है इस देश में दो तीहाई जन्ता जमीन पर काम करती है धर्टी का सीना चीर का रहनाज पैदा करती है एक सो तीस करोड़ों का पेट पालते हैं उस किसान को जो मान समान साहिता सयोग मदद मिलनी चाहिए उसके बच्चों को जो भविश मिलना चाहिए वो मिल नहीं रहा और मैं सवाल पूछना चाहता हूँ उन लोगों से जो दि आमनी दुगनी कर देंगे बोलो कहा कि निगाभी जेपी ने हमने तो नहीं का आपको वादा करने के लिए लेकिन बीजेपी के स्यातियों ने कहा आप वोट दो हम किसान की आमनी दुगनी कर देंगे सारी किसान बैठे हैं मैं आप से पूछना चाहता हूँ किसी की आमनी दुगनी होई किसानों की अगर कुछ दुगनी चोगनी हो रही है तो खाद की कीमत पेटरोल की डीजल की बीज की यूरिया की बिजली की यह सारी कीमते आस्मान चुँ रही है कोई भ़ला आदमी केन की सरकार का कर यह बोलने को तयार नहीं है कि यह महँगाई कम करने की कोशिश भी करेंगे आप उनसे पूछो गैस का सिलिंडर 12 रुपे का क्यों बिक रहा है तो कहते हिंदुस्तान और पाकिस्तान आप पूछो किसान आज भुकमरी के कार बखड़ा है जो दो तीन भीगे में खेदी करते हैं उस पे क्या बचता होगा क्या पालता होगा क्या बचाता होगा यह सवाल पूछो तो केन की सरकार के लोग बीजेपे के साथी बोलते हैं हिंदुस्तान, पाकिस्तान, मुसल्मान, हिंदू, मंदिर, मस्जिद इसी चर्चा में लोगों को समेटना चाहते है लेकि मैं चाहता हूँ, हम सब चाहते है किसान को एक ऐसी रूप रेखा देनी जरूरी है किसान को मदद अगर आप नहीं कर सकते हो तो किसान पर जो प्रहारा आपने किया था ये तीन जो काले कानून बनाए थे अपनी जिद्व मनाए थे और एक साल तक किसानों ने देश के राजधानी में धरने दिये पदर्शन किया, चक्का जाम किया तो एक साल के बाद जब तुनाम आने वाले थे तो हाथ जोड़के बोला, ये तीनों कानून वापिस ले रहे हैं अब मैं इसे पूछना चाहता हूँ कि किसके कहने पे तो आपने कानून बनाए थे और किसके कहने पे आपने वापिस ले लिए सेंकड़ों किसानों की जान चली गई इस देश में किसान को जो हक और अधिकार मिलना चाहिए किसान के नम बराजनी सब तरते हैं किसान के नारे सब देते हैं लेकिन सही माइने में किसान उसके परिवार को भला और भविश अगर बेदर करना कोई चाहता है उन लोगों के पैसान आपको करनी पड़ेगी मैं किसान परिवार में पैदा हुआ और मैं इसले बोलता हूं कि मेरा जनम गाउ में नहीं हुआ मेरे पता जी एर फोर्स में थे तो जहां जाए एर फोर्स का सेशन था माहा हमारे पोस्टिंग होती थी लेकिन जो किसान के दर्द को नहीं समझ सकता जो किसान की मुश्कुल को नहीं समझ सकता वो सरफ बाज़न दे सकता है और मैं यह बार बार बोलता हूं जब तक किसानों के बच्चे गरीब के बच्चे उन कुर्षियों पर नहीं बैठ जाएंगे जहां से इस देश की परदेश की नीतिया लाग होती है तब तक देश का कल्णान परदेश का कल्णान नहीं हो सकता जिसको पता होगा कि मुझे बैंक से गर 50,000 रुपे का लोन लेना है उस किसान की चपल घिज जाती है जूती घिज जाती है बैंक के चकर काटते काटते है दो बार क्लर्क मिलेगा आप मोझे का टेस्ट करके लाओ नोटराइस करके लाओ ये प्रमान पत्र दो क्या गिर्वी रखोगे दस चक्र काटेगा फिर किसी दलाल को दो पांस जार रुपे पकलाएगा तब जाके उसको मिलें के पचाहईजार रुपे यह अखिकत मिनिये देश की उस्था के अंदर और धन्ना सेट मोटा सामी को उद्योग पती बैंक मेनेजर को फोन कर दे तो दस क्रोड का चेक उसी घर पहुंच जाता है बैंक मेनेजर लिके जाएं तो इस बलेटर में फिलाल इतना है है सचिंद पाइलेट इस समय असंबोधित कर रहा है वालिंदू जी राकेश मोडिया जी मनीश यादव साहब सुभाश मील जो खंडेला से आये हैं मंच पर उपस्तित सभी न अन्यवाद करना चाहता हूं कि आपने आज हम सब के निमंदरन को सुभीकार किया और इस किसान समयलन में आप यहां समलित हुए हैं पिछले दो-तिन दिनों से इसी प्रकार के किसान समयलन हम लोगों ने पहले नागावर में किये और कल मैं हनवानर जिले में था पीली बिंगा में बहाँ पर भी हमने किसानों को एकत्रित संगटित और आगे बढ़ने के रास्ति के तरफ उनको उनसे बातें की उनकी बात को सुना अपनी बात को रखा शेखावड़ी की इस दर्ती पर बीरों की जमीन है एतिहासी की मिट्टी है और यहां पर जब जब मुझे आने का मौका मिला है आप सबने अपार्स ने और प्रेम दिया है मैं आप सब का कायल रहूंगा लेकिन आज इस मुद्टे को लेकर हम पूरे परदेश में सभी किसा किसानों को कि उनके जीवन में परिवर्त लाने की उम्मीद हम देखना चाहते हैं कि किसानों के जीवन में किसानों के परिवार में कि सानुंगे भावश्च के लिए कि हम लोग क्या कर सकते हैं 55 साथ बाद आज भी सरकारे आई और चली गई लेकिन इस देश में सबसे मेहनती सबसे मांदार लेकिन दुर्भा के पर सबसे वंचित कोई वर्ग है तो वह किसान वर्ग है इस देश में दो तीहाई जन्ता जमीन पर काम करती है धरती का चीना चीर का रहनाज पैदा करती है 130 करों का पेट पालते हैं उस किसान को जो मान सम्मान साहिता सयोग मदद मिलनी चाहिए उसके बच्चों को जो भविश मिलना चाहिए वो मिल नहीं रहा और मैं सवाल पूछना चाहता हूँ उन लोगों से दिल्ली में 8 साल से सरका में बैठे हैं यह वो भाजबा के साथ हैं जो चुनाब पचार में बोलते थे कि हम किसान की आमनी दुगनी कर देंगे बोलो कहा कि निगा बीजेपी ने हमने तो नहीं का आपको वादा करने के लिए लेकिन बीजेपी के साथ यह ने कहा आप वोट दो हम किसान की आमनी पूछना चाहता हूं किसी की अंदर दुगनी हुई किसानों की अगर कुछ दुगनी चौक निको हो रही है तो खाड की कीमत पैडरोल की डीजल की बीच की यूरिया की बिजली की ये सारी किमते आस्मान चू रही है कोई भला आदमी केंद की सरकार का आकर ये बोलने को तयार नहीं है के महंगाई कम करने की कोशिश भी करेंगे आप उनसे पूछो गैस का सिलिंडर 12 रुपे का क्यों विक रहा है तो कहते हिंदुस्तान और पाकिस्तान आप प आप पूछो तो केंड की सरकार के लोग बिज़फल के साथ ही बोलते हैं हिंदुस्तान पाकिस्तान मुसल्मान हिंदू मंदिर मस्जद इसी चर्शा में लोगों को समेटना चाहते हैं लेकिन मैं चाहता हो हम सब चाहते हैं किसान को एक ऐसी रूप रेखा देनी जरूरी है किसान को मदद अगर आप नहीं कर सकते हो तो किसान पर जो प्रहारा आपने किया था ये तीन जो काले कानून बनाए थे अपनी जिद्व मनाए थे और एक साल तक किसानों ने देश की राजदानी में धरने दिये परदर्शन किया चक्का जाम किया जब किनाम आने वाले थे झो हाँज़ जोड़के बोला यह तीनों कौनून वापस ले रहे हैं और मैं ऎसे पूछना चाहता हूँ कि किश के कहने पर तो आपने कानून बनाए थे और किसके कहने पर आपने वापस ले लिये कि सेकड़ों किसानों की जान चली गई इस देश में किसान को जो हग और अधिकार मिलना चाहिए किसान के नमब राजनी सब करतेματα किसान के नारे सब देते हैं लेकिन सही माइने में किसान उसके परिवार को भला और भविश्य अगर बेदर करना को चाहता है उन लोगों के पैचान आपको करनी पड़ेगी मैं किसान परिवार में पैदा हुआ और मैं इसले बोलता हूँ कि मेरा जन गाउ में नहीं हुआ मेरे पता जी एर फोर्स में थे तो जहां जा एर फोर्स का सेशन था माहा हमारे पोस्टिंग होती थी लेकिन जो किसान के दर्दों नहीं समझ सकता जो किसान की मुश्कुल नहीं समझ सकता वो सिर्फ भाशन दे सकता है और मैं यह बार बार बोलता हूं जब तक किसानों के बच्चे गरीब के बच्चे उन कुर्षियों पर नहीं बैठ जाएंगे जहां से इस बेश की परदेश की नीतिया लाग होती है तब तक बेश का कल्णा परदेश का कल्णा नहीं हो सकता जिसको पता होगा कि मुझे बैंक से गर 50 रुपे का लोन लेना है उस किसान की चपल गिस जाती है जूती गिस जाती है बैंक के चकर काटते काटते हैं दो बार क्लर्क मिलेगा बोलेगा टेस्ट करके लाओ नोटराइस करके लाओ यह प्रमान पत्र दो क्या गिर्वी रखोग कोई उद्योगपती बैंक मेनेजर को फोन कर दे तो दस क्रोड का चेक उसी घर पहुंचाता है बैंक मेनेजर लिके जाता है तो इस में फिलाल इतना है है सचिन पाइलेट इस समय असंबूदित कर रहे हैं बालिंदू जी राकेश मोरदिया जी मनीश यादव साहब सुभा पाश्मील जो खंडेला से आये हैं मंचपर उपस्तित सभी नितागन और इस किसान सम्मिलन में मौजूद मेरे किसान भाईयों माताओं भेनों बुजुर्गों नौजवान दोस्तों प्यारे बच्चों मैं सबसे पहले आप सभी लोगों का धन्यवाद करना चाहता हूं कि आपने आज हम सब के निमंदरन को सुविकार किया और इस किसान सम्मिलन में आप यहां सम्मिलित हुए हैं पिछले दो तिन दिनों से इसी प्रकार के किसान सम्मिलन हम लोगों ने पहले नागौर में किये और कल मैं हनवानगर जिले में था अपकी बिना में बहां पर भी हम किसानों को एकत्रित संगटित और आगे बढ़ने के रास्ति के तरफ उनको उनसे बातें की उनकी बात को सुना अपनी बात को रखा शेखावटी की इस दर्थी पर बीरों की जमीन है एतिहासी की मिटी है और यहां पर जब जब मुझे आने का मौका मिला है आप सबने अपार किसानों को उनके जीवन में जो परिवर्त लाने की उम्मीद हम देखना चाहते हैं किसानों के जीवन में किसानों के परिवार में किसानों के भविश्य के लिए हम लोग क्या कर सकते हैं 75 साल बाद आज भी सरकार हैं और चली गई लेकिन इस देश में सबसे मेहनती सबसे मा तो वो किसानवर्ग है इस देश में दो ती हाई जन्ता जमीन पर काम करती धर्थी का छीना चीर का रनाज पैदा करती है एक सो तीस करों लोगों का पेट पालते हैं उस किसान को जो मान सम्मान साहिता सयोग मदद मिलनी चाहिए उसके बच्चों को जो भविश्ट मिलना चाहिए वो मिल नहीं रहा और मैं सवाल पूछना चाहता हूँ उन लोगों से जो दिल्ली में आठ साल सी सरकार में बैठे है ये वो भाजबा के साथी हैं जो चुनाब पचार में बोलते थे कि हम किसान की आमदनी दुगनी कर देंगे बोलो कहा की निगा बीजेपी ने हमने तो नहीं कहा आपको वादा करने के लिए लेकिन बीजेपी के साथियों ने कहा आप वोट दो हम किसान की आमदनी दुगनी कर देंगे कि सारे किसान बैठे हैं कि से पूछ ना चाहता हूं किसी की अंगि दुगनी हमभी किसान की अगर कुछ दुगनी जोगनी हो रही है तो खाद की गीमत पैट्रॉल की डीजल की बीच की यूरिया की बिजली की यह सारी किमत यास्वान छू रही हैं कोई भला आदमी केंद की सरकार का आकर ये बोलने को तयार नहीं है कि ये महंगाई कम करने की कोशिश भी करेंगे आप उनसे पूछो गैस का सिलिंडर 12 रुपे का क्यों भिकरा है तो कहते हिंदुस्तान और पाकिस्तान आप पूछो किसान आज भुकमरी के गार पकड़ा है जो दो-तीन बीगे में खेदी करते हैं उस पे क्या बशता होगा क्या पालता हुआ क्या बचाता होगा ये सवाल पूछो तो केंड की सरकार के लोग बीज़पे के साथ ही बोलते हैं हिंदुस्तान पाकिस्तान मुसल्मान हिंदू मंदिर मस्जिद किसी चर्चा में लोगों को समेटना चाटे हैं लेकिन वीक으ं मैं चाहता है हम सब चाते हैं किसान को एक ऐसी रूपरे ख़ा देनी जूरुरी है किसान को मदब अगर आप Nathan कर सकते हो तो किसान पर जो प्रहारा आपने किया था ये दिन जो काले कानुन बनाये थे अपनी जित्म मनाय थे तो एक साल के बाद जब चुनाम आने वाले थे तो हाथ जोड़के बोला ये तीनों कानून वापिस ले रहे हैं अब मैं इसे पूछना चाहता हूं कि किसके कहने पर अपने कानून बनाए थे और किसके कहने पर अपने वापिस ले लिए किसान की जान चली गई इस देश में किसान को जो हक और अधिकार मिलना चाहिए किसान के नमब राजनी सब करते हैं किसान के नारे सब देते हैं लेकिन सही माइने में किसान उसके परिवार को भला और भविश अगर बेतर करना कोई चाहता है उन लोगों के पैसान आपको करनी पड़ेगी। मैं खिसान परिवार में पड़ा हुआ और में असरे ही बोलता हूँ कि मेरा जनम तरफ उना रही हुआ मेरे पता जी एर फोर्स में थे तो जहां जा एर फोर्स का स्टेशन था माहा हमारे पोस्टिंग होती थी लेकिन जो किसान के दर्द को नहीं समझ सकता जो किसान की मुश्कुल को नहीं समझ सकता वो सरफ भाशन दे सकता है और मैं ये लोए और बार बार बोलता हूँ जब तक किसानों के बच्छे गरीब के बच्छे उन कुर्से ऑप नहीं बैठ जाएंगे जाहन से इस देस्ट की पर देश्की नीटया लागए होती है तब तक देस का क्लाई पर्देश। का कला नहीं प्रमान पत्र दो क्या गिर्वी रखोगे दस चक्र काटेगा फिर किसी दलाल को दो पांस जार रुपे पकड़ाएगा तब जा कि उसको मिलें के पचाहई जार रुपे यह अखीकत मनिये देश की विश्था के अंदर और धन्ना सेट मोटा सामी को फुद्योग पती बैंक मे इश्यादव साब सुभाष मील जो खंडेला से आए हैं मंच पर उपस्तित सभी नितागन और इस किसान सम्मिलन में मौजूद मेरे किसान भाईयों माताओं भेनों बुजर्गों नौजवान दोस्तों प्यारे बच्चों मैं सबसे पहले आप सभी लोगों का धन्यवाद क ना चाहता हूँ कि आपने आज हम सब के निमंतरन को सुभी कार किया और इस किसान सम्मिलन में आप यहां सम्मिलित हुए हैं पिशले दो तिन दिनों से इसी प्रकार के किसान सम्मेलन हम लोगोंने पहले नागौर में किये और कल मैं हनवानगर जिले में था पीली बिंगा में बहाँ पर भी हमने किसानों को एकत्रित संगटित और आगे बढ़ने के रास्ति के तरफ उनको उनसे बातें की उनकी बात को सुना अपनी बात को रखा शेखावटी की इस दर्ती पर बीरों की जमीन है एतिहासी की मिट्टी है और यहां पर जब जब मुझे आने का मौका मिला है आप सबने अपार्स ने और प्रेम दिया है मैं आप सब का कायल रहूंगा लेकिन पर तलाने की अमीद हम देखना चाहते हैं किसांव के जीवन में किसांव के परिवार में किसांव के भविश्च के लिए हम लोग क्या कर सकते हैं 75 сाल बाज आज भी सरकार ने आई और चली गई लेकिन इस देश में सबसे मेहनती सबसे मांदार लेकिन दुर्भागिवर्ष सबसे वंचित कोई वर्ग है तो वो किसान वर्ग है इस देश में दो त्याई जनता जमीन पर काम करती है धर्ती का चीना चीर का रहनाज पैदा करती है एक सो तीस करूड लोगों का पेट पालते हैं उस किसान को जो मान सम्मान साहिता सयोग मदद मिलनी चाहिए उसके बच्चों को जो भविश मिलना चाहिए वो मिल नहीं रहा और मैं सवाल पूछना चाहता हूं उन लोगों से दिल्ली में आठ साल से सरकार में बैठे हैं यह वो भाजबा के साथ हैं जो चुनाप पचार में बोलते थे कि हम किसान की आमनी दुगनी कर देंग पूरां के बोलो कहा कि निगाफ बीजय पी ने कि हमने तो नहीं की आपको बादा करने के लिए लेकिन बीजय पी के सहाथ यो ने का आप वोड़ ओ हम्त किसान कि आमनी दुगनी कर देंगे मैं आप से पूछना चाहता हूँ किसी की अंगनी दुगनी हो किसानों की है अगर कुछ दुगनी जोगनी हो रहे है तो खाज की कीमत पेटरॉल की डीजल की बीज की यूरिया की बिजली की ये सारी किमते आस्मान छू रही है कोई भला आदमी केन की सरकार का कर ये बोलने को तयार नहीं है कि ये महंगाई कम करने की कोशिश भी करेंगे आप उनसे पूछो गैस का सिलिंडर 12 रुपे का क्यूं बिकरा है तो कहते हिंदुस्तान और पाकिस्तान आप पूछो किसान आज भुकमरी के कार बखड़ा है जो दो तीन बीगे में खेदी करते हैं उस पे क्या बसता होगा क्या पालता होगा क्या बचाता होगा ये सवाल पूछो तो केन की सरकार के लोग बीजेपे के साथी बोलते हैं हिंदुस्तान, पाकिस्तान, मुसल्मान, हिंदू, मंदिर, मस्जिद इसी चर्चा में लोगों को समेटना चाहते हैं लेकिन मैं चाहता हूँ, हम सब चाहते हैं किसान को एक ऐसी रूप रेखा देनी जरूबी है किसान को मदद अगर आप नहीं कर सकते हो तो किसान पे जो प्रहारा आपने किया था ये तीन जो काले कानून बनाए थे अपनी जिद्व मनाए थे और एक साल तक किसानों ने देश की राजधानी में धरने दिये पदर्शन किया, चक्का जाम किया तो एक साल के बाद जब चुनाम आने वाले थे तो हाथ जोड़के बोला, ये तीनों कानून वापिस ले रहे है मैं इसे पूछना चाहता हूँ कि किस के कहने पे तो आपने कानून बनाए थे और किस के कहने पे आपने वापिस ले लिए सेंकड़ों किसानों की जान चली गई इस देश में किसान को जो हक और अधिकार मिलना चाहिए कि किसान के नमबर राजनी सब करते हैं किसान के नारे सब देते हैं लेकिन सही माइने में किसान उसके परिवार को भला और भविश अगर बेतर करना कोई चाहता है उन लोगों के पैसान आपको करनी पड़ेगी मैं किसान परिवार में पैदा हुआ और मैं इसले बोलता हूं कि मेरा जर्म गाउं में नहीं हुआ मेरे पता जी एरफोर्स में थे तो जहां जाए एरफोर्स का स्टेशन था वहां हमारे पोस्टिंग होती थी लेकिन जो किसान के दर्द को नहीं समझ सकता जो किसान के मुश्कुल को नहीं समझ सकता वो सरफ भाषण दे सकता है और मैं यह बात बार बार बोलता हूं जब तक किसानों के बच्चे गरीब के बच्चे उन कुर्शें पर नहीं बैठ जाएंगे जहां से इस बेश की परदे लेना है उसके सान की चपल कि जाती है जूति कि जाती है बैंक के चकर काटते काट दो बार क्लरक मिलेगा बोलेगा टेस्ट करके लाओ नोटराइस करके लाओ यह प्रमान पत्र दो क्या गिभी रखोगे दस चकर काटेगा फिर किसी दलाल को दो पाँजार उपे सब्सक्राइब बैंक बेनेजर लिखे जाए तो इस बलेटर में फिलाल इतना ही है सचिन पाइलेट इस समय असंबूदित कर रहे हैं बालिंदू जी राकेश मोरदिया जी मनीश यादव साहब सुभार शमील जो खंडेला से आये हैं मंच पर उपस्तित सभी नितागन और मौजूद मेरे किसान भाईयों माताओं भेनों बुजर्गों नौजवान दोस्तों प्यारे बच्चों मैं सबसे पहले आप सभी लोगों का धन्यवाद करना चाहता हूं कि आपने आज हम सब के निमंदरन को स्विकार किया और इस किसान सम्मिलन में आप यहां सम्मिलित प्षरे दो-تिन दिनों से इशी प्र्कार के किसान सम्मिलन हम लोग ने पहले नागवर में किये और कल में हनवान गर्जिले में था पीली बंगा में बहां पर भी हमने किसानों को एकात्रिट संगटित और आगे बढ़ने के रास्ति के तरफ उनको उनसे बातें की उनकी बात को सुना अपनी बात को रखा शेखावड़ी की इस दर्ती पर बीरों की जमीन है एतिहासी की मिट्टी है और यहां पर जब जब मुझे आने का मौका मिला है आप सबने अपार्स ने और प्रे किसानों को उनके जीवन में जो परिवर्त लाने की उम्मीद हम देखना चाहते हैं किसानों के जीवन में किसानों के परिवार में किसानों के भविश्य के लिए हम लोग क्या कर सकते हैं 75 साल बाद आज भी सरकारे आई और चली गई लेकिन इस देश में सबसे मेहनती सबसे एमांदार लेकिन दुर्भा के वर्ष सबसे वंचित कोई वर्ग है तो वो किसान वर्ग है इस देश में दोती हाई जनता जमीन पर काम करती है धर्थी का सीना चीर का रहनाज पैदा करती है एक सो तीस करों लोगों का पेट पालते हैं उस किसान को जो मान सम्मान साहता स्योग मदद मिलनी चाहिए उसके बच्चों को जो भविश मिलना चाहिए वो मिल नहीं रहा है और मैं सवाल पूशना चाहता हूं उन लोगों से दिल्ली में आठ साल से सरकार में बैठे हैं यह वो भाजबा के साती हैं जो चुनाब पचार म ने कहा आप वोट दो हम किसान की आमनी दुगनी कर देंगे सारी किसान बैठे हैं मैं आप से पूछना चाहता हूँ किसी की आमनी दुगनी हुई किसानों की अगर कुछ दुगनी सोगनी हो रही है तो खाद की कीमत पेट्रोल की डीजल की बीच की यूरिया की बिजली की ये सारी कीमते आस्मान चू रही है कोई भला आदमी केन की सरकार का कर ये बोलने को तयार नहीं है कि ये महंगाई कम करने की कोशिश भी करेंगे आप उनसे पूछो गैस का सिलिंडर 12 रुबे का क्यूं बिकरा है तो कहते हिंदुस्तान और पाकिस्तान आप पूछो किसान आज भुकमरी के कहार बखड़ा है जो दो तीन भीगे में खेदी करते हैं उसमें क्या बशता होगा क्या पालता होगा क्या बचाता होगा ये सवाल पूछो तो केन की सरकार के लोग बीज़ेपे के साथी बोलते हैं हिंदुस्तान पाकिस्तान मुसल्मान हिंदू मंदिर मस्जिद इसी चर्चा में लोगों को समेटना चाहते हैं लेकिन मैं चाहता हूँ हम सब चाहते हैं किसान को एक ऐसी रूप रेका देनी जरूरी है किसान को मदद अगर आप नहीं कर सकते हो तो किसान पर जो प्रहारा आपने किया था ये तीन जो काले कानून बनाए थे अपनी जिद्व मनाए थे और एक साल तक किसानों ने देश के राजधानी में धरने दिये प्रदर्शन किया चक्का जाम किया तो एक साल के बाद जब चुनाम आने वाले थे तो हाथ जोड़के बोला हम ये तीनों कानून वापिस ले रहे हैं हम बैसे पूछना चाहता हूं कि किसके कहने पर तो आपने कानून बनाए थे और किसके कहने के आपने वापिस ले लिए सेंकड़ों किसानों की जान चली गई इस देश में किसान को जो हक और अधिकार मिलना चाहिए किसान के नमबर राजनी सब करते हैं किसान के नारे सब देते हैं लेकिन सही माइने में किसान उसके परिवार को भला और भविश्य अगर बेतर करना कोई चाहता है उन लोगों के पहचान आपको करनी पड़ेगी मैं किसान परिवार में पैदा हुआ और मैं इसले बोलता हूं कि मेरा जर्म गाव में नहीं हुआ मेरे पता जी एर फोर्स में थे तो जहां जा एर फोर्स का स्टेशन था माहा हमारे पोस्टिंग होती थी लेकिन जो किसान के दर्द को नहीं समझ सकता जो किसान की मुश्कुल को नहीं समझ सकता वो सरफ भाशन दे सकता है और मैं ये बात बार बार बोलता हूँ जब तक किसानों के बच्चे गरीब के बच्चे उन कुर्शों पर नहीं बैठ जाएंगे जहां से देश की परदेश क कि नीतिया लाग होती है तब तक देश का कल्णान प्रदेश का कल्णान नहीं हो सकता जिसको पता होगा कि मुझे बैंक अगर 50,000 रुपे का लोन लेना है उस किसान की चपल घिज जाती है जूती घिज जाती है बैंक के चकर काटते का दो बार क्लरक मिलेगा बोलेगा टेस्ट करके लाओ नोटराइस करके लाओ ये प्रमान पत्र दो क्या गिर्वी रखोगे 10 चकर काटेगा फिर किसी दलाल को 25,000 रुपे पकड़ाएगा तब जाके उसको मिलेंके 5000 रुपे ये अखिकत मनिये देश यूस था के इंदर और धन्ना सेट मोटा इसामी को उद्योक पती बैंक मेनेजर को फोन कर दे तो 10 क्रोड का चेक उसी घर पहुंचाता है बैंक मेनेजर लिके जाए तो इस बलेटर में फिलाल इतना ही है सचिंद पाइलेट इस समय असंबूदित कर रहे हैं बालिंदू जी राकेश मोरदिया जी मनीश यादव साब सुभाश मील जो खंडेला से आए हैं मंच पर उपस्तित सभी नितागन और इस किसान संभिलन में मौजूद मेरे किसान भाईयों माताओं भे के निमंदरन को सुभिकार किया और इस किसान समयलिन में आप यहां समलिप हुए हैं इसले दो तिन दिनों से इसी प्रकार कर किसान समयलन हम लोगों ने पहले नागौर में किये और कल मैं हनवानगर जिले में था पीली बिन्गा में बहाँ पर भी हमने किसानों को एकत्रित संगटित और आगे बढ़ने के रास्ति के तरफ उनको उनसे बातें की उनकी बात को सुना अपनी बात को रखा शेखावटी की इस दर्थी पर बीरों की जमीन है एतिहासी की मिट्टी है और यहाँ पर जब जब मुझे आने का मौका मिला है आप सबने अपार्स नहीं और प्रेम दिया है मैं आप सबका कायल रहूंगा लेकिन आज इस मुद्टे को लेकर हम पूरे परदेश में सबी किसानों को उनके जीवन में जो परिवर्त लाने की उम्मीद हम देखना चाहते हैं किसानों के जीवन में किसानों के परिवार में किसानों के भविश के लिए हम लोग क्या कर सकते हैं 75 साल बाद आज भी सरकार हैं और चली गई लेकिन इस देश में सबसे मैन्ती सबसे मांदार लेकिन दुर्भागी वर्ष सबसे वंचित कोई वर्ग है तो वो किसान वर्ग है इस देश में दो तिहाई जन्ता जमीन पर काम करती है धर्टी का सीना चीर का रहनाज पैदा करती है 130 करों लोगों का पेट पालते है उस किसान को जो मान, सम्मान, साहिता, सयोग, मदद मिलनी चाहिए उसके बच्चों को जो भविश्च मिलना चाहिए वो मिल नहीं रहा और मैं सवाल पूछना चाहता हूँ उन लोगों से जो दिल्ली में आठ साल से सरकार में बैठे है ये वो भाजबा के साथी हैं जो तुनाब पचार में बोलते थे कि हम किसान की आमनी दुगनी कर देंगे बोलो कहा की निगाब बीजेपी ने हमने तो नहीं का आपको वादा करने के लिए लेकिन बीजेपी के साथियों ने कहा आप वोट दो हम किसान की आमनी दुगनी कर देंगे इस सारी किसान बैठे हैं मैं आप से पूछना चाहता हूँ किसी की आमनी दुगनी हुई किसानों की अगर कुछ दुगनी चोगनी हो रही है तो खाज की कीमत पेट्रोल की डीजल की बीज की यूरिया की बिजली की ये सारी किमते आस्मान चू रही हैं कोई भला आदमी के इनकी सरकार का कर ये बोलने को तयार नहीं है कि ये महंगाई कम करने की कोशिश भी करेंगे आप उनसे पूछो गैस का सिलिंडर 12 रुपे का क्यों बिकरा है तो क सब्सक्राइब स्वालता हुआ क्या बचाता होगा ये सवाल पूछओ तो केन की सरकार के लोग बीजईपे के साथ ही बोलते हैं हिंदुस्तान, पाकिस्तान, मुसल्मान, हिंदू, मंदिर, मस्झिद इसी चर्चा में ये लोगों को समीटना चाहते हैं लेकिन मैं चाहता किसान को एक ऐसी रूप रेखा देनी जरूरी है किसान को मदद अगर आप नहीं कर सकते हो तो किसान पर जो प्रहारा आपने किया था ये तीन जो काले कानू बनाए थे अपनी जिद्वा बनाए थे और एक साल तक किसानों ने देश की राजधानी में धरने दिये पदर्शन किया चक्का जाम किया तो एक साल के बाद जब चुनाम आने वाले थे तो हाथ जोड़ के बोला ये तीनों कानून वापिस ले रहे हैं मैं इसे पूछना चाहता हूँ कि किसके कहने पे तो आपने कानून बनाए थे और किसके कहने पे आपने वापिस ले लिए सेंकड़ों किसानों की जान चली गई इस देश में किसान को जो हक और अधिकार मिलना चाहिए किसान के नमबर राजनी सब करते हैं किसान के नारे सब देते हैं लेकिन सही माइने में किसान उसके परिवार को भला और भविश अगर बेदर करना कोई चाहता है उन लोगों के पैचान आपको करनी पड़ेगी मैं किसान परिवार में पैदा हुआ और मैं इसले बोलता हूँ कि मेरा जनम गाव में नहीं हुआ मेरे पता जी एर फोर्स में थे तो जहां जा एर फोर्स का सेशन था माहा हमारे पोस्टिंग होती थी लेकिन जो किसान के दर्द नहीं समस्ज़ सकता जो किसान के मुश्कुल को नहीं समझ सकता वो सरफ भाशन दे सकता है और मैं यह बात, बार-बार बोलता हिं जब तक किसानों के बच्चे गरीब के बच्चे उन कुड़सीं वपने भी बैट जाएंगे जांउ से देश के प्र जार रुपे का लोन लेना है उसके सान की चपल कि जाती है जूति जाती है बैंक के चक्र काटते का जैसे लिए नोटराइज करके लाओ ये प्रमान पत्र दो क्या गिर्वी रखोगे दस चक्र काटेगा फिर किसी दलाल को दो पांश-जार रुपे पकड़ा गा तब जाके उ तो दस क्रोड का चेक उसी घर पहुंचाता है बैंक बनेजर लिके जाए तो इस फिलाल इतना है है सचिन पाइलेट इस समय असंभूदित कर रहे हैं बालिंदू जी राकेश मोर्दिया जी मनीश यादफ साहब सुभाष मील जो खंडेला से आए हैं मंच पर उपस्तित सभी नितागन और इस किसान सम्मिलन में मौजूद मेरे किसान भाईयों माताओं भेनों बुजर्गों नौजवान दोस्तों प्यारे बच्चों मैं सबसे पहले आप सबी लोगों का धन्यवाद करना चाहता हूं कि आपने आज हम सब के निमंदरन को सुविकार किया और इस किसा नागौर में किये और कल मैं हनवानगर जिले में था पीली बिंगा में बहाँ पर भी हमने किसानों को एकत्रित संगटित और आगे बढ़ने के रास्ति के तरफ उनको उनसे बातें की उनकी बात को सुना अपनी बात को रखा शेखावटी की इस दर्ती पर बीरों की जमीन ह है एतिहासी की मिट्टी है और यहां पर जब जब मुझे आने का मौका मिला है आप सबने अपार्स ने और प्रेम दिया है मैं आप सबका कायल रहूंगा लेकिन आज इस बुत्ते को लेकर हम पूरे परदेश में सबी किसानों को उनके जीवन में जो परिवर्त लाने की उम हम लोग क्या कर सकते हैं 75 साल बाद आज भी सरकारे आई और चली गई लेकिन इस देश में सबसे मेहनती सबसे मांदार लेकिन दुर्भा के वर्ष सबसे वंचित कोई वर्ग है तो वो किसान वर्ग है इस देश में दोती हाई जनता जमीन पर काम करती है धर्ती का सीना चीर का रनाज पैदा करती है 130 करोड़ों का पेट पालते हैं उस किसान को जो मान सम्मान साहिता सयोग मदद मिलनी चाहिए उसके बच्चों को जो भविश मिलना चाहिए वो मिल नहीं रहा और मैं सवाल पूछना चाहता हूं उन लोगों से दिल्ली में 8 साल स ट्रह्य स्थरकार में बैठें हूए ये वो भाजपा के साथी है जो चुनार्बचार में बोलते थे कि हम किसान कि आमने दुगनी कर देगे बोलो कहा कि निकाभी बीजेपी ने । हमने तो नहीं कापको वादा करने के लिए लेकिन बीजेपी दो हम किसान की आमदनी दुगनी कर देंगे सारे किसान बैठे हैं मैं आप से पूछना चाहता हूँ किसी की आमदनी दुगनी होई किसानों की अगर कुछ दुगनी चौगनी हो रही है तो खाज की कीमत पेट्रोल की डीजल की बीच की यूरिया की बिजली की ये सारी किमते आस्वान छू रही हैं कोई भला आदमी केंद की सरकार का करें बोलने को तयार नहीं है कें महंगाई कम करने की कोशिश भी करेंगे आप उनसे पूछो गैस का सिलंडर बारा सुरुपे का क्यूं भिक रहा है तो कहते हिंदुस्तान और पाकिस्तान आप पूछो किसान आज भुकमरी के कहार बखड़ा है जो दो तीन भीगे में खेदी करते हैं उस पे क्या बचता ह होगा यह सवाल पूछो तो केन की सरकार के लोग बीज़ेपे के साथ ही बोलते हैं हिंदुस्तान पाकिस्तान मुसल्मान हिंदू मंदिर मस्जिद इसी चर्चा में लोगों को समेटना चाहते हैं लेकिन मैं चाहता हूं हम सब चाहते हैं किसान को एक ऐसी रूप रेखा देनी जरूरी है किसान को मदद अगर आप नहीं कर सकते हो तो किसान पर जो प्रहारा आपने किया था ये तीन जो काले कानून बनाये थे अपनी जिद्व मनाये थे और एक साल तक किसानों ने दीश की राजधानी में धरने दिये पदर्शन किया चक्का जाम किया तो एक साल के बाद जब चुनाम आने वाले थे तो हाथ जोड़के बोला ये तीनों कानून वापिस ले रहे हैं अब मैं इसे पूछना चाहता हूं कि किसके कहने पर तो आपने कानून बनाये थे और किसके कहने पर आपने वापिस ले लिए सेंखड़ों किसानों की जान चली गई इस देश में किसान को जो हक और अधिकार मिलना चाहिए किसान के नमबर राजनी सब करते हैं किसान के नारे सब देते हैं लेकिन सही माइनने में किसान उसके परिवार को भला और भविश्य अगर बैदर करना कोई चाहता है उन लोगों के पैचान आपको करनी पड़ेगी मैं किसान परिवार में पैदा हुआ और मैं इसले बोलता हूं कि मेरा जर्म गाओं में नहीं हुआ मेरे पता जी एर फोर्स में थे तो जहां जा अरफोर्स का स्टेशन था वहां हमारे पोस्टिंग होती थी लेकिन जो किसान के दर्द को नहीं समझ सकता जो किसान की मुश्कुल नहीं समझ सकता वो सरफ भाशन दे सकता है और मैं ये बात बार बार बोलता हूं जब तक किसानों के बच्चे गरीब के बच्चे उन कुर्शों पर नहीं बैठ जाएंगे जहां से देश की परदेश की नितिया लाग होती है तब तक देश का कल्णा प्रदेश का कलना नहीं हो सकता जिसको पता होगा कि मुझे बैंक से कर 50 रुपे का लोन लेना है उसके सान की चपल गिस जाती है जूती कि जाती है बैंक के चकर काटते का दो बार क्लर्क मिलेगा बोलेगा टेस्ट करके लाओ नोटराइस करके लाओ ये प्रमान पक्र दो क क्या गिर्वी रखोंगे दस चक्र काटेगा फिर किसी दलाल को दो पांच जार रुपे पकड़ागा तब जाके उसको मिले के पचाएजागा ये अखीकत मनिये देश की विश्था के अंदर और धन्ना सेट मोटा सामी को उद्योग पती बैंक मेनेजर को फोन कर दे तो दस पश्मील जो खंडेला से आए हैं मंच पर उपस्तित सभी नितागन और इस किसान सम्मिलन में मौजूद मेरे किसान भाईयों माताओं भेनों बुजर्गों और जवान दोस्तों प्यारे बच्चों मैं सबसे पहले आप सभी लोगों का धन्यवाद करना चाहता हूं कि आप आज हम सब के निमंदरन को सुविकार किया और इस किसान सम्मिलन में आप यहां समलित हुए हैं पिछले दो तिन दिनों से इसी प्रकार के किसान सम्मिलन हम लोगों ने पहले नागौर में किये और कल में हनवान गर जिले में था पीली बिन्गा में बहां पर भी हमने किसान कि इस दर्ती पर बीरों की जमीन है एतिहासी की मिट्टी है और यहां पर जब जब मुझे आने का मौका मिला है आप सबने अपार्स नहीं और प्रेम दिया है मैं आप सबका कायल रहूंगा लेकिन आज इस मुद्टे को लेकर हम पूरे परदेश में सबी किसानों को उनके जी जीवन में किसानों के परिवार में किसानों के भविश़् के लिए हम लोग क्या कर सकते हैं 55 साल बादाज भी सरकार혜य और चली गई है लेकिन इस देश में सबसे महनती कि निट्रकला कियी वश्चत्र और यह तो वह किसान वर्ग है इस देश में दो तिहाई जन्ता जमीन पर काम करती है धर्ती का छीना चीर का रहनाज पैदा करती है 130 करोड लोगों का पेट पालते है उस किसान को जो मान समान साहता सयोग मदद मिलनी चाहिए उसके बच्चों को जो भविश मिलना चाहिए वो मिल नहीं रहा और मैं सवाल पूछना चाहता हूँ उन लोगों से जो दिल्ली में आठ साल से सरकार में बैटे है ये वो भाजबा के साथ ही है जो चुनाब पचार में बोलते थे कि हम किसान की आमनी धुगनी कर देंगे बोलो कहा की निगा बीजेपी ने हमने तो नहीं का आपको वाजबा करने के लिए लेकिन बीजेपी के स先जातियों ने कहा आप वोट दो हम किसान की आमनी धुगनी कर देंगे सारे किसान बैठे हैं मैं आप से पूछना चाहता हूँ किसी की आमनी धुगनी हुई किसानों की अगर कुछ दुगनी सोगनी हो रही है तो खाज की कीमत पेटरोल की डीजल की बीच की यूरिया की बिजली की ये सारी कीमते आसमान चू रही है कोई भला आदमी केन की सरकार का आख ये बोलने को तयार नहीं है कि ये महंगाई कम करने की कोशिश भी करेंगे आप उनसे पूछो गैस का सिलिंडर 12 रुपे का क्यूं बिक रहा है तो कहते हिंदुस्तान और पाकिस्तान आप पूछो किसान आज भुकमरी के कार बखड़ा है जो दो तीन बीगे में खेदी करते हैं उसमें क्या बचता होगा क्या बचाता होगा ये सवाल पूछो तो केन क सरकार के लोग बीज़ेपे के साथ ही बोलते हैं हिंदुस्तान पाकिस्तान मुसल्मान हिंदू मंदिर मस्जिद इसी चर्चा में लोगों को समेटना चाहते हैं लेकिन मैं चाहता हूं हम सब चाहते हैं किसान को एक ऐसी रूप रेखा देनी जरूरी है किसान को मदद अगर आप नहीं कर सकते हो तो किसान पर जो प्रहारा आपने किया था ये तीन जो काले कानून बनाए थे अपनी जिद्व मनाए थे और एक सास तक किसानों ने देश के राजधानी में धर ने दिये पदर्शन किया चक्का जान किया तो एक साल के बाद जद चुनाव आने वाले थे तो हाथ जोड़के बोलां ये तीनों कानून वापिस ले रहे हैं मैं इसे पूछना चाहता हूँ कि किसके कहने पे तो आपने कानून बनाए थे और किसके कहने आपने वापिस ले लिए सेंखड़ों किसानों की जान चली गई किसान के नमबर राज नीदि सब नते किसान के नारे सब देते हैं लेकिन सही मायने में किसान उसके परिवार को भला और भविश हगर बेदर करना कोई चाहता है उन लोगों के पैसान आपको करने पड़ेगी मैं एक किसान परिवार में पैदा हुआ और मैं इसले बोलता हूँ कि मेरा जर्म गाउ में नहीं हुआ मेरे पता जी एर फोर्स में थे तो जहां जा एर फोर्स का स्टेशन था माहा हमारे पोस्टिंग होती थी लेकिन जो किसान के दर्द को नहीं समझ सकता तो किसान की मुश्कुल को नहीं समझ सकता वो सरफ भाशन दे सकता है और मैं ये बात बार बार बोलता हूँ जब तक किसानों के बच्चे गरीब के बच्चे उन कुर्शों पर नहीं बैठ जाएंगे किसान की चप्पल कि जाती है जूति कि जाती है बैंक के चेकर काटते काट मिले का बोले का टेस्ट करके लाओ नोटराइस करके लाओ ये प्रमान नपकर दो क्या गिरूई रखो के 10 चक्र काटेगा फिर किसी दलाल को दो पाबाच जारुपे पकड़ाईगा तब जाकि उसको घर पहुंचाता है बैंक बेने दर लिखे जाए तो इस बलेटिर में फिलाल इतना ही है सचिन पाइलेट इस समय असंबूदित करता है बालिंदू जी, राकेश मोरदिया जी, मनीश यादव साहब, सुभाष मील जो खंडेला से आए हैं, मंच पर उपस्तित, सभी नितागन और इस किसान सम्मिलन में मौजूद मेरे किसान भाईयों, माताओं, भेनों, बुजुर्गों, नौजवान दोस्तों, प्यारे बच्च मैं सबसे पहले आप सभी लोगों का धन्यवाद करना चाहता हूँ, कि आपने आज हम सब के निमंदरन को स्विकार किया, और इस किसान सम्मिलन में आप यहां सम्मिलित हुए हैं, पिछले दो-तिन दिनों से इसी प्रकार के किसान सम्मिलन हम लोगों ने पहले नागौर में किये, और कल मैं हनवानगर जिले में था, पीली बिन्गा में, बहाँ पर भी हमने किसानों को एकत्रित, संगटित और आगे बढ़ने के रास्ती के तरफ उनको उनसे बातें की, उनकी बात को सुना, अपनी बात को रखा, शेखावटी की इस दर्ती पर बीरों की जमीन है, और यहाँ पर जब जब मुझे आने का मौका मिला है, आप सब ने अपार्स ने और प्रेम दिया है, मैं आप सब का कायल रहूंगा, लेकिन आज इस मुद्धे को लेकर, हम पूरे परदेश में, सभी किसानों को, उनके जीवन में, जो परिवर्त अलाने की उम्मीद हम कर सकते हैं, 75 साल बाद आज भी, सरकारे आई और चली गई, लेकिन इस देश में सबसे महनती, सबसे मांदार, लेकिन दुरभागिवस्ट सबसे वंचित कोई वर्ग है, तो वो किसान वर्ग है, इस देश में दोत्याई जनता जमीन पर काम करती है, धर्ती का चीना चीर का अनाज पैदा करती है, 130 करों लोगों का पेट पालते हैं, उस किसान को जो मान समान, साहिता, सयोग, मदद मिलनी चाहिए, उसके बच्चों को जो भविश मिलना चाहिए, वो मिल नहीं रहा, और मैं सवाल पूचना चाहता हूँ, उन लोगों से जो दिल्ली में 8 साल से सरका में बैठे हैं, यह वो भाजबा के साथ ही हैं, जो चुनाब पचार में बोलते थे, कि हम किसान की आमनी दुगनी कर देंगे, बोलो कहा कि निगाभी जबी ने, हमने तो नहीं का आपको वादा करने के लिए, लेकिन बीजबी के साथियों ने कहा, आप वोट दो, हम किसान क आमनी दुगनी कर देंगे, सारे किसान बैठे हैं, मैं आप से पूछना चाहता हूँ, किसी की आमनी दुगनी होई किसानों की, अगर कुछ दुगनी जोगनी हो रही है, तो खाद की कीमत, पेटरोल की, डीजल की, बीज की, यूरिया की, बिजली की, ये सारी कीमतें आसमान छू रही हैं कोई भला आदमी केन की सरकार का आकर ये बोलने को तयार नहीं है कि ये महंगाई कम करने की कोशिश भी करेंगे आप उनसे पूछो गैस का सिलंडर 12 रुपे का क्यूं भिक रहा है तो कहते हिंदुस्तान और पाकिस्तान आप पूछो किसान आज भुक्मरी के आर बख़डा है जो दो-तीन भीगे में खेदी करते हैं उससे क्या बचता होगा क्या पालता हुआ क्या बचाता होगा यह सवाल पूछो तो केन की सरकार के लोग बीज़े पे के साथी बोलते हैं हिंदुस्तान पाकिस्तान मुसल्मान हिंदू मंदिर मस्जिद इसी चर्चा मे लोगों को समेटना चाहते हैं लेकिन मैं चाहता हूं हम सब चाहते हैं किसान को एक ऐसी रूप रेखा देनी जुरूबी है किसान को मदद अगर आप नहीं कर सकते हो तो किसान पर जो प्रहार आपने किया था यह तीन जो काले कानू बनाये थे अपनी जिद्व मनाये थे और एक साल तक किसानों ने देश के राजधानी में धरने दिये पदर्शन किया चक्का जान किया तो एक साल के बाद जब चुनाम आने वाले थे तो हाथ जोड़ के बोला यह तीनों कानून वापिस ले रहे हैं अब मैं इसे पूछना चाहता हूं क कि किसके कहने पर तो अपने कानून बनाए थे और किसके कहने पर आपने वापिस ले लिए सेंकरों किसानों की जान चली गई कि इस देश पे किसान जो हक और अधिकार मिलना चाहिए किसान के नमबर आजनी सब करते हैं किसान के नारे सब देते हैं लेकिन सही माइने में किसान उसके परिवार को भला और भविश्च अगर बेदर करना कोई चाहता है उन लोगों की पैसान आपको करनी पड़ेगी मैं किसान परिवार में पैदा हुआ और मैं इसले बोलता हूँ कि मेरा जर्म गाउ में नहीं हुआ मेरे पता जी एर फोर्स में थे तो जहां जा एर फोर्स का सेशन था माहा हमारे पोस्टिंग होती थी लेकिन जो किसान के दर्द को नहीं समझ सकता जो किसान की मुश्कुल को नहीं समझ सकता वो सरफ भाशन दे सकता है और मैं यह बात बार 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 बोलता हूं जब तक किसानों के बच्चे गरीब के बच्चे उन कुर्शों पर नहीं बैठ जाएंगे जहां से इस देश की पर जिसको पता होगा कि मुझे बैंक से गर 50,000 रुपे का लोन लेना है उस किसान की चपल किस जाती है जूती किस जाती है बैंक के चकर काटते का तो बार क्लर्क मिलेगा बोलेगा टेस्ट करके लाओ नोटराइस करके लाओ ये प्रमान पत्र दो क्या गिर्वी रखोगे दस चक पढ़ाएगा तब जाके उसको मिलें के 5000 रुपे ये अखीकत मनिये देश की उस्था के अंदर और को धन्ना सेट मोटा सामी को उद्योगपती बैंक मेनेजर को फोन कर दे तो दस क्रोड का चेक उसे घर पहुंचाता है बैंक मेनेजर लिके जाए तो इस प्लेटर में फिल में मौजूद मेरे किसान भाईयों माताओं भेनों बुजर्गों नौजवान दोस्तों प्यारे बच्चों मैं सबसे पहले आप सबी लोगों का धन्यवाद करना चाहता हूं कि आपने आज हम सब के निमंदरन को सुविकार किया और इस किसान सम्मिलन में आप यहां समलित ह हुए है पिछले दो-तिन दिनों से इसी प्रकार के किसान सम्मिलन हम लोगों ने पहले नागौर में किये और कल में हनवानगर जिले में था पीली बिंगा में बहां पर भी हमने किसानों को एकत्रित संगटित और आगे बढ़ने के रास्ति के तरफ उनको उनसे बातें की उ यहां पर जब जब मुझे आने का मौका मिला है आप सबने अपार्स नहीं और प्रेम दिया है मैं आप सबका कायल रहूंगा लेकिन आज इस मुद्ध को लेकर हम पूरे परदेश में सभी किसानों को उनके जीवन में जो परिवर्त अलाने की उम्मीद हम देखना चाहते है किसानों के जीवन में किसानों के परिवार में किसानों के भविश के लिए हम लोग क्या कर सकते हम 75 साल बाद आज भी सरकारे आई और चली गई लेकिन इस देश में सबसे मेहनती सबसे मांदार लेकिन दुर्भा के वर्ष सबसे वंचित कोई वर्ग है तो वो किसान वर्ग है इस देश में दो तिहाई जनता जमीन पर काम करती है धर्ती का छीना चीर का रहनाज पैदा करती है 130 करों लोगों का पेट पालते हैं उस किसान को जो मान सम्मान साहिता सयोग मदद मिलनी चाहिए उसके बच्चों को जो भविश मिलना चाहिए वो मिल नहीं रहा और मैं सवाल पूछना चाहता हूँ उन लोगों से जो दिल्ली में आठ साल से सरकार में बैठे हैं ये वो भाजबा के साथी हैं जो चुनाप पचार में बोलते थे कि हम किसान की आमनी दुगनी कर देंगे बोलो कहा कि निगा बीजेपी ने हमने तो नहीं का आपको वादा कर किसानों की अगर कुछ दुगनी जोगनी हो रही है तो खाज की कीमत पेट्रोल की डीजल की बीज की यूरिया की बिजली की ये सारी कीमते आस्मान चू रही हैं कोई भला आदमी केंद की सरकार का कई ये बोलने को तयार नहीं है कि महंगाई कम करने की कोशिश भी करेंगे आप उनसे पूछो गैस का सिलंडर 12 रुपे का क्यूं बिक रहा है तो कहते हिंदुस्तान और पाकिस्तान आप पूछो किसान आज भुकमनी के कार बखड़ा है जो दो तीन बीगे में खेदी करते हैं उसमें क्या बचता होगा क्या पालता होगा क्या बचाता होगा ये सव लेकिन मैं चाहता हूं हम सब चाहते हैं किसान को एक ऐसी रूप रेखा देनी चुरूरी है किसान को मदद अगर आप नहीं कर सकते हो तो किसान पर जो प्रहारा आपने किया था ये तीन जो काले कानून बनाये थे अपनी जिद्व मनाये थे और एक साथ तक किसानों ने देश की राजधानी में धरने दिये परदर्शन किया चक्का जान किया तो एक साल के बाद जब चुनाम आने वाले थे तो हाथ जोड़के बोला हम ये तीनों कानून वापिस ले रहे हैं सेम्सेफ बूचना चाहता हूँ कि किसकि कहने पर आपने कानून बनाए थे और किसकि कहने आपने वापिस ले लिएे सेहकड़ों-किसानों की जान चली गई कि इस देश पे किसान चूछ हको अधिकार मिलना चाहिए किसान में सब करते हैं किसान के नारे सब देते हैं लेकिन सही माइने में किसान उसके परिवार को भला और भविश्च अगर बेदर करना कोई चाहता है उन लोगों के पैचान आपको करनी पड़ेगी मैं एक किसान परिवार में पैदा हुआ और मैं शरे बोलता हूं कि मेरा जड़नम गाव में नहीं हुआ मेरे पता यह एर फॉर्स में थे तो जहां जा एर फॉर्स का स्टेशन ता मां हमारे पोस्टिंग होती थी कि लेकिन जो किसान के दर्द को समझ सकता जो किसान कि मुश्कुल नहीं समझ सकता वो सरफ भाशन दे सकता है और मैं यह बात बार बार बोलता हूँ जब तक किसानों के बच्चे गरीब के बच्चे उन कुर्सियों पर नहीं बैठ जाएंगे जहां से इस बेश की परदेश की नीतिया लाग होती है तब तक बेश का कल्दान परदेश का कल्दान नहीं हो सकता जिसको पता होगा कि मुझे बैंक से गर 50,000 रुपे का लोन लेना है उस किसान की चपल कि जाती है जूती कि जाती है बैंक के चकर काटते काटते हैं दो बार क्लर्क मिलेगा बोलेगा टेस करके लाओ नोटराइस करके लाओ ये प्रमान पत्र दो क्या गिर्वी रखोगे 10 चक बैंक मेनेजर को फोन कर दे तो दस क्रोड का चेक उसी घर पहुंचाता है बैंक मेनेजर लिखे जाए तो इस बलेटर में फिलाल इतना है सचिन पाइलेट इस समय असंबूदित कर रहा है बालिंदू जी राकेश मोरदिया जी मनीश यादव साहब सुभाश मील जो खंडे चारे बच्चों मैं सबसे पहले आप सभी लोगों का धन्यवाद करना चाहता हूं कि आपने आज हम सब के निमंदरन को सुभिकार किया और इस किसान समयलन में आप यहां समलित हुए हैं पिछले दो-तिन दिनों से इसी प्रकार के किसान समयलन हम लोगों ने पहले नागौर में किये और कल मैं हनवान गर जिले में था पीली बिंगा में बहां पर भी हमने किसानों को एकत्रित संगटित और आगे बढ़ने के रास्ति के तरफ उनको उन्हें बातें की उनकी बात अब जब मुझे आने का मौका मिला है आप सबने अपार्स नहीं और प्रेम दिया है मैं आप सबका कायल रहूंगा लेकिन आज इस मुद्टे को लेकर हम पूरे परदेश में सभी किसानों को उनके जीवन में जो परिवर्ट अलाने की उम्मीद हम देखना चाहते हैं किसानों के जीवन में किसानों के परिवार में किसानों के भविश्च के लिए हम लोग क्या कर सकते हैं 75 साल बाद आज भी सरकारे आई और चली गई लेकिन इस देश में सबसे मैनती, सबसे मांदार, लेकिन दुर्भा के वर्ष सबसे वंचित कोई वर्ग है, तो वो किसान वर्ग है इस देश में दो तीहाई जन्ता जमीन पर काम करती है, धर्ती का छीना चीर का रहनाज पैदा करती है, 130 करोलों का पेट पालते हैं उस किसान को जो मान संबान साहिता सयोग मदद मिली चाहिए उसके बच्चों को जो भविश्च मिलना चाहिए वो मिल नहीं रहा और मैं सवाल पूछना चाहता हूँ उन लोगों से जो दिल्ली में आठ साथ से सरकार में बैठे है ये वो भाजबा के साथ ही हैं जो चुनाब पचार में बोलते थे कि हम किसान की आमनी दुगनी कर देंगे किसान की आमनी दुगनी कर देंगे सारी किसान बैठे हैं मैं आप से पूछना चाहता हूँ किसी की आमनी दुगनी हुई किसानों की अगर कुछ दुगनी जोगनी हो रही है तो खाद की कीमत पेट्रोल की डीजल की बीज की यूरिया की बिजली की ये सारी कीमते आस्मान चू रही हैं कोई भला आदमी केन की सरकार का कर ये बोलने को तयार नहीं है कि ये महंगाई कम करने की कोशिश भी करेंगे आप उनसे पूछो गैस का सिलिंडर 12 रुबे का क्यों बिक रहा है तो कहते हिंदुस्तान और पाकिस्तान आप पूछो किसान आज भुकमरी के गार बखड़ा है जो दो तीन बीगे में खेदी करते हैं उस पर क्या बचता होगा क्या बचाता होगा ये सवाल पूछो तो केन की सरकार क में लोग बीजेपे के साथ ही बोलते हैं हिंदुस्तान पाकिस्तान मुसल्मान हिंदू मंदिर मस्जिद इसी चर्चा में लोगों को समेटना चाहते हैं लेकिन मैं चाहता हूं हम सब चाहते हैं किसान को एक ऐसी रूप रेखा देनी जरूरी है किसान को मदद अगर आप नहीं कर सकते हो तो किसान पर जो प्रहारा आपने किया था ये तीन जो काले कानून बनाए थे अपनी जिद्व मनाए थे और एक साल तक किसानों ने देश की राजधानी में धरने दिये पदर्शन किया चक्का जाम किया तो एक साल के बाद जब चुनाम आने वाले थे तो हाथ जोड़के बोला हम ये तीनों कानून वापिस ले रहे हैं अब मैं इसे पूसना चाहता हूं कि किसके कहने पे तो पाक और अधिकार मिलना चाहिए किसान के नमबर राजनी सब करते हैं किसान के नारे सब देते हैं लेकिन सही माइने में किसान उसके परिवार को भला और भविश अगर बैदर करना कोई चाहता है उन लोगों के पैचान आपको करनी पड़ेगी मैं किसान परिवार में नहीं होती थी लेकिन जो किसान के दर्द को नहीं समझ सकता जो किसान की मुश्कुल को नहीं समझ सकता वो सरफ भाषण दे सकता है और मैं यह बार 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 बोलता हूँ जब तक किसानों के बच्चे गरीब के बच्चे उन कुर्षयों पर नहीं बैठ जाएंगे जहां से इस देश की परदेश की नीतिया लागो होती है तब तक देश का कल्णान परदेश का कल्णान नहीं हो सकता जिसको पता होगा कि मुझे बैंक से गर 50,000 रुप किसी दलाल को 25,000 रुपए पकड़ाएगा तब जाके उसको मिले के 5000 रुपए यह अखीकत मनिये देश की वहस्था के अंदर और धन्ना सेट मोटा सामी को उद्योग पती बैंक मेनेजर को फोन कर दे तो 10 क्रोड का चेक उसी घर पहुंच जाता है बैंक मेनेजर लिके बालिंदू जी, राकेश मोरदिया जी, मनीश यादव साहब, सुभाष मील जो खंडेला से आए हैं, मंच पर उपस्तित, सभी नितागन और इस किसान सम्मिलन में मौजूद, मेरे किसान भाईयों, माताओं, भेनों, बुजुर्गों, नौजवान दोस्तों, प्यारे बच मैं सबसे पहले, आप सभी लोगों का धन्यवाद करना चाहता हूँ, कि आपने आज हम सब के निमंदरन को सुविकार किया, और इस किसान सम्मिलन में आप यहां सम्मिलित हुए हैं, पिछले दो-तिन दिनों से इसी प्रकार के किसान सम्मिलन हम लोगों ने पहले नागौर म में था, पीली बिंगा में, बहां पर भी हमने किसानों को एकत्रित, संगटित और आगे बढ़ने के रास्ती के तरफ उनको उनसे बातें की, उनकी बात को सुना, अपनी बात को रखा, शेखावटी की इस दर्ती पर बीरों की जमीन है, एतिहासी की मिट्टी है, और यहां पर जब जब मुझे आने का मौका मिला है, आप सबने अपार्स ने और प्रेम दिया है, मैं आप सबका कायल रहूंगा, लेकिन आज जिस मुद्टे को लेकर, हम पूरे परदेश में, सभी किसानों को, उनके जीवन में, जो परिवर्त लाने की उम्मीद हम देखना चाहते ह हैं, किसानों के जीवन में, किसानों के परिवार में, किसानों के भविश्च के लिए हम लोग क्या कर सकते हैं, 75 साल बाद आज भी, सरकार हैं और चली गई, लेकिन इस देश में सबसे महनती, सबसे मांदार, लेकिन दुरबागे वर्ष सबसे वंचित कोई वर्ग है, तो देश में दो ती यही जन्नता जमीन पर काम करती है धर्टी का चीना चीर का राणाज पैदा करती है 130 करओं का पेट पालते हैं उस खिसान को जो मान सम्मान साहथा सायोग मदद मिलनी चाहिए उसके बच्चों को जो भविश मिलना चाहिए वो मिल नहीं रहा और मैं सवाल पूछना चाहता हूँ उन लोगों से जो दिल्ली में आठ साल से सरकार में बैठे है ये वो भाजबा के साथी हैं जो चुनाब पचार में बोलते थे कि हम किसान के आमनी दुगनी कर देंगे बोलो कहा की निकाब बीजेपी ने हमने तो नहीं कहा आपको वादा करने के लिए लेकिन बीजेपी के साथियों ने कहा आप वोट दो हम किसान के आमनी दुगनी कर देंगे कि सारे किसान बैठे हैं मैं आप से पूछना चाहता हूं किसी की अंधनी दुगनी होई किसानों की अगर कुछ दुगनी जोगनी हो रही है तो खाद की कीमत पेट्रोल की डीजल की बीज की यूरिया की बिजली की ये सारी कीमते आस्मान छू रही हैं कोई भला आदमी केंद क कि सरकार का का ये बोलने को तयार नहीं है कि महंगाई कम करने की कोशिश भी करेंगे आप उनसे पूछो गैस का सिलंडर 12 रुपे का क्यूं बिकरा है तो कहते हिंदुस्तान और पाकिस्तान आप पूछो किसान आज बुकमरी के कार बखड़ा है जो दो तीन बीगे में खेदी करते हैं उस पे क्या बचता होगा क्या फालता होगा क्या बचाता होगा ये सवाल पूछो तो केन के सरकार के लोग BZP के साथी भी बोलते हैं, हेंदुस्तान, पाकिस्तान, मुसल्मान, हिंदू, मंदिर, मस्जिद, इसी चर्चा में लोगों को समिऻना चाहते हैं. मैं चाहता हूँ, हम सब चाहते हैं किसान को एक ऐसी रूप रहे का देनी जरूरी है. किसान को मदद अगर आप नहीं कर सकते हो तो किसान पे जो प्रहारा आपने किया था ये तीन जो काले कानून बनाए थे अपनी जिद्व मनाए थे और एक साथ तक किसानों ने देश की राजधानी में धरने दिये पदर्शन किया, चक्का जाम किया तो एक साल के बाद जब चुनाम आने वाले थे तो हाथ जोड़की बोला, ये तीनों कानून वापिस ले रहे है अब मैं इसे पूछना चाहता हूँ कि किसके कहने पे तो अपने कानून बनाए थे और किसके कहने पे अपने वापिस ले लिए सेंखडों किसानों की जान चली गई इस देश में किसान को जो हक और अधिकार मिलना चाहिए किसान के नमब राजनी सब करते हैं किसान के नारे सब देते हैं लेकिन सही माइने में किसान उसके परिवार को भला और भविश्य अगर बेदर करना कोई चाहता है उन लोगों के पैसान आपको करनी पड़ेगी मैं किसान परिवार में पैदा हुआ और मैं इसलिए बोलता हूँ कि मेरा जर्म गाव में नहीं हुआ मेरे पता जी एर फोर्स में थे तो जहांचा एर फोर्स का सेशन था वहां हमारे पोस्टिंग होती थी आ कि लेकिन जो किसान के दर्द को नहीं समझ सकता जो किसान के निष्कण stirring को नहीं समझ सकता वह सर बाषर लुकणा है और मैं यह बात बार बार बोलता हूँ जब तक किसानों के बच्चे गरीब बच्चे उन कुर्शों पर नहीं बैठ जाएंगे जहां से देश की परदेश की नीतिया लाग होती है तब तक देश का कल्णान परदेश का कल्णान नहीं हो सकता जिसको पता होगा कि मुझे बैंक से गर 50 जार रुपे का लून लेना है उसके सान की चपल गिज जाती है जूती कि जात है यह अखीकत मनिय देश की वास्था के अंदर और को धन्ना सेट मोटा सामी को उद्योग पती बैंक मेनेजर को फोन कर दे तो दस क्रोड का चेक उसी घर पहुंचाता है बैंक मेनेजर लिके जाए तो इस बलेटर में फिलाल इतना है सचिन पाइलेट इस समय असंभूदि मेरे किसान भाईयों माताओं भेनों बुजर्गों नौजवान दोस्तों प्यारे बच्चों मैं सबसे पहले आप सबी लोगों का धन्यवाद करना चाहता हूं कि आपने आज हम सब के निमंदरन को सुविकार किया और इस किसान सम्मिलन में आप यहां सम्मिलित हुए हैं प वहां पर भी हमने किसानों को एकत्रित संगटित और आगे बढ़ने के रास्ति के तरफ उनको उनसे बातें की उनकी बात को सुना अपनी बात को रखा शेखावटी की इस दर्ती पर बीरों की जमीन है एतिहासी की मिट्टी है और यहां पर जब जब मुझे आने का मौका मि आला है आप सबने अपार्स नहीं और प्रेम दिया है मैं आप सबका कायल रहूंगा लेकिन आर जिस बुद्टे को लेकर हम पुरे परदेश में सभी किसानों को उनके जीवन में जो परिवर्त लाने की उम्मीद हम देखना चाहते हैं किसानों के जीवन में किसानों के परिवार में किसानों के भविश के लिए हम लोग क्या कर सकते हैं 75 साल बाद आज भी सरकारें आए और चली गए लेकिन इस देश में सबसे महनती सबसे मांदार लेकिन दुर्भा के वर्ष सबसे वंचित कोई वर्ग है तो वह किसान वर्ग है इस देश में दोती हाई जनता जमीन पर काम करती है धर्थी का सीना चीर का रहनाज पैदा करती है 130 करोड़ों का पेट पालते हैं उस किसान को जो मां समान साइता सयोग मदद मिلनी चाहिए उसके बचों को जो भविश मिलना चाहिए वो मिल नहीं रहा है और मैं सवाल पूछना चाहता हूं उन लोगों से दिल्ली में आठ साल से सरकार में बैटे हैं यह वो बहाजबा के साती हैं जो चुनाब पचार में ब कहा आप वोट दो हम किसान की आमदनी दुगनी कर देंगे सारी किसान बैठे हैं मैं आप से पूछना चाहता हूं किसी की आमदनी दुगनी हुई किसान होगी अगर कुछ दुगनी चौगनी हो रही है तो खाद की कीमत पेट्रोल की डीजल की बीज की यूरिया की बिजली की ये सारी कीमते आस्मान चू रही हैं कोई भला आदमी केन की सरकार का कर ये बुलने को तयार नहीं है कि ये महंगाई कम करने की कोशिश भी करेंगे आप उनसे पूछो गैस का सिलंडर 12 रुप्य का क्यों बिकरा है तो कहते हिंदुस्तान और पाकिस्तान आप पूछो किसान आज भुकमरी के कार बख़डा है जो दो तीन भीगे में खेदी करते हैं उस पे क्या बशता होगा क्या पालता होगा क्या बचाता होगा ये सवाल पूछो त लेकिन मैं चाहता हूं हम सब चाहते हैं किसान को एक ऐसी रूप रेखा देनी जरूरी है किसान को मदद अगर आप नहीं कर सकते हो तो किसान पर जो प्रहार आपने किया था ये तीन जो काले कानूर बनाए थे अपनी जिद्व मनाए थे और एक साल तक किसानों ने देश की राजधानी में धरनें दिये पदर्शन किया चक्का जान किया तो एक साल के बाद जब चुनाम आने वाले थे तो हाथ जोड़ के बोला हम ये तीनों कानून वापिस ले रहे हैं अब मैं जैसे पूसना चाहता हूं कि किसके कहने पे तो किसान के नमबर राजनीँ सब करते नारे सब देतें हैं लेकिन सही माईने में किसान उसके परिवार को भला और भविश्य अगर बैठर करना कोई चाहता है उन लोगों के पैचान आपको करनी पड़ेगी मैं किसान परिवार में पैदा हुआ और मैंसले बोलता हूं कि मेरा जनम गाव नहीं हुआ मेरे पता यहां जायर फोर्स थी को स्टेशन था में हमारे बोस्टिंग होगी ती लेकिन जो किसान के mental को नहीं समझ सकता ऐसन वो सिरफ भाशन दे सकता है और मैं ये बात बार-बार बोलता हूं जब तक किसानों के बच्चे गरीब के बच्चे उन कुर्ष पनी बैठ जाएंगे जहां से देश की परदेश की नीतिया लगों होती है तब तर देश का कल्णा परदेश का कल्णा नहीं हो सकता जिसको पता होगा कि मुझे बैंक से गर 50,000 रुपे का लोन लेना है उस किसान की चपल घिज जाती है जूती घिज जाती है बैंक के चकर काटते का दो बार क्लर्क मिलेगा बोलेगा टेस्ट करके लाओ नोटराइस करके लाओ ये प्रमान पत्र दो क्या गिर्वी रखोगे 10 चकर काटेगा फिर किसी दलाल को 25,000 रुपे पकड़ाएगा तब जाके उसको मिले के 50,000 रुपे ये अखीकत मनिये देश की वहस्था के अंदर और धन्ना सेट मोटा सामी को उद्योग पती बैंक मेनेजर को फोन कर दे तो 10 क्रोड का चेक उसी घर पहुंच आता है बैंक सबी नितागन और इस किसान सम्मिलन में मौजूद मेरे किसान भाईयों माताओं भेनों बुजर्गों नौजवान दोस्तों प्यारे बच्चों मैं सबसे पहले आप सबी लोगों का धन्यवाद करना चाहता हूं कि आपने आज हम सब के निमंदरन को स्विकार किया और इस क पहले नागौर में किये और कल मैं हनवानगर जिले में था पीली बिंगा में बहाँ पर भी हमने किसानों को एकत्रित संगटित और आगे बढ़ने के रास्ति के तरफ उनको उनसे बातें की उनकी बात को सुना अपनी बात को रखा शेकावटी की इस दर्ती पर बीरों की ज कहूंगा लेकिन आज इस मुद्टे को लेकर हम पूरे परदेश में सबी किसानों को उनके जीवन में जो परिवर्त लाने की उम्मीद हम देखना चाहते हैं किसानों के जीवन में, किसानों के परिवार में, किसानों के भविश के लिए हम लोग क्या कर सकते हैं, 75 साल बाद आज भी सरकारें आई और चली गई लेकिन इस देश में सबसे मेहनती, सबसे मांदार लेकिन दुरभागिवश्ट सबसे वंचित कोई वरग है तो वो किसान वर्ग है इस देश में दोती हाई जनता जमीन पर काम करती है धरती का छीनाचीर का रहनाज पैदा करती है 130 करूडों का पेट पालते हैं उस किसान को जो मान-समान-साहिता-सयोग-मदद मिलनी चाहिए उसके बच्चों को जो भविश मिलना चाहिए वो मिल नहीं रहा और मैं सवाज पूछना चाहता हूँ उन लोगों से जो दिल्ली में 8 साल से सरकार में बैठे है ये वो भाजबा के साथ ही है जो चुनाब पचार में बोलते थे कि हम किसान के आमदरी दुगनी कर देंगे बोलो कहा की निकाबीजेपी ने हमने तो नहीं कहा आपको वादा करने के लिए लेकिन बीजेपी के स्याथियों ने कहा आप वोट दो हम किसान के आमदरी दुगनी कर देंगे सारी किसान बैठे हैं मैं आप से पूछना चाहता हूँ किसी की अंदनी दुगनी हुई किसानों की अगर कुछ दुगनी जोगनी हो रही है तो खाद की कीमत पेटरोल की, डीजल की बीज की, यूरिया की, बिजली की ये सारी कीमतें आस्पान छू रही है कोई भला आदमी केंड की सरकार का करें बोलने को तयार नहीं है कि महंगाई कम करने की कोशिश भी करेंगे आप उनसे पूछो गैस का स्रिंडर 12 रुपे का क्यूं भिकरा है तो कहते हिंदुस्तान और पाकिस्तान आप पूछो किसान आज भुकमरी के कार बखड़ा है जो दो तीन भीगे में क्या बचता होगा क्या पालता होगा क्या बचाता होगा यह सवाल पूछो तो केन की सरकार के लोग बीजेपे के साथ ही बोलते हैं हिंदुस्तान पाकिस्तान मुसल्मान हिंदू मंदिर मस्जिद इसी चर्चा में लोगों को समेटना चाहते हैं लेकिन मैं चाहता हूं हम सांग पर प्रहारा आपने किया था यह तीन जो काले कानून बनाये थे अपनी जित्ना बनाये थे और एक साल सकशानों ने देश की राजधानी में धरने दिे परदर्शन किया चक्का जान किया तो एक साल के बाद जब चुना함 पूह आने वाले थे तो हाट जोड़ के बोला यह तीनों कानून वापिस ले रहे हैं雨 मैं से बूसना चाहता हूं कि इस के कहने पे अपने कानून बनाए थे और किसके अपने वापिस ले लिए कि सेंगरों किसानों की जान चली कई कि इस देश मैं किसान को जो हक और अधिकार मिलना चाहिए किसान के नमबर राजनी सब करते हैं किसान के नारे सब देते हैं लेकिन सही मायने में किसान उसके परिवार को भला और भविष अगर बेटर करना कोई चाहता है उन लोगों के पैचान आपको करनी पड़ेगी मैं किसान परिवार में पैदा हुआ और मैं से बोलता हूं कि मेरा जर्म गाव में नहीं हुआ मेरे पता जी एरफोर्स में थे तो जहांचा एरफोर्स का स्टेशन था महां हमा वाशन दे सकता है और मैं यह बात भार-बार बोलता हूं जब तक किसानों के बच्चे गरीब के बच्चे उन कुर्शों पर नहीं बैठ जाएंगे जांसे इस देश की पर देश की नीटे अलाग होती है तब तक करदान पर दिसका कलान नहीं हो सकता जिसको पता होगा कि पत्र दो क्या गिर्वी रखोगे दस चक्र काटेगा फिर किसी दलाल को दो पांच जार रुपे पकड़ाएगा तब जाके उसको मिले के पचाहई जारुपे यह अखीकत मनिये देश की अस्था के अंदर और धन्ना सेट मोटा सामी को उद्योग पती बैंक मेनेजर को फोन कर मंच पर उपस्तित सभी नितागन और इस किसान सम्मिलन में मौजूद मेरे किसान भाईयों माताओं भेनों बुजर्गों नौजवान दोस्तों प्यारे बच्चों मैं सबसे पहले आप सभी लोगों का धन्यवाद करना चाहता हूं कि आपने आज हम सब के निमंदरन को हमलित हुए हैं पिछले दो तिन दिनों से इसे प्रटार के किसान सम्मेलन हम लोगों ने पहले नागौर में किये और कल में हनवानगर जिले में था पीली बिनगा में बहां पर भी हमने किसानों को एकत्रित संगटित और आगे बढ़ने के रास्ति के तरफ उनको उनसे बा और यहां पर जब जब मुझे आने का मौका मिला है आप सबने अपार्स नहीं और प्रेम दिया है मैं आप सबका कायल रहूंगा लेकिन आज जिस मुद्ध को लेकर हम पूरे परदेश में सभी किसानों को उनके जीवन में जो परिवर्त लाने की उम्मीद हम देखना चाहत हैं 75 साल बाद आज भी सरकारे आई और चली गई लेकिन इस देश में सबसे मेहनती सबसे मांदार लेकिन दुर्भागिवस्ट सबसे वंचित कोई वर्ग है तो वह किसान वर्ग है इस देश में दोती हाई जन्नता जमीन पर काम करती है धर्टी का सीना चीर का रहनाज परदा करती है 130 करों लोगों का पेट पालते हैं उस किसान को जो मान सम्मान साहिता सयोग मदद मिलनी चाहिए उसके बच्चों को जो भविश मिलना चाहिए वो मिल नहीं रहा और मैं सवाल पूछना चाहता हूँ उन लोगों से जो दिल्ली कि आमनी दुगनी कर देंगे बोलो कहा की निकाव बीजेपी ने हमने तो नहीं का आपको वादा करने के लिए लेकिन बीजेपी के सियातियों ने कहा आप वोट दो हम किसान की आमनी दुगनी कर देंगे सारी किसान बैठे हैं मैं आपसे पूछना चाहता हूँ किसी की आमनी दुगनी होई किसानों की अगर कुछ दुगनी जोगनी हो रही है तो खाद की कीमत पेटरोल की डीजल की बीज की यूरिया की बिजली की ये सारी कीमते आस्मान छू रही है कोई भला आदमी केन की सरकार का कर ये बोलने को तयार नहीं है के महंगाई कम करने की कोशिश भी करेंगे आप उनसे पूछो गैस का सिलिंडर 12 रुपे का क्यूं बिकरा है तो कहते हिंदुस्तान और पाकिस्तान आप पूछो किसान आज भुकमरी के गार बखड़ा है जो दो तीन बीगे में खेदी करते हैं उसमें क्या बचता होगा क्या पालता होगा क्या बचाता होगा ये सवाल पूछो तो केन की सरकार के लोग बीज़ेपे के साथी बोलते हैं हिंदुस्तान पाकिस्तान मुसल्मान हिंदू मंदिर मस्जिद इसी चर्चा में लोगों को समिठना चाहते हैं लेकिन मैं चाहता हूं हम सब चाहते हैं किसान को एक ऐसी रूप रेखा देनी जरूरी है किसान को मदद अगर आप नहीं कर और एक साल तक किसानों ने देश की राजधानी में धरनें दिये पदर्शन किया चक्का जाम किया तो एक साल के बाद जब चुनाम आने वाले थे तो हाथ जोड़के बोला हम ये तीनों कानून वापिस ले रहे हैं हम मैं इसे पूछना चाहता हूं कि किसके कहने पे तो अपने कानून बनाए थे और किसके कहने पे आपने वापिस ले लिए सेंकड़ों किसानों की जान चली गई इस देश में किसान को जो हक और अधिकार मिलना चाहिए किसान के नमबर राजनीद सब करते हैं किसान के नारे सब देते हैं लेकिन सही माइने में किसान उसके परिवार को भला और भविश अगर बेटर करना कोई चाहता है उन लोगों के पैचान आपको करनी पड़ेगी मैं किसान परिवार में पैदा हुआ और मैसले बोलता हूँ कि मेरा जर्म गाव में नहीं हुआ मेरे पता जी एर फोर्स में थे तो जहां जा एर फोर्स का सेशन था माहा हमारे पोस्टिंग होती थी लेकिन जो किसान के दर्द को नहीं समझ सकता जो किसान के मुश्कुल को नहीं समझ सकता वो सरफ भाशन दे सकता है और मैं ये बात बार-बार बोलता हूँ जब तक किसानों के बच्चे गरीब के बच्चे उन कुर्शों पर नहीं बैठ जाएंगे जहां से इस देश की परदेश की नीतिया लाग होती है तब तक देश का कर्णान परदेश का कर्णान नहीं हो सकता जिसको पता होगा कि मुझे बैंक से गर 50,000 रुपे का लोन लेना है उस किसान की चप्पल घिस जाती है जूती कि जाती है बैंक के चकर काटते काटते दो बार क्लर्क मिलेगा बोलेगा टेस्ट करके लाओ नोटराइज करके लाओ ये प्रमान पत्र दो क्या गिर्वी रखोगे दस चक्र काटेगा फिर किसी दलाल को दो पांच जार रुपे पकड़ाएगा तब जाके उसको मिलेंके पच्छाएजा रुपे यह अखीकत बनी है सचिन पाइलेट इस समय असंभूदित कर रहे हैं बालिंदू जी, राकेश मोरदिया जी, मनीश यादव साहब, सुभाष मील जो खंडेला से आए हैं, मंचपर उपस्तित, सभी नितागन और इस किसान सम्मिलन में मौजूद, मेरे किसान भाईयों, माताओ, भेनों, बुजर्गों, नौजवान दोस्तों, प्यारे बच्च मैं सबसे पहले, आप सभी लोगों का धन्यवाद करना चाहता हूं, कि आपने आज हम सब के निमंदरन को सुभिकार किया, और इस किसान सम्मिलन में आप यहां सम्मिलित हुए हैं, पिछले दो-तिन दिनों से इसी प्रकार के किसान सम्मिलन हम लोगों ने पहले नागोर में किये और कल मैं हनवानगर जिले में था पीली बिंगा में, बहां पर भी हमने किसानों को एकत्रित, संगटित और आगे बढ़ने के रास्ति के तरफ उनको उनसे बातें की, उनकी बात को सुना, अपनी बात को रखा, शेकावटी की इस दर्ती पर बीरों की जमीन है, एतिहा मुद्ध को लेकर हम पूरे परदेश में सभी किसानों को उनके जीवन में जो परिवर्त लाने की उमीद हम देखना चाहते हैं, किसानों के जीवन में, किसानों के परिवार में, किसानों के भविश के लिए हम लोग क्या कर सकते हैं, 75 साल बाद आज भी, सरकार हैं और चली गई लेकिन इस देश में सबसे मेहनती सबसे मांदार लेकिन दुर्भा के पर सबसे वंचित कोई वर्ग है तो वो किसान वर्ग है इस देश में दो ती हाई जनता जमीन पर काम करती है धर्ति का चीना चीर करा नाज पैदा करती है एक सो तीस करोड़ों का पेट पालते हैं उस किसान को जो मान सम्मान साहिता सयोग मदद मिलनी चाहिए उसके बच्चों को जो भविश मिलना चाहिए वो मिल नहीं रहा और मैं सवाल पूछना चाहता हूं उन लोगों से दिल्ली म आठ साथ से सरकार में बैठे हैं ये वो भाजबा के साथ ही है जो चुनाब पचार में बोलते थे कि हम किसान की आमदनी दुगनी कर देंगे बोलो कहा कि निगाब बीजेपी ने हमने तो नहीं कि आपको वादा करने के लिए लेकिन बीजेपी के साथियों ने कहा आप वोट तो हम किसान की आमदनी दुगनी कर देंगे सारी किसान बैठे हैं मैं आप से पूछना चाहता हूं किसी की आमदनी दुगनी हुई किसानों की अगर कुछ दुगनी चौगनी हो रही है तो खाद की कीमत पेट्रोल की डीजल की बीच की यूरिया की बिजली की ये सारी कीमते आस्मान चू रही है कोई भला आदमी केंड की सरकार का कर ये बोलने को तयार नहीं है कि ये महंगाई कम करने की कोशिश भी करेंगे आप उनसे पूछो गैस का सिलिंडर 12 रुपे का क्यूं पिक रहा है तो कहते हिंदुस्तान और पाकिस्तान आप पूछो किसान आज भुकमरी के कार बखड़ा है जो दो-तिन भीगे में खेदी करते उस पे क्या बचता होगा क्या पालता होगा क्या बचाता होगा ये सवाल पूछो त लेकिन मैं चाहता हूं हम सब चाहते हैं किसान को एक ऐसी रूप रेखा देनी जरूरी है किसान को मदद अगर आप नहीं कर सकते हो तो किसान पे जो प्रहारा आपने किया था ये तीन जो काले कानू बनाए थे अपनी जिद्व मनाए थे और एक साल तक किसानों ने देश की राजधानी में धंए दिये पदर्शन किया चक्काजाम किया तो एक साल के बाद जब चुनावाने ऐने वाले थे तो हाठ जोड़के बोला हम ये तीनों कानून वापिस ले रहे है हम मैं अनुसे पूछना चाएता हूं कि किसके के में प अधिकार मिलना चाहिए किसान के नमबर राजनी सब करते हैं किसान के नारे सब देते हैं लेकिन सही माइने में किसान उसके परिवार को भला और भविश्य अगर बैदर करना कोई चाहता है उन लोगों के पैचान आपको करनी पड़ेगी मैं किसान परिवार में पैदा हुआ और मैं से बोलता हूँ कि मेरा जर्म गाव में नहीं हुआ मेरे पता जी एरफोर्स में थे तो जहांजा एरफोर्स का सेशन था माहां हमारे पोस्टिंग होती थी लेकिन जो खिसान के दर्द को नहीं समझ सकता जो किसान की मुश्कुल नहीं समझ सकता वो सिराफ भाशान दे सकता है और मैं यह बार बार बोता हूं जब तक हिसानोंño के बच्चे गरीब के बच्चे उनकुर्श कुर्षियों पर नहीं बैठ जाएंगे जांसे इस देश की प्रदेश की नीतिया लाग होती है तब तक बेश का कल्दान प्रदेश का कल्दान नहीं हो सकता जिसको पता होगा कि मुझे बैंक से गर 50,000 रुपे का लोन लेना है उस किसान की चपल घिज जाती है जूती घिज जाती है बैंक के चक्र काटते काटते हैं दो बार क्लर्क मिलेगा आप बोलेगा टेस्ट करके लाओ नोटराइज करके लाओ ये प्रमान पत्र दो क्या गिर् लोगपती बैंक मेनेजर को फोन कर दे तो दस क्रोड का चेक उसी घर पहुंचाता है बैंक मेनेजर लिके जाता है तो सचीन पाइलेट इस समय असंबूदित कर रहे हैं वालिंदू जी राकेश मोडिया जी मनीश यादव साब सुभाश मील जो खंडेला से आये हैं मंच प सबसे पहले आप सभी लोगों का धन्यवाद करना चाहता हुं कि आपने आज हम सबके निमंदरन को स्विकार किया कि और इस किसान समयलन में आप यहां पिछले दो तिन दिनों से इसी प्रटार के किसांट समेलन हम लोगों ने नागौर में किये और कल में हन्वानगर जिले में था पीली बिंगा में बहाँ पर भी हमने किसानों को एकत्रित शंगटित और आगे बढ़ने के रास्ति के तरफ उनको उनसे बातें की उनकी बात को सुना अपनी बात को रखा शेखावटी की इस दर्ती पर बीरों की जमीन है एतिहासी की मिट्टी है और यहां पर जब जब मुझे आने का मौका मिला है आप सबने अपार्स ने और प्रेम दिया है मैं आप सब का कायल हम पुरे परदेश में सबी किसानों को उनके जीवन में जो परिवर्त अलाने की उमीद हम देखना चाहते हैं कशनों के जीवन में किसानों के परिवार में किसानों के भविश के लिए हम लोग क्या कर सकते हैंगे 75 साल बाद आज भी सरकार आए और चली गए लेकिन इस देश में सबसे महनती सबसे इमानदार लेकिन आगे वर सबसे वंचित कोई वर्ग है तो वो किसान वर्ग है इस देश में दो तिहाई जनता जमीन पर काम करती है धरती का चीना चीर का रहनाज पैदा करती है एक सो तीस करोड़ों का पेट पालते हैं उस किसान को जो मान समान साहता सयोग मदद मिलनी चाहिए उसके कुछ मिलना चाहिए वो मिल नहीं रहा और मैं सवाल पूछना चाहता हूँ उन लोगों से दिल्ली में आठ साथ से सरकार में बैठे हैं यह वो भाजबा के साथ ही हैं जो चुनाब पचार में बोलते थे कि हम किसान की आमनी दुगनी कर देंगे बोलो कहा कि निगा बीज़ के साथियों ने कहा आप वोट दो हमिसान की आमनी दुगनी कर देंगे और सारी किसान बैठेह आप से पूछना चाहता हूं किसी की अनी डुगनी होई किसानों की अगर कुछ दुगनी चौगनी हो रही है तो खाद की कीमत पेट्रोल की डीजल की बीच की यूरिया की बिजली की ये सारी कीमते आस्मान चू रही हैं कोई भला आदमी केन की सरकार का करें बोलने को तयार नहीं है कि ये महंगाई कम करने की कोशिश भी करेंगे आप उनसे तो कहते हिंदुस्तान और पाकिस्तान आप पूचो किसान आज भुकमरी के गार बखड़ा है जो दो तीन बीगे में खेदी करते हैं उसके क्या बचता होगा क्या पालता होगा क्या बचाता होगा ये सवाल पूछो तो केन की सरकार के लोग बीज़ेपी के साथ ही बोलते ह हिंदुस्तान पाकिस्तान मुसलमान हिंदू बंदिर मस्जिद इसी चर्चा में लोगों को समेटना चाहते हैं लेकिन मैं चाहता हूं हम सब चाहते हैं किसान को एक ऐसी रूप रेखा देनी जरूरी है किसान को मदद अगर आप नहीं कर सकते हो तो किसान पे जो प्रहारा आपने किया था ये तीन जो काले कानून बनाए थे अपनी जिद्व मनाए थे और एक साल तक किसानों ने देश के राजधानी में धरने दिये पदर्शन किया, चक्का जाम किया तो एक साल के बाद जब चुनाम आने वाले थे तो हाथ जोड़के बोला, ये तीनों कानून वापिस ले रहे है अब मैं इसे पूछना चाहता हूँ कि किसके कहने पे तो अपने कानून बनाए थे और किसके कहने पे अपने वापिस ले लिए कि सेंकड़ों किसानों की जान चली गई इस देश में किसान को जो हक और अधिकार मिलना चाहिए किसान के नमबर राजनी सब करते हैं किसान के नारे सब देते हैं लेकिन सही माइने में किसान उसके परिवार को भला और भविश अगर बेदर करना कोई चाहता है उन लोगों की पहचान आपको करनी पड़ेगी मैं किसान परिवार में पैदा हुआ और मैं इसले बोलता हूं कि मेरा जर्म गाव में नहीं हुआ मेरे पता जी एरफोर्स में थे तो जहांजा एरफोर्स का सेशन था वहां हमारे पोस्टिंग होती थी लेकिन जो किसान के दर्डों नहीं समझ सकता जो किसान की मुश्कुल नहीं समझ सकता है और मैं यह बात बार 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 बोलता हूं जब करना नहीं हो सकता जिसको पता होगा कि मुझे बैंक से गर 50 रुपए का लोन लेना है उसकी सान की चपल घिज जाती है जूति की जाती है बैंक के चक्कर काटते काट है दो बार क्लर्क मिलेगा बोलेगा टेस्ट करके लाओ नोटराइस करके लाओ यह प्रमान पत्र दो क्या सब्सक्राइब कर दे तो दस क्रोड का चेक उसके घर पहुंचाता है बैंक बनेजर लिके जाए सब्सक्राइब करना चाहता हूं कि आपने आज हम सब के निमंदरन को सुविकार किया और इस किसान सम्मिलन में आप यहां सम्मिलत हुए हैं पिशले दो तिन दिनों से इसे प्रकार के किसान सम्मिलन हम लोगों ने पहले नागौर में किये और कल मैं हनवानगर जिले में था पीली बिंगा में बहाँ पर भी हमने किसानों को एकत्रित संगटित और आगे बढ़ने के रास्ती के तरफ उनको उनसे बातें की उनकी बात को सुना अपनी बात को रखा शेकावटी की इस दर्ती पर बीरों की जमीन है एतिहासी की मिट्टी है और यहाँ पर जब जब मुझे आने का मौका मिला है आप सबने अपार्स ने और प्रेम दिया है मैं आप सबका कायल रहूंगा लेकिन आज इस मुद्टे को लेकर हम पुरे परदेश में सबी किसानों को उनके जीवन में जो परिवर्त लाने की उम्मीद हम देखना चाहते हैं किसानों के जीवन में किसानों के परिवार में किसानों के भविश के लिए हम लोग क्या कर सकते हैं 75 साल बाद आज भी सरकार हैं और चली गई लेकिन इस देश में सबसे मेहनती, सबसे मांदार, लेकिन दुर्भागेवर सबसे वंचित कोई वर्ग है, तो वो किसान वर्ग है इस देश में दो ती हाई जनता जमीन पर काम करती है धर्टी का सीना चीर का रनाज पैदा करती है 130 करों लोगों का पेट पालते है उस किसान को जो मान समान साहिता सयोग मदद मिलनी चाहिए उसके बच्चों को जो भविश मिलना चाहिए वो मिल नहीं रहा और मैं सवाल पूछना चाहता हूँ उन लोगों से जो दिल्ली में आठ साल से सरकार में बैठे हैं ये वो भाजबा के साथी हैं जो चुनाब पचार में बोलते थे कि हम किसान की आमदनी दुगनी कर देंगे बोलो कहा कि निगा बीजेपी ने हमने तो नहीं का आपको वादा की दुगनी हुई किसानों की अगर कुछ दुगनी चौगनी हो रही है तो खाद की कीमत पेट्रोल की डीजल की बीच की यूरिया की बिजली की ये सारी कीमते आस्मान चू रही है कोई भला आदमी केन की सरकार का आकर ये बोलने को तयार नहीं है कि महंगाई कम करने की कोश किसान आज भुकमरी के गार बखड़ा है जो दो तीन भीगे में खेदी करते हैं उस पे क्या बचता होगा क्या पालता होगा ये सवाल पूछो तो केन की सरकार के लोग बीजेपे के साथ ही बोलते हैं हिंदुस्तान, पाकिस्तान मुसल्मान, हिंदू, मंदर बंदे, बज्जिद इसी चर्चा में Llोगों को समेठ न चाहते हैं लेकिन मैं चाहता हम हम सब चाहते हैं किसान को एक ऐसी रूप रिका देने जडरी है किसान को मदद अगर आपने कर सकते हैं तो किसान पे जो प्रहारा आपने किया था ये तीन जो काले कानून बनाए थे अपनी जिद्व मनाए थे और एक साल तक किसानों ने देश के राजधानी में धरने दिये पदर्शन किया, चक्का जाम किया तो एक साल के बाद जब चुनाम आने वाले थे तो हाथ जोड़के बोला, ये तीनों कानून वापिस ले रहे हैं मैं जिसे पूछना चाहता हूँ कि किसके कहने पे तो आपने कानून बनाए थे और किसके कहने पे आपने वापिस ले लिए सेंकड़ों किसानों की जान चली गई इस देश में किसान को जो हक और अधिकार मिलना चाहिए किसान के नमबर राजनी सब करते हैं किसान के नारे सब देते हैं लेकिन सही माइने में किसान उसके परिवार को भला और भविश अगर बैतर करना कोई चाहता है उन लोगों के पैचान आपको करनी पड़ेगी मैं किसान परिवार में पैदा हुआ और मैं इसलिए बोलता हूँ कि मेरा ज़र्म गाउ में नहीं हुआ मेरे पता जी एर फोर्स में थे तो जहां जा एर फोर्स का सेशन था माहा हमारे पोस्टिंग होती थी लेकिन जो किसान के दर्द को नहीं समझ सकता जो किसान के मुश्को recovery को यह समझ सकता वो स्रफ भाषण दे सकता है और मैं यह बारा बार बोलता हूँ जब तक किसानों के बच्चे गरीब के बच्चे उन कुर्शे उपर नहीं बैठ जाएंगे कि जहां से बेश की परदेश की नीतिया लागव होती है तब तक बेश का कल ना नहीं हो सकता जिसको पता होगा कि मुझे बैंक से गर 50 रुपे का लोन लेना है उस किसान की चप्पल गिजाती है जूती गिजाती है बैंक के चकर काटते काटता दो बार क्लर्क मिलेगा कर दे तो दस क्रोड का चेक उसी घर पहुंचाता है बैंक बेनेजर लिके जाए तो सचिन पाइलेट इस समय असंभूदित करता है मैं सबसे पहले आप सभी लोगों का धन्यवाद करना चाहता हूं कि आपने आज हम सब के निमंदरन को स्विकार किया और इस किसांज समेलन में आप यहां समलित हुए हैं पिसले दो तीन दिनों से इसी प्रकार के किसांज समेलन हम लोगों ने पहले नागोर में किये और कल मैं हनवानगर जिले में था पीली बिंगा में बहाँ पर भी हमने किसानों को एकत्रित संगटित और आगे बढ़ने के रास्ति के तरफ उनको उनसे बातें की उनकी बात को सुना अपनी बात को रखा शेखावटी की इस दर्ती पर बीरों की जमीन है एतिहासी की मिट्टी है और यहाँ पर जब जब मुझे आने का मौका मिला है आप सब ने अपार्स ने और प्रेम दिया है मैं आप सब का कायल रहूंगा लेकिन आज इस मुद्दे को लेकर हम पूरे परदेश में सभी किसानों को उनके जीवन में जो परिवर्ट लाने की उमीद हम देखना चाहते है किसानों के जीवन में किसानों के परिवार में किसानों के भविष्च के लिए हम लोग क्या कर सकते हैं 75 साल बाद आज भी सरकारे आई और चली गई लेकिन इस देश में सबसे मेहनती सबसे मानदार लेकिन दुर्भा के पर सबसे वंचित कोई वर्ग है तो वो किसान वर्ग है इस देश में दो तिहाई जन्ता जमीन पर काम करती है धर्ती का सीना चीर का रहनाज पैदा करती है 130 करों लोगों का पेट पालते है उस किसान को जो मान समान साहता सयोग मदद मिलनी चाहिए उसके बच्चों को जो भविश मिलना चाहिए वो मिल नहीं रहा और मैं सवाल पूशना चाहता हूँ उन लोगों से जो दिल्ली में आठ साल से सरकार में बैठे हैं ये वो भाजबा के साती हैं जो तुनाब पचार में बोलते थे कि हम किसान की आमनी दुगनी कर देंगे बोलो कहा की निगाबीजेपी ने हमने तो नहीं कहा आपको वादा करने के लिए लेकिन बीजेपी के सातियों ने कहा आप वोट दो हम किसान की आमनी दुगनी कर देंगे सारे किसान बैठें मैं आप से पूछना चाहता हूँ किसी की आमनी दुगनी होई किसानों की अगर कुछ दुगनी जौगनी हो रही है तो खाध की कीमत पेट्रोल की डीजल की बीज की यूरिया की बिजली की ये सारी किमते आस्वान छू रही हैं कोई भला आदमी केंद की सरकार का आकर ये बोलने को तयार नहीं है कि ये महंगाई कम करने की कोशिश भी करेंगे आप उनसे पूछो गैस का सिलिंडर 12 रुपे का क्यों बिकरा है तो कहते हिंदुस्तान और पाकिस्तान आप पूछो किसान आज भुकमरी के कहार बखड़ा है जो दो तीन बीगे में खेदी करते हैं उस पे क्या बचता होगा क्या पालता होगा क्या बचाता होगा ये सवाद पूछो तो केन की सरकार के लोग बीज़ेपे के साथी बोलते हैं हिंदुस्तान पाकिस्तान मुसल्मान हिंदू मंदिर मस्जिद इसी चर्चा में लोगों को समिठना चाथ है लेकिन मैं चाहता हूँ हम सब चाहते हैं किसान को एक ऐसी रूप रेका देनी जरूरी है किसान को मदब अगर आप नहीं कर सकते हो तो किसान पे जो प्रहारा आपने किया था ये तीन जो काले कानून बनाए थे अपनी जिद्व मनाए थे और एक साल तक किसानों ने देश की राजधानी में धरने दिये पदर्शन किया चक्का जाम किया तो एक साल के बाद जब चुनाम आने वाले थे तो हाथ जोड़ के बोला हम ये तीनों कानून वापिस ले रहे हैं और मैं इसे पूुछना चाहता हूं कि किस के कहने पे त्यापने कानून बनाए थे और किसके कहने आपने बापिस ले लिये सेंकड़ों किसानों की जान चली गई कि इस देश में किसान को जो हक और अधिकार मिलना चाहिए किसान के नमबर राजनीत सब करते हैं किसान के नारे सब देते हैं लेकिन सही माइने में किसान उसके परिवार को भला और भविश्च अगर बेदर करना कोई चाहता है उन लोगों के पहचान आपको करनी पड़ेगी मैं किसान परिवार में पैदा हुआ और मैं से बोलता हूँ कि मेरा जर्म गाउ में नहीं हुआ मेरे पता जी एर फोर्स में थे तो जहां जा एर फोर्स का सेशन था माहा हमारे पोस्टिंग होती थी लेकिन जो किसान के दर्द को नहीं समझ सकता जो किसान की मुश्कुल को नहीं समझ सकता वो सरफ भाशन दे सकता है और मैं यह बात बार बार बोलता हूँ जब तक किसानों के बच्चे गरीब के बच्चे उन कुर्शे उपर नहीं बैठ जाएंगे जहां से बेश की परदे लोन लेना है। उसके सान की चपल घिजाती है जूती कि जाती है बैंक के चक्र काटते काटते दो बार क्लर्क मिलेगा बोलेगा टेस्ट करके लाओ नोटराइज करके लाओ यह प्रमान पत्र दो क्या गिर्वी रखोगे 10 चक्र काटेगा फिर किसी दलाल को दो पांच जारु तो दस क्रोड का चेक उसे घर पहुंचाता है बैंक बेनेजर लिके जाए तो इस प्लेटर में फिलाल इतना है सचिन पाइलेट इस समय असंभूधित कर रहा है बालिंदू जी राकेश मोरदिया जी मनीश यादव साहब सुभाश मील जो खंडेला से आए हैं मंच पर उपस्तित सभी नितागन और इस किसान सम्मिलन में मौजूद मेरे किसान भाईयों माताओं भेनों बुजुर्गों नौजवान दोस्तों प्यारे बच्चों मैं सबसे पहले आप सभी लोगों का धन्यवाद करना चाहता हूं कि आपने आज हम सब के निमंद्रन को सुभिकार किया और इस किसान समेलन में आप यहां समलित हुए हैं। प्थले 2-3 दिनों से इसी प्रकार के किसान सम्मेलन हम लोगोंने नागोर में किये और कल मैं हनवानगर जिले में था पीली बिन्गा में बहाँ पर भी हमने किसानों को एकत्रित संगटित और आगे बढ़ने के रास्ति के तरफ उनको उनसे बातें की उनकी बात को सुना अपनी बात को रखा शेकावटी की इस दर्थी पर बीरों की जमीन है एतिहासी की मिट्टी है और यहाँ पर जब जब मुझे आने का मौका मिला है आप सबने अपार्स ने और प्रेम दिया है मैं आप सबका कायल रहूंगा लेकिन आज इस मुद्टे को लेकर हम पूरे परदेश में सबी किसानों को उनके जीवन में जो परिवर्त लाने की उम्मीद हम देखना चाहते हैं किसानों के जीवन में किसानों के परिवार में किसानों के भविश्च के लिए हम लोग क्या कर सकते हैं 75 साल बाद आज भी सरकारे आई और चली गई लेकिन इस देश में सबसे मेहनती सबसे मानदार लेकिन दुर्भा के पर सबसे वंचित कोई वर्ग है तो वो किसान वर्ग है इस देश में दो तिहाई जन्ता जमीन पर काम करती है धर्टी का सीनाचीर का रनाज पैदा करती है एक सो तीस करोड़ों का पेट पालते हैं उस किसान को जो मान समान साहिता सयोग मदद मिलनी चाहिए उसके बच्चों को जो भविश मिलना चाहिए वो मिल नहीं रहा और मैं सवाल पूछना चाहता हूँ उन लोगों से जो दिल्ल किसान की आमनी दुगनी कर देंगे बोलो कहा कि निगा बीजेपी ने हमने तो नहीं का आपको वादा करने के लिए लेकिन बीजेपी के साथियों ने कहा आप वोट दो हम किसान की आमनी दुगनी कर देंगे सारी किसान बैठे हैं मैं आप से पूछना चाहता हूँ किसी की वह रही हैं तो खाद की कीमत पेटरोल की डीजल की यूरिया की बिजली की ये सारी किमतें आस्मान चूँ रही है कोई भला आदमी केंड की सरकार का आख ये बोलने को तयार नहीं है कि ये महंगाई कम करने की कोशिश नी करेंगे आप उनसे पूछो गैस का सिलिंडर 12 रुपे का क्यों बिक रहा है तो कहते हिंदुस्तान और पाकिस्तान आप पूछो किसान आज भुकमरी के एक आर बखड़ा है जो दो तीन बीगे में खेदी करते हैं क्या बचता होगा क्या पालता होगा क्या बचाता होगा ये सवाल पूछो तो केन की सरकार के लोग बीजबिक क साथ ही बोलते हैं हिंदुस्तान पाकिस्तान मुसलमान हिंदूustomं बंदिर मज्जिद इसी चर्चा में लोगों को समझrée ना चाहते हैं लेकिन मैं चाहते हैं हम सब चाहते हैं किसान को एक ऐसी रूप रेखा देनी जरूरी है किसान को मदद अगर आप नहीं कर सकते हो तो किसान पे जो प्रहारा आपने किया था ये तीन जो काले कानून बनाये थे अपनी जिद्वा मनाये थे और एक साल तक किसानों ने देश की राजधानी में धरने दिये प्रशन किया चक्का जाम किया तो एक साल के बाद जब चुनाम आने वाले थे तो हाथ जोड़के बोला ये तीनों कानून वापिस ले रहे हैं अब मैं इसे पूछना चाहता हूँ कि किसके कहने पे तो अपने कानून बनाये थे और किसके कहने पर अपने वापिस ले लिए सेंकड़ों किसानों की जान चली गई इस देश में किसान को जो हक और अधिकार मिलना चाहिए किसान के नम बराजनी सब करते है किसान के नारे सब देते है लेकिन सही माइने में किसान उसके परिवार को भला और भविश अगर बेटर करना कोई चाहता है उन लोगों के पैसान आपको करनी पड़ेगी मैं किसान परिवार में पैदा हुआ और मैं इसलिए बोलता हूँ कि मेरा जर्म गाव में नहीं हुआ मेरे पता जी एरफोर्स में थे तो जहां जा एरफोर्स का सेशन था माहा हमारे पोस्टिंग होती थी लेकिन जो किसान के दर्द को नहीं समझ सकता जो किसान की मुश्कुल को नहीं समझ सकता वो सिरफ भाशन दे सकता है और मैं यह बात बार-बार बोलता हूं जब तक किसानों के बच्चे गरीब के बच्चे उन कुर्षे पर नहीं बैठ जाएंगे जहां से इस देश की प्रदेश की नीटे अलाग होती है तब तक देश का कल्णा प्रदेश का कल्णा नहीं हो सकता जिसको पता होगा कि मुझे बैंक से गर 50,000 रुपे का लोन लेना है उस किसान की चप्पल कि जाती है जूती कि जाती है बैंक के चकर काटते काटते हैं दो बार क्लर्क मिलेगा बोलेगा टेस करके लाओ नोटराइस करके लाओ ये प्रमान पत्र दो क्या गिर्वी रखोगे 10 चकर काटेगा फिर किसी दलाल को 25,000 रुपे पकड़ाएगा तब जाके उसको मिलें के 5000 रुपे यह अखिकत मनिये देश की उस्था के अंदर और और धन्ना सेट मोटा सामी कोई उद्योगपती बैंक मेनेजर को फोन कर दे तो 10 क्रोड का चेक उसे घर पहुंच जाता है बैंक मेनेजर लिके जाए तो इस बलेटर में फिलाल इतना ही है, सचिन पाइलेट इस समय असंबोधित कर रहा है बालिंदू जी, राकेश मोरदिया जी, मनीश यादव साहब, सुभाष मील जो खंडेला से आए हैं, मंच पर उपस्तित, सभी नितागन और इस किसान सम्मिलन में मौजूद, मेरे किसान भाईयों, बाताओं, भेनों, बुजर्गों, नौजवान दोस्तों, प्यारे बच् कि आपने आज हम सब के निमंदरन को सुभीकार किया और इस किसान सम्मिलन में आप यहां सम्मिलित हुए हैं, पिछले दो-तिन दिनों से इसी प्रकार के किसान सम्मिलन हम लोगों ने पहले नागौर में किये, और कल मैं हनवानगर जिले में था, पीली बिन्ना में, बहाँ कि शेखावटी की इस दर्ती पर बीरों की जमीन है, एतिहासी की मिट्टी है, और यहां पर जब-जब मुझे आने का मौका मिला है, आप सबने अपार्स ने और प्रेम दिया है, मैं आप सब का कायल रहूंगा, लेकिन आज इस मुद्टे को लेकर हम पूरे परदेश में किसानों के जीवन में, किसानों के परिवार में, किसानों के भविश्च के लिए हम लोग क्या कर सकते हैं, पिचैत्र साल बाद आज भी, सरकारे आएं और चली गई, लेकिन इस देश में सबसे मेहनती, सबसे मांदार, लेकिन दुरभा के वस्ट सबसे वंचित कोई वर्ग तो वह किसान वरग है इस देश में दो तीहाई जनता जमीन पर काम करती है धरती का छीना चीर करनाज पैदा करती है एक सो तीस क्रड़ लोगों का पेट पालते हैं उस किसान को जो मान सम्मान साहता स्योग मदद मिलनी चाहिए उसके बच्चों को जो भविश मिलना चाहिए वो मिल नहीं रहा और मैं सवाल पूछना चाहता हूँ उन लोगों से दिल्ली में आठ साल से सरकार में बैठे हैं ये वो भाजबा के साथ ही हैं जो चुनाब पचार में बोलते थे कि हम किसान की आमनी दुग नहीं कर देंगे बोलो कहा की निगा बीजेपी ने हमने तो नहीं कि आपको वादा करने के लिए लेकिन बीजेपी के साथियों ने कहा आप वोट दो हम किसान की आमनी दुग नहीं कर देंगे इस सारी किसान बैठे हैं मैं आप से पूछना चाहता हूँ किसी की आमनी दुग नहीं किसानों की अगर कुछ दुगनी चौगनी हो रही है तो खाद की कीमत पेट्रोल की डीजल की बीच की यूरिया की बिजली की ये सारी कीमतیں आस्मान चू रही हैं कोई भला आदमी केन की सरकार का कर ये बोलने को तयार नहीं है कि ये महंगाई कम करने की कोशिश भी करेंगे आप उनसे पूछो गैस का सिलिंडर 12 रुपे का क्यों विकरा है तो कहते हिंदुस्तान और पाकिस्तान आप पूछो किसान आज भुकमरी के कार बख़डा है जो दो तीन विगे में खेदी करते हैं उसमें क्या बशता होगा क्या पालता होगा क्या बचाता होगा इस सवाल पूछो त लेकिन मैं चाहता हूं हम सब चाहते हैं किसान को एक ऐसी रूप रेखा देनी जरूरी है किसान को मदद अगर आप नहीं कर सकते हो तो किसान पर जो प्रहारा आपने किया था यह तीन जो काले कानूर बनाए थे अपनी जिद्व मनाए थे और एक साल तक किसानों ने देश के राजधानी में धरने दिये पदर्शन किया चक्काजाम किया तो एक साल के बाद जब चुनाम आने वाले थे तो हाथ चोड़ के बोला यह तीनों कानून वापिस ले रहे हैं मैं इसे पूछना चाहता हूं कि किसके कहने पे तो आपने कानून बनाए थे और किसके कहने पे आपने वापस ले लिए सेंखडों किसानों की जान चली गई इस देश में किसान को जो हक और अधिकार मिलना चाहिए किसान के नमबर राजनी सब करते हैं किसान के नारे सब देते हैं लेकिन सही माइने में किसान उसके परिवार को भला और भविश्य अगर बेटर करना कोई चाहता है उन लोगों के पैचान आपको करनी पड़ेगी मैं किसान परिवार में पैदा हुआ और मैं से बोलता हूँ कि मेरा जर्म गाव में नहीं हुआ मेरे पैदा जी एर फोर्स में थे तो जहांचा एर फोर्स का सेशन था माहा हमारे पोस्टिंग होती थी लेकिन जो किसान के दर्द को नहीं समझ सकता जो किसान की मुश्कुल को नहीं समझ सकता वो स्रफ भाशन दे सकता है और मैं ये बात बार बार बोलता हूँ जब तक किसानों के बच्चे गरीब के बच्चे उन कुर्षे पर नहीं बैठ जाएंगे जहां से देश की बार क्लरक मिलेगा बोलेगा टेस्ट करके लाओ नोटराइज करके लाओ ये प्रमान पत्र दो क्या गिर्वी रखोगे 10 चक्र काटेगा फिर किसी दलाल को दो पांच जार रुपे पकड़ाएगा तब जाके पचाहजार रुपे यह अखिकत मनिये देश की वहस्था के अंदर और धन्ना सेट मोटा सामी कोई उद्योग पती बैंक मेनेजर को फोन कर दे तो दस क्रोड का चेक उसी घर पहुंचाता है बैंक मेनेजर लिके जाए तो और इस किसान सम्मिलन में मौजूद मेरे किसान भाईयों माताओं भेनों बुजर्गों नौजवान दोस्तों प्यारे बच्चों मैं सबसे पहले आप सबी लोगों का धन्यवाद करना चाहता हूं कि आपने आज हम सब के निमंदरन को सुविकार किया और इस किसान सम्मिलन में आप यहां समलित हुए हैं पिछले दो तिन दिनों से इसी प्रकार के किसान समेलन हम लोगों ने पहले नागौर में किये और कल में हनवानगर जिले में था पीली बिंगा में बहाँ पर भी हमने किसानों को एकत्रित संगटित और आगे बढ़ने के रास्ति के तरफ उनको उनसे बातें की उनकी बात को सुना अपनी बात को रखा शेखावटी की इस दर्ती पर बीरों की जमीन है एतिहासी की मिट्टी है और यहां पर जब जब मुझे आने का मौका मिला है आप सब ने और प्रेम दिया है मैं आप सबका कायल रहूंगा लेकिन आज इस मुझे को लेकर हम पूरे परदेश में सभी किसानों को उनके जीवन में जो परिवर्त लाने की उम्मीद हम देखना चाहते है किसानों के जीवन में किसानों के परिवार में किसानों के भविश के लिए हम लेकिन इस देश में सबसे महनती सबसे मांदार लेकिन दुर्भागिवस सबसे वंचित कोई वर्ग है तो वह किसान वर्ग है इस देश में दोती हाई जन्ता जमीन पर काम करती है धर्ती का चीना चीर का रनाज मैदा करती है 130 करोडों का पेट पालते है उस किसान को जो मान सम्मान साहिता सयोग मदद मिलनी चाहिए उसके बच्चों को जो भविश मिलना चाहिए वो मिल नहीं रहा और मैं सवाल पूछना चाहता हूँ उन लोगों से दिल्ली में 8 साथ से सरकार में बैठे हैं यह वो भाजबा के साथ ही है जो चुनाब पचार में बोलते थे कि हम किसान की आमदनी दुगनी कर देंगे बोलो कहा कि निगा बीजेपी ने हमने तो नहीं का आपको वादा करने के लिए लेकिन बीजेपी के साथियों ने कहा आप वोट दो हम किसान की आमदनी दुगनी कर देंगे सारे किसान बैठे हैं मैं आपसे पूछना चाहता हूँ किसी की आमदनी दुगनी होई किसानों की अगर कुछ दुगनी-चौगनी हो रही है तो खाद की कीमत पेटरोल की, डीजल की, बीज सारी खिमते आसमान छू रही है कोई भला आदमी केन की सरकार का आकर यह बोलने को तैयार नहीं है, कि यह महंगाई कम करने की कोशिक्स भी करेंगे आप उनसे पूछो गैस का सिलिंडर 12 रुपे का क्यों बिक रहा है तो कहते हिंदुस्तान और पाकिस्तान आप पूछो किसान आज भुकमरी के कार बखड़ा है जो दो तीन भीगे में खेदी करते हैं किस्ता पे क्या बस्ता होगा था या बचाता होगा यह सवाल पूछो के इन की सरकार के लोगं बीजेपी साथी बोलते हैं पाकिस्तान मुसलमान realizing इसी चर्चा में लोगों को समय ना चाहते है किसान को एक ऐषिसी रूप रेकादीना जरूरी है किसान को मदद अगर आप नहीं कर सकते हो तो किसान पर जो प्रहार आपने किया था ये तीन जो काले कानून बनाए थे अपनी जिद्व मनाए थे और एक साल तक किसानों ने देश की राजधानी में धरने दिये पदर्शन किया चक्का जाम किया तो एक साल के बाद जब चुनावाने वाले थे तो हाथ जोड़के बोला ये तीनों कानून वापिस ले रहे हैं हम मैं इसे पूछना चाहता हूं कि क किसके कहने पे तो अपने कानून बनाए थे और किसके कहने पे आपने वापिस ले लिए कि सेंकड़ों किसानों की जान चली गई इस देश में किसान को जो हग और अधिकार मिलना चाहिए किसान के नमबर आज मी सब करते हैं किसान के नाลे सब देते हैं लेकिन सभी माइने में किसान उसके परिवार को भला और भविश अगर बैदर करना कोई चाहता है उन लोगों के पहचान आपको करनी पड़ेगी मैं किसान परिवार में पैदा हुआ और मैं इसले बोलता हूं कि मेरा जर्म गाव में नहीं हुआ मेरे पता जी एर फोर्स में थे तो जहांचा एर फोर्स का सेशन था वहां हमारे पोस्टिंग होती थी हुआ लेकिन जो किसान के दर्द को नहीं समझ सकता जो किसान की मुश्कुल वांतन हो समकता और मैं यह बात बार बार बोलता हूं जब तक किसानों के बचुछे गरीब के बच्चे उन कुष्चेयों नहीं बैठ जाएंगे जाहांसे इस देश की प्रदेश की नीतिया अलाग होती है तब तक देश का कल्णान प्रदेश का कल्णान नहीं हो सकता जिसको पता होगा कि मुझे बैंक किसे घर 50,000 रुपे का लोन लेना है उसके सान की चपल किस जाती है जूती किस जाती है बैंक के चक्र काटते काटते हैं दो बार क्लर्क मिलेगा बोलेगा टेस्ट करके लाओ नोटराइज करके लाओ ये प्रमान पत्र दो क्या गिर्वी रखोगे 10 चक्र काटेगा फिर किसी दलाल को 25,000 रुपे पकड़ाएगा तब जाके उसको मिलें के 5000 यह अखिकत मनिये देश की व्यश्था के अंदर और और धन्ना सेट मोटा सामी को उद्योग पती बैंक मेनेजर को फोन कर दे तो 10 क्रोड का चेक उसी घर पहुंचाता है बैंक मेनेजर लिके जाए तो इस ब और इस किसान सम्मिलन में मौजूद मेरे किसान भाईयों, माताओ, भेनों, बुजर्गों, नौजवान दोस्तों, प्यारे बच्छों मैं सबसे पहले आप सबी लोगों का धन्यवाद करना चाहता हूं कि आपने आज हम सब के निमंद्रन को सुविकार किया और इस किसान सम में हनवानगर जिले में था पीली बिंगा में बहाँ पर भी हमने किसानों को एकत्रित संगटित और आगे बढ़ने के रास्ते के तरफ उनको उनसे बातें की उनकी बात को सुना अपनी बात को रखा शेखावटी की इस दर्थी पर बीरों की जमीन है एतिहासी की मिट्टी है और यहाँ पर जब जब मुझे आने का मौका मिला है आप सब ने अपार्स ने और प्रेम दिया है मैं आप सब का कायल रहूंगा लेकिन आज इस मुद्टे को लेकर हम पूरे परदेश में सभी किसानों को उनके जीवन में जो परिवर्त लाने की उम्मीद हम देखना चाहत हैं किसानों के जीवन में किसानों के परिवार में किसानों के भविश्च के लिए हम लोग क्या कर सकते हैं 75 साल बाद आज भी सरकारे आई और चली गई लेकिन इस देश में सबसे मेहनती सबसे मांदार लेकिन दुर्भागिवश्च सबसे वंचित कोई वर्ग है तो वो किसान वर्ग है इस देश में दो तिहाई जनता जमीन पर काम करती है धर्टी का चीना चीर का रहनाज पहला करती है 130 करोड़ों का पेट पालते हैं उस किसान को जो मान सम्मान साहिता सयोग मदद मिलनी चाहिए उसके बच्चों को जो भविश मिलना चाहिए वो मिल नहीं रहा और मैं सवाल पूछना चाहता हूं उन लोगों से दिल्ली में आमनी दूगनी कर देंगे बोलो कहा की निगाबीजेपी ने हमने तो नहीं का आपको वादा करने के लिए लेकिन बीजेपी के साथियों ने कहा आप वोट दो हम किसान की आमनी दूगनी कर देंगे सारे किसान बैठे हैं मैं आप से पूछना चाहता हूं किसी की अंधनी दूगनी होई किसानों की अगर कुछ दुगनी चौगनी हो रही है तो खाद की कीमत पेट्रोल की डीजल की बीच की यूरिया की बिजली की ये सारी कीमते आस्वान छू रही है कोई भला आदमी केंद की सरकार काकर ये बुलने को तयार नहीं है कि ये महंगाए कम करने की कोशिश भी करेंगे आप उनसे पूछो गैस का सिलिंडर 12 रुपे का क्यों बिकरा है तो कहते हिंदुस्तान और पाकिस्तान आप पूछो किसान आज भुकमरी के कार बखड़ा है जो दो तीन बीगे में खेदी करते हैं उसके क्या बचता होगा क्या पालता होगा क्या बचाता होगा ये सवाल लेकिन मैं चाहता हूँ हम सब चाहते हैं किसान को एक ऐसी रूप रेखा देनी जरूरी है किसान को मदद अगर आप नहीं कर सकते हो तो किसान पर जो प्रहारा आपने किया था ये तीन जो काले कानू बनाये थे अपनी जिद्वा मनाये थे और एक साल तक किसानों ने देश की राजधानी में धर्दें दिये पदर्शन किया चक्का जान किया तो एक साल के बाद जब चुनावाने वाले थे तो हाथ जोड़के बोला ये तीनों कानून वापिस ले रहे हैं मैं इसे पूछना चाहता हूँ कि किसके कहने पे तो आपने कानून बनाए थे और किसके कहने पे आपने वापिस ले लिए सेंकड़ों किसानों की जान चली गई इस देश में किसान को जो हक और अधिकार मिलना चाहिए किसान के नमबर आजनी सब करते हैं किसान के नारे सब देते हैं लेकिन सही माइने में किसान उसके परिवार को भला और भविश अगर बेदर करना कोई चाहता है उन लोगों के पैचान आपको करनी पड़ेगी मैं किसान परिवार में पैदा हुआ और मैं इसले बोलता हूँ कि मेरा जर्म गाउ में नहीं हुआ मेरे पता जी एर फोर्स में थे तो जहां जा एर फोर्स का स्टेशन था माहा हमारे पोस्टिंग होती थी लेकिन जो किसान के दर्द को नहीं समझ सकता जो किसान के मुश्कुल को नहीं समझ सकता वो सिर्फ भासन दे सकता है और मैं ये बात बार बार बोलता हूँ जब तक किसानों के बच्चे गरीब के बच्चे उन कुछाइब पर नहीं बैढ़ जाएंगे जांसे इस देश की परदिश की नीतिय अलाग होती है तब तक देश का कलना प्रदिश का कलना नहीं हो सकता जिसको पता होगा कि मुझे बैंक से घर 50,000 रुपे का लोन लेना है उस किसान की चपल घिज जाती है जूती घिज जाती है बैंक के चकर काटते काटते हैं दो बार क्लर्क मिलेगा बोलेगा टेस्ट करके लाओ कोई धन्ना सेट मोटा सामी कोई उद्योग पती बैंक मेनेजर को फोन कर दे तो दस क्रोड का चेक उसके घर पहुंचाता है बैंक बेनेजर लिके जाए तो इस में फिलाल इतना है सचिन पाइलेट इस समय असंबोधित कर रहे हैं बालिंदू जी राकेश मोडिया जी जो खंडेला से आये हैं मंच पर उपस्तित सभी नितागन और इस किसान सम्मिलन में मौजूद मेरे किसान भाईयों माताओं भेनों बुजुर्गों नौजवान दोस्तों प्यारे बच्चों मैं सबसे पहले आप सभी लोगों का धन्यवाद करना चाहता हूं कि आपने किसान सम्मिलन हम लोगों ने पहले नागौर में किये और कल मैं हनवानगर जिले में था पीली बिंगा में बहाँ पर भी हमने किसानों को एकत्रित संगटित और आगे बढ़ने के रास्ति के तरफ उनको उनसे बातें की उनकी बात को सुना अपनी बात को रखा शेखावट स्ने और प्रेम दिया है मैं आप सबका कायल रहूंगा लेकिन आज इस मुद्ध को लेकर हम पूरे परदेश में सबी किसानों को उनके जीवन में जो परिवर्त लाने की उम्मीद हम देखना चाहते हैं किसानों के जीवन में किसानों के परिवार में किसानों के भविष्च के लिए हम व्हों क्या कर सकते ह। 75 साल बाद आज भी सरकारे आई और चली गई लेकिन इस देश में सबसे मेहनती सबसे मांदार लेकिन दुर्भागिवश्च सबसे वंचित कोई वर्ग है तो वो किसान वर्ग है इस देश में दो तीहाई जन्ता जमीन पर काम करती है धर्टी का ठीना चीर का रहनाज पैदा करती है 130 करों लोगों का पेट पालते हैं उस किसान को जो मान समान साहिता सयोग मदद मिलनी चाहिए उसके बच्चों को जो भविश मिलना चाहिए वो मिल नहीं रहा और मैं सवाल पूछना चाहता हूँ उन लोगों से जो दिल्ली में आठ साल से सरकार में बैठे हैं ये वो भाजबा के साथ ही हैं जो चुना पचार में बोलते थे कि हम किसान की आमनी दुगनी कर देंगे बोलो कहा कि निगा बीजेपी ने हमने तो नहीं का आपको वादा क टुगनी हुए किसानों की अगर कुछ दुगनी चौगनी हो रही है तो खा़ज की कीमत पेट्रोल की डीसल की बीच की यूरिया की बिजली की यह सारी किमते आसमान चू रही है कोई भला आदमी केंद की सरकार का आकर पूलने को तयार नहीं है कि यह महाई कम करने की भी करेंगे आप उनसे पूछो गैस का सिलिंडर 12 रुपे का क्यों भिकरा है तो कहते हिंदुस्तान और पाकिस्तान आप पूछो किसान आज भुकमरी के कहार बखड़ा है जो दो तीन बीगे में खेदी करते हैं उस पे क्या बचता होगा क्या पालता होगा क्या बचाता होग यह सवाल पूछो तो केन के सरकार के लोग बीज़ेपी के साथ ही बोलते हैं हिंदुस्तान पाकिस्तान मुसल्मान हिंदू मंदिर मस्जिद इसी चर्चा में लोगों को समेटना चाहते हैं लेकिन मैं चाहता हूं हम सब चाहते हैं किसान को एक ऐसी रूप रेखा देनी जरूरी है किसान को मदद अगर आप नहीं कर सकते हो तो किसान पर जो प्रहारा आपने किया था ये तीन जो काले कानून बनाये थे अपनी जिद्व मनाये थे और एक साल तक किसानों ने देश के राजधानी में धरने दिये पदर्शन किया चक्का जाम किया तो एक साल के बाद जब चुनाम आने वाले थे तो हाथ जोड़के बोलां ये तीनों कानून वापिस ले रहे हैं आप मैं इसे पूछना चाहता हूं कि किस के कहने पे तो और अधिकार मिलना चाहिए किसान के नमबर राजनी सब करते हैं किसान के नारे सब देते हैं लेकिन सही माइनने में किसान उसके परिवार को भला और भविश अगर बैदर करना कोई चाहता है उन लोगों के पैचान आपको करनी पड़ेगी मैं किसान परिवार में पैदा हुआ और मैंस्टे बोलता हूं कि मेरा जर्म गाउं में नहीं हुआ मेरे पता जी एरफोर्स में थे तो जहांचा एरफोर्स का स्टेशन था माहां हमारे पोस्टिंग होती थी लेकिन जो किसान के दर्द को नई समझ सकता है जो किसान की मुश्क्ल को नहीं समझ सकता वो सरफ बाशन दे सकता है और मैं ये बार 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 बोलता हूं जब तक किसानों के बच्चे गरीब के बच्चे उन कुर्सों पर नहीं बैठ जाएंगे जहां से इस देश की परदिश की नीतिया लाग होती है तब तक देश का कल्णा परदिश का कल्णा नहीं हो सकता जिसको पता होगा कि मुझे बैंक किसे घर 50,000 रुपे का लोन लेना है उस किसान की चपल कि जाती है जूती कि जाती है बैंक के चकर काटते काटते हैं दो बार क्लर्क मिलेगा बोलेगा टेस्ट करके लाओ नोटराइस करके लाओ ये प्रमान पत्र दो क्या गिर्वी रखोगे 10 चकर काटेगा फिर किसी दलाल क को दो पांच जार रुपे पकड़ाएगा तब जाके उसको मिलें के पचाहई जार रुपे ये अखीकत मनिये देश के उस्था के अंदर और को धन्ना सेट मोटा सामी को उद्योग पती बैंक मेनेजर को फोन कर दे तो दस क्रोड का चेक उसी घर पहुंचाता है बैंक मेने प्रदागन और इस किसान सम्मिलन में मौजूद मेरे किसान भाईयों माताओं भेनों बुजर्गों नौजवान दोस्तों प्यारे बच्चों मैं सबसे पहले आप सबी लोगों का धन्यवाद करना चाहता हूं कि आपने आज हम सब के निमंदरन को सुविकार किया और इस कि किसान समयलन में आप यहां संभ बिद हुए हैं इस ले दो तिन दिनों से इसी प्रकार के किसान समयलन हम लोगों ने पहले नागौर में किये और कल में हनवान leer सले में था पीली बिंगा में बहाँ पर भी हमने किसानों को एकत्रित संगटित और आगे बढ़ने के रास्ति के तरफ उनको उनसे बातें की उनकी बात को सुना अपनी बात को रखा शेखावटी की इस दर्ती पर बीरों की जमीन है एतिहासी की मिट्टी है और यहां पर जब जब मौका मिला है आप सबने अपार्स नहीं और प्रेम दिया है मैं आप सबका कायल रहूंगा लेकिन आज जिस मुद्टे को लेकर हम पूरे परदेश में सबी किसानों को उनके जीवन में जो परिवर्ट अलाने की उम्मीद हम देखना चाहते हैं किसानों के जीवन में किसानों के परिवार में किसानों के भविश के लिए हम लोग क्या कर सकते हैं पिचचतर साल बाद आज भी सरकारे आई और चली गई लेकिन इस देश में सबसे मेहनती, सबसे मांदार, लेकिन बुर्भागिवश्ट सबसे वंचित कोई वर्ग है, तो वो किसान वर्ग है इस देश में दो तीहाई जन्ता जमीन पर काम करती है धर्ती का सीना चीर का रानाज पैदा करती है 130 करों लोगों का पेट पालते है उस किसान को जो मान सम्मान साहता सयोग मदद मिलनी चाहिए उसके बच्चों को जो भविश मिलना चाहिए वो मिल नहीं रहा और मैं सवाल पूछना चाहता हूँ उन लोगों से जो दिल्ली में 8 साथ से सरकार में बैठे है ये वो भाजबा के साथी है जो चुनाब पचार में बोलते थे कि हम किसान की आमनी दुगनी कर देंगे बोलो कहा कि निगाभी जेपी ने हमने तो नहीं कि आपको वादा करने के लिए लेकिन बीजेपी के साथियों ने कहा आप वोट दो हम किसान की आमनी दुगनी कर देंगे इस सारे किसान बैठे हैं मैं आप से पूछना चाहता हूँ किसी की आमनी दुगनी होई किसानों की अगर कुछ दुगनी चोगनी हो रही है तो खाज की कीमत पेटरोल की डीजल की बीज की यूरिया की बिजली की ये सारी किमते आस्मान चू रही है कोई भला आदमी केन की सरकार का कर ये बोलने को तयार नहीं है के महंगाई कम करने की कोशिश भी करेंगे आप उनसे पूछो गैस का सिलंडर 12 रुपे का की बिकरा तो कहते हिंदूस्तान और पाकिस्तान आप पूछो किसान आज भूक्मरी के कहार ब खड़ा है जो दो तीन बीगे में खgovernी करते हैं उससे क्या बसता होगा क्या पालता होगा क्या बचाता होगा ये सवाल पूछो तो केन की सरकार के लोग बिजेपि के साथ ही बोलते हैं हिंदुस्तान, पाकिस्तान, मुसल्मान, हिंदू, मंदिर, मस्जिद, इसी चर्चा में लोगों को समेटना चाहते हैं लेकिं मैं चाहता हूं हम सब चाहते हैं किसान को एक ऐसी रूप रेखा देनी जरूरी है किसान को मदद अगर आप नहीं कर सकते हो तो किसान पे जो प्रहार आपने किया था ये तीन जो काले कानून बनाए थे अपनी जिद्मे मनाए थे और एक साल तक किसानों ने देश की राजधानी में धरने दिये परदर्शन किया, चक्का जाम किया तो एक साल के बाद जब चुनाम आने वाले थे तो हाथ जोड़के बोला हम ये तीनों कानून वापिस ले रहे हैं मैं इसे पूछना चाहता हूँ कि किसके कहने पे तो आपने कानून बनाए थे और किसके कहने पे आपने वापिस ले लिए सेंकडों किसानों की जान चली गई इस देश में किसान को जो हक और अधिकार मिलना चाहिए किसान के नमबर राजनी सब करते हैं किसान के नारे सब देते हैं लेकिन सही माइने में किसान उसके परिवार को भला और भविश्च अगर बेदर करना कोई चाहता है उन लोगों के पैसान आपको करनी पड़ेगी मैं किसान परिवार में पैदा हुआ और मैं से बोलता हूँ कि मेरा जर्म गाउं में नहीं हुआ मेरे पता जी एर फोर्स में थे तो जहां जा एर फोर्स का सेशन था वहां हमारे पोस्टिंग होती थी के लेकिन जो किसान के दर्द को नहीं समझ सकता जो किसान की मुश्कुल को नहीं समझ सकता वो सिरफ भाषण दे सकता है और मैं यह बार-बार बोलता हूँ जब-Tक किसानों के बच्चे गरीब के बच्चे उन कुर्षे उपर नहीं बैठ जाएंगे जहांसे इस देश की प जिसको पता होगा कि मुझे बैंक से गर 50 रुपे का लोन लेना है उसके सान की चपल घिज जाती है जूती के जाती है बैंक के चक्कर काटते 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 हैं दो बार क्लर्क मिलेगा बोलेगा टेस्ट करके लाओ नोटराइज करके लाओ ये प्रमान पत्र दो क्या गिर्वी रखोगे दस चक्र काटेगा फिर किसी दलाल को दो पांच जारुपे पकड़ाएगा तब जाके उसको मिलेगे पचाहई जारुपे यह अखीकत बनी है देश केश्मोरदिया जी मनीश यादव साब सुभाष मील जो खंडेला से आये हैं मंचपर उपस्तित सभी नितागन और इसके सांच सम्मिलन में मौजूद मेरे किसान भाईयों माताओं भेनों बुज़ुर्गों नौजवान दोस्तों प्यारे बच्चों मैं सबसे पहले आप स पिछले दो तिन दिनों से इसी प्रकार के किसान सम्मिलन हम लोगों ने पहले नागौर में किये और कल में हनवानगर जिले में था पीली बिन्गा में बहाँ पर भी हमने किसानों को एक टत्रित संगटित और आगे बढ़ने के रास्ति के तरफ उनको उनसे बातें की उनकी आप सबने अपार्स नहीं और प्रेम दिया है मैं आप सबका कायल रहूंगा लेकिन आज इस मुत्य को लेकर हम पूरे परदेश में सबी किसानों को उनके जीवन में जो परिवर्ट लाने की उमीद हम देखना चाहते हैं किसानों के जीवन में किसानों के परिवार में किसानों के भविश के लिए हम लोग क्या कर सकते हैं 75 साल बाद आज भी सरकारे आई और चली गई लेकिन इस देश में सबसे मेहनती, सबसे मानदार, लेकिन दुरबागी वर्श सबसे वंचित कोई वर्ग है तो वो किसान वर्ग है इस देश में दो तिहाई जन्ता जमीन पर काम करती है धर्टी का चीना चीर का रनाज पैदा करती है 130 करों लोगों का पेट पालते है उस खिसान को जो मान सम्मान साहिता सयोग मदद मिलनी चाहिए उसके बच्चों को जो भविश मिलना चाहिए वो मिल नहीं रहा और मैं सवाल पूछना चाहता हूँ उन लोगों से जो दिल्ली में आठ साथ से सरकार में बैठे है ये वो भाजबा के साथ ही है जो चुनाब पचार में बोलते थे कि हम किसान की आमनी दुगनी कर देंगे बोलो कहा की निगा बीजेपी ने किसी की आमनी दुगनी हुई किसानों की अगर कुछ दुगनी जोगनी हो रही है तो खाद की कीमत पेट्रोल की डीजल की बीज की यूरिया की बिजली की ये सारी कीमते आस्वान चू रही है कोई भला आदमी केन की सरकार का आकर ये बोलने को आप पूछो किसान आज भुकमरी के कार बखड़ा है जो दो तीन बीगे में खेदी करते हैं उसमें क्या बचता होगा क्या बचाता होगा यह सवाल पूछो तो केन की सरकार के लोग बीज़ेपे के साथी बोलते हैं हिंदुस्तान पाकिस्तान मुसल्मान हिंदू मंदिर था सब्रचा में लोगों को समीठना चाहते हैं मैं चाहता हुम सब चाहते हैं किसान को को एक ऐसी हrूब रखा देना ज़रूरी है किसान को मदल आखिे आप नहीं कर सकते हो तो किसान पर जो प्रहारा आपने किया था ये तीन जो काले कहनुन बनाए थे अपनी जिद्नव बनाए थे और एक साल तक किसानों ने देश की राजधानी में धरने दिये पदर्शन किया चक्का जाम किया तो एक साल के बाद जब चुनाम आने वाले थे तो हाथ जोड़के बोला ये तीनों कानून वापिस ले रहे हैं अम मैं इसे पूछना चाहता हूं कि किसके कहने पर देश की के अपने कानून बनाए थे और किसके कहने वापश ले लिए सेंकड़ों किसानों की जान चली गई इस देश में किसान को जो हक और अधिकार मिलना चाहिए किसान के नमबराजनी सब करते हैं किसान के नारे सब देते लेकिन सही माइने में किसान उसके परिवार को भला और भविश अगर बेटर करना कोई चाहता है उन लोगों के पैचान आपको करनी पड़ेगी मैं किसान परिवार में पैदा हुआ और मैं इसलिए बोलता हूँ कि मेरा जर्म गाउ में नहीं हुआ मेरे पैदा जी एरफोर्स में थे तो जहां जाए एरफोर्स का सेशन था माहा हमारे पोस्टिंग होती थी लेकिन जो किसान के दर्द को नहीं समझ सकता जो किसान की मुश्कुल को नहीं समझ सकता वो सिर्फ भाशन दे सकता है और मैं यह बार बार बोलता हूँ जब तक किसानों के बच्चे गरीब के बच्चे उन कुर्षे उपर नहीं बैठ जाएंगे चाहंसे इस देश की परदेश की नीतिया लागव होती है तब तक देश का कल्णा परदेश का कल्णा नहीं हो सकता जिसको पता होगा कि मुझे बैंक से गर 50,000 रुपे का लोन लेना है उस किसान की चपल घिज जाती है जूती घिज जाती है बैंक के चकर काटते काटते है दो बार क्लर्क मिलेगा बोलेगा टेस्ट करके लाओ नोटराइस करके लाओ ये प्रमान पत्र दो क्या गिर्वी रख होगे दस चकर काटेगा फिर किसी दलाल को दो पांच जार रुपे पकड़ाएगा तब जाके उसको मिलें के पचाहईजार रुपे ये अखिकत मनिये देश की उस्था के अंदर और धन्ना सेट मोटा सामी को उद्योग पती बैंक मेनेजर को फोन कर दे तो दस क्रोड का च सबी नितागन और इस किसान सम्मिलन में मौजूद मेरे किसान भाईयों माताओं भेनों बुजर्गों नौजवान दोस्तों प्यारे बच्चों मैं सबसे पहले आप सबी लोगों का धन्यवाद करना चाहता हूं कि आपने आज हम सब के निमंदरन को स्विकार किया और इस क पहले नागौर में किये और कल मैं हनवान पर जिले में था पीली बिंगा में बहाँ पर भी हमने किसानों को एकत्रित संगटित और आगे बढ़ने के रास्ति के तरफ उनको उनसे बातें की उनकी बात को सुना अपनी बात को रखा शेखावटी की इस दर्ती पर बीरों की जमीन है एतिहासी की मिट्टी है और यहां पर जब जब मुझे आने का मौका मिला है आप सबने अपार्स नहीं और प्रेम दिया है मैं आप सबका कायल रहूंगा लेकिन आज जिस मुद्द्ध को लेकर हम पूरे परदेश में सभी किसानों को उनके जीवन में जो परिवर् के लिए हम लोग क्या कर सकते हैं 75 साल बाद आज भी सरकारे आई और चली गई लेकिन इस देश में सबसे मेहनती सबसे मांदार लेकिन दुरभागिवश्च सबसे वंचित कोई वर्ग है तो वो किसान वर्ग है इस देश में दो तीहाई जनता जमीन पर काम करती है धरती का सीना चीर का रहनाज पैदा करती है 130 करों लोगों का पेट पालते हैं उस किसान को जो मान समान साहिता सयोग मदद मिलनी चाहिए उसके बच्चों को जो भविश मिलना चाहिए वो मिल नहीं रहा और मैं सवाल पूछना चाहता हूं उन लोगों से जो दिल्ली में 8 साल से सरक पाचार में बैठे यह वो भाजबा के साथी हैं जो चुनाब पचार में बोलते थे कि हम किसान की आमनी दूगनी कर देंगे बोलो कहा कि निगाव भी जबी ने हमने तो नहीं कि आपको वादा करने के लिए लेकिन भीज़ पिके साथिओंने कहा आप वोटो हम किसान की आम तो खाद की कीमत पेटरोल की डीजल की बीच की यूरिया की बिजली की ये सारी कीमते आस्मान छू रही हैं कोई भला आदमी केन की सरकार काकर ये बुनने को तैयार नहीं है कि ये महंगाई कम करने की कोशिश भी करेंगे आप उनसे पूछो गैस का सिलिंडर 12 रुपे का क्यों बिक रहा है तो कहते हिंदुस्तान और पाकिस्तान आप पूछो किसान आज भुकमरी के गार बखड़ा है जो दो तीन बीगे में खेदी करते हैं उस पे क्या बचता होगा क्या पालता होगा क्या बचाता होगा ये सवा लेकिन मैं चाहता हूं हम सब चाहते हैं किसान को एक ऐसी रूप रेखा देनी जरूरी है किसान को मदब अगर आप नहीं कर सकते हो तो किसान पर जो प्रहारा आपने किया था ये तीन जो काले कानू बनाये थे अपनी जिद्व मनाय थे और एक साल तक किसानों ने देश की राजधानी में धरने दिये पदर्शन किया चक्का जान किया तो एक साल के बाद जब चुनाम आने वाले थे तो हाथ जोड़के बोला ये तीनों कानून वापिस ले रहे हैं अब मैं इसे पूछना चाहता हूँ कि किसके कहने पर तो आपने कानून बनाए थे और किसके कहने पर आपने वापिस ले लिए सेंखडों किसानों की जान चली गई इस देश में किसान को जो हक और अधिकार मिलना चाहिए किसान के नमबर आजनी सब करते हैं किसान के नारे सब देते हैं लेकिन सही माइनने में किसान उसके परिवार को भला और भविश अगर बेडर करना कोई चाहता है उन लोगों के पैचान आपको करनी पड़ेगी मैं किसान परिवार में पैदा हुआ और मैस्टे बोलता हूँ कि मेरा जर्म गाउ में नहीं हुआ मेरे पता जी एर फोर्स में थे तो जहां जहां एर फोर्स का स्टेशन था माहा हमारे पोस्टिंग होती थी लेकिन जो किसान के दर्द को नहीं समझ सकता जो किसान के मुश्कुल को नहीं समझ सकता वो सरफ भाशन दे सकता है और मैं ये बात बार बार बोलता हूँ जब तक किसानों के बच्चे गरीब के बच्चे उन कुर्षे पर नहीं बैठ जाएंगे जहां से इस देश की परदेश की नीतिय लाग होती है तब तक बेश का कलना प्रदेश का कलना नहीं हो सकता जिसको पता होगा कि मुझे बैंक से गर 50,000 रुपे का लोन लेना है उस किसान की चपल घिज जाती है जूती घिज जाती है बैंक के चकर काटते काटते दो बार क्लर्क मिलेगा बोलेगा टेस करके लाओ नोटराइज करके लाओ ये प्रमान पत्र दो क्या गिर्वी रखोगे दस चकर काटेगा फिर किसी दलाल को दो पांच जारुपे पकड़ाएगा तब जाके उसको मिलेगे पचाई जारुपे यह अखिकत मनिये देश की वहस्था के अंदर और को धन्ना सेट मोटा सामी कोई उद्योग पती बैंक मेनेजर को फोन कर दे तो दस क्रोड का चेक उसी घर पहुंचाता है बैंक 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 लिके जाए तो इस प्लेटर में फिलाल इतना है सचिन पाइलेट इस समय असंभूदित कर रहे हैं बालिंदू जी राकेश मोडिया जी मनीश यादव साब सुभाश मील जो खंडेला से आये हैं मंच पर उपस्तित सभी नितागन और इस किसान संभिलन में मौजूद मेरे किसान भाईयों माताओं भेनों बुजुर्गों और जवान दोस्तों प्यारे बच्चों मैं सबसे पहले आप सभी लोगों का धन्यवाद करना चाहता हूं कि आपने आज हम सब के निमंदरन को सुविकार किया और इस किसान संभिलन में आप यहां संभिलित हुए हैं पिछले दो-तिन दिनों से इसी प्रकार के किसान संभिलन हम लोगों ने पहले नागौर में किये और कल मैं हनवानगर जिले में था पीली बिन्गा में बहां पर भी हमने किसानों को एकत्रित संगटित और आगे बढ़ने के रास्ति के तरफ उनको उनसे बातें की उनकी बा अब जब मुझे आने का मौका मिला है आप सबने अपार्स नहीं और प्रेम दिया है मैं आप सबका कायल रहूंगा लेकिन आज जिस मुद्धे को लेकर हम पूरे परदेश में सबी किसानों को उनके जीवन में जो परिवर्ट अलाने की उम्मीद हम देखना चाहते हैं किसानों के जीवन में किसानों के परिवार में किसानों के भविश के लिए हम लोग क्या कर सकते हैं 75 साल बादाज भी आज भी सरकारें आए और चली गई लेकिन इस देश में सबसे मेहनती, सबसे मांदार, लेकिन दुर्भागिवस्ट सबसे वंचित कोई वर्ग है, तो वो किसान वर्ग है इस देश में दो तिहाई जन्ता जमीन पर काम करती है धर्टी का छीना चीर का रहनाज पैदा करती है एक सो तीस करड़ों का पेट पालते है उस किसान को जो मान सम्मान साहिता सयोग मदद मिलनी चाहिए उसके बच्चों को जो भविश मिलना चाहिए, वो मिल नहीं रहा और मैं सवाल पूछना चाहता हूँ, उन लोगों से दिल्ली में आठ साथ से सरकार में बैठे है ये वो भाजबा के साथ ही है, तो चुनाब पचार में बोलते थे कि हम किसान की आमनी दुगनी कर देंगे बोलो कहा कि निगा बीजेपी ने हमने तो नहीं कहा आपको वादा करने के लिए लेकिन बीजेपी के साथ हो ने कहा आप वोट दो, हम किसान की आमनी दुगनी कर देंगे सारे किसान बैठे हैं, मैं आप से पूछना चाहता हूँ, किसी की आमनी दुगनी होई किसानों की अगर कुछ दुगनी चौगनी हो रही है, तो खाद की कीमत, पेट्रोल की, डीजल की, बीज की, यूरिया की, बिजली की, ये सारी कीमतें आस्मान चू रही हैं, कोई भला आदमी केंद की सरकार का कर ये बोलने को तयार नहीं है, कि ये महंगाई कम करने की कोशिश भी करें होंगे, आप उनसे पूछो, गैस का सिलिंडर 12 रुपे का क्यों भिकरा है, तो कहते हिंदुस्तान और पाकिस्तान, आप पूछो किसान आज भुकमरी के कार बखड़ा है, जो दो तीन बीगे में खेदी करते हैं, उस पे क्या बचता होगा, क्या पालता होगा, क्या बचात हैं, लेकिन मैं चाहता हूँ, हम सब चाहते हैं, किसान को एक ऐसी रूप रेखा देनी जरूबी है, किसान को मदद अगर आप नहीं कर सकते हो, तो किसान पे जो प्रहारा आपने किया था, ये तीन जो काले कानू बनाये थे, अपनी जिद्व मनाये थे, और एक साल तक किसा कानू ने देश के राजधानी में धरनें दिये, पदर्शन किया, चक्का जाम किया, तो एक साल के बाद जब चुनाम आने वाले थे, तो हाथ जोड़ के बोला, ये तीनों कानून वापिस ले रहे हैं, अब मैं इसे पूछना चाहता हूँ, कि किसके कहने पे तो आपने कान कार मिलना चाहिए, किसान के नमबर राजनी सब करते हैं, किसान के नारे सब देते हैं, लेकिन सही माइने में किसान उसके परिवार को भला और भविश्य अगर बेदर करना कोई चाहता है, उन लोगों के पहचान आपको करनी पड़ेगी, मैं किसान परिवार में पैदा हु हुआ मेरे पता यह एर फोर्स में थे तो जहां जांए लेकिन जो किसान के दर्द को नहीं समझ सकता अचकिक सांकि नी समझ सकता तरफ बाशन दे सकता है और मैं ये बात बार बार बोलता हूं जब किसानों के बच्चे गरीब के बच्चे उन कुर्षयों पर नहीं बैठ जाएंगे जहां से इस देश की प्रदेश की नीतिया लाग होती है तब तक बेश का कलना प्रदेश का कलना नहीं हो सकता कि जिसको पता होगा कि मुझे बैंक से गर 50,000 रुपे का लोन लेना है उस किसान की चपल कि जाती है जूती कि जाती है बैंक के चकर काटते काटते हैं दो बार क्लर्क मिलेगा बोलेगा टेस्ट करके लाओ नोटराइस करके लाओ ये प्रमान पत्र दो क्या गिर्वी रखोग कोई उद्योगपती बैंक मेनेजर को फोन कर दे तो दस क्रोड का चेक उसी घर पहुंचाता है बैंक मेनेजर लिके जाता है तो इस बलेटर में फिलाल इतना ही है सचिन पाइलेट इस समय असंभूदित कर रहे हैं बालिंदू जी राकेश मोरदिया जी मनीश यादव सबी नितागन और इस किसान सम्मिलन में मौजूद मेरे किसान भाईयों माताओं भेनों बुजर्गों नौजवान दोस्तों प्यारे बच्चों मैं सबसे पहले आप सबी लोगों का धन्यवाद करना चाहता हूं कि आपने आज हम सब के निमंदरन को सुविकार किया और इस किये और कल मैं हनवानगर जिले में था पीली बिन्गा में बहाँ पर भी हमने किसानों को एकत्रित संगटित और आगे बढ़ने के रास्ति के तरफ उनको उनसे बातें की उनकी बात को सुना अपनी बात को रखा शेखावटी की इस दर्ती पर बीरों की जमीन है एतिहासी क मिट्टी है और यहां पर जब जब मुझे आने का मौका मिला है आप सबने अपार्स ने और प्रेम दिया है मैं आप सबका कायल रहूंगा लेकिन आज इस मुद्टे को लेकर हम पूरे परदेश में सभी किसानों को उनके जीवन में जो परिवर्त लाने की उम्मीद हम कर सकते हैं 75 साल बाद आज भी सरकारे आएं और चली गई लेकिन इस देश में सबसे मेहनती सबसे मांदार लेकिन दुर्भागिवस्ट सबसे वंचित कोई वर्ग है तो वह किसान वर्ग है इस देश में दो तीहाई जनता जमीन पर काम करती है धर्दी का चीना चीर का रहनाज पैदा करती है 130 करोड़ों का पेट पालते हैं उस किसान को जो मान समान साहिता सयोग मदद मिलनी चाहिए उसके बच्चों को जो भविश मिलना चाहिए वो मिल नहीं रहा और मैं सवाल पूछना चाहता हूँ उन लोगों से जो दिल्ली में आठ साथ से सरकार में बैठे हैं यह वो भाजबा के साथी हैं जो चुनाब पचार में बोलते थे कि हम किसान की आमदनी दुगनी कर देंगे बोलो कहा कि निगाभी जबी ने हमने तो नहीं का आपको वादा करने के लिए लेकिन बीजबी के साथियों ने कहा आप वोट दो हम किसान की आमदनी दुगनी कर देंगे ignoring me कि सारी किसान बैठे हैं मैं आपसे पूछना चाहता हूं किसी की आमदनी दुगनी होई इक सानों की अगर कुछ दुगनी चौगनी हो रही है तो खाज की कीमत पेटोल की डीजल की बीच की यूरिया की बिजली की ये सारी कीमते आस्वान झू रही है कोई भला आदमी केन की सरकार काकर ये बोलने को तयार नहीं है कि ये मह्ँगाई कम करने की कोशिश भी करेंगे आप उनसे पूछो गैस का सिलिंडर 12 रुपे क्यों भिकरा है तो कहते हिंदुस्तान और पाकिस्तान आप पूछो किसान आज भुकमरी के कार बखड़ा है जो दो तीन भीगे में खेदी करते हैं उसमें क्या बसता होगा क्या पालता होगा क्या बचाता ह होगा यह सवाल पूछो तो केन की सरकार के लोग बीजेपी के साथ ही बोलते हैं हिंदुस्तान पाकिस्तान मुसल्मान हिंदू मंदिर मस्जिद इसी चर्चा में लोगों को समेटना चाहते हैं लेकि मैं चाहता हूं हम सब चाहते हैं किसान को एक ऐसी रूप रेखा देनी जरूरी है किसान को मदद अगर आपने कर सकते हो तो किसान पर जो प्रहारा आपने किया था ये तीन जो काले कानून बनाए थे अपनी जिद्व मनाए थे और एक साल तक किसानों ने देश की राजधानी में धरने दिये परदर्शन किया चक्का जाम किया तो एक साल के बाद जब चुनाव आने वाले थे तो हाथ जोड़के बोला ये तीनों कानून वापिस ले रहे हैं अब मैं से बुछना चाहता हूं कि किसके केंदें पर तक आपने कानून बिनाए थे और किसके कहने आपने वापिस ले लिएंग्रों किसानों की जान चली गई कि कि इस देश में खेशान को जख और अधिकार मिलना चाहिए किसान के नमबर राजनी सब करते हैं किसान के नारे सब देते हैं लेकिन सही माइने में किसान उसके परिवार को भला और भविश्य अगर बेदर करना कोई चाहता है उन लोगों के पहचान आपको करनी पड़ेगी मैं किसान परिवार में पैदा हुआ और मैं से बोलता हूँ कि मेरा जर्म गाओं में नहीं हुआ मेरे पता जी एर फोर्स में थे तो जहां जा एर फोर्स का सेशन था माहा हमारे पोस्टिंग होती थी लेकिन जो किसान के दर्द को नहीं समझ सकता जो किसान की मुश्कुल को नहीं समझ सकता वो सरफ भाशन दे सकता है और मैं ये बात बार बार बोलता हूँ जब तक किसानों के बच्चे गरीब के बच्चे उन कुर्शे अपर नहीं बैठ जाएंगे जहां से इस बेश की परदेश की नीतिया लागो होती है तब तक बेश का कल्णा परदेश का कल्णा नहीं हो सकता जिसको पता होगा कि मुझे बैंक से गर 50,000 रुपे का लोन लेना है उस किसान की चपल घिज जाती है जूती कि जाती है बैंक के चक्र काटते काटते दो बार क्लर्क मिलेगा बोलेगा टेस्ट करके लाओ नोटराइज करके लाओ ये प्रमान पत्र दो क्या गिर्वी रखोगे दस चक्र काटेगा फिर किसी दलाल को दो पांच जाव रुपे पकड़ागा तब जाके उसको मिलेंके पचाई जारुपे यह अखीकत बनी है दे हिंदू जी राकेश मोर्दिया जी मनीश यादव साहब सुभाष मील जो खंडेला से आये हैं मंच पर उपस्तित सभी नितागन और इसके सांच सम्मिलन में मौजूद मेरे किसान भाईयों माताओं भेनों बुजुर्गों नौजवान दोस्तों प्यारे बच्चों मैं सब से पहले आप सभी लोगों का धन्यवाद करना चाहता हूं कि आपने आज हम सब के निमंदरन को सुभीकार किया और इसके सांच सम्मिलन में आप यहां समलित हुए हैं पिशले दो-तीन दिनों से किसी प्रकार के किसान सम्मिलन हम लोगों ने पहले नागौर में किये और कल मैं हन्वान गरजिले में था पीली बिनगा में बहाँ पर भी हमने किसानों को एकत्रित, संगटित और आगे बढ़ने के रास्ति के तरफ उनको उनसे बातें की उनकी बात को सुना, अपनी बात को रखा शेखावटी की इस दर्ती पर बीरों की जमीन है एतिहासी की मिट्टी है और यहाँ पर जब जब मुझे आने का मौका मिला है आप सबने अपार्स नहीं और प्रेम दिया है मैं आप सबका कायल रहूंगा लेकिन आज इस मुद्टे को लेकर हम पूरे परदेश में सबी किसानों को उनके जीवन में जो परिवर्त लाने की उम्मीद हम देखना चाहते है किसानों के जीवन में किसानों के परिवार में किसानों के भविश के लिए हम लोग क्या कर सकते हैं 75 साल बाद आज भी सरकारे आई और चली गई लेकिन इस देश में सबसे मेहनती सबसे मांदार लेकिन दुर्भा के वर्ष सबसे वंचित कोई वर्ग है तो वो किसान वर्ग है इस देश में दो तिहाई जन्टा जमीन पर काम करती है धर्टी का सीना चीर का रहनाज पैदा करती है 130 करणों का पेट पालते है उस किसान को जो मान सम्मान साहिता सयोग मदद मिलनी चाहिए उसके बच्चों को जो भविश मिलना चाहिए वो मिल नहीं रहा और मैं सवाल पूछना चाहता हूँ उन लोगों से जो दिल्ली में आठ साथ से सरकार में बैठे है ये वो भाजबा के साथ ही है तो चुनाब पचार में बोलते थे कि हम किसान की आमदनी दुग नि कर देंगे बोलो कहा की निकाब बीजेपी ने हमने तो नहीं कहा आपको वादा करने के लिए लेकिन बीजेपी के साथियों ने कहा आप वोट दो हम किसान की आम्दनी दुगनी कर देंगे इसारी किसान बैठे हैं मैं आपसे पूछना चाहता हूं किसी की आम्दनी दुगनी होई किसानों की अगर कुछ दुगनी चौगनी हो रही है तो खाद की कीमत पेट्रोल की डीजल की बीच की यूरिया की बिजली की ये सारी कीमते आस्वान चू रही है कोई भला आदमी केंद की सरकार का आकर ये बोलने को तयार नहीं है कि ये महंगाई कम करने की कोशिश भी करेंगे आप उनसे पूछो गैस का सिलिंडर 12 रुपे का क्यों बिक रहा है तो कहते हिंदुस्तान और पाकिस्तान आप पूछो किसान आज भुकमरी के कहार बखला है जो दो तीन भीगे में खेदी करते हैं उस पे क्या बचता होगा क्या पालता होगा क्या बचाता होगा ये सवाल प चाते हैं लेकिन मैं चाहता हूं हम सब चाते हैं किसान को एक ऐसी रूप रेखा देनी जरूरी है किसान को मदद अगर आप नहीं कर सकते हो तो किसान पे जो प्रहार आपने किया था ये तीन जो काले कानू बनाये थे अपनी जिद्व मनाये थे और एक साल तक किसानों ने देश के राजधानी में धर्नें दिये पदर्शन किया चक्का जाम किया तो एक साल के बाद जब चुनाम आने वाले थे तो हाथ जोड़के बोला ये तीनों कानून वापिस ले रहे हैं अब मैं इसे पूछना चाहता हूं कि किसके कहने पर आपने कानून बनाए थे और किसके कहने पर आपने वापिस ले लिए सेंकड़ों किसानों की जान चली गई इस देश में किसान को जो हक और अधिकार मिलना चाहिए किसान के नारे सब करते हैं किसान के नारे सब देते हैं लेकिन सही माइने में किसान उसके परिवार को भला और भविश अगर बेदर करना कोई चाहता है उन लोगों के पैचान आपको करनी पड़ेगी मैं किसान परिवार में पैदा हुआ और मैं से बोलता हूं कि मेरा जर्म गाव में नहीं हुआ मेरे पता जी एर फोर्स में थे तो जहांजा एर फोर्स का सेशन था माहा हमारे पोस्टिंग होती थी लेकिन जो किसान के दर्द को नहीं समझ सकता जो किसान के मुश्कुल को नहीं समझ सकता वो सरफ भाशन दे सकता है और मैं ये बाल बार बार बोलता हूँ जब तक किसानों के बच्चे गरीब के बच्चे उन कुर्षियों पर नहीं बैढ़े जाएंगे जहां से इस देश के परदेश की नीतीय लागों होती है अब तक देश का कल्णान प्रदेश का कल्णान नहीं हो सकता जिसको पता होगा कि मुझे बैंक से गर 50,000 रुपे का लोन लेना है उस किसान की चपल घिज जाती है जूती घिज जाती है बैंक के चकर काटते काटते हैं दो बार क्लर्क मिलेगा बोलेगा टेस्ट करके लाओ न इंदर और कोई धन्ना सेट मोटा सामी कोई उद्योग पती बैंक मेनेजर को फोन कर दे तो दस क्रोड का चेक उसी घर पहुंचाता है बैंक मेनेजर लिके जाता है तो इस प्लेटर में फिलाल इतना ही है सचिन पाइलेट इस समय असंभूदित कर रहे हैं बालिंदू जी जाकेश मोरदिया जी मनीश यादव साहब सुभाश मील जो खंडेला से आए हैं मंच पर उपस्तित सभी नितागन और इस किसान सम्मिलन में मौजूद मेरे किसान भाईयों माताओं भेनों बुजुर्गों और जवान दोस्तों प्यारे बच्चों मैं सबसे पहले आप सब के निमंदरन को सुभीकार किया और इस किसान सम्मिलन में आप यहां सम्मिलित हुए हैं पिछले दो तिन दिनों से इसी प्रकार के किसान सम्मिलन हम लोगों ने पहले नागौर में किये और कल में हनवानगर जिले में था पीली बिंगा में बहाँ पर भी हमने किसानों को ए बीरों की जमीन है एतिहासी की मिट्टी है और यहां पर जब जब मुझे आने का मौका मिला है आप सबने अपार्स नहीं और प्रेम दिया है मैं आप सबका कायल रहूंगा लेकिन आज इस मुद्टे को लेकर हम पूरे परदेश में सबी किसानों को उनके जीवन में जो किसानों के भविश्च के लिए हम लोग क्या कर सकते हैं 75 साल बाद आज भी सरकारे आई और चली गए लेकिन इस देश में सबसे मेहनती सबसे मांदार लेकिन दुर्भा के वर्ष सबसे वंचित कोई वर्ग है तो वह किसान वर्ग है इस देश में दो तीहाई जन्ता जमीन पर काम करती है धर्दी का चीना चीर का रहनाज पैदा करती है 130 करों लोगों का पेट पालते हैं उस खिसान को जो मान समान साहिता सयोग मदद मिलनी चाहिए उसके बच्चों को जो भविश मिलना चाहिए वो मिल नहीं रहा और मैं सवाल पूछना चाहता हूं उन लोगों स साथी है जो चुनाब पचार में बोलते थे कि हम किसान की आमनी दुगनी कर देंगे बोलो कहा कि निगा बीजेपी ने हमने तो नहीं का आपको वादा करने के लिए लेकिन बीजेपी के साथियों ने कहा आप वोट दो हम किसान की आमनी दुगनी कर देंगे कि सारे किसान बैठे हैं मैं आप से पूछना चाहता हूँ किसी की आंद्री दुग नी होई किसानों की है अगर कुछ दुगनी चौगनी हो रही है थो खाद की कीमत पेट्रोल की डीजल की बीच की यूरिया की बिजली की यह सारी किमते आस्वान चूरे ही हैं कोई भला आदमी केंद की सरकार काकर ये बोलने को तयार नहीं है कि ये महंगाई कम करने की कोशिश भी करेंगे आप उनसे पूछो गैस का सिलिंडर 12 रुपे का क्यों भिकरा है तो कहते हिंदुस्तान और पाकिस्तान आप पूछो किसान आज पीजेपे के साथी बोलते हैं हिंदुस्तान पाकिस्तान मुसल्मान हिंदू मंदिर मस्जिद इसी चर्चा में लोगों को समेटना चाहते हैं लेकिन मैं चाहता हूं हम सब चाहते हैं किसान को एक ऐसी रूप रेखा देनी जरूरी है किसान को मदद अगर आपने कर सकते हो तो किसान पे जो प्रहारा आपने किया था ये तीन जो काले कानून बनाए थे अपनी जिद्व मनाए थे और एक साल तक किसानों ने देश की राजधानी में धरने दिये पटर्शन किया चक्का जाम किया तो एक साल के बाद जब चुनाम आने वाले थे तो हाथ जोड़के बो किसानों की जान चली गई इस देश में किसान को जो हक और अधिकार मिलना चाहिए किसान के नमबर राजनी सब करते हैं किसान के नारे सब देते हैं लेकिन सही माइने में किसान उसके परिवार को भला और भविश अगर बैदर करना कोई चाहता है उन लोगों के पैचान को पिय魅 हुआ हुआ और मैंसे बोलता हों कि मेरा जबंगाय में नहीं हुआ मेरे पता जी एर फोर्स में थे तो जहां-चाह फोसका सेशन हमाँ हमारे पोस्टिंग रोटी थी लेकिन जो किसान के दर्द को नहीं समझ सकता जो किसान की मुश्कुल नहीं समझ सकता वह सरफ भाशन दे सकता और मैं यह बात बार-बार बोलता हूं जब TAK किसानों के बच्चे गरीब के बच्चे उन कुडशियों पर नहीं बैठ जाएंगे जोहां से इस देश की प्रदेश की नित्या लाग होती है तब तक बेश का कल्णान प्रदेश का कल्णान नहीं हो सकता जिसको पता होगा कि मुझे बैंक से गर 50,000 रुपे का लोन लिना है उस किसान की चपल घिज जाती है जूती घिज जाती है बैंक के चकर काटते काटते हैं दो बार क्लर्क मिले था के अंदर और को धन्ना से मोटा सामी को उद्योग पती बैंक मेंने दो फोन कर दे तो दस क्रोड का चेक उसी घर पहुंचाता है बैंक बैंक बैंसर लिके जाए तो इस प्लेटर में फिलाल इतना है सचिन पाइलेट इस समय संबोधित कर रहे हैं बालिंदू जी हो भेनों बुजर्गों नौजवान दोस्तों प्यारे बच्चों मैं सबसे पहले आप सबी लोगों का धन्यवाद करना चाहता हूं कि आपने आज हम सब के निमंदरन को सुविकार किया और इस किसान समयलन में आप यहां समलित हुए हैं पिछले दो तिन दिनों से इसे प् किले नागौर में किये और कल मैं हनवानगर जिले में था पीली बिन्गा में बहां पर भी हमने किसानों को एकत्रित संगटित और आगे बढ़ने के रास्ति के तरफ उनको उनसे बातें की उनकी बात को सुना अपनी बात को रखा शेकावटी की इस दर्ती पर बीरों की जम होंगा लेकिन आज जिस मुद्टे को लेकर हम पूरे परदेश में सबी किसानों को उनके जीवन में जो परिवर्त लाने की उम्मीद हम देखना चाहते हैं किसानों के जीवन में किसानों के परिवार में किसानों के भविश के लिए हम लोग क्या कर सकते हैं पिचितर साल बाद आज भी सरकारे आई और चली गई लेकिन इस देश में सबसे महनती सबसे मांदार लेकिन दुर्भा के वर्ष सबसे वंचित कोई वर्ग है तो वो किसान वर्ग है इस देश में दो तिहाई जन्ता जमीन पर काम करती है धर्टी का छीना चीर का रहनाज पैदा करती है 130 करोड लोगों का पेट पालते है उस किसान को जो मान सम्मान साहता सयोग मदद मिलनी चाहिए उसके बच्चों को जो भविश मिलना चाहिए वो मिल नहीं रहा और मैं सवाल पूछना चाहता हूँ उन लोगों से जो दिल्ली में आठ साल से सरकार में बैठे है ये वो भाजबा के साथ ही है जो चुनाब 50 में बोलते थे कि हम किसान की आमदनी दुग नि कर देंगे बोलो कहा कि निगाबी जबीने हमने तो नहीं के आपको वादा करने के लिए लेकिन keywords के स किसान की आमदनी कर देंगे सारी किसान बैठे हैं मैं आप से पूछना चाहता हूँ किसी की अमदनी दुगनी होई किसानों की आप पूछो किसान आज भुकमरी के कहार बखडा है जो दो तीन मीगे में खेदी करते हैं उसमें क्या बचता होगा यह सवाल पूछो तो केन की सरकार के लोग बीज़ेपी के साथी बोलते हैं हिंदुस्तान पाकिस्तान मुसल्मान हिंदू मंदिर मस्जिद इसी चर्चा में अपने लोगों को समेटना चाहते हैं लेकिन मैं चाहता हूँ हम सब चाहते हैं किसान को एक ऐसी रूप रेखा देनी जरूरी है किसान को मदद अगर आप नहीं कर सकते हो तो किसान पर जो प्रहारा आपने किया था यह तीन जो काले कानून बनाए थे अपनी जिद्ध बना तो एक साल के बाद जब चुना माने वाले थे तो हाथ जोड़के बोला ये तीनों कानून वापिस ले रहे हैं मैं इसे पूछना चाहता हूँ कि किसके कहने पे तो अपने कानून बनाए थे और किसके कहने पे अपने वापिस ले लिए सीखड़ो, किसानों की जान चली गई इस देश में किसान को जो हक और अदिकार मिलना चाहिए किसान के नमबर राजनी सब करते हैं किसान के नारे सब देते हैं लेकिन रही माहिने में किसान उसके परिवार को बहला और भविश्य अगर बेदर करना कोई चाहता है उन लोगों के पैचान आपको करनी पड़ेगी मैं किसान परिवार में पैदा हुआ और मैं इसले बोलता हूं कि मेरा जर्म गाव में नहीं हुआ मेरे पता जी एरफोर्स में थे तो जहांचा एरफोर्स का स्टेशन था वहां हमारे पोस्टिंग होती थी लेकिन जो किसान के दर्द को नहीं समझ सकता जो किसान की मुश्कुल को नहीं समझ सकता वो सरफ भाशन दे सकता है और मैं यह बात बार बार बोलता हूं जब तक किसानों के बच्चे गरीब के बच्चे उन कुर्षियों पर नहीं बैठ जाएंगे जहां से इस देश की परद लोन लेना है उसके सान की चपल कि जाती है जूती कि जाती है बैंक के चक्र काटते काट दो बार क्लर्क मिलेगा बोलेगा टेस्ट करके लाओ नोटराइस करके लाओ यह प्रमान पत्र दो क्या गिर्वी रखोगे दस चक्र काटेगा फिर किसी दलाल को दो 510 रुपे पकड़ सब्सक्राइब बैंक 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 लिके जाएं तो इस बलेडिर में फिलाल इतना ही है सचिन पाइलेट इस समय असंबूदित कर रहे हैं वालिंदू जी राकेश मोडिया जी मनीश यादर साब सुभाष मील जो खंडेला से आए हैं मंच पर उपस्थित सभी निताग कि आपने आज हम सब के निमंदरन को सुभिकार किया और इस किसान समयलन में आप यहां समलित हुए हैं पिछले दो तिन दिनों से इसी प्रकार के किसान समयलन हम लोगों ने पहले नागौर में किये और कल मैं हनवानगर जिले में था पीली बिंगा में बहां पर भी हमने कि किसानों को एकत्रित संगटित और आगे बढ़ने के रास्ति के तरफ उनको उनसे बातें की उनकी बात को सुना अपनी बात को रखा शेखावटी की इस दर्टी पर वीरों की जमीन है एतिहासी की मिट्टी है और यहां पर जब जब मुझे आने का मौका मिला है आप सबने लोग उनके जीवन में जो परिवर्त लाने की उमीद हम देखना चाहते हैं किसानों के जीवन में किसानों के परिवार में किसानों के भविश्च के लिए हम लोग क्या कर सकते हैं 75 साल बाद आज भी सरकारे आई और चली गई लेकिन इस देश में सबसे मेहनती सबसे मांद लेकिन दुर्भागिवश्ट सबसे वंचित कोई वर्ग है तो वो किसान वर्ग है इस देश में दो तीहाई जन्ता जमीन पर काम करती है धर्दी का सीना चीर का रहनाज पैदा करती है एक सो तीस करों लोगों का पेट पालते हैं उस किसान को जो मान संमान साहेता सयोग मदद मिलनी चाहिए उसके बच्चों को जो भविश मिलना चाहिए वो मिल नहीं रहा और मैं सवाल पूछना चाहता हूं उन लोगों से जो दिल्ली में 8-6 से सारकार में बैठे यह वो भाजपा के साथी हैं जो चुनाब पचाल में बोलते थे कि हम किसान की आमनी दुगनी कर देंगे बोलो कहा कि निगा बीजेपी ने हमने तो नहीं कहा आपको वादा करने के लिए लेकिन बीजेपी के साथियों ने कहा आप वोट दो हम किसान की आमनी दुगनी कर देंगे सारी किसान बैठे हैं मैं आप से पूछना चाहता हूँ किसी की अंधनी दुगनी होई ओगी अगर कुछ दुगनी चौगनी हो रही है तो खाड की कीमत पेटरॉल की, डीजल की बीज की, यूरिया की, बिजली की ये सारी कीमतیں असमान झू रही है कोई भला आदमी केन की सरकार का कर ये बोलने को तयार नहीं है कि ये महंगाई कम करने की कोशिश भी करेंगे आप उनसे पूछो गैस का सिलंडर 12 रुपे का क्यूं बिक रहा है तो कहते हिंदुस्तान और पाकिस्तान आप पूछो किसान आज भुकमरी के कार बखड़ा है जो को दो तीन भीगे में खेधी करते हैं उस प् moral पालता हुगा क्या वचाता होगा यह सवाल पूचहो केन की सरकार के लोग बिजेप के साथी बोलते हैं हिंदुस्तान पाकिस्तान मुसलमान हिंदू मंदिर मिस्जिद इसी चर्चा में लोगों को समेटना चाहते हैं लेकिन म मदद अगर आपने कर सकते हो तो किसान पे जो प्रहारा आपने किया था ये तीन जो काले कानून बनाए थे अपनी जिन्में मनाए थे और एक साल तक किसानों आ देश की राज़धानी में धर ने तो एक साल के बाद जब चुनाम आने वाले थे तो हाथ जोड़के बोला यह तेनों कानून वाप्स ले रहे हैं मैं अच्राइब किसके कहने पर आपने कानून बनाए थे और किसके कहने वापने ले लिए सेकड़ों किसानों की जान चली गई इस देश में किसान को जो हक और अधिकार मिलना चाहिए किसान के नमबर राजनी सब करते हैं किसान के नारे सब देते हैं लेकिन सही माइने में किसान उसके परिवार को भला और भविश अगर बेटर करना कोई चाहता है उन लोगों के पैचान आपको करनी पड़ेगी मैं किसान परिवार में पैदा हुआ और मैं इसले बोलता हूँ कि मेरा जर्म गाउ में नहीं हुआ मेरे पता जी एरफोर्स में थे तो जहांजा एरफोर्स का सेशन था माहा हमारे पोस्टिंग होती थी लेकिन जो किसान के दर्द को नहीं समझ सकता जो किसान की मुश्कुल को नहीं समझ सकता वो सरफ भाशन दे सकता है और मैं यह बात बार-बार बोलता हूं जब तक किसानों के बच्चे गरीब के बच्चे उन कुर्षे पर नहीं बैठ जाएंगे जहांसे इस देश के प्रदेश की नीतिया लाग होती है तब तक देश का कल्णान प्रदेश का कल्णान नहीं हो सकता जिसको पता होगा कि मुझ करके लाओ नोटराइज करके लाओ ये प्रमान पत्र दो क्या गिर्वी रखोगे दस चक्र काटेगा फिर किसी दलाल को दो पांच जारुपे पकड़ाएगा तब जाके उसको मिले के पचाहई जारुपे यह अखीकत मनिये देश की विश्था के अंदर और धन्ना से मोटा सामी को उद्योगपती बैंक मेनेजर को फोन कर दे तो दस क्रोड का चेक उसी घर पहुंचाता है बैंक मेनेजर लिके जाए तो इस प्लेटर में फिलाल इतना है सचिंद पाइलेट इस समय असंबूदित कर रहे हैं वालिंदू जी राकेश मोर्दिया जी मनीश यादव सा सुबाशमील जो खंडेला से आए हैं मंचपर उपस्तित सभी नितागन और इस किसान सम्मिलन में मौजूद मेरे किसान भाईयों माताओं भेनों बुज़ूर्गों नौजवान दोस्तों प्यारे बच्चों मैं सबसे पहले आप सभी लोगों का धन्यवाद करना चाहता कि आपने आज हम सब के निमंदरन को सुविकार किया और इस किसान सम्मिलन में आप यहां सम्मिलित हुए हैं पिछले दो तिन दिनों से इसी प्रकार के किसान सम्मिलन हम लोगों ने पहले नागोर में किये और कल मैं हनवानगर जिले में था पीली बिंगा में बहाँ पर भ बढ़ने के रास्ति के तरफ उनको उनसे बाते कि उनकी बात को सुना अपनी बात को रखा शेका वड़ी की इस दर्ती पर दीरों की जमीन है एतिहासी की मिट्टी है और यहां पर जब-जब परिवर्त लाने की उम्मीद हम देखना चाहते हैं किसानों के जीवन में किसानों के परिवार में किसानों के भविश्च के लिए हम लोग क्या कर सकते हैं 75 साल बाद आज भी सरकारे आई और चली गई लेकिन इस देश में सबसे मेहनती सबसे मांदार लेकिन दुर्भा के पर सबसे वंचित कोई वर्ग है तो वो किसान वर्ग है इस देश में दो तीहाई जन्ता जमीन पर काम करती है धर्टी का सीना चीर का रहनाज पैदा करती है एक सो तीस करों लोगों का पेट पालते हैं उस किसान को जो मान समान साहिता सयोग मदद मिलनी चाहिए उसके बच्चों को जो भविश मिलना चाहिए वो मिल नहीं रहा और मैं सवाल पूछना चाहता हूँ उन लोगों से जो दिल्ली में आठ साल से सरकार में बैठे हैं ये वो भाजबा के साती हैं जो चुना पचार में बोलते थे कि हम किसान की आमनी दुगनी कर देंगे बोलो कहा कि निगा बीजेपी ने हमने तो नहीं का आपको वादा करन पूछनी किसानों की अगर कुछ दुगनी जोगनी हो रही है तो खाद की कीमत पेटरॉल की डीजल की बीज की यूरिया की बिजली की ये सारी कीमते आस्मान चू रही हैं कोई भला आदमी केंद की सरकार का आकर ये बोलने को तयार नहीं है कि ये महंगाई कम करने की भी करेंगे आप उनसे पूछो गैस का सिलिंडर 12 रुपे का क्यों बिक रहा है तो कहते हिंदुस्तान और पाकिस्तान आप पूछो किसान आज भुकमरी के कार बखडा है जो दो तीन बीगे में खेती करते हैं उसमें क्या बचता होगा क्या पालता होगा यह सवाल पूछो त लेकिन मैं चाहता हूं हम सब चाहते हैं किसान को एक ऐसी रूप रेखा देनी जरूरी है किसान को मदद अगर आप नहीं कर सकते हो तो किसान पर जो प्रहारा आपने किया था यह तीन जो काले कानुन बनाए थे अपनी जिद्वा मनाए थे और एक साल तक किसानों ने देश की राजधानी में धरनें दिये पदर्शन किया चक्का जाम किया तो एक साल के बाद जब चुनाम आने वाले थे तो हाथ जोड़के बोला हम यह तीनों कानुन वापिस ले रहे हैं हम यह से पूछना चाहता हूं कि किसके कहने पे तो आपने कानुन बनाए थे और किसके कहने पे आपने वापिस ले लिए सेंगडों किसानों की जान चली गई इस देश में किसान पो जो हक और अधिकार मिलना चाहिए किसान के नमबर राजनी सब करते हैं किसान के नारे सब देते हैं लेकिन सही माइने में किसान उसके परिवार को भला और भविश अगर बेटर करना कोई चाहता है उन लोगों के पैचान आपको करनी पड़ेगी मैं किसान परिवार में पैदा हुआ और मैं से बोलता हूँ कि मेरा जर्म गाउ में नहीं हुआ मेरे पता जी एर फोर्स में थे तो जहां जा एर फोर्स का स्टेशन था माहा हमारे पोस्टिंग होती थी लेकिन जो किसान के दर्द को नहीं समझ सकता जो किसान की मुश्कुल नहीं समझ सकता वो सरफ भाशन दे सकता है और मैं ये बात बार बार बोलता हूँ जब तक किसानों के बच्चे गरीब के बच्चे उन कुर्शे उपर नहीं बैठ जाएंगे ये चांसे बेश की परदेश की नीतिया लाग होती है तब बेश का कलना नहीं हो सकता जिसको पपा होगा कि मुझे बैंक से 50,000 रुपे का लोन लेना है उस किसान की चपल किस जाती है जूती किस जाती है बैंक के चक्र काटते काटते है दो बार क्लरक मिलेगा बोलेगा टेस्ट करके लाओ नोटराइस करके लाओ ये प्रमान पत्र दो क्या गिर्वी रखोगे 10 चक्र काटेगा फिर किसी धलाल को 25,000 पर पकड़ाएगा तब जाके उसको मिले के पचाहईजार हुपे ये अखीकत मनिये देश की वहस्था के अंदर और और धन्ना सेट मोटा सामी को उद्योग पती बैंक मेनेजर को फोन कर दे तो 10 क्रोड का चेक उसी घर पहुंचाता है बैंक मेनेजर लिके जाए तो इस ब संबिलन में मौज़ूद मेरे किसान भाईयों बाताओं भेनों बुजर्गों नौजवान दोस्तों प्यारे बच्छों मैं सबसे पहले आप सबी लोगों का धन्यवाद करना चाहता हूँ कि आपने आज हम सब के निमंदरन को सुविकार किया और इस किसान संबिलन में आप पीली बिंगा में बहाँ पर भी हमने किसानों को एकत्रित संगटित और आगे बढ़ने के रास्ति के तरफ उनको उनसे बातें की उनकी बात को सुना अपनी बात को रखा शेखावटी की इस दर्ती पर बीरों की जमीन है एतिहासी की मिट्टी है और यहां पर जब जब मुझ के परदेश में सबी किसानों को उनके जीवन में जो परिवर्त लाने की उम्मीद हम देखना चाहते हैं किसानों के जीवन में किसानों के परिवार में किसानों के भविश्च के लिए हम लोग क्या कर सकते हैं पिशतर साल बाद आज भी सरकारे आई और चली गई लेकिन इस वहागी वर सबसे वंचित कोई वरग है तो वो किसान वरग है इस देश में दो तिहाई जनता जमीन पर काम करती है धर्ति का सीना चीर का रहनाच पहला करती है 130 करोडों का पेट पालते हैं उस किसान को जो मान समान साहता सयोग मदद मिलनी चाहिए उसके बच्चों को जो आठ साथ से सरकार में बैठे हैं ये वो भाजबा के साथी है जो चुनाव है तो खाद की कीमत पेट्रोल की डीजल की बीज की यूरिया की बिजली की ये सारी कीमते आस्मान छू रही है कोई भला आदमी केंद की सरकार का कर ये बोलने को तयार नहीं है कि ये महंगाई कम करने की कोशिश भी करेंगे आप उनसे पूछो गैस का सिलेंडर 12 रुपे का क् हीज को कहते हैं हिंदुस्तान और पाकिस्ता आप पूछो किसान आज हुक्मरी के कहार बख़डा है जो दो-तीन-बीके में खीदी करते हैं उस 그걸 क्या बसता होः च्यां पालता होः क्या बचाता होगा यह सवाल पूछो तो केंगी सरकार के लोग बीज़े पे के साथ ही बोलते हैं हिंदुस्तान, पाकिस्तान, मसल्मान, लिव फितो, स्बन, बंदिर, मस्जिद इसी चर्चा में लोगों को समिखना चाहते हैं हैं लेकिन मैं चाहता हूं हम सब चाहते हैं किसान को एक ऐसी रूप रेखा देनी जरूरी है किसान को मदद अगर आप नहीं कर सकते हो तो किसान पर जो प्रहारा आपने किया था ये तीन जो काले कानून बनाये थे अपनी जिद्व मनाये थे और एक साल तक किसानों ने देश की राज़धानी में धरने दिये परदर्शन किया चक्का जाम किया तो एक साल के बाद जब चुनाम आने वाली थे तो हाथ जोड़के बोला हम ये तीनों कानून वापिस ले रहे हैं हम मैं जिसे पूचना चाहता हूँ कि किसके कहने पर तो आपने कानून बनाये थे और किसके कहने वे आपने वापस ले लिए सेंकड़ों किसानों की जान चली गई इस देश में किसान को जो हक और अधिकार मिलना चाहिए किसान के नमबर राजनी सब करते है किसान के नारे सब देते है लेकिन सही माइने में किसान उसके परिवार को भला और भविश अगर बेतर करना कोई चाहता है उन लोगों के पैचान आपको करनी पड़ेगी मैं किसान परिवार में पैदा हुआ और मैं इसले बोलता हूँ कि मेरा जर्म काव में नहीं हुआ और जो किसान के दर्द भून नहीं समझ सकता जो किसान की मुशकोण को नहीं समझ सकता वो स्रफ भाजण दे सकता है और मैं यह बात बार बार बोलता हूं जब तक किसानों के बच्चे गरीब के बच्चे उन कुछे उपर नहीं बैठ जाएंगे जहां से इस बेश की परदेश की नीटें लागो होती है तब तक बेश का कल्णा परदेश का कल्णा नहीं हो सकता जिसको पता होगा कि मुझे बै तर दो क्या रिवी रखोगे दस चक्र काटेगा फिर किसी दलाल को दो पांच जार रुपे पकड़ाएंगा तब जाके उसको मिलें के पचाहईजार रुपे यह अखीकत मनिये देश की विश्था के अंदर और और धन्ना से मोटा सामी को उद्योग पती बैंक मेनेजर को कर दे तो दस क्रोड का चेक उसी घर पहुंचाता है बैंक मेनेजर लिके जाएंगा तो इस प्लेटर में फिलाल इतना ही है सचिन पाइलेट इस समय असंबूदित कर रहा है बालिंदू जी राकेश मोडिया जी मनीश यादव साहब सुभाश मील जो खंडेला से आए हैं मं मैं सबसे पहले आप सभी लोगों का धन्यवाद करना चाहता हूं कि आपने आज हम सब के निमंदरन को सुभिकार किया और इस किसान सम्मिलन में आप यहां समलित हुए हैं पिछले दो-तिन दिनों से इसी प्रकार के किसान सम्मिलन हम लोगों ने पहले नागौर में किये और कल मैं हनवानगर जिले में था पीली बिन्गा में बहां पर भी हमने किसानों को एकत्रित संगटित और आगे बढ़ने के रास्ति के तरफ उनको उनसे बातें की उनकी बा जब मुझे आने का मौका मिला है आप सबने अपार्स नहीं और प्रेम दिया है मैं आप सबका कायल रहूंगा लेकिन आज जिस मुद्टे को लेकर हम पूरे परदेश में सभी किसानों को उनके जीवन में जो परिवर्ट अलाने की उम्मीद हम देखना चाहते हैं किसानों के जीवन में किसानों के परिवार में किसानों के भविश्च के लिए हम लोग क्या कर सकते हैं 75 साल बाद आज भी सरकारे आई और चली गई लेकिन इस देश में सबसे मेहनती, सबसे मांदार, लेकिन दुर्भा के पर सबसे वंचित कोई वर्ग है तो वो किसान वर्ग है इस देश में दो तिहाई जन्ता जमीन पर काम करती है धर्ती का सीना चीर का रहनाज पैदा करती है 130 करोड लोगों का पेट पालते है उस खिसान को जो मान सम्मान साहिता सयोग मदद मिलनी चाहिए उसके बच्चों को जो भविश मिलना चाहिए वो मिल नहीं रहा और मैं सवाल पूछना चाहता हूँ उन लोगों से जो दिल्ली में आठ साल से सरकार में बैठे है ये वो भाजबा के साथ ही है जो चुनाब पचार में बोलते थे कि हम किसान की आमनी दुगनी कर देंगे बोलो कहा की निकाभ बीजेपी ने किसी की आमनी दुगनी होई किसानों की अगर कुछ दुगनी जोगनी हो रही है तो खाद की कीमत पेटरोल की डीजल की बीज की यूरिया की बिजली की ये सारी कीमतें आस्मान चू रही है कोई भला आदमी केंद की सरकार का आकर ये बोलने को तयार नहीं है कि महंगाई कम करने की कोशिश भी करेंगे आप उनसे पूछो गैस का सिलिंडर 12 रुपे का क्यों भिकरा है तो कहते हिंदुस्तान और पाकिस्तान आप पूछो किसान आज भुकमरी के कहार बखड़ा है जो दो तीन भीगे में खेदी करते हैं उस मंदिर मस्जिद इसी चर्चा में लोगों को समेटना चाहते हैं लेकिन मैं चाहता हूं हम सब चाहते हैं किसान को एक ऐसी रूप रेखा देनी जरूरी है किसान को मदद अगर आप नहीं कर सकते हो तो किसान पर जो प्रहारा आपने किया था ये तीन जो काले कानून बनाए थे अपनी जिद्व मनाए थे और एक साल तक किसानों ने देश की राजधानी में धरने दिये परजर्शन किया चक्का जाम किया तो एक साल के बाद जड़ चुनाम आने वाले थे तो हाथ जोड़के बोला हम ये तीनों कानून वापिस ले रहे हैं मैं इसे पूछना चाहता हूँ कि किसके कहने पे तो आपने कानून बनाए थे और किसके कहने यप आपने वापस ले लिए सेकड़ों किसानों की जान चली गई इस देश में किसान को जो हक और अधिकार मिलना चाहिए किसान के नमरानी सब करते किसान के नारे सब देते उन लोगों के पेचान आपको करनी पड़ेगी मैं एक किसान परिवार में पैदा हुआ और मैसले बोलता हूँ कि मेरा ज़रॉम गाउं में नहीं हुआ मेरे पता जी एरफोर्स में थे तो जहाँ जा एरफोर्स का स्टेशन था माह हमारे पोस्टिंग होती थी लेकिन जो किसान के दर्दो नहीं समझ सकता जो किसान की मुश्कुल नहीं समझ सकता वो सरफ भाशन दे सकता है और मैं ये बात बार बार बोलता हूँ जब तक किसानों के बच्चे गरीब के बच्चे उन कुर्शें पर नहीं बैठ जाएंगे जहान से प्रदेश की नितिया लाँगों होती है अब गदेश का काला नहीं हो सकता जिसको भपा होगा ऑगी मुझे बैंक से धर पचाचाजारूपे का लोन लेना है उस किसान की चप्पल कि जाती है जूति कि जाती ये बैंक के चक्कर काटते काटती है दो बार क्लरक मिलेगा बोलेगा टेस्ट करके लाओ नोट्राइज करके लाओ ये प्रमान पत्र दूओ क्या गिर्वी रखोगे दस चक्कर काटेगा फिर किसी दलाल को 2-5 जहर रुपए कर दे तो दस क्रोड का चेक उसे घर पहुंचाता है तो इतना है सचिंद पाइलेट इस समय असंभूधित कर रहा है बालिंदू जी राकेश मोर्दिया जी मनीश यादव साहब सुभाष मील जो खंडेला से आए हैं मंच पर उपस्थित सभी नितागन और इस किसान सम्मिलन में मौजूद मेरे किसान भाईयों माताओं भेनों बुज़ूर्गों नौजवान दोस्तों प्यारे बच्चों मैं सबसे पहले आप सबी लोगों का धन्यवाद करना चाहता हूं कि आपने आज हम सब के निम सम्मिलन हम लोगों ने पहले नागौर में किये और कल मैं हनवानगर जिले में था पीली बिंगा में बहाँ पर भी हमने किसानों को एकत्रित संगटित और आगे बढ़ने के रास्ते के तरफ उनको उनसे बातें की उनकी बात को सुना अपनी बात को रखा शेकावटी की इस सबका कायल रहूंगा लेकिन आज जिस मुद्धे को लेकर हम पूरे परदेश में सबी किसानों को उनके जीवन में जो परिवरत लाने की उम्मीद हम देखना चाहते हैं किसानों के जीवन में, किसानों के परिवार में, किसानों के भविश्च के लिए हम लोग क्या कर सकते हैं 75 साल बाद आज भी सरकारे आई हो चली गई लेकिन इस देश में सबसे मैनती सबसे मांदार लेकिन दुरबाग वर सबसे βंचित कोई वर्ग है तो वो किसान वर्ग है इस देश में दो तीहाई जन्ता जमीन पर काम करती है धर्टी का छीना चीर का रहनाज पैदा करती है 130 करोडों का पेट पालते हैं उस किसान को जो मान समान साहिता सायोग मदद मिलनी चाहिए उसके बच्चों को जो भविश मिलना चाहिए वो मिल नहीं रहा और मैं सवाल पूछना चाहता हूँ उन लोगों से जो दिल्ली में आठ साल से सरकार में बैठे है ये वो भाजबा के साथी हैं जो चुनाब पचार में बोलते थे कि हम किसान की आमनी दुगनी कर देंगे बोलो कहा की निगा बीजेपी ने हमने तो नहीं कहा आपको वादा करने के लिए लेकिन बीजेपी के साथियों ने कहा आप वोट दो हम किसान की आमनी दुगनी कर देंगे सारे किसान बैठे हैं मैं आपसे पूछना चाहता हूँ किसी की हम दनी दुगनी होई खिसानों की अगर कुछ दुगनी चौगनी हो रही है तो खाज की कीमत पेटरॉल की डीजल की बीच की यूरिया की बिजली की ये सारी कीमते आस्वान चुँ रही हैं कोई भला आदमी केंद की सरकार काकर ये ब हिंदुस्तान और पाकिस्तान आप पूछो किसान आज भुकमरी के और भखडा है जो जो 23 बीगे में खिधी करते हैं उसे पे क्या बचता होगा क्या स्वाल पूछो को केन की सरकार के लोग BU ZIP के साथ ही बोलते हैं हिंदुस्तान पाकिस्तान मसल्मां हिंदू मंदिर मस्जिद इसी चर्चा में ये लोगों को समेटना चाहते हैं लेकिन मैं चाहता हूं हम सब चाहते हैं किसान को एक ऐसी रूप रेखा देनी जरूरी है किसान को मदद अगर आप नहीं कर सकते हो तो किसान पर जो प्रहार आपने किया था ये तीन जो काले कानून बनाए थे अपनी जिद्में बनाए थे और एक साल तक किसानों ने देश के राजधानी में धरने दिये परदशन किया, चक्का जाम किया तो एक साल के बाद जब चुनाम आने वाले थे तो हाथ जोड़के बोला, ये तीनों कानून वापिस ले रहे है अब मैं इसे पूछना चाहता हूँ कि किस के कहने पे तो आपने कानून बनाए थे और किस के कहने पे आपने वापिस ले लिए सेंकड़ों किसानों की जान चली गई इस देश में किसान को जो हक और अधिकार मिलना चाहिए किसान के नमबर आजनी सब करते हैं किसान के नारे सब देते हैं लेकिन सही माइने में किसान उसके परिवार को भला और भविश अगर बेदर करना कोई चाहता है उन लोगों के पैचान आपको करनी पड़ेगी मैं किसान परिवार में पैदा हुआ और मैं इसलिए बोलता हूं कि मेरा जर्म गाव में नहीं हुआ मेरे पता जी एरफोर्स में थे तो जहांचा एरफोर्स का सेशन था माहा हमारे पोस्टिंग होती थी लेकिन जो किसान के दर्द को नहीं समझ सकता जो किसान की मुश्कुल को नहीं समझ सकता वो स्रफ बाशन दे सकता है और मैं यह बात बार बार बोलता हूं जब तब तक किसानों के बच्चे गरीब के बच्चे उन कुर्षियों पर नहीं बैठ जाएंगे जहां से इस देश की परदेश की नीतिया लागों होती है तब तक बेश का कल्णा परदेश का कल्णा नहीं हो सकता जिसको पता होगा कि मुझे बैंक से घर 50 रुपे का लोन लेना ह उसके सांगी चपल कि जाती है जूती कि जाती है बैंक के चकर काटते काट दो बार क्लर्क मिलेगा बोलेगा टेस्ट करके लाओ नोटराइज करके लाओ यह प्रमान पत्र दो क्या गिर्वी रखोगे दस चकर काटेगा फिर किसी दलाल को दो पाँजह रुपे पकड़ाए तो इस बलेटर में फिलाल इतना ही है सचीन पाइलेट इस समय असंबूदित कर रहे हैं सबी नितागन और इस किसान सम्मिलन में मौजूद मेरे किसान भाईयों माताओं भेनों बुज़ूर्गों नौजवान दोस्तों प्यारे बच्चों मैं सबसे पहले आप सभी लोगों का धन्यवाद करना चाहता ह हूँ कि आपने आज हम सब के निमंदरन को सुविकार किया और इस किसान सम्मिलन में आप यहां समलित हुए हैं पिछले दो-तिन दिनों से इसे प्रकार के किसान सम्मेलन हम लोगों ने पहले नागौर में किये और कल में हनवानगर जिले में था पीली बिंगा में बहाँ पर भी हमने किसानों को एकत्रित संगटित और आगे बढ़ने के रास्ति के तरफ उनको उनसे बातें की उनकी बात को सुना अपनी बात को रखा शेखावटी की इस दर्ती पर बीरों की जमीन है एतिहासी की मिट्टी है और यहां पर जब जब मुझे आने का मौका मिला है आप सबने अपार्स ने औ लोग उनके जीवन में जो परिवर्त लाने की उम्मीद हम देखना चाहते हैं किसानों के जीवन में किसानों के परिवार में किसानों के भविश के लिए हम लोग क्या कर सकते हैं 75 साल बाद आज भी सरकार हैं और चली गई लेकिन इस देश में सबसे मैनती सबसे मांदार ल इस देश में दो तीहाई जनता जमीन पर काम करती है धर्टी का छीना चीर का रहनाज पैदा करती है एक सो तीश करणों का पेट पालते हैं उस किसान को जो मान सम्मान साहता सयोग मदद मिलनी चाहिए उसके बच्चों को जो भविश मिलना चाहिए वो मिल नहीं रहा और मैं स दो चुनाब 50 में बोलते थे कि हमं किसान की आम बनी दूगनी कर देंगे बोलो कहा कि निगा भीजेपी की बीच की यूरिया की बिजली की ये सारी कीमते आस्मान चू रही है कोई भला आदमी केंद की सरकार का करें बोलने को तयार नहीं है कि ये महंगाई कम करने की कोशिश भी करेंगे आप उनसे पूछो गैस का सिलंडर 12 रुपे का क्यों विक रहा है तो कहते हिंदुस्तान और कि सवाल पूछो तो केंद की सरकार के लोग बीज़ेपे के साथ ही बोलते हैं हिंदुस्तान पाकिस्तान मुसल्मान हिंदू मंदिर मजजिद इसी चर्चा में लोगों को समेटना चाहते हैं लेकिन मैं चाहता हूं हम सब चाहते हैं किसान को एक ऐसी रूप रहा देनी मनाये थे अपनी जिद्व मनाये थे और एक साल तक किसानों ने देश के राजधानी में धरनें दिये पर्टेशन किया चक्का जाम किया तो एक साल के बाद जब चुनाम आने वाले थे तो हाथ जोड़ के बोला ये तीनों कानून वापिस ले रहे हैं हम मैं इसे पूछना कि किसके कहने पे तो अपने कानून बनाए थे और किसके कहने पे आपने वापिस ले लिए सेंकड़ों किसानों की जान चली गई कि इस देश में किसान को जो हक और अधिकार मिलना चाहिए कि किसान के नमबर राजनी सब करते हैं कि किसान के नारे सब देते हैं लेकिन सही माइने में किसान उसके परिवार को भला और भविश अगर बैदर करना कोई चाहता है उन लोगों के पैचान आपको करनी पड़ेगी मैं किसान परिवार में पैदा हुआ और मैं इसलिए बोलता हूँ कि मेरा जन गाउ में नहीं हुआ मेरे पता जी एरफोर्स में थे तो जहां जा एरफोर्स का सेशन था माहा हमारे पोस्टिंग होती थी लेकिन जो किसान के दर्दों नहीं समझ सकता जो किसान की मुश्कुल नहीं समझ सकता वो सरफ भाशन दे सकता है और मैं ये बात बार बार बोलता हूँ जब तक किसानों के बच्चे गरीब के बच्चे उन कुर्षे उपर नहीं बैठ जाएंगे जहां से इस देश की परदेश की नीतिया लगव होती है तब तक देश का कल्णान परदेश का कल्णान नहीं हो सकता जिसको पता होगा कि मुझे बैंक से गर 50 रुपे का लोन लेना है उसके सान की चपल कि जाती है जूती कि जाती है बैंक के चकर काटते काटते हैं दो बार क्लर्क मिलेगा बोलेगा टेस्ट करके लाओ नोटराइस करके लाओ ये प्रमान पत्र दो क्या गिर्वी रखोगे 10 च तब जाके उसको बिले के पचाहईजार हुए यह अखीकत मनिये देश की विएस्था के अंदर और और धन्ना सेट मोटा सामी को उद्योग पती बैंक मेरेजर को फोन कर दे तो दस क्रोड का चेक उसी घर पहुंचाता है बैंक मेरेजर लिके जाए तो इस प्लेटर में फि किसान संभिलण में मौजूद, मेरे किसान भाईयों, माताओं, भेनों, बजर्गों, नौजवान दोस्तों, प्यारे बच्चों, मै इस अब से पहले आप सब ही भोगों की धन्यवात करना चाहता हूं, कि आपने आज हम सब के निमंतरन को स्विकार किया, और इस किसान संभ हुए हैं पिछले दो-तिन दिनों से इसी प्रकार के किसान सम्मेलन हम लोगों ने पहले नागौर में किये और कल मैं हनवान गर्जिले में था पीली बिंगा में बहाँ पर भी हमने किसानों को एकत्रित संगटित और आगे बढ़ने के मिट्टी है और यहां पर जब जब मुझे आने का मौका मिला है आप सबने अपार्ट्स नहीं और प्रेम दिया है मैं आप सबका कायल रहूंगा लेकिन आज इस मुद्टे को लेकर हम पूरे परदेश में सभी किसानों को उनके जीवन में जो परिवर्त लाने की उम्मीद हम देखना चाहते हैं किसानों के जीवन में किसानों के परिवार में किसानों के भविश्च के लिए हम लोग क्या कर सकते हैं 75 साल बाद आज भी सरकारे आई और चली गई लेकिन इस देश में सबसे मेहनती सबसे मांदार सबसे वंचित कोई वर्ग है तो किसान वर्ग है इस देश में दो तीहाई जन्ता जमीन पर काम करती है धर्टी का चीना चीर का रहनाज पैदा करती है एक सो तीस करोड़ों का पेट पालते हैं उस खिसान को जो मान सम्मान साहता सयोग मदद मिलनी चाहिए उसके बच्चों को जो भविश मिलना चाहिए वो मिल नहीं रहा और मैं सवाल पूछना चाहता हूँ उन लोगों से जो दिल्ली में आठ साल से सरकार में बैठे हैं ये वो भाजबा के साथ ही हैं जो चुनाब पचार में बोलते थे कि हम किसान की आमनी दुगनी कर देंगे वो कहा कि निगा बीजेपी ने हमने तो नहीं का आपको वादा करन किसानों की अगर कुछ दुगनी चौगनी हो रही है तो खाद की कीमत पेट्रोल की डीजल की बीच की यूरिया की बिजली की ये सारी कीमते आस्मान चू रही हैं कोई भला आदमी केन की सरकार का आकर ये बोलने को तयार नहीं है कि महंगाई कम करने की कोशिश भी करेंगे आप उनसे पूछो गैस का सिलंडर 12 रुपे का क्यों भिक रहा है तो कहते हिंदुस्तान और पाकिस्तान आप पूछो किसान आज भुकमरी के कार बख़डा है जो दो तीन भीगे में खेदी करते हैं उसके क्या बचता होगा क्या पालता होगा क्या बचाता होगा यह सवाल प है लेकिन मैं चाहता हूं हम सब चाहते हैं किसान को एक ऐसी रूप रेखा देनी जरूरी है किसान को मदद अगर आप नहीं कर सकते हो तो किसान पर जो प्रहारा आपने किया था यह तीन जो काले कानू बनाये थे अपनी जिद्व मनाये थे और एक साल तक किसानों ने देश की राजधानी में धरने दिये पदर्शन किया चक्का जाम किया तो एक साल के बाद जब चुनाम आने वाले थे तो हाथ जोड़के बोला यह तीनों कानून वापिस ले रहे हैं मैं इसे पूछना चाहता हूं कि किसके कहने पे तो आपने का कार मिलना चाहिए किसान के नमबर राजनी सब करते किसान के नारे सब देते हैं लेकिन सही माइने में किसान उसके परिवार को भला और भविश्य अगर बेदर करना कोई चाहता है उन लोगों के पहचान आपको करनी पड़ेगी मैं एक किसान परिवार में पैदा हुआ और मैं से बोलता हूँ कि मेरा जनम गाउ में नहीं हुआ मेरे पता जी एरफोर्स में थे तो जहांजां एरफोर्स का सेशन था माहा हमारे पोस्टिंग होती थी कि लेकिन जो किसान के दरों नहीं समझे सकता जो कि सान की मुश्कों नहीं समझऊ सकता वो सिरफ भाशन दे सकता है और मैं यह बार-बार बोलता हूं जब तक किसानों के बच्चे गरीब के बच्चे उन कुर्षियों पर नहीं बैठ जाएंगे जहां से इस देश की परदेश की नीतिया लाग होती है तब तक देश का कल्णान परदेश का कल्णान नहीं हो सकता जिसको पता होगा कि मुझे बैंक से घर 50,000 रुपे का लोन लेना है उस किसान की चपल घिज जाती है जूती घिज ज यह अखीकत मनिये देश की उस्था के अंदर और को धन्ना सेट मोटा सामी को उट्योग पती बैंक मेनेजर को फोन कर दे तो दस क्रोड का चेक उसी घर पहुंच आता है बैंक मेनेजर लिके जाए तो इस बलेटर में फिलाल इतना ही है सचिन पाइलेट इस समय असंभूद मेरे किसान भाईयों माताओं भेनों बुजर्गों नौजवान दोस्तों प्यारे बच्चों मैं सबसे पहले आप सबी लोगों का धन्यवाद करना चाहता हूं कि आपने आज हम सब के निमंदरन को सुविकार किया और इस किसान सम्मिलन में आप यहां सम्मिलित हुए है पि बहां पर भी हमने किसानों को एकत्रित संगटित और आगे बढ़ने के रास्ति के तरफ उनको उनसे बातें की उनकी बात को सुना अपनी बात को रखा शेखावटी की इस दर्ती पर बीरों की जमीन है एतिहासी की मिट्टी है और यहां पर जब जब मुझे आने का मौका मि दिया है मैं आप सबका कायल रहूंगा यह लेकिन आज इस मुझत को लेकर हम पूरे पर देश में सबी किसानों को उनके जीवन में जो परिवरत लाने की उमीद हम देखना चाहते हैं किसानों के जीवन में किसानों के परिवार में किसानों के भविश्च के लिए हम लोग क्या कर सकते हैं 75 साल बाद आज भी सरकारे आई और चली गई लेकिन इस देश में सबसे मेहनती सबसे मानदार लेकिन दुर्भा की सबसे वंचत कोई वर्ग है तो वो किसान वर्ग है इस देश में दो तिहाई जन्ता जमीन पर काम करती है धरती का चीना चीर का रहनाज पैदा करती है एक सो तीस करों लोगों का पेट पालते हैं उस किसान को जो मान समान साहिता सयोग मदद मिलनी चाहिए उसके बच्चों को जो भविश मिलना चाहिए वो मिल नहीं रहा और मैं सवाल पूछ कर चाहता हूं उन लोगों से दिल्ली में आठ साल से सरकार में बैठे हैं ये वो भाजबा के साथ ही हैं जो चुनाब पचार में बोलते थे कि हम किसान की आमदनी दुगनी कर देंगे बोलो कहा कि निगा बीजेपी ने हमने तो किसी की आमदनी दुगनी हुई किसानों की अगर कुछ दुगनी चौगनी हो रही है तो खाद की कीमत पेट्रोल की डीजल की बीच की यूरिया की बिजली की ये सारी कीमते आस्मान चू रही हैं कोई भला आदमी केन की सरकार का कर ये बोलने को तयार नहीं है कि ये किसान और पाकिस्ताँ आप पूच्छो किसान आज भुकमरी के का Dolinas Clinic कृते हैं जो दो तीन बीगे में खीदी करते उसंपर क्या बच्ता ओगा क्या बचाता होगा यह सवाल पूछो तो केंज के सरकार के लोगं dog BCP साथ ही बोलते हैं। हिंदुस्तान पाकिस्तान मुसलमान dándoo मैं मंदिर मसजद। इसी चर्चा में लोगों को कुमेटने चाहते हैं। है लिकिन मैं चाहता हम सब चाहते हैं। किसान को एक ऐसी रूप रखा देनी जरूरी है खिसान को मदद अगर आप नहीं कर सकते हो तो किसान पर जो प्रहारा आपने किया था ये तीन जो काले कानून बनाए थे अपनी जिद्व मनाए थे और एक साल तक किसानों ने देश की रारधानी में धरने दिये परदर्शन किया चक्का जाम किया तो एक साल के बाद जब चुनाम आने वाले थे तो हाथ जोड़के बोला ये तीनों कानून वापिस ले रहे हैं अब मैं इसे पूछना चाहता हूँ कि किसके कहने पे तो आपने कानून बनाए थे और किसके कहने पे आपने वापिस ले लिए सेंकड़ों किसानों की जान चली गई इस देश में किसान को जो हक और अधिकार मिलना चाहिए किसान के नमबर राजनी सब करते हैं किसान के नारे सब देते हैं लेकिन सही माइने में किसान उसके परिवार को भला और भविश अगर बैदर करना कोई चाहता है उन लोगों के पैचान आपको करनी पड़ेगी मैं किसान परिवार में पैदा हुआ और मैसले बोलता हूँ कि मेरा जर्म गाव में नहीं हुआ मेरे पता जी एर फोर्स में थे तो जहां जा एर फोर्स का सेशन था माहा हमारे पोस्टिंग होती थी लेकिन जो किसान के दर्द को नहीं समझ सकता जो किसान के मुश्कुल को नहीं समझ सकता वो सिर्फ भाषन दे सकता है और मैं ये बात बार-बार बोलता हूं जब तक किसानों के बच्चे गरीब के बच्चे उन कुर्शेओं पर नहीं बैढ़ जाएंगे जाहां से इस देश की पर देश की नीतिए लाग होती है तब तक देश का कलना प्रदिश का कलना नहीं हो सकता जिसको पता होगा कि मुझे बैंक से गर 50,000 रुपे का लोन लेना है उस किसान की चपल घिज जाती है जूती घिज जाती है बैंक के चकर काटते का दो बार क्लर्क मिलेगा बोलेगा टेस्ट करके लाओ नोटराइस करके लाओ यह प्रमान पत्र दो क्या गिर्वी रखोगे दस चकर काटेगा फिर किसी दलाल को दो पांच जार रुपे पकड़ागा तब जाके उसको मिलेंके पचाहईजार रुपे यह अखीकत बनी है देश की वज़स्था के अंदर और और धन्ना सेट मोटा सामी को श्यादर साब सुभाश मील जो खंडेला से आये हैं मंच पर उपस्तित सभी नितागन और इस किसान सम्मिलन में मौजूद मेरे किसान भाईयों माताओं भेनों बुज़ुर्गों नौजवान दोस्तों प्यारे बच्चों मैं सबसे पहले आप सभी लोगों का धन्यवाद करना चाहता हूँ कि आप ने आज हम सब के निमंदरन को सुभी कार किया और इस किसान सम्मिलन में आप यहां सम्मिलित हुए हैं पिछले दो-तिन दिनों से इसी प्रकार के किसान सम्मेलन हम लोगों ने पहले नागौर में किये और कल मैं हनवानगर जिले में था पीली बिंगा में बहां पर भी हमने किसानों को एकत्रित संगटित और आगे बढ़ने के रास्ति के तरफ उनको उनसे बातें की उनकी बात को सुना अपनी बात को रखा शेकावटी की इस दर्ती पर बीरों की जमीन है एतिहासी की मिट्टी है और यहाँ पर जब जब मुझे आने का मौका मिला है आप सबने अपार्स नहीं और प्रेम दिया है मैं आप सबका कायल रहूंगा लेकिन आज इस बुद्टे को लेकर हम पू किसानों के जीवन में किसानों के परिवार में किसानों के भविश के लिए हम लोग क्या कर सकते हैं 75 साल बाद आज भी सरकार रहाई और चली गई लेकिन इस देश में सबसे मेहनती, सबसे मांदार, लेकिन दुर्भा गेवश्ट सबसे वंचित कोई बर्ग है तो वो किसान बर्ग है, इस देश में दोतीहाई जनता जमीन पर काम करती है, धर्ती का छीना, चीर का रहनाज पैदा कृती है, 130 करों लोगों का पेट पालते है उस किसान को जो मान, सम्मान, साहिता, सयोग, मदद मिलनी चाहिए उसके बच्चों को जो भविश मिलना चाहिए वो मिल नहीं रहा और मैं सवाल पूछना चाहता हूँ उन लोगों से जो दिल्ली में 8 साल से सरकार में बैठे है ये वो भाजबा के साथ ही है जो चुनाप पचार में बोलते थे कि हम किसान की आमदनी दुगनी कर देंगे बोलो कहा की निकाब बीजेपी ने हमने तो नहीं का आपको वादा करने के लिए लेकिन बीजेपी के साथियों ने कहा आप वोट दो हम किसान की आमदनी दुगनी कर देंगे सारी किसान बैठे हैं मैं आपसे पूछना चाहता हूँ किसी की आमदनी दुगनी होई किसानों की अगर कुछ दुगनी चौगनी हो रही है तो खाद की कीमत पेट्रोल की डीजल की बीज की यूरिया की बिजली की ये सारी कीमते आस्मान चू रही हैं कोई भला आदमी केन की सरकार का कर ये बोलने को तयार नहीं है कि ये महंगाई कम करने की कोशिश भी करेंगे आप उनसे पूछो गैस का सिलिंडर 12 रुपे का क्यूं बिकरा है तो कहते हिंदुस्तान और पाकिस्तान आप स्वेशो तो केन की सरकार के भीज़ियपी की साथ ही बोलते हैं हिंदुस्तान पाकिस्तान मुसल्मान, हिंदु, मंदिर, मस्जिद, इसी चर्चा में लोगों को समिटना चाहते हैं लेकिन मैं चाहता हूँ हम सब चाहते हैं किसान को एक ऐसी रूप रेखा देनी जरूरी है किसान को मदद अगर आपने कर सकते हो तो किसान पर जो प्रहारा आपने किया था ये तीन जो काले कानूर बनाये थे अपनी जिद्व मनाये थे और एक साल तक किसानों ने देश की राजधानी में धरने दिये पदर्शन किया चक्का जम किया तो एक साल के बाद जब चुनाम आने वाले थे तो हाथ जोड़के बोला ये तीनों कानून वापिस ले रहे हैं अब मैं इसे पूसना चाहता हूँ कि किसके कहने पे तो अपने क अधिकार मिलना चाहिए किसान के नमबर राजनी सब करते हैं किसान के नारे सब देते हैं लेकिन सही माइने में किसान उसके परिवार को भला और भविश अगर बेदर करना कोई चाहता है उन लोगों के पैचान आपको करनी पड़ेगी मैं किसान परिवार में पैदा हुआ औ पेरे पटाई एर फोर्स ते तो जहां जांoh का स्टेशन ता हमारे पोस्टिंग होती थी लेकिन जो किसां के दर्दो नहीं समझ सकता जो किसां की मुश्क्राइज को नहीं समझ सकता वो रभाज़न दे सकता है और मैं ये बार-बार बोलता हूँ जब तक किसानों के बच्चे गरीब के बच्चे उन कुर्षे अपर नहीं बैठ जाएंगे जहां से इस देश की परदेश की नीचे अलाग होती है तब तक देश का कलना प्रदेश का कलना नहीं हो सकता जिसको पता होगा कि मुझे बैंक से गर 50 रुपे का लोन लेना है उसके सान की चपल के जाती है जूती के जाती है बैंक के चकर काटते का दो बार क्लर्क मिलेगा बोलेगा टेस्ट करके लाओ नोटराइस करके लाओ ये प्रमान पत्र दो क्या गिर्वी रखोगे 10 चक्र काट करेगा फिर किसी दलाल को 25 रुपे पकड़ागा तब जाके उसको मिलें के 5000 रुपे यह अखीकत मनिये देश की वज़स्था के अंदर और और धन्ना सेट मोटा सामी को उद्योग पती बैंक मेनेजर को फोन कर दे तो 10 क्रोड का चेक उसी घर पहुंचाता है बैंक मेनेजर की नितागन और इस किसान सम्मिलन में मौजूद मेरे किसान भाईयों माताओं भेनों बुजर्गों नौजवान दोस्तों प्यारे बच्चों मैं सबसे पहले आप सभी लोगों का धन्यवाद करना चाहता हूं कि आपने आज हम सब के निमंदरन को सुविकार किया और इस कि दो-तिन दिनों से इसी प्रकार के किसान सम्मिलन हम लोगों ने पहले नागौर में किये और कल मैं हनवानगर जिले में था पीली बिन्गा में बहाँ पर भी हमने किसानों को एकत्रित संगटित और आगे बढ़ने के रास्ति के तरफ उनको उनसे बातें की उनकी बात को सु किसाने का मौका मिला है आप सबने अपार्स नहीं और प्रेम दिया है मैं आप सबका कायल रहूंगा लेकिन आज इस मुद्धे को लेकर हम पूरे परदेश में सभी किसानों को उनके जीवन में जो परिवर्ट अलाने की उम्मीद हम देखना चाहते हैं किसानों के जीवन में किसानों के परिवार में किसानों के भविश के लिए हम लोग क्या कर सकते हैं 75 साल बाद आज भी सरकार आए और चली गए लेकिन इस देश में सबसे मैनती सबसे मांदार लेकिन दुर्भागिवश्ट सबसे वंचित कोई वर्ग है तो वो किसान वर्ग है इस देश में दो तिहाई जनता जमीन पर काम करती है धर्ती का छीना चीर का रहनाज पैदा करती है 130 करों लोगों का पेट पालते है उस किसान को जो मान सम्मान सायता सयोग मदद मिलनी चाहिए उसके बच्चों को जो भविश मिलना चाहिए वो मिल नहीं रहा और मैं सवाल पूछना चाहता हूँ उन लोगों से जो दिल्ली में आठ साल से सरकार में बैठे है ये वो भाजबा के साथ ही है जो चुनाब पचार में बोलते थे कि हम किसान की आमनी दुगनी कर देंगे बोलो कहा की ने का बीजेपी ने हमने तो नहीं का आपको वादा करने के लिए लेकिन बीजेपी के सियातियों ने कहा आप वोट दो हम किसान की आमनी दुगनी कर देंगे सारी किसान बैठे हैं मैं आप से पूछना चाहता हूं किसी की अमनी दुगनी होई किसानों की अगर कुछ दुगनी चौगनी हो रही है तो खाद की कीमत पेटरोल की, डीसль की बीच की, यूरिया की, बिजली की ये सारी कीमतें आस्मान चुरही है कोई भला आजमी केंद की सरकार का कर ये बोलने को तयार नहीं है कें महंगाई कम करने की कोशिश भी करेंगे आप उनसे पूछो गैस का सिलिंडर 12 रुपे का क्यूं बिक रहा है तो कहते हिंदुस्तान और पाकिस्तान आप पूछो किसान आज भुकमरी के गार बखड़ा है जो दो तीन बीगे में खेदी करते हैं उस पे क्या बचता होगा क्या पालता होगा क्या बचाता होगा ये सवाल पूछो तो केंड की सरकार के लोग बीज़ेपी के साथी बोलते हैं हिंदुस्तान पाकिस्तान मुसल्मान हिंदू मंदिर मस्जिद इसी चर्चा में लोगों को समेटना चाहते हैं कि मैं चाहता हम सब चाहते हैं किसान को एक ऐसी रूप रेखा देनी जरूरी है किसान को मदद अगर आप नहीं कर सकते हो तो किसान पे जो प्रहारा आपने किया था ये तीन जो काले कानून बनाए थे अपनी जिद्व मनाए थे और एक साल तक किसानों ने देश की राजधानी में धरने दिये पदर्शन किया, चक्का जाम किया तो एक साल के बाद जब चुनाम आने वाले थे तो हाथ जोड़के बोला, ये तीनों कानून वापिस ले रहे है अब मैं इसे पूछना चाहता हूँ कि किसके कहने पे तो आपने कानून बनाए थे और किसके कहने पे आपने वापिस ले लिए सेंकड़ों किसानों की जान चली गई इस देश में किसान को जो हक और अधिकार मिलना चाहिए किसान Finnish के नमर राणित सब करते हैं किसान के नारे सब देते हैं लेकिन सही माइने में किसान उसके परिवार को भला और भ़भिश अगर बेदर करना कोई चाहता है उन लोगों के पैचान आपको करनी पड़ेगी मैं किसान परिवार में पैदा हुआ और मैं इसले बोलता हूँ कि मेरा जर्म गाव में नहीं हुआ मेरे पता जी एर फोर्स में थे तो जहांजा एर फोर्स का स्टेशन था माहा हमारे पोस्टिंग होती थी लेकिन जो किसान के दर्द को नहीं समझ सकता जो किसान के मुश्कुल को नहीं समझ सकता वो सरफ भाशन दे सकता है और मैं यह बात बार बार बोलता हूँ जब तक किसानों के बच्चे गरीब के बच्चे उन कुर्शियों पर नहीं बैठ जाएंगे जहां प्रदेश की निर्क अलाग होती है तब तक देश का कलना प्रदेश का कलना नहीं हो सकता जिसको पता होगा कि मुझे बैंक से गर 50,000 रुपे का लोन लेना है उसके सान की चपल गिज जाती है जूती घिज जाती है बैंक के चक्कर काटते काट तो बार क्लर्क मिलेगा के उसको मिलें के पचाहजार रुपे यह अखीकत मनिये देश की उस्था के अंदर और कोई धन्ना सेट मोटा सामी कोई उद्योग पती बैंक मेनेजर को फोन कर दे तो दस क्रोड का चेक उसी घर पहुंचाता है बैंक मेनेजर लिके जाए तो इस बलेटर में फिलाल इतना मेरे किसान भाईयों माताओं भेनों बुज़र्गों नौजवान दोस्तों प्यारे बच्चों मैं सबसे पहले आप सबी लोगों का धन्यवाद करना चाहता हूं कि आपने आज हम सब के निमंदरन को सुविकार किया और इस किसान सम्मिलन में आप यहां सम्मिलित हुए हैं पिछले दो-तिन दिनों से इसी प्रकार के किसान सम्मिलन हम लोगों ने पहले नागौर में किये और कल मैं हनवानगर जिले में था अपकी बिंगा में बहाँ पर भी हमने किसानों को एकत्रित संगटित और आगे बढ़ने के रास्ति के तरफ उनको उनसे बातें की उनकी ब हो जाने का मौका मिला है आप सबने अपार्स नहीं और प्रेम दिया है मैं आप सबका कायल रहूंगा लेकिन आज जिस मुद्टे को लेकर हम पूरे परदेश में सबी किसानों को उनके जीवन में जो परिवर्ट अलाने की उम्मीद हम देखना चाहते हैं किसानों के जीवन में किसानों के परिवार में किसानों के भविश्च के लिए हम लोग क्या कर सकते हैं 75 साथ बाद आज भी सरकारे आई और चली गई लेकिन इस देश में सबसे मेहनती, सबसे मांदार, लेकिन दुर्भागिवस्ट सबसे वंचित कोई वर्ग है, तो वो किसान वर्ग है इस देश में दो तिहाई जन्ता जमीन पर काम करती है धर्टी का छीना चीर का रानाज पैदा करती है, 130 करों लोगों का पेट पालते है उस किसान को जो मान, सम्मान, साहिता, सयोग, मदद मिलनी चाहिए उसके बप्चों को जो भविश मिलना चाहिए, वो मिल नहीं रहा और मैं सवाल पूछना चाहता हूँ, उन लोगों से जो दिल्ली में आठ साल से सरकार में बैठे है ये वो भाजबा के साथ ही हैं, जो थुनाब पचार में बोलते थे कि हम किसान की आमनी दुगनी कर देंगे बोलो कहा कि निगा बीजेपी ने हमने तो नहीं का आपको वादा करने के लिए लेकिन बीजेपी के साथियों ने कहा आप वोट दो, हम किसान की आमनी दुगनी कर देंगे सारे किसान बैठे हैं, मैं आपसे पूछना चाहता हूँ किसी की आमनी दुगनी होई किसानों की अगर कुछ दुगनी चौगनी हो रही है तो खाद की कीमत, पेट्रोल की, डीजल की, बीज की, यूरिया की, बिजली की ये सारी कीमतें आस्मान चू रही है कोई भला आदमी केन की सरकार का आकर ये बोलने को तयार नहीं है केम महंगाई कम करने की कोशिश भी करेंगे आप उनसे पूछो, गैस का सिलिंडर 12 रुपे का क्यूं बिकरा है तो कहते हिंदुस्तान और पाकिस्तान आप पूछो किसान आज भुकमरी के एक आर बखड़ा है जो दो-तीन बीगे में खेदी करते हैं क्या बचता होगा, क्या पालता होगा, क्या बचाता होगा ये सवाल पूछो, तो केन की सरकार के लोग बीज़ेपे के साथी बोलते हैं हिंदुस्तान, पाकिस्तान, मुसल्मान, हिंदू, मंदिर, मस्जिद इसी चर्चा में लोगों को समेटना चाहते है लेकिन मैं चाहता हूं हम सब चाहते हैं किसान को एक ऐसी रूप रेका देनी जरूरी है किसान को मदद अगर आप नहीं कर सकते हो तो किसान पर जो प्रहारा आपने किया था ये तीन जो काले कानूर बनाए थे अपनी जिद्व मनाए थे और एक साल तक किसानों ने देश के राजधानी में धरने दिये परदर्शन किया चक्का जाम किया तो एक साल के बाद जब चुनाम आने वाले थे तो हाथ जोड़ के बोला ये तीनों कानून वापिस ले रहे हैं अब मैं इसे पूसना चाहता हूँ कि किसके कहने पे तो आपने कानून बनाए थे और किसके कहने पे आपने वापिस ले लिए सेंखड़ों किसानों की जान चली गई इस देश में किसान को जो हक और अधिकार मिलना चाहिए किसान के नमबर राजनी सब करते है किसान के नारे सब देते है लेकिन सही माइने में किसान उसके परिवार को भला और भविश अगर बेदर करना कोई चाहता है उन लोगों के पैसान आपको करनी पड़ेगी मैं किसान परिवार में पैदा हुआ और मैसले बोलता हूँ कि मेरा जर्म गाव में नहीं हुआ मेरे पता जी एर फोर्स में थे तो जहांजा एर फोर्स का सेशन था माहा हमारे पोस्टिंग होती थी लेकिन जो किसान के दर्द को नहीं समझ सकता जो किसान के मुश्कुल को नहीं समझ सकता वो सिर्फ भाज़न दे सकता है और मैं यह बात बार बार बोलता हूँ जब तक किसानों के बच्चे गरीब के बच्चे उन कुर्षों पर नहीं बैठ जाएंगे जहां से इस देश की परदेश की नीतिया लाग होती है तब तक देश का कल्णा परदेश का कल्णा नहीं हो सकत है जिसको पता होगा कि मुझे बैंक से गर 50,000 रुपे का लोन लेना है उस किसान की चपल गिस जाती है जूती के जाती है बैंक के चकर काटते काटते हैं दो बार क्लर्क मिलेगा बोलेगा टेस्ट करके लाओ नोटराइस करके लाओ यह प्रमान पत्र दो क्या गिर्वी पकड़ाएगा तब जाके उसको मिलेंके पचाहे जाते हैं यह अखीकत मनिये देश की विएस्था के अंदर और को धन्ना सेट मोटा सामी को उद्योगपती बैंक मेनेजर को फोन कर दे तो दस क्रोड का चेक उसी घर पहुंचाता है बैंक मेनेजर लिके जाता है तो इस ब सम्मिलन में मौझूद मेरे किसान भाईयों माताओं भेहनों बुज़ुर्गों नौजवान दोस्तों और प्यारे बच्चों मैं सबसे पहले आप सबी लोगों का धन्यवाद करना चाहता हूँ कि आपने आज हम सब के निमंदरन को सुविकार किया और इस किसान सम्मिलन मे में था पीली बिंगा में बहाँ पर भी हमने किसानों को एकत्रित संगटित और आगे बढ़ने के रास्ति के तरफ उनको उनसे बातें की उनकी बात को सुना अपनी बात को रखा शेखावटी की दर्ती पर बीरों की जमीन है एतिहासी की मिट्टी है और यहां पर जब जब मुझे आने का मौका मिला है आप सबने अपार्स ने और प्रेम दिया है मैं आप सबका कायल रहूंगा लेकिन आज जिस मुद्टे को लेकर हम पूरे परदेश में सभी किसानों को उनके जीवन में जो परिवर्त लाने की उम्मीद हम देखना चाहते हैं किसानों के जीवन में किसानों के परिवार में किसानों के भविश्च के लिए हम लोग क्या कर सकते हैं 75 साल बाद आज भी सरकारे आई और चली गई लेकिन इस देश में सबसे मैनती सबसे मांदार लेकिन दुर्भा के पर सबसे वंचित क वो किसान वर्ग है इस देश में दो तिहाई जन्नता जमीन पर काम करती है धर्दी का छीना चीर का रहनाच पैदा करती है एक सो तीस करों लोगों का पेट पालते हैं उस किसान को जो मान समान साहता सयोग मदद मिलनी चाहिए उसके बच्चों को जो भविश मिलना चाहिए वो मिल नहीं रहा और मैं सवाल पूछना चाहता हूँ उन लोगों से दिल्ली में आठ साल से सरकार में बैठे हैं ये वो भाजबा के साथ ही हैं जो चुनाब पचार में बोलते थे कि हम किसान की आमनी दुगनी कर देंगे बोलो कहा कि निगाब बीजेपी ने हमने तो नहीं कि आपको वादा करने के लिए लेकिन बीजेपी के साथियों ने कहा आप वोट दो हम किसान की आमनी दुगनी कर देंगे सारी किसान बैठे हैं मैं आप से पूछना चाहता हूँ किसी की अंदनी दुखनी होई किसानो की अगर कुछ दुखनी चौगनी हो रही है तो खाद की कीमत पेटरॉल की डीजल की बीच की यूरिया की बिजली की ये सारी किमते आस्मान चू रही है कोई भला आदमी केन की सरकार का कर ये बोलने को तयार नहीं है कि ये महंगाई कम करने की कोशिश भी करेंगे आप उनसे पूछो गैस का सिलिंडर 12 रुपे का क्यूं बिकरा है तो कहते हिंदुस्तान और पाकिस्तान आप पूछो किसान आज भुकमरी के कार बखड़ा है जो दो तीन बीगे में खेदी करते हैं उस पे क्या बसता होगा, क्या पालता होगा, क्या बचाता होगा ये सवाल पूछो तो केन की सरकार के लोग बीजेपे के साथ ही बोलते हैं हिंदुस्तान, पाकिस्तान, मुसल्मान, हिंदू, मंदिर, मस्जिद इसी चर्चा में लोगों को समेटना चाहते हैं लेकिन मैं चाहता हूँ, हम सब चाहते हैं किसान को एक ऐसी रूप रेका देनी जरूरी है किसान को मदद अगर आप नहीं कर सकते हो तो किसान पे जो प्रहारा आपने किया था ये तीन जो काले कानून बनाए थे अपनी जिद्व मनाए थे और एक साल तक किसानों ने देश की राजधानी में धरने दिये पदर्शन किया, चक्का जाम किया तो एक साल के बाद जब चुनाम आने वाले थे तो हाथ जोड़के बोला, ये तीनों कानून वापिस ले रहे है अब मैं इसे पूछना चाहता हूँ कि किसके कहने पे तो आपने कानून बनाए थे और किसके कहने पे आपने वापिस ले लिए सेंकड़ों किसानों की जान चली गई इस देश में किसान को जो हक और अधिकार मिलना चाहिए किसान के नाम राजनी सब करते हैं किसान के नारे सब देते हैं लेकिन सही माइने में किसान उसके परिवार को भला और भविश अगर बेदर करना कोई चाहता है उन लोगों के पैचान आपको करनी पड़ेगी मैं किसान परिवार में पैदा हुआ और मैं इसले बोलता हूँ कि मेरा जर्म गाव में नहीं हुआ मेरे पता जी एर फोर्स में थे तो जहां जहां एर फोर्स का सेशन था माहा हमारे पोस्टिंग होती थी लेकिन जो किसान की दर्दों नहीं समस्कता जो किसान की मुश्क्ल को नहीं समझ सकता वो स्रrop भाष़न दे सकता है और मैं यह बात बार बार बोलता हूं जब तक किसानों के बच्चे गरीब के बच्चे उन कुर्शों पर नहीं बैठ जाएंगे जहां से इस देश की परदेश की नीतिया लाग होती है तब तक देश का कल्दान परदेश का कल्दान नहीं हो सकता जिसको पता होगा कि मुझे बैंक से गर 50,000 रुपे का लोन लेना है उस किसान की चपल गिज जाती है ज जाके उसको मिलें के पचाहजार उपे यह अखीकत मनिये देश की उस्था के अंदर और को धन्ना सेट मोटा सामी को उद्योग पती बैंक मेनेजर को फोन कर दे तो दस क्रोड का चेक उसी घर पहुंच जाता है बैंक मेनेजर लिके जाए तो इस बलेटर में फिलाल इतना ह और इस किसांज समीलन में मौजूद मेरे किसांज भाईयों माताओं बहनों बुज़र्गों नौजवान दोस्तों अप्यारे बच्छों मैं सबसे पहले आप सभी लोगों का धन्यवाद करना चाहता हूँ कि आपने आज हम सब के निमंदरन को सुषिकार किया और इस किसां सम्विलन में आप यहां सम्विलित हुए हैं पिशले दो-तिन दिनों से इसी प्रकार के किसान सम्विलन हम लोगों ने पहले नागौर में किये और कल में हनवानगर जिले में था पीली बिन्गा में बहाँ पर भी हमने किसानों को एकत्रित, संगटित और आगे बढ़ने के रास्ति के तरफ उनको उनसे बातें की, उनकी बात को सुना, अपनी बात को रखा शेकावटी की इस दर्ती पर बीरों की जमीन है, एतिहासी की मिट्टी है और यहाँ पर जब जब मुझे आने का मौका मिला है, आप सब ने अपार्स ने और प्रेम दिया है, मैं आप सब का कायल रहूंगा लेकिन आज इस मुझे को लेकर हम पूरे परदेश में सभी किसानों को उनके जीवन में जो परिवर्त लाने की उम्मीद हम देखना चाहते हैं किसानों के जीवन में किसानों के परिवार में किसानों के भविश्च के लिए हम लोग क्या कर सकते हैं 55 साल बाद आज भी सरकारे आई और चली गई लेकिन इस देश में सबसे मेहनती सबसे मांदार लेकिन दुर्भा के वर्ष सबसे वंचित कोई वर्ग है तो वो किसान वर्ग है इस देश में दो तीहाई जन्दा जमीन पर काम करती है धर्टी का चीना चीर का रनाज पैदा करती है 130 करूलों का पेट पालते है उस किसान को जो मान सम्मान साहिता सयोग मदद मिलनी चाहिए उसके बच्चों को जो भविश मिलना चाहिए वो मिल नहीं रहा और मैं सवाल पूछना चाहता हूँ उन लोगों से जो दिल्ली में आठ साल से सरकार में बैठे है ये वो भाज़पा के साथी हैं जो चुनाब पचार में बोलते थे कि हम किसान के आमनी दुग नहीं कर देंगे बोलो कहा की निका बीजेपी ने हमने तो नहीं का आपको वादा करने के लिए लेकिन बीजेपी के सेहातियों ने कहा आप वोट दो हम किसान की आमने दुगनी कर देंगे सारी किसान बैठे हैं मैं आप से पूछना चाहता हूँ किसी की आमने दुगनी हुई किसानों की अगर कुछ दुगनी चौगनी हो रही है तो खाद की कीमत पेट्रोल की, डीजल की बीच की, यूरिया की, बिजली की ये सारी किमते आस्वान चू रही है कोई भला आदमी केन की सरकार का कर ये बोलने को तयार नहीं है कि ये महंगाई कम करने की कोशिश भी करेंगे आप उनसे पूछो गैस का सिलिंडर बारा सुरुपे का क्यूं बिक रहा है तो कहते हिंदूस्तान और पाकिस्तान आप पूछो किसान आज भुकमरी की का आर बख़डा है जो 2-3 बीगे में खेड़ी करते हैं उसपे क्या बशता होगा क्या पालता होगा क्या बचाता होगा ये सवाल पूछो तो केन की सरकार के लोग बीजेपे के साथ ही बोलते हैं हिंदुस्तान पाकिस्तान मुसल्मान हिंदू मंदिर मस्जिद इसी चर्चा में लोगों को समेटना चाहते हैं लेकिन मैं चाहता हूं हम सब चाहते हैं किसान को एक ऐसी रूप रेखा देनी जरूरी है किसान को मदद अगर आप नहीं कर सकते हो तो किसान पर जो प्रहारा आपने किया था ये तीन जो काले कानून बनाये थे अपनी जिद्व मनाये थे और एक साल तक किसानों ने देश की आजधानी में धरने दिये पर्शन किया चक्का जाम किया तो एक साल के बाद जब चुनाम आने वाले थे तो हाथ जोड़के बोला ये तीनों कानून वापिस ले रहे हैं अब मैं इसे पूछना चाहता हूं कि किसके कहने पे तो अपने क अधिकार मिलना चाहिए किसान के नमब राजनी सब करते हैं किसान के नारे सब देते हैं लेकिन सही माइने में किसान उसके परिवार को भला और भविश अगर बैदर करना कोई चाहता है उन लोगों के पैचान आपको करनी पड़ेगी मैं किसान परिवार में पैदा हुआ और मैं शमय बोलता हूं कि मेरा जर्म गाव में नहीं हुआ मेरे पटा जी एर फोर्स में थे तो जहां जाए फोस खासेशन था हमारे पूस्टिंग होती थी लेकिन जो किसान के दरद को नहीं समस्ज़ सकता जो किसान के प्रदेश की नीतिया लाग होती है तब तक देश का कल्दान प्रदेश का कल्दान नहीं हो सकता जिसको पता होगा कि मुझे बैंक से गर 50,000 रुपे का लोन लेना है उस किसान की चपल घिज जाती है जूती घिज जाती है बैंक के चकर काटते काटते है दो बार क्लर्क के देश युएस था के अंदर और कोई धन्ना सेट मोटा सामी कोई उद्योग पती बैंक मेनेजर को फोन कर दे तो दस क्रोड का चेक उसी घर पहुंचाता है बैंक मेनेजर लिके जाए तो इस प्लेटर में फिलाल इतना है सचीन पाइलेट इस समय असंभूदित कर रहे है बालिंदू जी राकेश मोरदिया जी मनीश यादव साहब सुभार शमील जो खंडेला से आए हैं मंच पर उपस्तित सभी नितागन और इस किसान सम्मिलन में मौजूद मेरे किसान भाईयों माताओं भेनों बुजर्गों नौजवान दोस्तों प्यारे बच्चों मैं सबस सम्मिलन में आप यहां सम्मिलत हुए हैं पिष्ले दू-तिन दिनों से इसी प्रकार के खिसान सम्मिलन हम लोगं ने पहले नागाओर में किये और कल में हनुआंगर जिले में था पीरी भिणना में बहाँ पर भी हमने किसानों को एकत्रित, संगटित और आगे बढ़ने के रास्ति के तरफ उनको उनसे बातें की, उनकी बात को सुना, अपनी बात को रखा शेखावटी की इस दर्ती पर बीरों की जमीन है, एतिहासी की मिट्टी है और यहाँ पर जब जब मुझे आने का मौका मिला है, आप सब ने अपार्स ने और प्रेम दिया है, मैं आप सब का कायल रहूंगा लेकिन आज इस मुझे को लेकर, हम पूरे परदेश में, सबी किसानों को, उनके जीवन में, जो पड़वर्त लाने की उम्मीद हम देखना चाहते हैं किसानों के जीवन में किसानों के परिवार में किसानों के भविश के लिए हम लोग क्या कर सकते हैं 75 साल बाद आज भी सरकारे आई और चली गई लेकिन इस देश में सबसे मैनती सबसे मांदार लेकिन दुर्भागी वर्ष सबसे वंचित कोई वर्ग है तो वो किसान वर्ग है इस देश में दो तीहाई जन्ता जमीन पर काम करती है धर्टी का छीना चीर का रनाज पैदा करती है 130 करोडों का पेट पालते है उस किसान को जो मान सम्मान साहिता सयोग मदद मिलनी चाहिए उसके बच्चों को जो भविश मिलना चाहिए वो मिल नहीं रहा और मैं सवाल पूसना चाहता हूँ उन लोगों से जो दिल्ली में 8-7 सरकार में बैठे है ये वो भाजबा के साथ ही है जो चुनाब पचार में बोलते थे कि हम किसान की आमनी दुगनी कर देंगे बोलो कहा की निकाब बीजेपी ने हमने तो नहीं कहा आपको वादा करने के लिए लेकिन बीजेपी के साथियों ने कहा आप वोट दो हम किसान की आमनी दुगनी कर देंगे कि सारी किसान बैठे हैं मैं आप से पूछना चाहता हूँ किसी की अम्नि दुगनी होई किसानों की अगर कुछ दुगनी चौकनी हो रही हैं तो खाड की किमत पेटरॉल की डीजल की vig की यूरिया की बिजली की ये सारी किमत आस्मान छू रही है कोई भला आदमी केन की सरकार का करें बोलने को तयार नहीं है कि महंगाई कम करने की कोशिश भी करेंगे आप उनसे पूछो गैस का सिलंडर 12 रुपे का क्यूं भिकरा है तो कहते हिंदुस्तान और पाकिस्तान आप पूछो किसान आज भुकमरी के कहार ब करती बोलते हैं हिंदुस्तान पाकिस्तान मुसल्मान हिंदू मंदिर मस्जिद इसी चर्चा में लोगों को समेटना चाहते हैं लेकिन मैं चाहता हम सब चाहते हैं किसान को एक ऐसी रूप रेका देनी जरूरी है किसान को मदद अगर आप नहीं कर सकते हो तो किसान पे जो प्रहारा आपने किया था, यह तीन जो काले कानून बनाए थे, अपनी जिद्व मनाए थे, और एक साल तक किसानों ने देश की राजधानी में धरने दिए, प्रजचन किया, चक्का जाम किया, तो एक साल के बाद जब चुनामाने वाले थे, तो हाथ जोड़के बोला, यह त तीनों कानून वापिस ले रहे हैं मैं इसे पूछना चाहता हूं कि किसके कहने पे तो अपने कानून बनाए थे और किसके कहने पे अपने वापिस ले लिए सेंखड़ों किसानों की जान चली गई कि इस देश में किसान को जो हक और अधिकार मिलना चाहिए किसान के नारे सब करते हैं किसान के नारे सब देते हैं लेकिन सही माइने में किसान उसके परिवार को भला और भविश अगर बैतर करना कोई चाहता है उन लोगों के पैचान आपको करनी पड़ेगी मैं किसान परिवार में पैदा हुआ और मैं से बोलता हूँ कि मेरा जर्म गाव में नहीं हुआ मेरे पता जी एर फोर्स में थे तो जहांचा एर फोर्स का सेशन था माहा हमारे पोस्टिंग होती थी लेकिन जो किसान के दर्द को नहीं समझ सकता जो किसान की मुश्कुल को नहीं समझ सकता वो सरफ भाशन दे सकता है और मैं यह बात बार बार बोलता हूँ जब तक किसानों के बच्चे गरीब के बच्चे उन कुर्शों पर नहीं बैठ जाएंगे जहां से इस देश की प्रद्श का करना नहीं हो सकता जिसको पता होगा कि मुझे बैंक से गर 50 रुपे का लोन लेना है उसके सान की चपल गिज़ जाती है जूती कि जाती है बैंक के चकर काटते काटते हैं दो बार क्लर्क मिलेगा बोलेगा टेस्ट करके लाओ नोटराइज करके लाओ ये प्रमा सेट मोटा सामी को उद्योग पती बैंक मेरेजर को फोन कर दे तो दस क्रोड का चेक उसे घर पहुंचाता है बैंक बैंक बेनेजर लिके तो इस प्लेटर में फिलाल इतना है सचिन पाइलेट इस समय असंभूदित कर रहे हैं बालिंदू जी राकेश मोरदिया जी मनीश य दोस्तों प्यारे बच्चों मैं सबसे पहले आप सभी लोगों का धन्यवाद करना चाहता हूं कि आपने आज हम सब के निमंदरन को सुविकार किया और इस किसांद समयलन में आप यहां समयलित हुए हैं पिसले दो-तिन दिनों से इसी प्रकार के किसांद समयलन हम लोगों ने पहले नागौर में किये और कल मैं हनवानगर जिले में था पीली बिंगा में बहां पर भी हमने किसानों को एकत्रित संगटित और आगे बढ़ने के रास्ति के तरफ उनको उनसे बातें की उनकी बात क जब मुझे आने का मौका मिला है आप सबने अपार्स नहीं और प्रेम दिया है मैं आप सबका कायल रहूंगा लेकिन आज जिस मुद्टे को लेकर हम पूरे परदेश में सभी किसानों को उनके जीवन में जो परिवर्त लाने की उम्मीद हम देखना चाहते हैं किसानों के जीवन में किसानों के परिवार में किसानों के भविश के लिए हम लोग क्या कर सकते हैं 75 साल बाद आज भी सरकारे आई और चली गई लेकिन इस देश में सबसे मेहनती, सबसे मांदार, लेकिन दुर्भागिवश सबसे वंचित कोई वर्ग है, तो वो किसान वर्ग है इस देश में दो तिहाई जन्ता जमीन पर काम करती है धर्टी का छीना चीर का रनाज पैदा करती है, 130 करों लोगों का पेट पालते है इसके बच्चों को जो भविश मिलना चाहिए, वो मिल नहीं रहा है, और मैं सवाल पूछना चाहता हूँ, उन लोगों से दिल्ली में 8 साल से सरकार में बैठे हैं, ये वो भाजबा के साथी हैं, जो चुनाब पचार में बोलते थे, कि हम किसान की आमनी दुग नहीं कर दे किसान बैठे हैं, मैं आपसे पूछना चाहता हूँ, किसी की अमनी दुगनी होई किसानों की, अगर कुछ दुगनी-जोगनी हो रही है, तो खाज की कीमत, पेट्रोल की, डीजल की, बीच की, यूरिया की, बिजली की, ये सारी कीमते आसमान चुँ रही है, कोई भला आदम केंद की सरकार का करें बोलने को तयार नहीं है कि महंगाई कम करने की कोशिश भी करेंगे आप उनसे पूछो गैस का सिलिंडर 12 रुपे का क्यों विक रहा है तो कहते हिंदुस्तान और पाकिस्तान आप पूछो किसान आज भुकमरी के कार बखड़ा है जो दो तीन भीगे में खिद़ी करते हैं उस पे क्या बसता होगा और पालता होगा यहाख बचाता होगा यह सवाल फूछो तो केंकी सरकार के लोग विजचेपे के साथी बोलते हैं हंदुस्तान, पाकिस्तान, मुसल्मान, हिंदू, मंदिर, मुस्जिदि इसी चर्चा में लोगों को समीचे चाहते हैं लेकिन मैं चाहता हूं हम सब चाहते हैं किसान को एक ऐसी रूप रेखा देनी जरूबी है किसान को मदद अगर आप नहीं कर सकते हो तो किसान पे जो प्रहारा आपने किया था ये तीन जो काले कानूर बनाये थे अपनी जिद्व मनाए थे और एक साल तक किसानों ने देश के राजधानी में धरने दिये पदर्शन किया चक्का जाम किया तो एक साल के बाद जब चुनाम आने वाले थे तो हाथ चोड़ के बोला ये तीनों कानून वापिस ले रहे हैं अब मैं इसे पूछना चाहता हूं कि किसके कहने पर तो अपने कानून बनाए थे और किसके कहने पर आपने वापिस ले लिए सेंखड़ों किसानों की जान चली गई कि इस देश में किसान को जो हक और अधिगार मिलना चाहिए किसान के नमब राजनी सब करते हैं किसान के नारे सब देते हैं लेकिन सही माहिने में किसान उसके परिवार को भला और भविश अगर बेदर करना कोई चाहता है उन लोगों की पैचान आपको करनी पड़ेगी मैं किसान परिवार में पैदा हुआ और मैं इसले बोलता हूँ कि मेरा जर्म गाओं में नहीं हुआ मेरे पता जी एर फोर्स में थे तो जहां जा एर फोर्स का सेशन था माहा हमारे पोस्टिंग होती थे लेकिन जो किसान के दर्द को नहीं समझ सकता जो किसान की भी को नहीं समझ सकता वो सुर्फ भाष्ञण दे सकता है और मैं यह बात बार-बार बोलता हूं जब तक किसानों के बच्चे, गरीब के बच्चे उन पुर्शें पर नहीं बैढ़ जाएंगे जहां से इस देश की पर्देश की निट्या लागो होती है तब तक डेश का कर्णान प्रदेश का कर्णान नहीं हो सकता जिसको पता होगा या oh he, जिसको पता होगा कि मुझे बेंक से घर पचाहा़ जा Cafler का लेना है उसके दलाल को दो पाँजार रुपे पकड़ाएगा तब जाके उसको मिले के पचाहईजार रुपे यह अखीकत मनिये देश की उस्था के अंदर और धन्ना सेट मोटा सामी को उद्योगपती बैंक मेनेजर को फोन कर दे तो दस क्रोड का चेक उसे घर पहुंचाता है बैंक से आये हैं मंचपर उपस्तित सभी नितागन और इसके सांद सम्मिलन में मौझूद मेरे किसान भाईयों माताओं भेनों बुजर्गों और जवान दोस्तों प्यारे बच्चों मैं सबसे पहले आप सभी लोगों का धन्यवाद करना चाहता हूं कि आपने आज हम सब के निम सम्मिलन हम लोगों ने पहले नागौर में किये और कल मैं हनवान गर जिले में था पीली बिंगा में बहां पर भी हमने किसानों को एकत्रित संगटित और आगे बढ़ने के रास्ति के तरफ उनको उनसे बातें की उनकी बात को सुना अपनी बात को रखा शेकावटी की इस मैं आप सबका कायल रहूंगा लेकिन आज इस मुद्ध को लेकर हम पूरे परदेश में सभी किसानों को उनके जीवन में जो परिवर्त लाने की उम्मीद हम देखना चाहते हैं किसानों के जीवन में किसानों के परिवार में किसानों के भविश के लिए हम लोग क्या कर सकते हैं 75 साल बाद आज भी सरकारे आई और चली गई लेकिन इस देश में सबसे मेहनती सबसे मांदार लेकिन दुर्भागिवस्थ सबसे वंचित कोई वर्ग है तो वो किसान वर्ग है इस देश में दो तिहाई जन्ता जमीन पर उसके बच्चों को जो भविश मिलना चाहिए वो मिल नहीं रहा और मैं सवाल पूशना चाहता हूं उन लोगों से दिल्ली में आठ साल से सरकार में बैठे हैं यह वो भाजबा के साथ ही हैं जो चुनाब पचार में बोलते थे कि हम किसान की आमदनी दूग नहीं कर देंगे कि बोलो कहा की ना बीजेपी ने हूं ने तो नहीं को आपको वादा करने के लिए लेकिन बीजेपी के साथियों ने कहा हाँ आप वोट दो हम किसान की आमदनी दूग निंगए उन्हीं कर देंगे पेट्रोल की डीजल की बीज की यूरिया की बिजली की ये सारी किमते आस्वान छू रही हैं कोई भला आदमी केंड की सरकार काकर ये बोलने को तयार नहीं है कि ये महंगाई कम करने की कोशिश भी करेंगे आप उनसे पूछो गैस का सिलिंडर 12 रुपे का क्यूं भिक रहा है हैं तो कहते हैं हिंदोस्तान और पाकिस्तान आप पूछाँ आज भुकमरी के का आरब खारा है जो दोतीन विगे में ख्यादी करते ये पे किया बसता होगा क्या पालता होगा क्या बचाता होगा ये सवाल नो किलिकर के स्वाटार के लोग बीजेपे के साथ ही बोलते हैं हिंदुस्तान Państwo किस्तान मॊसलमान हिंदू मंदिर वजित इसी चर्चा में लोगों को समयचना चाहते ई convictions मैं चाहता हूं हम सब चाहते हैं किसान को एक ऐसी रूप रेखा देनी जरूरी है किसान को मदद अगर आप नहीं कर सकते हो तो किसान पर जो प्रहारा आपने किया था ये तीन जो काले कानू बनाए थे अपनी जिद्व मनाए थे और एक साल तक किसानों ने देश के राजदानी में धरनें दिये पदसन किया चक्काजाम किया एक साल के वाम चुनावाने वाले थे तो हाथ जोड़ के बोलाמ है ये तीनों कानून भापिस ले रहे हैंंने से बूस्थना चाहता हूं कि किस के कहने पे तर अपने कानून बनाए थे और किस के कहने पे आपने वापस ले लिए कि सेकड़ों किसानों की जान चली गई इस देश में किसान को जो हक और अधिकार मिलना चाहिए किसान के नब्राजिए सब करते किसान के नारे लेकिन सही माइने में किसान उसके परिवार को भला और भशश अगर बेटर करना को चाहता है उन लोगों के पैसान आपको करनी पड़ेगे मैं किसान परिवार में पैदा हुआ और मैंसे बोलता हूं कि मेरा जर्म गाव में नहीं हुआ मेरे पता जी एरफोर्स में थे तो जहां जा एरफोर्स का स्टेशन था माहा हमारे पोस्टिंग होती थी लेकिन जो किसान के दर्द को नहीं समझ सकता जो किसान की मुश्कुल को नहीं समझ सकता वो सरफ भाशन दे सकता है और मैं यह बात बार बार बोलता हूं जब तक किसानों के बच्चे गरीब के बच्चे उन कुर्शें पर नहीं बैठ जाएंगे जहां से देश की परदेश की नीतिया लाग होती है तब तक देश का कल्दान प्रदिश का कल्दान नहीं हो सकता है जिसको पता होगा कि मुझे बैंक से घर 50,000 रुपे का लोन लेना है उस किसान की चपल गिस जाती है जूती घिस जाती है बैंक के चकर काटते काटते हैं दो बार क्लर्क मिलेगा बोलेगा टेस्ट करके लाओ नोटराइज करके लाओ ये प्रमान पत्र दो क्या गिर्वी रखोगे दस चकर काटेगा फिर किसी दलाल को दो पांच जार रुपे पकड़ागा तब जाके उसको मिलेंके पचाईजार रुपे यह अखीकत मनिये देश के अस्था के अंदर और और धन् हिंदू जी राकेश मोर्दिया जी मनीश यादव साहब सुभाश मील जो खंडेला से आए हैं मंच पर उपस्थित सभी नितागन और इसके सांद सम्मिलन में मौजूद मेरे किसान भाईयों माताओं भेनों बुजुर्गों नौजवान दोस्तों प्यारे बच्चों मैं को भी लोगों का धन्यवाद करना चाहता हूं कि आपने आज हम सब के निमंदरन को सुविकार किया और इसके सांद सम्मिलन में आप यहां सम्मिलित हुए हैं पिछले दो-तिन दिनों से इसी प्रकार के किसान सम्मेलन हम लोगों ने पहले नागौर में किये और कल मैं हनवानगर जिले में था पीली बिंगा में बहाँ पर भी हमने किसानों को एकत्रित संगटित और आगे बढ़ने के रास्ति के तरफ उनको उनसे बातें की उनकी बात को सुना अपनी बात को रखा शेखावटी की इस दर्ती पर बीरों की जमीन है एतिहासी की मिट्टी है और यहाँ पर जब जब मुझे आने का मौका मिला है आप सब ने अपार्स ने और प्रेम दिया है मैं आप सब का कायल रहूंगा लेकिन आज इस बुद्टे को लेकर हम पूरे परदेश में सभी किसानों को उनके जीवन में जो परिवर्त लाने की उम्मीद हम देखना चाहते हैं किसानों के जीवन में किसानों के परिवार में किसानों के भविश के लिए हम लोग क्या कर सकते हैं 75 साल बाद आज भी सरकारे आई और चली गई लेकिन इस देश में सबसे मेहनती, सबसे मांदार, लेकिन दुर्भा के वर्ष सबसे वंचित कोई वर्ग है, तो वो किसान वर्ग है इस देश में दो तिहाई जन्ता जमीन पर काम करती है धर्पी का चीना चीर का रानाज पैदा करती है 130 करोडों का पेट पालते हैं उस खिसान को जो मान सम्मान साहता सयोग मदद मिलनी चाहिए उसके बच्चों को जो भविश मिलना चाहिए वो मिल नहीं रहा और मैं सवाल पूछना चाहता हूँ उन लोगों से जो दिल्ली में आठ साल से सरकार में बैठे हैं ये वो भाजबा के साथी हैं जो चुनाब पचार में बोलते थे कि हम किसान की आमनी दुगनी कर देंगे बोलो कहा की निका बीजेपी ने हमने तो नहीं का आपको वादा करने के लिए लेकिन बीजेपी के साथियों ने कहा आप वोट दो हम किसान की आमनी दुगनी कर देंगे सारी किसान बैठे हैं मैं आप से पूछना चाहता हूँ किसी की आमनी दुगनी होई किसानों की अगर कुछ दुगनी चौगनी हो रही है तो खाद की कीमत पेट्रोल की डीजल की बीच की यूरिया की बिजली की ये सारी कीमते आस्मान चू रही है कोई भला आदमी केंद की सरकार काकर ये बोलने को तैयार नहीं है कि ये महंगाई कम करने की कोशिश भी करेंगे आप उनसे पूछो गैस का सिलिंडर 12 रुपे का क्यूं बिक रहा है तो कहते हिंदुस्तान और पाकिस्तान आप पूछो किसान आज भुकमरी के कार बखड़ा है जो दो तीन बीगे में खेदी करते हैं उसमें क्या बचता होगा क्या बचाता होगा ये सवाल पूछो तो केन की सरकार के लोग बीज़ेपे के साथ ही बोलते हैं हिंदुस्तान पाकिस्तान मुसल्मान हिंदू मंदिर मस्जिद इसी चर्चा में लोगों को समेटना चाहते हैं लेकिन मैं चाहता हूँ हम सब चाहते हैं किसान को एक ऐसी रूप रेखा देनी जरूरी है किसान को मदद अगर आप नहीं कर सकते हो तो किसान पर जो प्रहारा आपने किया था ये तीन जो काले कानून बनाए थे अपनी जिद्व मनाए थे और एक साल तक किसानों ने देश की राजधानी में धरने दिये पदर्शन किया चक्का जाम किया तो एक साल के बाद जब चुनाम आने वाले थे तो हाथ चोड़के बोला हम ये तीनों कानून वापिस ले रहे हैं पूसना चाहता हूँ कि किसके कहने पे तो आपने कानून बनाए थे और किसके कहने पे आपने वापिस ले लिए सेंकड़ों किसानों की जान चली गई इस देश में किसान को जो हक और अधिकार मिलना चाहिए किसान के नमबर राजनी सब करते हैं किसान के नारे सब देते हैं लेकिन सही माइने में किसान उसके परिवार को भला और भविश अगर बैदर करना कोई चाहता है उन लोगों के पैचान आपको करनी पड़ेगी मैं किसान परिवार में पैदा हुआ और मैं से बोलता हूँ कि मेरा जर्म गाव में नहीं हुआ मेरे पता जी एर फोर्स में थे तो जहांचा एर फोर्स का स्टेशन था माहा हमारे पोस्टिंग होती थी लेकिन जो किसान के दर्द को नहीं समझ सकता जो किसान के मुश्कुल को नहीं समझ सकता वो सरफ भाशन दे सकता है और मैं यह बात बार बार बोलता हूँ जब तक किसानों के बच्चे गरीब के बच्चे उन कुर्शों पर नहीं बैठ जाएंगे जहां से देश की करना नहीं हो सकता जिसको पता होगा कि मुझे बैंक से गर 50,000 रुपे का लोन लेना है उसके सान की चप्पल घिज जाती है जूती घिज जाती है बैंक के चकर काटते काटते हैं दो बार क्लर्क मिलेगा बोलेगा टेस्ट करके लाओ नोटराइस करके लाओ ये प्रमान पत्र दो क्या गिर्वी रखोगे दस चकर काटेगा फिर किसी दलाल को दो पांच जार रुपे पकड़ागा तब जाके उसको मिलेगा पचाहईजार रुपे ये अखीकत मनिये देश की वहस्ता के अंदर और धन्ना सेट मोटा सामी को उद्योग पती बैंक मेनेजर को फोन कर दे तो दस क्रोड का चेक उसी घर पहुंचाता है बैंक मेनेजर लिखे लिए तो इस बलेडर में फिलाल इतना ही है सचिन पाइलेट इस समय असंबूदित कर रहा है बालिंदू जी राकेश मोरदिया जी मनीश यादव साहब सुभाष मील जो खंडेला से आए हैं मंच पर उपस्थित सभी नितागन और इस किसान सम्मिलन में मौजूद मेरे किसान भाईयों माताओं भेनों बुजुर्गों नौजवान दोस्तों प्यारे बच्चों मैं भी लोगों का धन्यवाद करना चाहता हूँ कि आपने आज हम सब के निमंदरन को सुभीकार किया और इस किसान सम्मिलन में आप यहां सम्मिल्ट हुए हैं पिशले दो-तिन दिनों से इसी प्रकार के किसान सम्मेलन हम लोगों ने पहले नागौर में किये और कल मैं हनवानगर जिले में था पीली बिंगा में बहाँ पर भी हमने किसानों को एकत्रित संगटित और आगे बढ़ने के रास्ती के तरफ उनको उनसे बातें की उनकी बात को सुना अपनी बात को रखा शेखावटी की इस दर्ती पर बीरों की जमीन है एतिहासी की मिट्टी है और यहाँ पर जब जब मुझे आने का मौका मिला है आप सबने अपार्स नहीं और प्रेम दिया है मैं आप सबका कायल रहूंगा लेकिन आज इस मुझे को लेकर हम पूरे परदेश में सभी किसानों को उनके जीवन में जो परिवर्ट लाने की उम्मी पिचेतर साल बाद आज भी सरकारे आई और चली गई लेकिन इस देश में सबसे मेहनती सबसे मांदार तो भागिवर्ष सबसे वंचित कोई वर्ग है तो वो किसान वर्ग है इस देश में दो तीहाई जन्ता जमीन पर काम करती है धर्ती का सीना चीर का रनाज पैदा करती है 130 करों लोगों का पेट पालते है उस किसान को जो मान समान साहता सयोग मदद मिलनी चाहिए उसके बच्चों को जो भविश मिलना चाहिए वो मिल नहीं रहा और मैं सवाल पूछना चाहता हूँ उन लोगों से जो दिल्ली में आठ साल से सरकार में बैठे है ये वो भाजबा के साथी हैं जो चुनाब पचार में बोलते थे कि हम किसान की आमनी दुगनी कर देंगे बोलो कहा कि नहीं आप बीजेपी ने हमने तो नहीं का आपको वादा करने के लिए लेकिन बीजेपी के साथियों ने कहा आप वोट दो हम किसान की आमनी दुगनी कर देंगे सारे किसान बैठे हैं मैं आप से पूछना चाहता हूँ किसी की आमनी दुगनी होई किसानों की अगर कुछ दुगनी चौगनी हो रही है तो खाज की कीमत पेट्रोल की डीजल की बीच की यूरिया की बिजली की ये सारी कीमते आस्मान चूर रही है कोई भला आदमी केंद की सरकार काकर ये बोलने को तयार नहीं है कि ये महंगाई कम करने की कोशिश भी करेंगे आप उनसे पूछो गैस का सिलिंडर 12 रुपे का क्यूं बिकरा है तो कहते हिंदुस्तान और पाकिस्तान आप पूछो किसान आज भुकमनी के एक आर बखड़ा है जो दो तीन भीगे में खेदी करते हैं उसमें क्या बचता होगा क्या पालता होगा ये सवाल पूछो तो केन क सरकार के लोग बीजेपे के साथी बोलते हैं हिंदुस्तान पाकिस्तान मुसल्मान हिंदू मंदिर मस्जिद इसी चर्चा में लोगों को समेठना चाहते हैं लेकिन मैं चाहता हूं हम सब चाहते हैं किसान को एक ऐसी रूप रेखा देनी जरूरी है किसान को मदद अगर आपने किया था ये तीन जो काले कानूनाय थे अपनी जिद्व में मनाय थे और एक साल किसानों ने डेश की राजधानी में धरनें दिए पदर्शन किया चक्का liters किया तो एक साल के बाद जब जुनाम आने वाले थे तो हाथ जोड़के बोला मो ये तीनों कानून वापिस किसानों की जान चली गई इस देश में किसान को जो हक और दिकार मिलना चाहिए किसान के नमर राजनी सब करते हैं किसान के नारे सब देते हैं लेकिन सही माइने में किसान उसके परिवार को भला और भविश अगर बैदर करना कोई चाहता है उन लोगों के पैचान आपको करन में नहीं हुँआ Про मेरे पता येर फोर्स में थे तो जहांच यह एरफोस का सेशन ता मेहा हमारे पोस्टिंग होती थे लेकिन जो किसान के दर्द को नहीं समझ सकता जो किसान के मुश्कुल को नहीं समझ सकता वो सरफ भाशन दे सकता है और मैं यह बार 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 बोलता हूं जब तक किसानों के बच्चे गरीब के बच्चे उन कुड़्शे उपर नहीं बैठ जाएंगे जहां से इस देश की पर तो दो बार क्लर्क मिलेगा बोलेगा टेस्ट करके लाओ नोटराइज करके लाओ ये प्रमान पत्र दो क्या गिर्वी रखोगे 10 चक्र काटेगा फिर किसी दलाल को दो पांच जार रुपे पकड़ाएगा तब जाके उसको मिलें के पचाहई जार रुपे यह अखिकत मनिये देश की वज़स्था के अंदर और और धन्ना सेट मोटा सामी को उद्योग पती बैंक मेनेजर को फोन कर दे तो दस क्रोड का चेक उसी घर पहुंच जाता है बैंक पर उपस्तित सभी नितागन और इस किसान सम्मिलन में मौजूद मेरे किसान भाईयों माताओं भेनों बुज़ुर्गों नौजवान दोस्तों प्यारे बच्चों मैं सबसे पहले आप सभी लोगों का धन्यवाद करना चाहता हूं कि आपने आज हम सब के निमंदरन को का मिलित हुए हैं पिछले दो तिन दिनों से इसी प्रकार के किसान सम्मेलन हम लोगों ने पहले नागौर में किये और कल में हनवानगर जिले में था पीली बिन्ना में बहाँ पर भी हमने किसानों को एकत्रित संगटित और आगे बढ़ने के रास्ति के तरफ उनको उनसे बातें की उनकी बात को सुना अपनी बात को रखा शेकावड़ी की इस दर्ती पर बीलों की जमीन है एतिहासी की मिट्टी है और यहां पर जब जब मुझे आने का मौका मिला है आप सबने अपार्स ने और प्रेम दिया है मैं आप सब का कायल रहूंगा लेकिन आज इस मु पर देश में सबी किसानों को उनके जीवन में जो परिवर्त लाने की उम्मीद हम देखना चाहते हैं किसानों के जीवन में किसानों के परिवार में किसानों के भविश्य के लिए हम लोग क्या कर सकते हैं 75 साल बाद आज भी सरकार हैं और चली गई लेकिन इस देश में सबसे मेहनती, सबसे मांदार, लेकिन दुर्भाग वर्ष सबसे वन्चित कोई वर्ग है तो वो किसान वर्ग है इस देश में दो तिहाई जन्ता जमीन पर काम करती है धर्पी का चीना चीर का रानाज पैदा करती है 130 करों लोगों का पेट पालते हैं उस किसान को जो मान सम्मान साहिता सयोग मदद मिलनी चाहिए उसके बच्चों को जो भविश मिलना चाहिए वो मिल नहीं रहा और मैं सवाल पूशना चाहता हूँ उन लोगों से जो दिल्ली में 8 साल से सरकार में बैठे हैं ये वो भाजबा के साथी हैं जो चुनाप पचार में बोलते थे कि हम किसान के आमदनीं दूग नी कर देंगे में आ से पूछना चाहता हूं किसी की आमदनीं हुई किसानों की अगर कुछ दुगनी चौगनी हो रही है तो खाज की कीमत पेट्रोल की डीजल की बीज की यूरिया की बिजली की ये सारी कीमते आस्मान छू रही हैं कोई भला आदमी केंद की सरकार काकर ये बुलने को तयार नहीं है कि ये महंगाई कम करने की कोशिश भी करेंगे आप उनसे पूछो गैस का सिलिंडर 12 रुपे का क्यों बिक रहा है तो कहते हिंदुस्तान और पाकिस्तान आप पूछो किसान आज भुकमरी के कार बखड़ा है जो दो तीन बीगे में खेदी करते हैं उसमें क्या बसता होगा क्या पालता होगा क्या बचाता होगा ये सवाल तो केन की सरकार के लोग बीजेपे के साथी बोलते हैं हिंदुस्तान पाकिस्तान मुसल्मान हिंदू मंदिर मस्जिद इसी चर्चा में लोगों को समेटना चाहते हैं लेकिन मैं चाहता हूँ हम सब चाहते हैं किसान को एक ऐसी रूप रेका देनी जरूरी है किसान को मदद अगर आप नहीं कर सकते हो तो किसान पे जो प्रहारा आपने किया था ये तीन जो काले कानून बनाए थे अपनी जिद्व मनाए थे और एक साल तक किसानों ने देश की राजधानी में धरने दिये प्रद्रशन किया चक्का जाम किया तो एक साल के बाद जब चुनावाने वाले थे तो हाथ जोड़के बोला ये तीनों कानून वापिस ले रहे हैं अब मैं इसे पूछना चाहता हूं कि किसके कहने पर आपने कानून बनाए थे और किसके कहने पर आपने वापिस ले लिए कि सेंकड़ों किसानों की जान चली गई इस देश में किसान को जो हक और अधिकार मिलना चाहिए किसान के नमबर राजनी सब करते हैं किसान के नारे सब देते हैं लेकिन सही माइने में किसान उसके परिवार को भदा और भविश अगर बेदर करना कोई चाहता है उन लोगों की पैसान आपको करनी पड़ेगी मैं एक किसान परिवार में पैदा हुआ और मैसले बोलता हूं कि मेरा जनम गाव में नहीं हुआ मेरे पता जी एर फोर्स में थे तो जहाँ जहाँ एर फोर्स का छेशन 운ाव दा मा हमारे पोस्टिंग होती थे लेकिन जो किसान के दर्द को नहीं समझ सकता जो किसान की मुश्कुल नहीं समझ सकता वो सरफ भाशन दे सकता है और मैं ये बार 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 बोलता हूँ जब तक किसानों के बच्चे गरीब के बच्चे उन कुर्शे उपर नहीं बैठ जाएंगे जाहां से इस देश की परदेश की नितिया लग होती है जिसको पता होगा कि मुझे बैंक से गर 50,000 रुपे का लोन लेना है उस किसान की चपल घिज जाती है जूती घिज जाती है बैंक के चकर काटते काटते का दो बार क्लरक मिलेगा बोलेगा टेस करके लाओ नोटराइस करके लाओ ये प्रमान पत्र दो क्या गिर्वी रखोगे दस चक्र काटेगा फिर किसी दालाल को 25,000 रुपे पकड़ाएगा तब जाके उसको मिलेंके 5000 रुपे ये अखिकत मनिये देश की वह स्था के अंदर और को धन्ना सेट मोटा सामी को उद्योग पती बैंक मेनेजर को फोन कर दे तो 10 क्रोड का चेक उसी घर पहुंचाता है बैंक मेनेजर लिखे जाए तो इस बलेटर में फिलाल इतना ही है सचीन पाइलेट इस समय असंबोधित कर रहे हैं वालिंदू जी राकेश मोडिया जी मनीश यादव साहब सुभार शमील जो खंडेला से आए हैं मंच पर उपस्तित सभी नितागन और इस किसान सम्मिलन मे मौजूद मेरे किसान भाईयों माताओं भेनों बुजर्गों नौजवान दोस्तों प्यारे बच्चों मैं सबसे पहले आप सभी लोगों का धन्यवाद करना चाहता हूं कि आपने आज हम सब के निमंदरन को सुविकार किया और इस किसान सम्मिलन में आप यहां सम्मिलित ह हुए हैं पिछले दो-तिन दिनों से इसी प्रकार के किसान सम्मिलन हम लोगों ने पहले नागौर में किये और कल में हनवानगर जिले में था पीली बिंगा में बहां पर भी हमने किसानों को एकत्रित संगटित और आगे बढ़ने के रास्ति के तरफ उनको उनसे बातें की उनकी बात को सुना अपनी बात को रखा शेखावटी की इस दर्ती पर बीरों की जमीन है एतिहासी की मिट्टी है और यहां पर जब-जब मुझे आने का मौका मिला है आप सबने अपार्स ने और प्रेम दिया है मैं आप सब का कायल रहूंगा लेकिन आज इस मुद्टे को लेकर हम पूरे परदेश में सभी किसानों को उनके जीवन में जो परिवर्टलाने की उम्मीद हम देखना चाहते हैं किसानों के जीवन में किसानों के परिवार में किसानों के भविश के लिए हम लोग क्या कर सकते हैं 75 सार बाद आज भी सरकारे आई और चली गई लेकिन इस देश में सबसे मेहनती सबसे मांदार लेकिन दुर्भा के पर सबसे वंचित कोई वर्ग है तो वो किसान वर्ग है इस देश में दो तिहाई जन्ता जमीन पर काम करती है धर्टी का सीना चीर का रहनाच पैदा करती है 130 करोडों का पेट पालते हैं उस किसान को जो मान समान साहिता सयोग मदद मिलनी चाहिए उसके बच्चों को जो भविश मिलना चाहिए वो मिल नहीं रहा और मैं सवाल पूछना चाहता हूँ उस लोगों से दिल्ली में आठ साल से सरकार में बैठे हैं ये वो भाजबा के साथी हैं जो चुनाब पचार में बोलते थे कि हम किसान की आमनी दुगनी कर देंगे बोलो कहा की निगाब बीजेपी ने हमने तो नहीं का आपको वादा करने के लिए लेकिन बीजेपी के साथियों ने कहा आप वोट दो हम किसान की आमनी दुगनी कर देंगे सारी किसान बैठे हैं मैं आपसे पूछना चाहता हूँ किसी की अंधनी दुगनी होई किसानों की अगर कुछ दुगनी जोगनी हो रही है तो खाद की कीमत पेटरोल की डीजल की बीज की यूरिया की बिजली की ये सारी कीमते आस्मान चूर रही है कोई भला आदमी केन की सरकार का आकर ये बोलने को तयार नहीं है कि ये महंगाई कम करने की कोशिश भी करेंगे आप उनसे पूछो गैस का सिलिंडर 12 रुपे का क्यूं बिकरा है तो कहते हिंदुस्तान और पाकिस्तान आप पूछो किसान आज भुकमरी के कार बखड़ा है जो दो तीन बीगे में खेदी करते हैं उस पे क्या बसता होगा क्या पालता होगा क्या बचाता होगा ये सवाल पूछो तो केन की सरकार के लोग बीजेपे के साथी बोलते हैं हिंदुस्तान पाकिस्तान मुसल्मान हिंदू मंदिर मस्जिद इसी चर्चा में लोगों को समेटना चाहते हैं लेकिन मैं चाहता हूं हम सब चाहते हैं किसान को एक ऐसी रूप रेखा देनी जरूरी है किसान को मदद अगर आप नहीं कर सकते हो तो किसान पे जो प्रहारा आपने किया था ये तीन जो काले कानून बनाए थे अपनी जिद्वें मनाए थे और एक साल तक किसानों ने देश के राजधानी में धर्ने दिये पदर्शन किया, चक्का जाम किया तो एक साल के बाद जब चुनाम आने वाले थे तो हाथ जोड़के बोला, ये तीनों कानून वापिस ले रहे हैं अब मैं इसे पूछना चाहता हूँ कि किसके कहने पे तो अपने कानून बनाए थे और किसके कहने पे अपने वापिस ले लिए सेंकडों किसानों की जान चली गई इस देश में किसान को जो हक और अधिकार मिलना चाहिए किसान के नमबर राजनी सब करते हैं किसान के नारे सब देते हैं लेकिन सही माइने में किसान उसके परिवार को भला और भविश अगर बेदर करना कोई चाहता है उन लोगों के प्रचान आपको करनी पड़ेगी मैं किसान परिवार में पैदा हुआ और मैं इसलिए बोलता हूँ कि मेरा जर्म गाउ में नहीं हुआ मेरे पता जी एर फोर्स में थे तो जहां जा एर फोर्स का स्टेशन था माहा हमारे पोस्टिंग होती थी लेकिन जो किसान के दर्द को नहीं समझ सकता जो किसान के मुश्कुल को नहीं समझ सकता वो सरफ भाशन दे सकता है और मैं ये बात बार बार बोलता हूँ जब तक किसानों के बच्चे गरीब के बच्चे उन कुर्शे उपर नहीं बैठ जाएंगे चांसे इस देश की पर्देश की निके अलाग होती है तब तक बेश का कलान परदेश का कलान नहीं हो सकता, जिसको पता होगा, कि मुझे बैंक से घर 50,000 रुपे का लोण लेना है, उस किसान की चपल गिज जाती है, जूती घिस जाती है, बैंक के चक्र काटते काटते है, दो तो बार क्लर्क मिलेगा बोलेगा टेस्ट करके लाओ नोटराइज करके लाओ ये प्रमान पत्र दो क्या गिर्वी रखोगे दस चक्र काटेगा फिर किसी दलाल को दो पांच जार रुपे पकड़ाएगा तब जाके उसको मिलें के पचाई जारुपे यह अखीकत बनी है मिलेंदू जी राकेश मोरदिया जी मनीश यादव साहब सुभाश मील जो खंडेला से आए हैं मंच पर उपस्तित सभी नितागन और इस किसान सम्मिलन में मौजूद मेरे किसान भाईयों माताओं भेनों बुज़ुर्गों नौजवान दोस्तों प्यारे बच्चों मैं सुभी लोगों का धन्यवाद करना चाहता हूँ कि आपने आज हम सब के निमंद्रन को सुभिकार किया और इस किसान समयलन में आप यहां समलित हुए हैं पिछले दो-तिन दिनों से इसी प्रकार के किसान समेलन हम लोगों ने पहले नागौर में किये और कल में हन्वानगर जिले में था पीली बिन्गा में बहाँ पर भी हमने किसानों को एकत्रित संगटित और आगे बढ़ने के रास्ति के तरफ उनको उनसे बातें की उनकी बात को सुना अपनी बात को रखा शेखावटी की इस दर्ती पर बीरों की जमीन है एतिहासी की मिट्टी है और यहाँ पर जब जब मुझे आने का मौका मिला है आप समने अपार्स नहीं और प्रेम दिया है मैं आप सबका कायल रहूंगा लेकिन आज इस मुझे को लेकर हम पूरे परदेश में सबी किसानों को उनके जीवन में जो परिवर्त लाने की उम्मीद हम देखना चाहते हैं किसानों के जीवन में किसानों के परिवार में किसानों के भविश के लिए हम लोग क्या कर सकते हैं 75 साल बाद आज भी सरकारे आई और चली गई लेकिन इस देश में सबसे मेहनती, सबसे मांदार, लेकिन दुर्भा के वर्ष सबसे वंचित कोई वर्ग है तो वो किसान वर्ग है इस देश में दो तिहाई जनता जमीन पर काम करती है धर्टी का सीना चीर का रहनाच पैदा करती है 130 करोडों का पेट पालते है उस किसान को जो मान समान साहिता सयोग मदद मिलनी चाहिए उसके बच्चों को जो भविश मिलना चाहिए वो मिल नहीं रहा और मैं सवाल पूछना चाहता हूँ उन लोगों से जो दिल्ली में आठ साल से सरकार में बैठे है ये वो भाजबा के साथी हैं जो चुनाब पचार में बोलते थे कि हम किसान की आमनी दुग नि कर देंगे बोलो कहा कि निका बीजेपी ने हमने तो नहीं का आपको वादा करने के लिए लेकिन बीजेपी के साथियों ने कहा आप वोट दो हम किसान की आमनी दुग नि कर देंगे इस सारी किसान बैठे हैं मैं आप से पूछना चाहता हूँ किसी की आमनी दुग नि होई किसानों की अगर कुछ दुग नि चौग नि हो रही है तो खाज की कीमत पेटरोल की, डीजल की, बीज की, यूरिया की, बिजली की ये सारी किमते आस्मान चू रही है कोई भला आदमी केंद की सरकार काकर ये बोलने को तयार नहीं है कि ये महंगाई कम करने की कोशिश भी करेंगे आप उनसे पूछो गैस का सिलिंडर 12 रुपे का क्यूं बिक रहा है तो कहते हिंदुस्तान और पाकिस्तान आप पूछो किसान आज भुकमरी के एक आर बख़डा है जो दो-तीन बीगे में खेदी करते हैं उस पे क्या बसता होगा, क्या पालता होगा, क्या बचाता होगा यह सवाल पूछो तो केन की सरकार के लोग बीज़ेपे के साथ ही बोलते हैं हिंदुस्तान, पाकिस्तान, मुसल्मान, हिंदू, मंदिर, मस्जिद इसी चर्चा में लोगों को समेटना चाहते है लेकिन मैं चाहता हूँ, हम सब चाहते है किसान को एक ऐसी रूप रेका देनी जरूरी है किसान को मदद अगर आप नहीं कर सकते हो तो किसान पर जो प्रहारा आपने किया था ये तीन जो काले कानून बनाए थे अपनी जिद्व मनाए थे और एक साल तक किसानों ने देश की राजधानी में धरने दिये प्रदेशन किया चक्का जाम किया तो एक साल के बाद जब चुनाम आने वाले थे तो हाथ जोड़के बोला ये तीनों कानून वापिस ले रहे हैं अब मैं इसे पूछना चाहता हूँ कि किसके कहने पे तो आपने कानून बनाए थे और किसके कहने वे आपने वापिस ले लिए सेंकड़ों किसानों की जान चली गई इस देश में किसान को जो हक और अधिकार मिलना चाहिए किसान के नम बराजनी सब करते हैं किसान के नारे सब देते हैं कि लेकिन सही माइने में किसान उसके परिवार को भला और भविश्य अगर बेदर करना कोई चाहता है उन लोगों के पैचान आपको करनी पड़ेगी कि मैं किसान परिवार में पैदा हुआ और मैं से बोलता हूं कि मेरा जनम गाओं में नहीं हुआ मेरे पता ये एरफोर्स में थे तो जहां जाए एरफोर्स का स्टेशन था माहा हमारे पोस्टिंग होती थी लेकिन जो खिसान के दर्ठो ने समझ सकता जो किसान के मुश्कुल नहीं समझ सकता भो सरफ बाज़न दे सकता है और मैं ये बात बार बार बोलता हूं जब तक किसान हो गरीब के बच्चे उन कुछषी ओपर नहीं बैठ जाएंगे जांस तेजिक पूरदिश की लोन लेना है उसके सांगी चपल कि जाती है जूती कि जाती है बेंक चक्र काटते का तो बार मिलेगा बोले का टेस्ट करके लाओ नोटराइज करके लाओ ये प्रमान पत्र दो क्या गिरिभी रखो गे दश कर काटेगा पिर किसी दलाल को दो पांजार रुपए पकड़ागा तब जाके उसको मिलें के पचाहईजा रूप है यह अखीकत मनिये देश की उस्था के अंदर और को धन्ना सेट मोटा सामी को उद्योगपती बैंक मेनेजर को फोन कर दे तो दस क्रोड का चेक उसी घर पहुंचाता है बैंक मेनेजर लिके जाए तो इस बलेटर में फिलाल इ में मौजूद मेरे किसान भाईयों माताओं भेनों बुजर्गों नौजवान दोस्तों प्यारे बच्चों मैं सबसे पहले आप सबी लोगों का धन्यवाद करना चाहता हूं कि आपने आज हम सब के निमंदरन को सुविकार किया और इस किसान सम्मिलन में आप यहां सम्मिल में वहां पर भी हमने किसानों को एकत्रित संगटित और आगे बढ़ने के रास्ति के तरफ उनको उनसे बातें की उनकी बात को सुना अपनी बात को रखा शेखावटी की इस दर्ती पर बीरों की जमीन है एक यहां सी की मिटी है और यहां पर जब जब मुझे आने का मौका मिला है आप सबने अपार्स नहीं और प्रेम दिया है मैं आप सबका कायल रहूंगा लेकिन आज जिस बुद्धे को लेकर हम पूरे परदेश में सबी किसानों को उनके जीवन में जो परिवर्त लाने की उम्मीद हम देखना चाहते हैं किसानों के जीवन में किसानों के परिवार में किसानों के भविश्च के लिए हम लोग क्या कर सकते हैं 75 सार बाद आज भी सरकारे आएं और चली गई लेकिन इस देश में सबसे मेहनती, सबसे मांदार, लेकिन दुर्भा के पर सबसे वंचित कोई वर्ग है, तो वो किसान वर्ग है इस देश में दो तिहाई जन्ता जमीन पर काम करती है धर्टी का सीना चीर का रनाज पैदा करती है 130 करों लोगों का पेट पालते है उस किसान को जो मान सम्मान साहिता सयोग मदद मिलनी चाहिए उसके बच्चों को जो भविश मिलना चाहिए वो मिल नहीं रहा और मैं सवाल पूछना चाहता हूँ उन लोगों से जो दिल्ली में आठ साल से सरकार में बैठे है ये वो भाजबा के साथ ही है जो चुनाब पचार में बोलते थे कि हम किसान की आमनी दुगनी कर देंगे बोलो कहा की निगा बीजेपी ने हमने तो नहीं का आपको वादा करने के लिए लेकिन बीजेपी के साथियों ने कहा आप वोट दो हम किसान की आमनी दुगनी कर देंगे सारी किसान बैठे है मैं आपसे पूछना चाहता हूँ किसी की आमनी दुगनी होई किसानों की अगर कुछ दुगनी चौगनी हो रही है तो खाद की कीमत पेटरोल की डीजल की बीज की यूरिया की बिजली की ये सारी कीमतें आस्मान छू रही है कोई भला आदमी केन की सरकार का कर ये बोलने को तयार नहीं है केम महंगाई कम करने की कोशिश भी करेंगे आप उनसे पूछो गैस का सिलंडर 12 रुपे का क्यूं पिक रहा है तो कहते हिंदुस्तान और पाकिस्तान आप पूछो किसान आज भुकमरी के गार बखड़ा है जो दो तीन बीगे में खेदी करते हैं क्या बसता होगा क्या पालता होगा क्या बचाता होगा यह सवाब पूछो तो केन की सरकार के लोग बीज़ेपे के साथी बोलते हैं हिंदुस्तान पाकिस्तान मुसल्मान हिंदू मंदिर मस्जिद इसी चर्चा में लोगों को समेठना चाहते है लेकिन मैं चाहता हूँ हम सब चाहते हैं किसान को एक ऐसी रूप रेखा देनी जरूबी है किसान को मदद अगर आपने कर सकते हो तो किसान पे जो प्रहारा आपने किया था ये तीन जो काले कानू बनाए थे अपनी जिद्व मनाए थे और एक साल तक किसानों ने देश के राजधानी में धरने दिये पदर्शन किया चक्का जाम किया तो एक साल के बाद जब चुनाम आने वाले थे तो हाथ जोड़के बोला ये तीनों कानून वापस ले रहे हैं अब मैं इसे पूछना चाहता हूँ कि किसके कहने पर तो अपने कानून बनाए थे और किसके कहने पर आपने वापस ले लिए सेंखों किसानों की जान चली गई इस देश में किसान को जो हक और अधिकार मिलना चाहिए किyszान के नमबराई नीद सब करते हैं है किसान के नारे सब देते हैं लेकिन सही माइने में किसान उसके परिवार को भला और भविश्य अगर बैतर करना कोई चाहता है उन लोगों की पैसान आपको करनी पड़ेगे मैं किसान परिवार में पैदा हुआ और मैं इसे बोलता हूँ कि मेरा जन्म गाओ में नहीं हुआ मेरे पता जी एरफोर्स में थे तो जहांचा एरफोर्स का स्टेशन ता माहा हमारे पोस्टिंग होती थी लेकिन जो किसान के दर्द को नहीं समझ सकता जो किसान की मुश्कुल को नहीं समझ सकता वो सरफ भाशन दे सकता है और मैं यह बात बार बार बोलता हूं जब तक किसानों के बच्चे गरीब के बच्चे उन कुर्शें पर नहीं बैठ जाएंगे जांसे इस देश की परदेश की नीटिया लाग होती है तब तक देश का कल्णान प्रदिश का कल्णान नहीं हो सकता जिसको पता होगा ति मुझे बैंक सेगर 50,000 रुपे का लोन लेना है उसके सान की चप्पल कि जाती है जूती कि जाती है बैंक के चकर काटते का दो बार क्लर्क मिलेगा बोलेगा टेस्ट करके लाओ नोटराइस करके लाओ ये प्रमान पत्र दो क्या गिर्वी रखोगे दस चकर काटेगा फिर किसी दलाल को दो उसी घर पहुंचाता है बैंक बेनेजर लिए तो इस बलेटर में फिलाल इतना है सचिन पाइलेट इस समय असंबूदित कर रहे हैं वालिंदू जी राकेश मोडिया जी मनीश यादव साहब सुभाश मील जो खंडेला से आए हैं मंचपर उपस्थित सभी नितागन और इस आपने आज हम सब के निमंदन को सुविकार किया और इस किसान समयलन में आप यहां समलित हुए हैं पिछले दो तिन दिनों से इसी प्रकार के किसान समयलन हम लोगोंने पहले नागौर में किये और कल में हनवानगर जिले में था पीली बिंगा में बहां पर भी हमने किसानो को एकत्रित संगटित और आगे बढ़ने के रास्ति के तरफ उनको उनसे बातें की उनकी बात को सुना अपनी बात को रखा शेखावटी की इस दर्थी पर बीरों की जमीन है एतिहासी की मिट्टी है और यहां पर जब जब मुझे आने का मौका मिला है आप सबने अपार्स न उनके जीवन में जो परिवर्त अलाने की उमीद हम देखना चाहते हैं किसानों के जीवन में किसानों के परिवार में किसानों के भविश के लिए हम लोग क्या कर सकते हैं 75 साल बाद आज भी सरकारे आई और चली गई लेकिन इस देश में सबसे मेहनती सबसे मांदार लेकि वो किसान वर्ग है इस देश में दो तीहाई जन्ता जमीन पर काम करती है धर्ती का छीनाचीर का रनाज पैदा करती है 130 करों का पेट पालते हैं उस किसान को जो मान समान साहिता सयोग मदद मिलनी चाहिए उसके बच्चों को जो भविश मिलना चाहिए वो मिल नहीं रहा और मैं सवाल पूछना चाहता हूँ उन लोगों से जो दिल्ली में आठ साल से सरकार में बैठे हैं ये वो भाजबा के साथ ही हैं जो चुनाप पचार में बोलते थे कि हम किसान की आमदरी दुगनी कर देंगे बोलो कहा कि निगाव बीचेपी ने हमने तो नहीं का आपको वादा करने के लिए लेकिन बीचेपी के साथियों ने कहा आप बोड़ दो हम किसान की आमदरी दुगनी कर देंगे सारे किसान बैठे हैं मैं आपसे पूछना चाहता हूँ किसी की अमदरी दुगनी हुई किसानों की अगर कुछ दुगनी जोगनी हो रही है तो खाद की कीमत पेट्रोल की, डीजल की बीच की, यूरिया की, बिजली की ये सारी कीमते आस्मान छू रही हैं कोई भला आदमी केन की सरकार का का ये बोलने को तयार नहीं है कि ये महंगाई कम करने की कोशिश भी करेंगे आप उनसे पूछो गैस का सिलिंडर 12 रुपे का क्यूं भिकरा है तो कहते हिंदुस्तान और पाकिस्तान आप पूछो किसान आज भुकमरी के गार बखड़ा है जो दो तीन भीगे म thriving, पाकिस्तान, मुसल्मान, हिंदू, मंदिर, मस्जिद, इसी चर्चा में लोगों को समेटना चाहते हैं लेकिन मैं चाहता हूँ हम सब چाहते हैं किसान को एक ऐसी रूपरे का देनिए जरूरी है किसान को मदद अगर आप नहीं कर सकते हो तो किसान पे जो प्रहारा आप न में मनाए थे और एक साल तक किसानों ने देश के राजधानी में धरने दिये पदर्शन किया चक्का जाम किया तो एक साल के बाद जब चुनाम आने वाले थे तो हाथ जोड़के बोला ये तीनों कानून वापिस ले रहे हैं अब मैं इसे पूछना चाहता हूं कि किसके कहने पे तो अपने कानून बनाए थे और किसके कहने आपने वापिस ले लिए कि सेंखड़ों किसानों की जान चली गई इस देश में किसान को जो हक और अधिकार मिलना चाहिए किसान के नमर राजनी सब करते हैं किसान के नारे सब देते हैं लेकिन सही माइने में किसान उसके परिवार को भला और भविश्य अगर बेदर करना कोई चाहता है उन लोगों के पैचान आपको करनी पड़ेगी मैं एक किसान परिवार में पैदा हुआ और मैंसरे बोलता हूँ कि मेरा जन्हमगाउ में नहीं हुआ तो जहां जाए इरफोर्स का स्टेशन थामाहमारे पॉस्टिंग होती थी लेकिन जो किसान के दर्ध को नहीं समझ सकता जो किसान की مش TV को नहीं समझ सकता वो सिर्फ भाषण दे सकता है और मैं यह बात बार बार बोलता हूं जब तक किसानों के बच्चे गरीब के बच्चे उन कुर्षों पर नहीं बैढ़ जाएंगे जहां से बेश की प्रदिश की नीतिया लाग होती है तब तक बेश का कल्णा प्रदिश का कल्णा नहीं हो सकता जिसको पता होगा कि मुझे बैंक से गर 50 रुपे का लोन लेना है उस किसान की चपल किस जाती है जूती किस जाती है बैंक के चक्र काटते काटते का दो बार क्लर्क मिलेगा बोलेगा टेस्ट करके लाओ नोटराइस करके लाओ ये प्रमान पत्र दो क्या गिर्वी रखोगे 10 चक्र काटेगा फिर किसी दलाल को 25 रुपे पकड़ाएगा तब जाके उसको मिलें के 50 रुप है यह अखिकत मने देश की वह स्था के अंदर और और धन्ना सेट मोटा सामी को उद्योग पती बैंक मेनेजर को फोन कर दे तो दस क्रोड का चेक उसी घर पहुंचाता है बैंक इस पर उपस्तित सभी नितागन और इस किसान सम्मिलन में मौजूद मेरे किसान भाईयों माताओं भेनों बुज़ुर्गों नौजवान दोस्तों प्यारे बच्चों मैं सबसे पहले आप सभी लोगों का धन्यवाद करना चाहता हूं कि आपने आज हम सब के निमंदरन को सभी कार किय और इस किसान सम्मिलन में आप यहां सम्मिलों हुए हैं पृश्टे दो तिन दिनों से इसे प्रटार के किसान सम्मिलन हम लोगों ने Kohle Nagaur में किये और इस षान्यवांगर सम्मिले में था पीली समिधेंगा में वहां पर भी हमने इशानों को एकत्रत अर आ है हासी के मिट्टी है यहां पर जब जब मुझे आने का मौका मिला है आप सब ने अपास ने और प्रेम दिया है अब सबका कायद रहूंगा लेकिन आज इस बुत्त को लेकर हम पुरे परदेश में सबी किसानों को उनके जीवन में जो परवत अलाने की उम्मीद हम देखना चाहते हैं किसानों के जीवन में किसानों के परिवार में किसानों के भविश के लिए हम लोग क्या कर सकते हैं 75 साल बाद आज भी सब आना है और चली गई लेकिन इस देश में सबसे मैन बंदार लेकिन दुर्भागी वश्चाब से वंचित कोई वर्ग है वो किसान वर्ग है इस देश में दोती हाई जन्ता जमीन पर काम करती है धर्ती का चीना चीर करना करती है एक सो पीसरों लोगों का पेट पाते हैं बन violation को जो मान समान सायोग मदद मिलनी चाहिए उसके बट्चों को जो भविश्च मिलना चाहिए वो मलना है कि और मैं सवाल पूछना चाहता हूं उन लोगों से दिल्ली में आठ साल से सरकार में बैठे हैं ये वो भाजपा के साथी हैं जो चुना पचार में बोलते थे कि हम किसान की आमनी दूगनी कर देंगे बोलो कहा कि निगावीजेपी ने हमने तो नहीं कि आपको वादा करने कि ल अगर कुछ दुगनी चौगनी हो रही है तो खाद की कीमत पेट्रोल की डीजल की बीच की यूरिया की बिजली की ये साथी कीमत आस्वान ठू रही है कोई भला आदमी केन की सरकार का कर ये बोलने को तयार नहीं है कि महंगाई कम करने की कोश्ट भी करें आप उनसे पूछ पूछो गैस का सिलिंडर 12 क्यों बिकरा है तो कहते हिंदुस्तान और पाकिसान आप पूछो किसान आज भुकमरी के गाहार बखड़ा है जो दो तिन दीके में खेदी करते हैं उस पे क्या बशता हो क्या पालता हो आख बचाता होगा इस सवाल पूछो तो केन की सरकार के ल मुसल्मान हिंदू मंदिर बजजिद इसी चर्चा में लोगों को समेटे चाते हैं कि मैं चाहता है किसान को एक ऐसी रूप रखा दिनी जरूवी है किसान को मद़ अगर आप नहीं कर सकते हो तो किसान पर परहा आपने किया था यह तीन जो काले कानू बनाये थे अपनी जिद्व मनाई थे और एक साल तक किसानों ने दिए कि राजधानी में धर ने दिए पर्टेशन किया चक्का जाम किया तो एक साल के बाद जब चुनावान वाले थे तो हाथ जोड़के बोला ये तीयों कानून वबिस ले रहे हैं है और मैं स्पूशना चाहता हूं कि किसके कहने पे तो अपने कम बनाए थे और किसके कहने पे अपने पपिस ले लिए ते सेंकरो किसान की जान चली गई इस देश किसान को जो हक और अधिकार मिलना चाहिए किसान के नम प्राणिक सब करते हैं किसान के ना रिषते हैं लेकिन सही माइने में किसान उसके परिवार को भला और भविश अगर बेटर करना कोई चाहता है उन लोगों की पैसाल आपको करनी पड़ेगी मैं किसान परिवार में पैदा हुआ और मैसे बोलता हूं कि मेरा जरम गाव में नहीं हुआ मेरे पता जेर एरफोर्स में थे तो जहां जाए रफोर्स का स्टेशन था वहां मारे पोस्टिं होती थी लेकिन जो किसान के दर को ने समझा है जो किसान की मुश्कूल नहीं समख सकता मुश्र वाजण दे सकता है और मैं यह बात बार बार बोलता हूं जब तक किसानों के बच्चे घुरीब की बच्चे उन कुड़सन को नहीं बैठ जाएंगे जहां से इस देश की नीतिया लाग होती है तब देश का कलना नहीं हो सकता इसको पता होगा कि मुझे बैंक से का पचाहाज रुपे का लोन लेना है उसके सान की चपल जाती है जूपी के जाती है बैंक के चकर काटते का जो बार क्लर्क मिलेगा यह लखीकत मनिये देश की अस्था के अंगर और और दंदा से मोटा सामी कोई उद्योग पती बैंक मिर्टर को फोन करते हैं तो दस प्रूट चेक उसी धर पहुंचाता है तो इस बलेडिन में फिला लिदे हैं सचिन पाईर टेसर में असंभूदित कर रहा है बालिंदू सब्सक्राइब करना चाहता हूं कि आपने आज हम सब के स्विकार किया और इसके सान समय में आप ना समलित हुए है पिष्टे दो-तिन दिनों से इसी प्रकार के किसान समयलन हम ने पहले नागौर में किये और कल मैं हनवांगर जिले में था अपकी लिगा में वहां पर भी हमने किसान को एक अपने संगटे और आगे बढ़ने के रास्ति के तरफ उनको पुंस बाते की उनकी बात को सुना अ नहां पर जब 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 जाने का मुंका मेरा है आप सबने अपार्स नहीं और प्रेम दिया है मैं आप सबका कायल रहूंगा लेकिन आप इस भूते को लेकर हम पूरे परदेश में सभी किसानों को उनके जीवन में जो परिवर के लाने की मिन हम देखना चाहते हैं किसानों के जीवन में किसानों के परिवार में किसंदु भविष्च्त करें हम लोगे क्यां कर सकते हैं 25 साल बाद आज भी सरकार आए और चली गई लेकिन इस देश में सबसे मेहनती सबसे मांदार लेकिन दुर्भा के वर्ष सबसे वंजित कोई वर्ग है तो वो किसान वर्ग है इस देश में दो तिहाई जन्ता जमीन पर काम करती है धर्टी का जिनाची का रहनाच पैदा करती है एक सो टीश करोड़ों का पेट पालते है उस किसान को जो मान समान साहिठा सायोग मदद मिलनी चाहिए उसके बच्चों को जो भविश मिलना चाहिए बिल नहीं रहा और मैं स्वाल पूछना चाहता हूँ उन लोगों से जो दिल्ली में आठ साल से सरकार में बैठे हैं ये वो भाज के साथ ही हैं जो चुना पचार में बोलते थे कि हम किसान के आमनी दुगनी कर देंगे हमने तो नहीं आपको वादा करने के लिए लेकिन बीजेपी के साथ हो ने कहा आप वोट दो हम किसान के आमनी दुगनी कर देंगे सारी किसान मेठे मैं आप से पूछना चाहता हूं किसी की आमनी दुगनी हो रही है तो खाद की किमत पेटरोल की डीजल की बीच की यूरिया की बिस्टी की ये सारी किमती अस्वान चुँ रही हैं कोई भला आदमी केंड की सरकार का ये बोलने को तयार नहीं है किये महंगा काई कम करने की कोशिश की करेंगे आप उनसे पूछो गैस का सिर्टर मारा सुरुपे का क्यूं बिकरा है तो कहते हिंदुस्तान और पाकिस्तान आप पूछो किसान आज भुकमनी के गार पखड़ा है जो दो तीन मीगे में खेदी कर उसमें क्या बचता होगा क्या पालता ह में लोगों को समेटना चाहते हैं लेकिन मैं चाहता हूं हम सब चाहते हैं किसान को एक ऐसी रूप एक अगर आपने कर सकते हो तो किसान पर प्राहर आपने किया था यह दिन जो काले कानु बनाये थे अपनी जिद्व मनाई थे और एक साल तक के जानों ने देश किराजदानी में धने दिये पज़र्शन किया चक्का जान किया तो एक साल के बाद जब चुना माने वाले थे तो हाथ जोड़ के बोला ये तीनों कानूं बापिस ले रहे हैं के लिसे मैं बूचना चाहता हूं कि किसके कहने ने बर wanna Łaii का मैं बनाये थे किसके कहने वापिस ले लिए के समघते सार क्षिर्विश्य जान चली गई कि इस देश में किसानको जो हक और अधिकार मिलना चाहिए कि किसान के नाम सब तर्ते कि अ कि sony नारे सब देते लेकिन सही माइने में किसान उसके परिवार को भला और भविश अगर बेदर करना कोई चाहता है उन लोगों की परचान आपको करनी पड़ेगी मैं किसान परिवार में पैदा हुआ और मैंसरे बोलता हूं कि मेरा ज़र्णल गाव में नहीं हुआ मेरे पथा ठियर फोस में थे तो जहांचा आएर फोस का स्टेशन ता माहा हमारे बंखिंर होती थी लेकिन जो किसान दर्दों नहीं समझ सकता जो किसान के मुश्कुल hobbies कंसें नहीं समझसकता वह सर भाचान दे और बात बार बार बोलता हूं जब तक किसानों के बत्शे हुआ उन पूर्श कयों पर नहीं बैठे जाएंगे जहां से इस देश की इस नितिंट इसका करना हुआ नहीं हो नहीं हो सपता है जिसको पता होगा कि मुझे बैंट से गर 50,000 लोन लेना है उसके सान की चपल कि जाती है जूती कि जाती है बैंट के चिकर काटते काटते हैं तो दस क्रोड का चेक उसके घर पहुंद आता है बैंक बैंक लिके लिके तो इस प्रेडिर में फिला लितने हैं सचिन पाइलेट इस समय अस्तमुदित करें सबी नितागंड और इस किसान सम्मिलन में मौदूद मेरे किसान भाईयों, माताओ, भेनों, बुज़ुर्गों, नौजवान, दोस्तों, प्यारे बच्चों मैं सबसे पहले आप सबी लोगों का धहने बाद करना चाहता हूं कि आपने आज हम सब के निमंदरन को सुविकार किया और किसान सम्मिलन में आप यहां सम्मिलित हुए हैं पिछले दो-तिन दिनों से इसे पड़के किसान समेलन हम लोगों ने पहले नागौर में किये और कल में हमानगट जिले में था फिली बिंगा में बहाँ पर भी हमने किसानों को एकत्रित, संगटित और आगे बढ़ने के रास्ते के तरफ उनको उनसे बातें की, उनकी बात को सुना, अपनी बात को रखा शेखावड़ी की इस दर्ती पर बीरों की जमीन है, एतिहासी की मिट्टी है और यहाँ पर जब जब मुझे आने का माकमना है, आप सबने अपार्स हैं और प्रेम दिया है मैं आप सकता कायल रौंगा, लेकिन आज इस बुते को लेकर हम पुरे परदेश में सभी किसानों को उनके जीवन में जो परिवर्त लाने की अमीद हम देखना जाते हैं किसानों के जीवाशने किसानों के परिवार में किसानों के भुविशन के लिए हम लोग क्या कर सकते हैं dopamine 35 साल आज में सरकारह यह हो चली गई कि लेकिन इस देश में सबसे मैनती सबसे मांदार अर लेखिन-धु बाग सबसे वज़ित को इस तो वह किसान वर्ग है कि इस देश में दो कि हाई जटा जमीन पर काम करती है है इस किसान को जो मां सम्मान सायदास योग मदद मिलनी चाहिए उसके बचों को जो भविश मिलना चाहिए वह मिद नहीं और मैं सवाज पूछना चाहता हूँ लोगों से दिल्ली में आठ साल से सदकार में बठे हैं यह वो भाजबा के साथ ही हैं जो चुनाप पचार में बोलते थे हम किसान की आमनी दुग नहीं कर देंगे वो लोग कहा की निगा भीजेपी ने हमने तो नहीं का आपको वादा कर किसानों की अपर को दुगनी हो रही है तो खाज की कीमत पेट्रोल की डीजल की बीज की यूटिया की बिजली की यह सारी किमते आस्मान चू रही हैं कोई भला आदमी केंद की सदकार का कर यह बोलने को तयार नहीं है कि यह महंगाई कम करने की कोशिच भी करेंगे आप उन कि अपरी के आर्व खड़ा है जो दो तीन मीगे खेदी करते हैं उसके क्या बशता होगा यह सवाल पूछो तो केंद की सरकार के लोग बीज़े के सब्सक्राइब बोलते हैं हिंदुस्तान पाकिस्तान मुसलमान हिंदू मंदिर मस्जिद इसी चर्चा में लोगों को समय च चाहता हूं हम सब चाहते हैं कि सांग को एक ऐसी रूप रहा देना जरूरी है किसान को मदद आपने कर सकते हो तो किसान पर प्रहारा आपने किया था यह तीन जो काले कानुन बनाये थे अपनी जिब्ब मनाये थे और एक साल तो किसानों ने देश की राज़ानी में धर ने दिये पदर्शन किया चक्का जान किया जब चुनावाने वाले थे तो हाथ जोड़के बोला यह तीनों कानुन वापिस ले रहे हैं और मैं इसे पूछना चाहता हूं कि किसके कहने पे तो अपने कानुन बनाये थ किसके कैने पे आपने वापिस ले लिए सेंकडों किसानों की जान चली गई इस देश में किसान को जो हक और अधिकार मिलना चाहिए किसान के नमबर नारी सब करते हैं किसान के नारे सब देते हैं लेकिन सही माइने में किसान उसके परिवार को भला और भविश अगर बेदर करना कोई चाहता है उन लोगों के पैचान आपको करनी पड़ेगी मैं किसान परिवार में पैदा हुआ और मैं इसले बोलता हूँ कि मेरा जर्म गाउ में नहीं हुआ मेरे पता जी एर फोर्स में थे तो जहां जा एर फोर्स का स्टेशन था वहां हमारे पोस्टिंग होती थी लेकिन जो किसान के दर्द को नहीं समझ सकता जो किसान की मुश्कल को नहीं समझ सकता वो सरफ भाशन दे सकता है और मैं ये बात बार बार बोलता हूं जब तक किसानों के बच्चे गरीब के बच्चे उन कुर्षे उपर नहीं बैठ जाएंगे जहां से इस देश की परदेश की नीतिया लग होती है तब तक बेश का कल्णान परदेश का कल्णान नहीं हो सकता जिसको पता होगा कि मुझे बैंक से घर 50,000 रुपे का लोन लेना है उसके सान की चपल घिज जाती है जूती घिज जाती है बैंक के चकर काटते काटते हैं दो बार क्लरक मिलेगा बोलेगा टेस्ट करके लाओ नोटराइस करके लाओ ये प्रमान पत्र दो क्या गिर्वी रखोगे 10 चकर काटेगा फिर दस क्रोड का चेक उसी घर पहुंचाता है बैंक बेनेजर लिके जाएं तो इस बलेडिन में फिलाल इतना है सचिन पाइलेट इस समय असंबूदित कर रहा है बालिंदू जी राकेश मोर्दिया जी मनीश यादव साहब सुभाष मील जो खंडेला से आए हैं मंच पर उपस्तित सभी नितागन और इस किसान सम्मिलन में मौजूद मेरे किसान भाईयों माताओं भेनों बुजुर्गों नौजवान दोस्तों प्यारे बच्चों मैं भी लोगों का धन्यवाद करना चाहता हूं कि आपने आज हम सब के निमंदरन को सुविकार किया और इस किसान सम्मिलन में आप यहां समलित हुए हैं पिछले दो-तिन दिनों से इसी प्रकार के किसान सम्मिलन हम लोगों ने पहले नागौर में किये और कल मैं हनुआनगर जिले में था पीली बिंगा में बहां पर भी हमने किसानों को एकत्रित, संगटित और आगे बढ़ने के रास्ति के तरफ उनको उनसे बातें की, उनकी बात को सुना, अपनी बात को रखा शेखावटी की इस दर्ती पर बीरों की जमीन है, एतिहासी की मिट्टी है, और यहाँ पर जब जब मुझे आने का मौका मिला है, आप सबने अपार्स ने और प्रेम दिया है, मैं आप सब का कायल रहूंगा, लेकिन आज इस मुद्टे को लेकर, हम पुरे परदेश में, किसानों के जीवन में, किसानों के परिवार में, किसानों के भविश्च के लिए, हम लोग क्या कर सकते हैं, 75 साल बाद आज भी, सरकारे आई और चली गई, लेकिन इस देश में सबसे मेहनती, सबसे मांदार, लेकिन दुर्भा के बस सबसे वंचित कोई वर्ग है, तो वो क तीस करड़ों का पेट पालते हैं, उस किसान को जो मान, सम्मान, साहिता, सयोग, मदद मिलनी चाहिए, उसके बच्चों को जो भविश्च मिलना चाहिए, वो मिल नहीं रहा, और मैं सवाल पूछना चाहता हूँ, उन लोगों से दिल्ली में, आठ साल से सरकार में बैठे है ये वो भाजबा के साथी हैं, जो चुनाप पचार में बोलते थे, कि हम किसान की आमदनी दुगनी कर देंगे, बोलो कहा की निगाभी जेपी ने, हमने तो नहीं का आपको वादा करने के लिए, लेकिन बीजेपी के साथियों ने कहा, आप वोट दो, हम किसान की आमदनी द हो रही है, तो खाद की कीमत, पेटरोल की, डीजल की, बीज की, यूरिया की, बिजली की, ये सारी कीमते आस्मान छू रही है, कोई भला आदमी केंद की सरकार का आकर ये बोलने को तयार नहीं है, कि ये महंगाई कम करने की कोशिश भी करेंगे, आप उनसे पुछो, गैस का सिलिंडर 12 रुपे का क्यों भिक रहा है, तो कहते हैं हिंदुस्तान और पाकिस्तान, आप पूछो किसान आज भुकमरी के एक आर बखड़ा है, जो दो तीन भीगे में खेदी करते हैं, उसमें क्या बसता होगा, क्या पालता होगा, क्या बचाता होगा, ये सवाल पूछो, केन की सरकार के लोग बीज़ेपी के साथ ही बोलते हैं, हिंदुस्तान, पाकिस्तान, मुसलमान, हिंदू, मंदिर, मजजिद, इसी चर्छा में लोगों को समीटना चाहते हैं, लेकि मैंचा आँ हम सब चाहते हैं, किसान को एक ऐसी रूप रहा देनी जरूरी है, किसान को मदद अगर आप नहीं कर सकते हो तो किसान पर जो प्रहार आपने किया था ये तीन जो काले कानून बनाए थे अपनी जिद्व मनाए थे और एक साल तक किसानों ने देश की राजधानी में धरने दिये पदर्शन किया चक्का जान किया तो एक साल के बाद जब चुनाम आने वाले थे तो हाथ जोड़के बोला ये तीनों कानून वापिस ले रहे हैं अब मैं इसे पूछना चाहता हूं क कि किसके कहने पर तो अपने कानून बनाए थे और किसके कहने पर आपने वापिस ले लिए कि सेंखड़ों किसानों की जान चली गई इस देश में किसान को जो हक और अधिकार मिलना चाहिए किसान के नमबर आजनी सब करते हैं किसान के नारे सब देते हैं लेकिन सही माइने में किसान उसके परिवार को भला और भविश अगर बेटर करना कोई चाहता है उन लोगों के पैचान आपको करनी पड़ेगी मैं एक किसान परिवार में पैदा हुआ और मैं से बोलता हूँ कि मेरा जर्म गाउं में नहीं हुआ मेरे पता जी एरफोर्स में थे तो जहां-जह एरफोर्स का शेशन था नहीं हमारे पोस्टिं लिए लेकिन झो किसान के दर्द हो समझ सकता जो किसान की मुश्कुल नहीं समझ सकता वो सब भाशन दे सकता है और मैं यह बात बार बार बोलता हूँ जब तक किसानों के बच्चे गरीब के बच्चे उन कुर्शें पर नहीं बैठ जाएंगे जाहं से इस बेश की परदेश की नीतिया लाग होती है तब तक बेश का जिसको पता होगा कि मुझे बैंक से गर 50 रुपे का लोन लेना है उसके सान की चप्पल कि जाती है जूती कि जाती है बैंक के चकर काटते काटते हैं दो बार क्लर्क मिलेगा बोलेगा टेस्ट करके लाओ नोटराइस करके लाओ ये प्रमान पत्र दो क्या गिर्वी पड़ाएगा तब जाके उसको मिलें के 5000 रुपे ये अखीकत मनिये देश यूस था के अंदर और और धन्ना सेट मोटा सामी को उत्योग पती बैंक मेनेजर को फोन कर दे तो 10 क्रोड का चेक उसी घर पहुंचाता है बैंक मेनेजर लिके जाए तो इस बलेटर में फिलाल इ में मौझूद मेरे किसान भाईयों माताओं भेनों बुजर्गों नौजवान दोस्तों प्यारे बच्चों मैं सबसे पहले आप सबी लोगों का धन्यवाद करना चाहता हूं कि आपने आज हम सब के निमंदरन को सुविकार किया और इस किसान सम्मिलन में आप यहां सम्मिल में बहां पर भी हमने किसानों को एकत्रित संगटित और आगे बढ़ने के रास्ति के तरफ उनको उनसे बातें की उनकी बात को सुना अपनी बात को रखा शेखावटी की इस दर्ती पर बीरों की जमीन है एतिहासी की मिट्टी है और यहां पर जब जब मुझे आने का मौक इस देश में सभी किसानों को अनके जीवन में जो परिवरत लाने की उमीद हम देखना चाहते हैं किसानों के जीवन में किसानों के परिवार में किसानों के भविष्च के लिए हम लोग क्या कर सकते हैं 55 साल बाद आज भी सरकार हैं और चली गई ने लेकिन इस देश में संबसे महनती संबसे एमांदार लेकिन दुर्भा के वर्ष सबसे वंचित कोई वर्ग है तो वो किसान वर्ग है इस देश में दोती हाई जनता जमीन पर काम करती है धरती का चीना चीर का रहनाच पैदा करती है एक सो तीस करों लोगों का पेट पालते हैं उस किसान को जो मान समान साहता स्योग मदद मिलनी चाहिए उसके बच्चों को जो भविश मिलना चाहिए वो मिल नहीं रहा है और मैं सवाल पूछना चाहता हूँ उन लोगों से जो दिल्ली में आठ साल से सरकार में बैठे हैं ये वो भाजबा के साथी हैं जो चुनाब पच किसातियों ने कहा आप वोट दो हम किसान की आमनी दुगनी कर देंगे सारी किसान बैठे हैं मैं आप से पूछना चाहता हूँ किसी की आमनी दुगनी होई किसानों की अगर कुछ दुगनी चौगनी हो रही है तो खाज की कीमत पेट्रोल की डीजल की बीच की यूरिया की बिजली की ये सारी किमते आस्मान छू रही हैं कोई भला आदमी केंद की सरकार का आकर ये बोलने को तयार नहीं है कि ये महंगाई कम करने की कोशिश भी करेंगे आप उनसे पूछो गैस का सिलंडर 12 रुपे का क्यूं बिक रहा है तो कहते हिंदुस्तान और पाकिस्तान आप पूछो किसान आज भुकमरी के कहार बख़डा है जो दो तीन बीगे में खेदी करते हैं उस पे क्या बचता होगा क्या पालता होगा क्या बचाता होगा ये सवाल पूछो तो केन की सरकार के लोग बीजेपे के साथ ही बोलते हैं हिंदुस्तान पाकिस्तान मुसल्मान इसी चर्चा में लोगों को समेटना चाहते हैं लेकिन मैं चाहता हम हम सब चाहते हैं किसान को एक ऐसी रूप रेका देनी जरूरी है किसान को मदद अगर आप नहीं कर सकते हो तो किसान पे जो प्रहारा आपने किया था ये तीन जो काले कानू बनाये थे अपनी जिद्न मन आए थे और एक साल तक किसानों ने देश की राजधानी में धरने दिये पदर्शन किया चक्का जाम किया तो एक साल के बाद जब चुनाम आने वाले थे तो हाथ जोड़ के बोला ये तीनों कानून वापिस ले रहे हैं मैं इसे पूछना चाहता हूं कि किसके कहने पे तो को रदिकार मिलना चाहिए किसान के नमबर राजनी सब करते हैं किसान के नारे सब देते हैं लेकिन सही माइने में किसान उसके परिवार को भला और भविश अगर बैदर करना कोई चाहता है उन लोगों के पैचान आपको करनी पड़ेगी मैं किसान परिवार में पैदा हु थी लेकिन जो किसान के दर्द को नहीं समझ सकता जो किसान के मुश्कुल को नहीं समझ सकता वो सरफ भाशन दे सकता है और मैं यह बात बार बार बोलता हूं जब तक किसानों के बच्चे गरीब के बच्चे उन कुर्शियों पर नहीं बैठ जाएंगे जांसे इस देश की पर प्रदेश का करना नहीं हो सकता जिसको पता होगा कि मुझे बैंक से घर 50 रुपे का लोन लेना है उसके सान की चपल घिज जाती है जूती घिज जाती है बैंक के चकर काटते का दो बार क्लर्क मिलेगा बोलेगा टेस्ट करके लाओ नोटराइस करके लाओ ये प्रमान पत्र तो क्या गिर्वी रखोगे दस चक्र काटेगा फिर किसी दलाल को दो पांच जार रुपे पकड़ागा तब जाके उसको मिलेंके पचाहईजार रुपे ये अखीकत बनी ये देश की उस्था के अंदर और और धन्ना सेट मोटा सामी को उट्योग पती बैंक मेरेजर को फो मंच पर उपस्तित सभी नितागन और इस किसान सम्मिलन में मौजूद मेरे किसान भाईयों माताओं भेनों बुजर्गों नौजवान दोस्तों प्यारे बच्चों मैं सबसे पहले आप सभी लोगों का धन्यवाद करना चाहता हूं कि आपने आज हम सब के निमंदरन को सम्मिलित हुए हैं पिछले दो तिन दिनों से इसी प्रकार के किसान सम्मेलन हम लोगों ने पहले नागौर में किये और कल मैं हनवानगर जिले में था पीली बिंगा में बहां पर भी हमने किसानों को एकत्रित संगटित और आगे बढ़ने के रास्ति के तरफ उनको उनसे बातें की उनकी बात को सुना अपनी बात को रखा शेखावटी की इस दर्ती पर बीरों की जमीन है एतिहासी की मिट्टी है और यहां पर जब-जब मुझे आने का मौका मिला है आप सबने अपार्स ने और प्रेम दिया है मैं आप सब का कायल रहूंगा लेकिन आज इस मु जिवत अलाने की उमीद हम देखना चाहते हैं किसानों के जीवन में किसानों के परिवार में किसानों के भविश्च के लिए हम लोग क्या कर सकते हैं 75 साल बाद आज भी सरकारे आई और चली गई लेकिन इस देश में सबसे मैनती सबसे मांदार लेकिन दुर्भा के पर सबसे वंचित कोई वर्ग है तो वो किसान वर्ग है इस देश में दो तिहाई जन्ता जमीन पर काम करती है धर्टी का सीना चीर का रहनाज पैदा करती है 130 करों लोगों का पेट पालते हैं उस किसान को जो मान सम्मान साहिता सयोग मदद मिलनी चाहिए उसके बच्चों को जो भविश मिलना चाहिए वो मिल नहीं रहा और मैं सवाल पूछना चाहता हूं उन लोगों से दिल्ली में आठ साल से सरकार में बैठे हैं यह वो भाजबा के साथी हैं जो चुनाब पचार में बोलते थे कि हम किसान की आमनी दुगनी कर देंगे बोलो कहा कि निगा भीजेपी ने हमने तो नहीं का आपको वादा करने और ही किसानों की अगर कुछ दुगनी चौगनी हो रही हैं तो खाढ की केम प्रोल की डीजल पीज की यूरया की विजली हैं कोई भला आदमी केन की सरकार का आकर ये बोलने को तयार नहीं है कि महंगाई कम करने की कोशिश भी करेंगे आप उनसे पूछो गैस का सिलंडर 12 रुपे का क्यूं बिकरा है तो कहते हिंदुस्तान और पाकिस्तान आप पूछो किसान आज भुकमरी के कहार बखड़ा है जो द चारती बोलते हैं हिंदुस्तान पाकिस्तान मुसल मान एंडू मंदिर मज्जिद इसी चर्चा में लोगों को समेठ ना चाहते हैं लेकिन मैं चाहता हूं हम सब चाहते हैं किसान को एक ऐसी रूप रेखा देनी जरूरी है किसान को मदद अगर आप नहीं कर सकते हो तो किसान पर जो प्रहारा आपने किया था ये तीन जो काले कानून बनाए थे अपनी जिद्म मनाए थे और एक साल तक किसानों ने देश की राजधानी में धरने दिये पदर्शन किया चक्का जाम किया तो एक साल के बाद जब चुनाम आने वाले थे तो हाथ जोड़के बोला हम ये तीनों कानून वापिस ले रहे हैं अब मैं इसे पूछना चाहता हूँ कि किसके कहने पर तो अपने कानून बनाए थे और किसके कहने हैं आपने वापिस ले लिए सेंकड़ों किसानों की जान चली गई इस देश में किसान को जो हक और अधिकार मिलना चाहिए किसान के नमबराजनी सब करते हैं किसान के नारे सब देते हैं लेकिन सही माइने में किसान उसके परिवार को भला और भविश अगर बेटर करना कोई चाहता है उन लोगों के पैचान आपको करनी पड़ेगी मैं किसान परिवार में पैदा हुआ और मैं इसलिए बोलता हूँ कि मेरा जर्म गाउं में नहीं हुआ मेरे पता जी एर फोर्स में थे तो जहां जा एर फोर्स का सेशन था माहा हमारे पोस्टिं होती थी लेकिन जो किसान के दर्द को नहीं समझ सकता जो किसान की मुश्कुल को नहीं समझ सकता वो सरफ भाशन दे सकता है और मैं ये बार बार बोलता हूँ जब तक किसानों के बच्चे गरीब के बच्चे उन कुर्षे उपर नहीं बैठ जाएंगे जहां से इस बेश की परदिश की नीतिया लाग होती है तब तक बेश का कल्ण परदिश का कल्ण नहीं हो सकता जिसको पता होगा कि मुझे बैंक से गर 50 जार रुपे का लोन लेना है उसके सांगी चपल कि जाती है जूती कि जाती है बैंक के चकर काटते काटते का दो बार क्लर्क मिलेगा बोलेगा टेस्ट करके लाओ नोटराइस करके लाओ ये प्रमान पत्र दो क्या गिर्वी रखोगे 10 चकर काटेगा फिर किसी दलाल क को दो पांच जार रुपे पकड़ाएगा तब जाके उसको मिलेंके 5000 रुपे यह अखीकत बनिये देश की व्यस्था के इंदर और और धन्ना सेट मोटा सामी को उद्योगपती बैंक मेनेजर को फोन कर दे तो दस क्रोड का चेक उसी घर पहुंचाता है बैंक मेनेजर लिक किषन और इस किसान सम्मिलन में मौझूद Donॐ महें अंब्होंता ठाओ बैर लुदॉओं और लाजवान दो 물sch operations को प्यारे बच्चों मैं सबसे पहले आप सभी लोगों का धहन्यवाद करना चाहता हूं कि आपने आज हम सभके में मंद्न को स्विकार किया और इसके सान सम मेरे किसान भाईयों, माताओं, भेनों, बुजुर्गों, नौजवान दोस्तों, प्यारे बच्चों मैं सबसे पहले आप सबी लोगों का धन्यवाद करना चाहता हूं कि आपने आज हम सब के निमंदरन को स्विकार किया और इस किसान सम्मिलन में आप यहां सम्मिलित हुए है पिछले दो-तिन दिनों से इसी प्रकार के किसान सम्मिलन हम लोगों ने पहले नागौर में किये और कल में हनवान गर जिले में था पीली बिंगा में बहाँ पर भी हमने किसानों को एक टत्रित संगटित और आगे बढ़ने के रास्ति के तरफ उनको उनसे बातें की उनकी बात को सुना अपनी बात को रखा शेखावटी की इस दर्ती पर बीरों की जमीन है एतिहासी की मिट्टी है और यहां पर जब जब मुझे आने का मौका मिला है आप सबने अपार्स नहीं और प्रेम दिया है मैं आप सबका कायल रहूंगा लेकिन आज इस मुझे को लेकर हम पूरे परदेश में सबी किसानों को उनके जीवन में जो परिवर्त अलाने की उम्मीद हम देखना चाहते हैं किसानों के जीवन में किसानों के परिवार में किसानों के भविश्च के लिए हम लुग क्या कर सकते हैं तो वो किसान वर्ग है इस देश में दो ठीहाई जन्ता जमीन पर काम करती है धर्थी का चीना चीर का रानाज पैदा करती है एक सो तीस करोडों का पेट पालते हैं उसके जाहिए उसके बच्चों को जो भविश मिलना चाहिए वो मिल नहीं रहा है और मैं सवाल पूछना चाहता हूं उन लोगों से दिल्ली में आठ साल से सरकार में बैठे हैं ये वो भाजबा के साथ ही हैं जो चुनाब पचाम में बोलते थे कि हम किसान की आमदनी दुगनी कर देंगे बोलो कहा कि निगा बीजेपी ने हमने तो नहीं कहा आपको वादा कर किसानों की अगर कुछ दुगनी जोगनी हो रही है तो खाज की कीमत पेट्रोल की डीजल की बीच की यूरिया की बिजली की ये सारी कीमते आस्मान चू रही हैं कोई भला आदमी केन की सरकार का के बोलने को तयार नहीं है कि महंगाई कम करने की कोशिश भी करेंगे आप उन किसान आज भुकमरी के कहार बखड़ा है जो दो तीन बीगे में खेदी करते हैं उसमें क्या बचाता होगा ये सवाथ पूछो तो केन की सरकार के लोग बीज़ेपी के साथी बोलते हैं हिंदुस्तान, पाकिस्तान, मुसल्मान, हिंदू, मंदिर, मस्जद इसी चर्चा में लोगों को समेटना चाहते हैं लेकिन मैं चाहता हूँ हम सब चाहते है किसान को एक ऐसी रूपरेका देनी जरूरी किसान को मदद अगर आपने कर सकते हो तो किसान पर जो प्रहारा आपने किया था ये तीन जो काले कानून बनाए थे अपनी जिद्व मनाए थे और एक साल तक किसानों ने देश के राजधानी में धरने दिये पदर्शन किया चक्का जाम किया तो एक साल के बाद जब चुनाम आने वाले थे तो हाथ जोड़ के बोला ये तीनों कानून वापिस ले रहे हैं अब मैं असे पूछना चाहता हूँ कि किसके कहने पर तो अपने कानून बनाए थे और किसके कहने पर आपने वापिस ले लिए जान चली गई इस देश में किसान को जो हक और अधिकार मिलना चाहिए किसान के नम राजनी सब करते हैं किसान के नारे सब देते हैं लेकिन सही माइने में किसान उसके परिवार को भला और भविश अगर बेदर करना कोई चाहता है उन लोगों के पैचान आपको करनी पड़ेगी मैं किसान परिवार में पैदा हुआ और मैसले बोलता हूँ कि मेरा जर्म गाउं में नहीं हुआ मेरे पता जी एर फोर्स में थे तो जहांजा एर फोर्स का स्टेशन था वहां हमारे पोस्टिंग होती थी लेकिन जो किसान के दर्द को नहीं समझ सकता जो किसान की मुश्कुल को नहीं समझ सकता वो सरफ भाशन दे सकता है और मैं ये बात बार बार बोलता हूं जब तक किसानों के बच्चे गरीब के बच्चे उन कुर्शे अपर नहीं बैठ जाएंगे चाहं से देश की परदेश क कि नीतिया लाग होती है तब तक बेश का कलान प्रदिश का कलान नहीं हो सकता जिसको पता होगा कि मुझे बैंक कि इसे गर पताजार रुपे का लोन लेना है उसके सान की चपल कि जाती है जूती कि जाती है बैंक के चक्र काटते काट दो बार क्लर्क मिलेगा बोलेगा टेस करके लाओ नोटराइस करके लाओ यह प्रवान पत्र दो क्या गिन्वीर रखोगे दस चक्र काटेगा फिर किसी दलाल को दो पाँजार रुपे पकड़ाएगा तब जाके उसको मिलें के पचाहजार रुपे यह अखीकत मनिये देश की वजस्था के अंदर और को धन्ना सेट मोटा सामी को उद्योगपती बैंक मेनेजर को फोन कर दे तो दस क्रोड का चेक उसी घर पहुंचाता है बैंक पर उपस्तित सभी नितागन और इस किसान सम्मिलन में मौजूद मेरे किसान भाईयों माताओं भेनों बज़ुर्गों नौजवान दोस्तों प्यारे बच्चों मैं सबसे पहले आप सभी लोगों का धन्यवाद करना चाहता हूं कि आपने आज हम सब के निमंदरन को स्वि हम लोगों ने पहले नागौर में किये और कल मैं हनवानगर जिले में था पीली बिंगा में बहां पर भी हमने किसानों को एकत्रित संगटित और आगे बढ़ने के रास्ति के तरफ उनको उनसे बातें की उनकी बात को सुना अपनी बात को रखा शेकावटी की इस दर्ती प मैं आप सबका कायल रहूंगा लेकिन आज इस मुद्ध को लेकर हम पूरे परदेश में सबी किसानों को उनके जीवन में जो परिवर्ट लाने की उम्मीद हम देखना चाहते हैं किसानों के जीवन में किसानों के परिवार में किसानों के भविश्च के लिए हम लोग क्या कर सकते हैं 75 साल बाद आज मी सरकारे आई और चली गई लेकिन इस देश में सबसे मेहनती सबसे मांदार लेकिन दुर्भा के पर सबसे वंचित कोई वर्ग है तो वो किसान वर्ग है इस देश में दोती हाई जन्ता जमीन पर काम करती है धरती का चीना चीर का रहनाज पैदा करती है एक सो तीस करणों का पेट पालते हैं उस किसान को जो मां समान साहिता स्योग मदद मिलनी चाहिए उसके बच्चों को जो भविश मिलना चाहिए वो मिल नहीं रहा और मैं सवाल पूछना चाहता हूँ उन लोगों से दिल्ली में आठ साल से सरकार में बैठे हैं वो भाजबा के साथ ही है जो चुनाब पचार में बोलते थे कि हम किसान की आमनी दुगनी कर देंगे बोलो कहा कि निगाभी जबी ने हमने तो नहीं का आपको वादा करने के लिए लेकिन बीजेपी के सिजातियों ने कहा आप वोट दो हम किस जोगनी हो रही है तो खाद की कीमत पेटरोल की डीजल की बीच की यूरिया की बिजली की ये सारी कीमते आस्वान छु रही हैं कोई भला आदमी केंद की सरकार कहा ये बोलने को तयार नहीं है कि महंगाई कम करने की कोशिश भी करेंगे आप उनसे पुछो गैस का सिरेटर 12 रुपए का क्यूंभ रहा है तो कहते हिंदुस्तान और पाकिस्तान आप पूछो किसानाज बुक्मनी के अर बखडा जो दो-तिन-बिगे में खीदि करते हैं उसमें क्या बचता होगा क्या पालता होगा यह सवाल पूछो तो केन की सरकार के लोग बीजेपी के साथ ही बोलते हैं हिंदुस्तान पाकिस्तान मुसल्मान हिंदू मंदिर मस्जिद इसी चर्चा में लोगों को समेटना चाहते हैं लेकिन मैं चाहता हूं हम सब चाहते हैं किसान को एक ऐसी रूप रेका देनी जरूबी है किसान को मदद अगर आप नहीं कर सकते हो तो किसान पर जो प्रहारा आपने किया था ये तीन जो काले कानून बनाए थे अपनी जिद्व मनाए थे और एक साल तक किसानों ने देश की राजधानी में धरनें दिये पदत्रशन किया चक्काजान किया तो एक साल के बाद जब चुनावाने वाले थे तो हाथ जोड़के बोला हम ये तीनों कानून वापिस ले रहे है मैं इसे पूछना चाहता हूँ कि किसके कहने पे तो आपने कानून बनाए थे और किसके कहने पे आपने वापिस ले लिए सेंकडों किसानों की जान चली गई इस देश में किसान को जो हक और अधिकार मिलना चाहिए किसान के नमबर राजनी सब करते हैं किसान के नारे सब देते हैं लेकिन सही माइने में किसान उसके परिवार को भला और भविश्य अगर बेदर करना कोई चाहता है उन लोगों के प्रचान आपको करनी पड़ेगी मैं किसान परिवार में पैदा हुआ और मैं इसले बोलता हूँ कि मेरा जनम गाउ में नहीं हुआ मेरे पता जी एर फोर्स में थे तो जहां जा एर फोर्स का सेशन ता माहा हमारे पोस्टिंग होती थी लेकिन जो किसान के दर्द को नहीं समझ सकता जो किसान की मुश्कुल को नहीं समझ सकता वो सरफ भाशन दे सकता है और मैं यह बात बार बार बोलता हूं जब तक किसानों के बच्चे गरीब के बच्चे उन कुर्शे उपर नहीं बैठ जाएंगे चांसे इस देश की पर लाग होती है तब तक देश का कलना प्रदिश का कलना नहीं हो सकता जिसको पता होगा कि मुझे बैंक से गर 50,000 रुपे का लोन लेना है उस किसान की चप्पल गिस जाती है जूती घिस जाती है बैंक के चकर काटते का दो बार क्लर्क मिलेगा बोलेगा टेस्ट करके लाओ नो और को धन्ना सेट मोटा सामी को उद्योग पती बैंक मेनेजर को फोन कर दे तो दस क्रोड का चेक उसी घर पहुंचाता है बैंक मेनेजर लिके जाए तो इस बलेटर में फिलाल इतना है सचिन पाइलेट इस समय असंबूदित कर रहे हैं वालिंदू जी राकेश मोर्दिया नौजवान दोस्तों प्यारे बच्चों मैं सबसे पहले आप सभी लोगों का धन्यवाद करना चाहता हूं कि आपने आज हम सब के निमंदरन को सुविकार किया और इस किसान सम्मिलन में आप यहां सम्मिलित हुए हैं पिछले दो-तिन दिनों से इसी प्रकार के किसान सम्मिलन हम लोगों ने पहले नागौर में किये और कल मैं हनवानगर जिले में था पीली बिंगा में बहां पर भी हमने किसानों को एकत्रित संगटित और आगे बढ़ने के रास्ति के तरफ उनको उनसे बातें की उनकी बात जब मुझे आने का मौका मिला है आप सबने अपार्स नहीं और प्रेम दिया है मैं आप सबका कायल रहूंगा लेकिन आज जिस मुद्टे को लेकर हम पूरे परदेश में सभी किसानों को उनके जीवन में जो परिवर्ट लाने की उम्मीद हम देखना चाहते हैं किसानों के जीवन में किसानों के परिवार में किसानों के भवुष के लिए हम लोग क्या कर सकते हैं 75 साल बाद आज भी सरकारें आई और चली गए लेकिन इस देश में सबसे मैनती सबसे मांदार लेकिन दुर्भा के पर सबसे वंचित कोई वर्ग है तो वो किसान वर्ग है इस देश में दो तीहाई जन्ता जमीन पर काम करती है धर्ती का चीना चीर का रहनाज पैदा करती है 130 करणों का पेट पालते है उस किसान को जो मान सम्मान, साहिता, सयोग, मदद मिलनी चाहिए उसके बच्चों को जो भविश मिलना चाहिए वो मिल नहीं रहा और मैं सवाल पूछना चाहता हूँ उन लोगों से जो दिल्ली में 8 साल से सरकार में बैठे है ये वो भाजबा के साथ ही है जो चुनाप पचार में बोलते थे कि हम किसान की आमदनी दूगनी कर देंगे बोलो कहा की निगाभी जबी ने हमने तो नहीं कहा आपको वादा करने के लिए लेकिन बीजबी के साथियों ने कहा आप वोट दो हम किसान की आमदनी दूगनी कर देंगे सारी किसान बैठे हैं मैं आप से पूछना चाहता हूं किसी की अमने दुГनी होई किसानों की अगर कुछ दुगनी छोगनी हो रही है तो खाड की किमत पेटरोल की डीजल की बीच की यूरिया की बिजली की यह सारी किमतें आस्वान छू रही है कोई भला आदमी केंड की सरकार का करें बोलने को तयार नहीं है कि महंगाई कम करने की कोशिश भी करेंगे आप उनसे पूछो गैस का सिरिंडर 12 रुपे का क्यूं बिकरा है तो कहते हिंदुस्तान और पाकिस्तान आप पूछो किसान आज भुकमरी के कार बखड़ा है जो दो तीन बीगे में खेदी करते हैं उसमें क्या बशता होगा क्या पालता होगा क्या बचाता होगा यह सवाल पूछो तो केन की सरकार के लोग बीज़पी के साथी बोलते हैं हिंदुस्तान, पाकिस्तान, मुसल्मान, हिंदू, मंदिर, मस्जिद इसी चर्चा में लोगों को समेटना चाहते हैं लेकिन मैं चाहता हूँ, हम सब चाहते हैं किसान को एक ऐसी रूप रेखा देनी जरूरी है किसान को मदद अगर आप नहीं कर सकते हो तो किसान पे जो प्रहारा आपने किया था ये तीन जो काले कानून बनाए थे अपनी जिद्म मनाए थे और एक साल तक किसानों ने देश की राजधानी में धरने दिये पदर्शन किया, चक्का जाम किया तो एक साल के बाद जब चुनाम आने वाले थे तो हाथ जोड़के बोला, ये तीनों कानून वापिस ले रहे है और मैं इसे बूचना चाहता हूँ कि किसके कहने पे तो अपने कानून बनाए थे और किसके कहने पे अपने वापिस ले लिए सेंख़गों किसानों की जान चली गई कि इस देश में के सामको जो हक और अधिकार मिलना चाहिए एक किसानके नम राधनीज सब करते stain के नारे सब ते हैं में लेकिन सब्य खै़िए माईने में किसान उसके परिवार को भला और भशिश अगर बैदर करना कोई चाहता है उन लोगों के पहचान आपको करना पड़े गे कि मैं किसान परिवार में पैदा हुआ और मैं इसे बोलता हूँ कि मेरा जनम गाँ में नहीं हुआ मेरे पैता यह ठेमार होने थे तो जहां जां हiblick का सेशन दा मांहां हमारे पोस्टिंट होती थि लेकिन जो किसान के दर्द कर ने समझ सकता तो जो किसान की मुश्कुल को नहीं समझ सकता वो सरफ भाशन दे सकता है और मैं यह बात भार-बार बोलता हूं जब तक किसानों के बच्चे गरीब के बच्चे उन कुर्षयों पर नहीं बैठ जाएंगे जहां से देश की परदेश की नीतिया लाग होती है तब तक बेश का कलना परदेश का कलना नहीं हो सकता जिसको पता होगा कि मुझे बैंक से घर 50,000 रुपे का लोन लेना है उस किसान की चपल किस जाती है जूति कि जाती है बैंक चकर काटते का ते जोबार क्लर्क मिलेगा बोलेगा टैस करके लाओ죠 अजय overlap अधर काटेगा फिर किसी दलाल नाल को 25 रुपे पकड़ा पगड़ागा तब जाकर उसको मिलें कर पचाहँ जारुपे यह अखीकत मनि देश की पाइलेट इस समय असंभूदित कर रहा है इस किसान समयलन में आप यहां समलित हुए हैं पिछले दो-तिन दिनों से इसी प्रकार के किसान समयलन हम लोग हुने नागौर में किये और कल मैं हनवानगर जिले में था पीली बिन्गा में वहां पर भी हमने किसानों को एकत्रित संगटित और आगे बढ़ने के रास्ति के तरफ उनको उनसे बातें की उनकी बात को सुना अपनी बात को रखा शेखावटी की इस दर्ती पर बीरों की जमीन है एतिहासी की मिट्टी है और यहां पर जब जब मुझे आने का मौका मिला है आप सबने अपार्स ने औ हुआ हो उनके जीवन में जुप परिवर्दा लाने की उमीद डेखना चाहते हैं कि किसाणों के जीवन में किसाणों के परिवार में किसाणों के भविश के लिए हम लोग क्या कर सकते हैं पिचिम्ट साल बाद आज भी सरकारे आई और चली गई लेकिन इस देश में सबसे मेहनती सबसे मांदार लेकिन दुर्भागे वर्ष सबसे वंचित कोई वर्ग है तो वो किसान वर्ग है इस देश में दो ती हाई जन्ता जमीन पर काम करती है धती का सीना चीर का रहनाज पैदा करती है एक सो तीस करों लोगों का पेट पालते हैं उस किसान को जो मान समान साहिता सयोग मदद मिलनी चाहिए उसके बच्चों को जो भविश मिलना चाहिए वो मिल नहीं रहा और मैं सवाल पूछना चाहता हूँ उस लोगों से दिल्ली मे में आठ साल से सरकार में बैठे हैं यह वो भाजबा के साथ ही हैं जो छुनाब 50 में बोलते थे कि हम किसान की आमनिनी दुग्नि कर देंगे बोलो कहा कि निखा बीजेपी ने हमने तो नहीं का आपको वादा करने के लिए लेकिन बीजेपी के साथ हुने कि सारे किसान बैठें मैं आपसे पूछना चाहता हूं किसी की अंधनी दुगनी होई इस अगर कुछ दुगनी चौक नहीं हो रही हैं तो खाज की कीमत पेट्रोल की डीजल की बीच की यूरिया की बिजली की ये सारी कीमते आस्मान छू रही हैं कोई भला आदमी केंद की सरक का आख ये बोलने को तयार नहीं है कि महंगाई कम करने की कोशिश भी करेंगे आप उनसे पूछो गैस का सिलिंडर 12 रुपे का क्यों भिक रहा है तो कहते हिंदुस्तान और पाकिस्तान आप पूछो किसान आज भुकमरी के कार बखड़ा है जो दो तीन बीगे में खेदी करत हैं उस पर क्या बशता होगा क्या बचाता होगा यह सवाल पूछो तो केन की सरकार के लोग बीज़ेपे के साथ ही बोलते हैं हिंदुस्तान, पाकिस्तान, मुसल्मान, हिंदू, मंदिर, मस्जिद, इसी चर्चा में लोगों को समेटना चाहते हैं लेकिन मैं चाहता हूं हम सब चाहते हैं किसान को एक ऐसी रूप रेखा देनी जरूरी है किसान को मदद अगर आप नहीं कर सकते हो तो किसान पर जो प्रहारा आपने किया था ये तीन जो काले कानू बनाये थे अपनी जिद्व मनाये थे और एक साल तक किसानों ने देश की राजधानी में धरनें दिये परदर्शन किया चक्का जाम किया तो एक साल के बाद जब चुनाम आने वाले थे तो हाथ जोड़के बोला ये तीनों कानून वापिस ले रहे हैं अब मैं इसे पूछना चाहता हू कि किसके कहने पे तो आपने कानून बनाए थे और किसके कहने पे आपने वापिस ले रिए सेंख ईखड़ो किसानों की जान चली गई इस देश में किसान को जो हक और अधिकार मिलना चाहिए किसान के नमबर राजनी सब करते हैं किसान के नारे सब देते हैं लेकिन सही माइने में किसान उसके परिवार को भला और भविश्य अगर बेदर करना कोई चाहता है उन लोगों के पैचान आपको करनी पड़ेगी मैं एक किसान परिवार में पैदा हुआ और मैं इसले बोलता हूँ कि मेरा ज़नम गाउ में नहीं हुआ मेरे पता जी एरफोर्स में थे तो जहां जांए एरफोर्स का स्टेशन था माहां हमारे पोस्टिंग होती थी लेकिन जो किसान के दर्द को नहीं समझ सकता जो किसान की मुश्कुल नहीं समझ सकता वो सरफ भाशन दे सकता है और मैं ये बात बार बार बोलता हूँ जब तक किसानों के बच्चे गरीब के बच्चे उन कुर्शों पर नहीं बैठ जाएंगे उस किसान की चपल घिजाती है जूति के जाती है बैंक चकर काटते का दो बार क्लर्क मिलेगा बोलेगा टेस्ट करके लाओ नोटराइस करके लाओ ये प्रमान पत्र दो क्या गिर्वी रखोगे दस चकर काटेगा फिर किसी दलाल को दो पांच जारुपे पकड़ाएगा तब जाके उसको मिलें के पचाहजार हुए यह अखीकत मनिये देश की वज़स्था के अंदर और कोई धन्ना सेट मोटा सामी कोई उद्योगपती बैंक मेनेजर को फोन कर दे तो दस क्रोड का चेक उसे घर पहुंच जाता है बैंक मेनेजर लिके जाए तो इस बलेटर में फिलाल में मौजूद मेरे किसान भाईयों माताओं भेनों बुजर्गों नौजवान दोस्तों प्यारे बच्चों मैं सबसे पहले आप सबी लोगों का धन्यवाद करना चाहता हूं कि आपने आज हम सब के निमंतरन को सुविकार किया और इस किसान समयलन में आप यहां समलित पिछले दो तिन दिनों से इसी प्रकार के किसान समयलन हम लोगों ने पहले नागौर में किये और कल मैं हनवानगर जिले में था पीली बिंगा में बहां पर भी हमने किसानों को एकत्रित संगटित और आगे बढ़ने के रास्ति के तरफ उनको उनसे बातें की उनकी बात को सुना अपनी बात को रखा शेखावटी की इस दर्ती पर बीरों की जमीन है एतिहासी की मिट्टी है और यहां पर जब जब मुझे आने का मौका मिला है आप सबने अपार्स ने और प्रेम दिया है मैं आप सब का कायल रहूंगा लेकिन आज इस मुद्टे को लेकर हम पूर किसानों के जीवन में किसानों के परिवार में किसानों के भविश्च के लिए हम लोग क्या कर सकते हैं 75 साल बाद आज भी सरकारे आई और चली गए लेकिन इस देश में सबसे महनती सबसे मांदार लेकिन दुर्भा के पर सबसे वंचित कोई वर्ग है तो वह किसान वर्ग इस देश में दो तिहाई जन्ता जमीन पर काम करती है धर्टी का चीना चीर का रनाज पैदा करती है एक सो तीस करोड़ों का पेट पालते हैं उस किसान को जो मान समान सायता सयोग मदद मिलनी चाहिए उसके बच्चों को जो भविश मिलना चाहिए वो मिल नहीं रहा और मैं सवाल पूछना चाहता हूँ उन लोगों से जो दिल्ली में आठ साल से सरकार में बैठे हैं ये वो भाजबा के साथ ही हैं जो चुनाब पचार में बोलते थे कि हम किसान की आमदनी दुग नहीं कर देंगे बोलो कहा कि निगा बीजेपी ने हमने तो नहीं कि आपको वादा करने के लिए लेकिन बीजेपी के साथियों ने कहा आप वोट दो हम किसान की आमदनी दुग नहीं कर देंगे तो खाद की कीमत पेट्रोल की डीजल की बीज की यूरिया की बिजली की ये सारी कीमते आस्मान चू रही है कोई भला आदमी केंद की सरकार का करें बोलने को तयार नहीं है कि ये महंगाई कम करने की कोशिश भी करेंगे आप उनसे पूछो गैस का सिलिंडर 12 रुपे का क्यूं बिक रहा है तो कहते हिंदुस्तान और पाकिस्तान आप पूछो किसान आज भुकमरी के एक आर बखड़ा है जो दो तीन बीगे में खेदी करते हैं उसमें क्या बचता होगा यह सवाल पूछो तो केन की सरकार के लोग बीज़ेपे के साथ ही बोलते हैं हिंदुस्तान, पाकिस्तान, मुसल्मान, हिंदू, मंदिर, मस्जिद इसी चर्चा में लोगों को समिटना चाहते है लेकिन मैं चाहता हूँ, हम सब चाहते है किसान को एक ऐसी रूप रेखा देनी जरूबी है किसान को मदद अगर आप नहीं कर सकते हो तो किसान पर जो प्रहारा आपने किया था ये तीन जो काले कानू बनाए थे अपनी जिद्ब मनाए थे और एक साल तक किसानों ने देश की राजधानी में धरने दिये पदर्शन किया, चक्का जाम किया तो एक साल के बाद जब चुनावाने वाले थे तो हाथ जोड़के बोला, ये तीनों कानून वापिस ले रहे है अब मैं इसे पूछना चाहता हूँ कि किसके कहने पे तो आपने कानून बनाए थे और किसके कहने पे आपने वापिस ले लिए सेंकड़ों किसानों की जान चली गई इस देश में किसान को जो हाक और अधिकार मिलना चाहिए किसान के नमबर राजनी तो सब करते है किसान के नारे सब देते है लेकिन सही माइने में किसान उसके परिवार को भला और भविश अगर बेदर करना कोई चाहता है उन लोगों के पहचान आपको करनी पड़ेगी मैं किसान परिवार में पैदा हुआ और मैं इसले बोलता हूँ कि मेरा जर्म गाउ में नहीं हुआ मेरे पता जी एरफोर्स में थे तो जहां जा एरफोर्स का स्टेशन था माहा हमारे पोस्टिंग होती थी लेकिन जो किसान के दर्द को नहीं समझ सकता जो किसान की मुश्कुल को नहीं समझ सकता वो सरफ भाशन दे सकता है और मैं ये बात बार बार बोलता हूँ जब तक किसानों के बच्चे गरीब के बच्चे उन कुर्षे उपर नहीं बैठ जाएंगे जहां से इस देश की परदेश की नीतिया लाग होती है तब तक देश का कल्णा परदेश का कल्णा नहीं हो सकता जिसको पता होगा कि मुझे बैंक से गर 50,000 रुपे का लोन लेना है उसके सान की चपल घिजाती है जूती घिजाती है बैंक के चकर काटते काट दो बार क्लर्क मिलेगा बोलेगा टेस्ट करके लाओ नोटराइस करके लाओ ये प्रमान पत्र दो क्या गिर्वीर रखोगे दस चकर काटेगा फिर किसी दलाल को 25,000 रुपे पकड़ाएगा तब जाके उसको मिलें के 55,000 रुपे ये अखिकत मनिये देश की वदस्था के अंदर और धन्ना से मोटा सामी को उद्योगपती बैंक मेनेजर को फोन कर दे तो 10 क्रोड का चेक उसे घर पहुंच जाता है बैंक मेनेजर लिके तो इस ब और इस किसान सम्मिलन में मौजूद मेरे किसान भाईयों, माताओं, भेनों, बुजर्गों, नौजवान दोस्तों, प्यारे बच्चों, मैं सबसे पहले आप सबी लोगों का धन्यवाद करना चाहता हूं कि आपने आज हम सब के निमंदरन को सुविकार किया और इस किसान स सम्मिलन में आप यहां समलित हुए हैं, पिछले दो-तिन दिनों से इसी प्रकार के किसान सम्मिलन हम लोगों ने पहले नागोर में किये और कल में हनुआनगर जिले में था पीली बिन्गा में, बहाँ पर भी हमने किसानों को एकत्रित, संगटित और आगे बढ़ने के रास हैं, और यहां पर जब जब मुझे आने का मौका मिला है, आप सबने अपार्स ने और प्रेम दिया है, मैं आप सब का कायल रहूंगा, लेकिन आज इस बुद्दे को लेकर हम पूरे परदेश में सबी किसानों को उनके जीवन में जो परिवर्त अलाने की उम्मीद हम देख लिखना चाहते हैं, किसानों के जीवन में, किसानों के परिवार में, किसानों के भविश्च के लिए हम लोग क्या कर सकते हैं, 75 साल बाद आज भी सरकारे आए और चली गई, लेकिन इस देश में सबसे मेहनती, सबसे मांदार, लेकिन दुर्भा के वर सबसे वंचित कोई वर्ग है, तो वो किसान वर्ग है, इस देश में दो तिहाई जन्ता जमीन पर काम करती है, धरती का चीना चीर का रनाज पैदा करती है, 130 करों लोगों का पेट पालते हैं, उस किसान को जो मान सम्मान, साहिता, सयोग, मदद मिलनी चाहिए, उसके बच्चों को जो भविश् जाता हूँ, उन लोगों से जो दिल्ली में आठ साथ से सरकार में बैठे हैं, ये वो भाजबा के साथ ही हैं, जो चुनाब पचार में बोलते थे, कि हम किसान की आमनी दुग नहीं कर देंगे, बोलो कहा कि निगा बीजेपी ने, हमने तो नहीं कहा आपको वादा करने के ल अगर कुछ दुगनी चौगनी हो रही हैं, तो खाद की कीमत, पेट्रोल की, डीजल की, बीज की, यूरिया की, बिजली की, ये सारी कीमते आस्मान छू रही हैं, कोई भला आदमी केन की सरकार काकर ये बोलने को तयार नहीं हैं, कि ये महंगाई कम करने की कोशिश भी के, आप उनसे पूछो, गैस का सिलिंडर 12 रुपे का क्यूं बिकरा है, तो कहते हिंदुस्तान और पाकिस्तान, आप पूछो किसान आज भुकमनी के कार बखड़ा है, जो दो-तीन भीगे में खेदी करते हैं, उस पे क्या बचता होगा, क्या पालता होगा, क्या बचाता हो होगा, यह सवाल पूछो, तो केन की सरकार के लोग बीजेपी के साथी बोलते हैं, हिंदुस्तान, पाकिस्तान, मुसल्मान, हिंदू, मंदिर, मस्जिद, इसी चर्चा में लोगों को समेटना चाहते हैं, लेकिन मैं चाहता हूँ, हम सब चाहते हैं, किसान को एक ऐसी आपने किया था, ये तीन जो काले कानून बनाए थे, अपनी जिद्म मनाए थे, और एक साल तक किसानों ने देश के राजधानी में धरने दिये, पदर्शन किया, चक्का जाम किया, तो एक साल के बाद जब चुनाम आने वाले थे, तो हाथ जोड़के बोला, ये तीनों का चाता हूँ, कि किसके कहने पे तो आपने कानून बनाए थे, और किसके कहने पे आपने वापिस ले लिए, सेंकडों किसानों की जान चली गई, इस देश में किसान को जो हक और अधिकार मिलना चाहिए, किसान के नमबर राजनी सब करते हैं, किसान के नारे सब देते हैं, ल उन लोगों के पैसान आपको करनी पड़ेगी मैं किसान परिवार में पैदा हुआ और मैंसे बोलता हूं कि मेरा जर्म गाउं में नहीं हुआ मेरे पता जी एर फोर्स में थे तो जहां जांचा एर फोर्स का सेशन था माहा हमारे पोस्टिंग होती थी लेकिन जो किसान के दर्द को नहीं समझ सकता जो किसान की मुश्कुल को नहीं समझ सकता वो सरफ भाशन दे सकता है और मैं यह बात बार बार बोलता हूं जब तक किसानों के बच्चे गरीब के बच्चे उन कुर्शों पर नहीं बैठ जाएंगे जांसे इस देश की परदेश जिसको पता होगा कि मुझे बैंक से गर 50 रुपे का लोन लेना है उस किसान की चपल गिस्जाती जूती के ज्यूती ज़्याती है बैंक के चक्र काटते काटते हैं वार क्लर्क मिलेगा बोलेगा टेस्ट करके लाओ नोटराइस करके लाओ ये प्रमान पत्र दो क्या गिरूव और कोई धन्ना सेट मोटा सामी कोई उद्योग पती बैंक मेनेजर को फोन कर दे तो दस क्रोड का चेक उसी घर पहुंच आता है बैंक मेनेजर लिके जाए तो इस बलेटिन में फिलाल इतना है सचिन पाइलेट इस समय असंबोधित कर रहा है बालिंदू जी राकेश मोडिया जी मनीश यादव साब सुभाश मील जो खंडेला से आये हैं मंच पर उपस्तित सभी नितागन और इसके सांच सम्मिलन में मौजूद मेरे किसान भाईयों माताओं भेनों बुजर्गों नौजवान दोस्तों प्यारे बच्चों मैं सबसे पहले आप सबी लोगों का धन्य बात करना चाहता हूं कि आपने आज हम सब के निमंदरन को सुभीकार किया और इसके सांच सम्मिलन में आप यहां समलित हुए हैं पिछले दो-तिन दिनों से इसी प्रकार के किसान सम्मिलन हम लोगों ने पहले नागौर में किये और कल में हनवानगर जिले में था पीली बिन्गा में बहाँ पर भी हमने किसानों को एकत्रित संगटित और आगे बढ़ने के रास्ति के तरफ उनको उनसे बातें की उनकी बात को सुना अपनी बात को रखा शेखावटी की इस दर्ती पर बीरों की जमीन है एतिहासी की मिट्टी है और यहां पर जब जब मुझे आने का मौका मिला है आप सबने अपार्स ने और प्रेम दिया है मैं आप सब का कायल रहूंगा लेकिन आज इस मुद्टे को लेकर हम पूरे परदेश में सभी किसानो को उनके जीवन में जो परिवर्त लाने की उमीद हम देखना चाहते हैं किसानों के जीवन में किसानों के परिवार में किसानों के भविश्च के लिए हम लोग क्या कर सकते हैं 75 साल बाद आज भी सरकारे आई और चली गई लेकिन इस देश में सबसे मेहनती सबसे मांदार लेकिन दुर्भा के वर्ष सबसे वंचित कोई वर्ग है तो वो किसान वर्ग है इस देश में दो तिहाई जन्टा जमीन पर काम करती है धरती का चीना चीर का रहनाज पैदा करती है एक सो तीस करों लोगों का पेट पालते हैं उस किसान को जो मान समान सायता सयोग मदद मिलनी चाहिए उसके बच्चों को जो भविश मिलना चाहिए वो मिल नहीं रहा और मैं सवाल पूछना चाहता हूँ उन लोगों से जो दिल्ली में आठ साल से सरकार में बैठे हैं ये वो भाजबा के साथी हैं जो चुनाब पचार म ने कहा आप वोट दो हम किसान की आमगरी दुगनी कर देंगे से ले किसान बैठे है मैं आप से पूछ न चाहता हूं किसी की आमदनी दुगनी हो जोगनी हो रही है तो खाद की कीमत पैटरोल की डीन की बीज की यूरिया की बिजली की ये सारी किमते आस्वान चू रही है कोई भला आदमी केंद की सरकार का कर ये बोलने को तयार नहीं है कि महंगाई कम करने की कोशिश भी करेंगे आप उनसे पूछो गैस का सिलंडर 12 रुपे का क्यूं भिकरा है तो कहते हिंदुस्तान और प ये सवाल पूछो तो केंद की सरकार के लोग बीज़ेपे के साथ ही बोलते हैं हिंदुस्तान पाकिस्तान मुसल्मान हिंदू बंदिर बज्जित इसी चर्चा में लोगों को समेटना चाहते हैं लेकिन मैं चाहता हूँ हम सब चाहते हैं किसान को एक ऐसी रूप रेखा देनी जरूरी है किसान को मदद अगर आपने कर सकते हो तो किसान पर जो प्रहारा आपने किया था ये तीन जो काले कानून बनाये थे अपनी जिद्में बनाये थे और एक साल तक किसानों ने देश राजधानी में धरने दिये पदर्शन किया चक्का जाम किया तो एक साल के बाद जब चुनाम आने वाले थे तो हाथ जोड़के बोला ये तीनों कानून वापिस ले रहे हैं अब मैं इसे पूछना चाहता हूँ कि किसके कहने पे तो अपन कार मिलना चाहिए किसान के नमबर राजनी सब करते हैं किसान के नारे सब देते हैं लेकिन सही माइनने में किसान उसके परिवार को भला और भविश्य अगर बैठर करना कोई चाहता है उन लोगों के पैसान आपको करनी पड़ेगी मैं किसान परिवार में पैदा हुआ और लेकिन जो किसान के दर्द को नहीं समझ सकता जो किसान की मुश्कुल को नहीं समझ सकता वो सरफ भाशन दे सकता है और मैं यह बात बार-बार बोलता हूं जब तक किसानों के बच्चे गरीब के बच्चे उन कुर्शियों पर नहीं बैठ जाएंगे जहां से इस बेश की प्रद्श का करना नहीं हो सकता जिसको पता होगा कि मुझे बैंक से गर 50 रुपे का लोन लेना है उसके सान की चपल गिज जाती है जूती कि जाती है बैंक के चक्र काटते काट दो बार क्लर्क मिलेगा बोलेगा टेस्ट करके लाओ नोटराइस करके लाओ यह परमान पत्र द में कोई उद्योग पती बैंक मेनेजर को फोन कर दे तो दस क्रोड का चेक उसी घर पहुंचाता है बैंक मेनेजर लिखे जाता है तो सचिन पाइलेट इस समय असंबूदित कर रहे हैं वालिंदू जी राकेश मोडिया जी मनीश यादव साहब सुभाश मील जो खंडेला से आए हैं मंच पर उपस्तित सभी नितागन और इस किसान सम्मिलन में मौजूद मेरे किसान भाईयों माताओं भेनों बुजर्गों और जवान दोस्तों प्यारे बच्चों मैं सबसे पहले आप सभी लोगों का धन्यवाद करना चाहता हूं कि आपने आज हम सब के निमंदर किसान सम्मिलन हम लोगों ने पहले नागौर में किये और कल मैं हनवानगर जिले में था पीली बिंगा में बहाँ पर भी हमने किसानों को एकत्रित संगटित और आगे बढ़ने के रास्ति के तरफ उनको उनसे बातें की उनकी बात को सुना अपनी बात को रखा शेखावट स्ने और प्रेम दिया है मैं आप सबका कायल रहूंगा लेकिन आज जिस मुद्ध्य को लेकर हम पूरे परदेश में सबी किसानों को उनके जीवन में जो परिवर्त लाने की उमीद हम देखना चाहते हैं किसानों के जीवन में किसानों के परिवार में किसानों के भविश्च के लिए हम लोग क्या कर सकते हैं 75 साल बाद आज भी सरकारे आई और चली गई लेकिन इस देश में सबसे मेहनती, सबसे मांदार, लेकिन दुर्भा के वर्ष सबसे वंचित कोई वर्ग है, तो वो किसान वर्ग है इस देश में दो तिहाई जन्ता जमीन पर काम करती है धर्थी का चीना चीर का रहनाज पैदा करती है 130 करड़ों का पेट पालते है के बच्चों को जो भविश मिलना चाहिए वो मिल नहीं रहा और मैं सवाल पूछना चाहता हूं उन लोगों से जो दिल्ली में आठ साल से सरकार में बैठे हैं ये वो भाजबा के साथ ही हैं जो चुनाब पचार में बोलते थे कि हम किसान की आमनी दुग नहीं कर देंगे बो मैं आपसे पूछना चाहता हूं किसी की अंधनी दुग नहीं किसानों की अगर कुछ दुग नहीं हो रही है तो खाद की कीमत पेट्रॉल की डीजल की बीज की यूरिया की बिजली की ये सारी कीमते आस्मान छू रही हैं कोई भला आदमी केंद की सरकार का आकर ये बोलने क को तयार नहीं है कि महंगाई कम करने की कोशिश भी करेंगे आप उनसे पूछो गैस का सिलिंडर बारास रुपे का क्यूं भिकरा है तो कहते हिंदुस्तान और पाकिस्तान आप पूछो किसान आज भुकमरी के गार बखड़ा है जो दो तीन भीगे में खेदी करते हैं उस पे क्या बशता होगा क्या पालता होगा क्या बचाता होगा यह सवाल पूछो तो किन की सरकार के लोग बीजेपे के साथ ही बोलते हैं हिंदुस्तान पाकिस्तान मुसल्मान हिंदू मंदिर मस्जिद इसी चर्चा में लोगों को समेटना चाहते हैं लेकिन मैं चाहता हूं हम किसान पर प्रहारा आपने किया था यह तीन जो काले कानून बनाय थे अपनी जिद्म मनाय थे और एक साल तक किसान होने देश-के-राजदानी में धरन दिये प्रदुशन किया चक्ला Become किया टो एक साल के बाद aur जोड़के बोला हम ये तीनों कानून वापिस ले रहे हैं मैं इसे पूछना चाहता हूँ कि किसके कहने पे तो अपने कानून बनाए थे और किसके कहने पे आपने वापिस ले लिए सेखड़ों किसानों की जान चली गई इस देश में किसान को जो हक और अधिकार मिलना चाहिए किसान के नमबर रायनी सब करते हैं किसान के नारे सब देते हैं लेकिन सही माइने में किसान उसके परिवार को भला और भविश अगर बेतर करना कोई चाहता है उन लोगों के पैसान आपको करनी पड़ेगी मैं एक किसान परिवार में पैदा हुआ और मैं से बोलता हूंब कि मेरा जनम गाउम में नहीं हूआ मेरे पता जी ऐर फोर्स में थे तो जहां-जा एर फोर्स का सेशन दा माहा हमारे पोस्टिंग होती थी है लेकिन जो किसान के दर्द को नहीं समझ सकता तो खिसान की मुश्क्रों नहीं समस्कता वो सिर्फ भाशान देसकता है और मैं ये बार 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 बोलता हूँ जब तक किसानों के बत्चे गरीब के बच्षे उन कुर्शें पने बैठ जाएंगे जहां से इस देश की पर की नीतिया लाग होती है तब तक देश का कलना प्रदेश का कलना नहीं हो सकता जिसको पता होगा कि मुझे बैंक किसेगर 50,000 रुपे का लोन लेना है उस किसान की चपल किस जाती है जूती किस जाती है बैंक के चकर काटते काटते हैं तो बार क्लर्क मिलेगा बोलेगा टेस्ट करके लाओ नोटराइस करके लाओ ये प्रमान पत्र दो क्या गिर्वी रखोगे दस चकर काटेगा फिर किसी द करोड का चेक उसी घर पहुंचाता है बैंक बैंक बेनेजर लिके जाएं तो इस बलेटर में फिलाल इतना है सचिन पाइलेट इस समय असंबूदित कर रहे हैं बालिंदू जी राकेश मोडिया जी मनीश यादव साहब सुभार शमील जो खंडेला से आये हैं मंच पर उपस अजो कि आज़ हम सब के निमंदरन को सुभिकार किया और इस किसान समयलन में आप यहां सम्लित हुए हैं पिछ़ले दू-تिन दिनों से इसी प्रकार के किसान समयलन हम लोगों ने पहले नागौर में किये और कल मैं हनवानगर जले में था पीली बंगा में बहाँ पर हमने क किसानों को एकत्रित संगटित और आगे बढ़ने के रास्ति के तरफ उनको उनसे बातें की उनकी बात को सुना अपनी बात को रखता शेकावड़ी की दरती पर बीरों की जमीन है एतिहासी की मिट्टी है और यहां पर जब जब मुझे आने का मौका मिला है आप सबने अपार स्ने और प्रेम दिया है मैं आप सबका कायल रहूंगा लेकिन आज इस मुद्टे को लेकर हम पूरे परदेश में सबी किसानों को उनके जीवन में जो परिवर्त लाने की उम्मीद हम देखना चाहते हैं किसानों के जीवन में किसानों के परिवार में किसानों के भविष्छ के लिए हम लोग क्या कर सकते हैं 75 साल बाद आज भी सरकारेmaं आई और चली गई लेकिन इस देश में सबसे मेहनती सबसे मांदार लेकिन दुरबादी वश्ट सबसे वंचित कोई वरग है तो वो किसान वर्ग है इस देश में दो तिहाई जन्ता जमीन पर काम करती है धती का चीना चीर का रहनाज पैदा करती है 130 करूड लोगों का पेट पालते है उस किसान को जो मान समान साहिता सयोग मदद मिलनी चाहिए उसके बच्चों को जो भविश मिलना चाहिए वो मिल नहीं रहा और मैं सवाल पूछना चाहता हूँ उन लोगों से जो दिल्ली में आठ साल से सरकार में बैठे है ये वो भाजपा के साथ ही है जो चुनाप पचार में बोलते थे कि हम किसान की आमदनी दुगनी कर देंगे बोलो कहा की निकाब बीजेपी ने हमने तो नहीं कहा आपको वादा करने के लिए लेकिन बीजेपी के साथियों ने कहा आप वोट दो हम किसान की आमदनी दुगनी कर देंगे सारी किसान बैठे है मैं आपसे पूछना चाहता हूँ किसी की अम्दनी दुगनी हुई किसानों की अगर कुछ दुगनी सोगनी हो रही है तो खाद की कीमत पेटरोल की डीजल की बीच की यूरिया की बिजली की ये सारी कीमते आस्मान चू रही है कोई भला आदमी केन की सरकार का आकर ये बोलने को तयार नहीं है कि महंगाई कम करने की कोशिश भी करेंगे आप उनसे पूछो गैस का सिलिंडर 12 रुपे का क्यूं बिकरा है तो कहते हिंदुस्तान और पाकिस्तान आप पूछो किसान आज भुकमरी के गार बखड़ा है जो दो तीन बीगे में खेदी करते हैं उस पे क्या बचता होगा क्या पालता होगा क्या बचाता होगा यह सवाल पूछो तो केन की सरकार के लोग बीजेपी के साथी बोलते हैं हिंदुस्तान पाकिस्तान मुसल्मान हिंदू मंदिर मस्जिद इसी चर्चा में लोगों को समेटना चाहते हैं लेकिन मैं चाहता हूँ हम सब चाहते हैं किसान को एक ऐसी रूप रेका देनी जरूरी है किसान को मदद अगर आप नहीं कर सकते हो तो किसान पर जो प्रहारा आपने किया था यह तीन जो काले कानून बनाए थे अपनी जिद्व मनाए थे और एक साल तक किसानों ने देश की राजधानी में धरने दिये पदर्शन किया चक्का जाम किया तो एक साल के बाद जब चुनाम आने वाले थे तो हाथ जोड़के बोला यह तीनों कानून वापिस ले रहे हैं अब मैं इसे पूछना चाहता हूँ कि किसके कहने पे तो आपने कानून बनाए थे और किसके कहने पे आपने वापिस ले लिए सेंकडों किसानों की जान चली गई इस देश में किसान को जो हक और अधिकार मिलना चाहिए किसान के नमबर राज नीत सब करते हैं किसान के नारे सब देते हैं लेकिन सही यह माइनने में किसान उसके परिवार को भला और भविश अगर बैदर करना कोई चाहता है उन लोगों के पैसान आपको करनी पड़े लेकिन जो किसान के दर्द को नहीं समझ सकता जो किसान के मुश्कुल को नहीं समझ सकता वो सरफ भाशन दे सकता है और मैं यह बात बार बार बोलता हूं जब तक किसानों के बच्चे गरीब के बच्चे उन कुर्शे उपर नहीं बैठ जाएंगे जहां से बेश की परदेश क कि नीतिया लाग होती है तब कर देश का कल्णान प्रदिश का कल्णान नहीं हो सकता जिसको पता होगा कि मुझे बैंक से गर 50,000 रुपे का लोन लेना है उस किसान की चपल घिज जाती है जूती घिज जाती है बैंक के चकर काटते काटते हैं दो बार क्लर्क मिलेगा बोलेग रखोगे दस चकर काटेगा फिर किसी दलाल को दो पांच जार रुपे पकड़ाएगा तब जाके उसको मिले के पचाहईजार रुपे यह अखिकत मनिये देश की विजस्था के अंदर और धन्ना से मोटा सामी को उद्योग पती बैंक मेनेजर को फोन कर दे तो दस क्रोड क सबी नितागन और इस किसान सम्मिलन में मौजूद मेरे किसान भाईयों माताओं भेनों बुजर्गों नौजवान दोस्तों प्यारे बच्चों मैं सबसे पहले आप सबी लोगों का धन्यवाद करना चाहता हूं कि आपने आज हम सब के निमंदरन को सुविकार किया और इस पहले नागौर में किये और कल मैं हनवानगर जिले में था पीली बिंगा में बहाँ पर भी हमने किसानों को एकत्रित संगटित और आगे बढ़ने के रास्ति के तरफ उनको उनसे बातें की उनकी बात को सुना अपनी बात को रखा शेकावड़ी की इस दर्ती पर बीरों की जमीन है एतिहासी की मिट्टी है और यहां पर जब जब मुझे आने का मौका मिला है आप सबने अपार्स ने और प्रेम दिया है मैं आप सबका कायल रहूंगा लेकिन आज इस मुद्टे को लेकर हम पूरे परदेश में सभी किसानों को उनके जीवन में जो परिवर्त लान किने की उमीद हम देखना चाहते हैं अ-ई किसानों के जीवन में किसानों के परिवार में किसानों के भविश्य के लिए हम लोग क्या कर सकते हैं 75 साल बाद आज भी सरकारे आएए और चली गई लेकिन इस देश में सबसे मेहनती सबसे मांदार लेकिन दुर्भा के पर सबसे वंचित कोई वर्ग है तो वो किसान वर्ग है इस देश में दोती हाई जन्ता जमीन पर काम करती है धर्ती का छीना चीर का रनाज पैदा करती है 130 करों लोगों का पेट पालते है कि बच्चों को जो भविश मिलना चाहिए वो मिल नहीं रहा है और मैं सवाल पूछना चाहता हूँ उन लोगों से जो दिल्ली में आठ साल से सरकार में बैठे हैं ये वो भाजबा के साथ ही हैं जो चुनाब पचार में बोलते थे कि हम किसान की आमनी दुग नहीं कर देंगे बोलो कहा की निगा बीजेपी ने हमने तो नहीं का आपको वादा करने के लिए लेकिन बीजेपी के साथियों ने कहा आप वोट दो हम किसान की आमनी दुग नी कर देंगे सारी किसान बैठे हैं मैं आप से पूछना चाहता हूँ किसी की अमनी दुगनी होई किसानों की अगर कुछ दुगनी जौगनी हो रही है तो खाद की किमत पेटरोल की, डीजल की, बीच की, यूरिया की, बिजली की ये सारी किमतें आस्मान चू रही है कोई भला आदमी केंद की सरकार का आका ये बोलने को तयार नहीं है कें महंगाई कम करने की कोशिश भी करेंगे आप उनसे पूछो गैस का सिलिंडर 12 रुपे का क्यूं बिकरा है तो कहते हिंदुस्तान और पाकिस्तान आप पूछो किसान आज भुकमरी के का आर बखड़ा है जो दो तीन बीगे में खेदी करते हैं उस पे क्या बचता होगा क्या पालता होगा क्या बचाता होगा ये सवाल पूछो तो केंद की सरकार के लोग बीजेपी के साथ ही बोलते हैं हिंदुस्तान, पाकिस्तान, मुसल्मान, हिंदू, मंदिर, मस्जिद इसी चर्चा में लोगों को समेटना चाहते हैं लेकिन मैं चाहता हूँ, हम सब चाहते हैं किसान को एक ऐसी रूप रेखा देनी जरूरी है किसान को मदद अगर आपने कर सकते हो तो किसान पे जो प्रहारा आपने किया था ये तीन जो काले कानून बनाए थे अपनी जिद्व मनाए थे और एक साल तक किसानों ने देश की राजधानी में धरने दिये पदर्शन किया, चक्का जाम किया तो एक साल के बाद जब चुनाम आने वाले थे तो हाथ जोड़के बोला, ये तीनों कानून वापिस ले रहे है अब मैं इसे पूछना चाहता हूँ कि किसके कहने पे तो आपने कानून बनाए थे और किसके कहने पे आपने वापिस ले लिए सेंखड़ों किसानों की जान चली गई इस देश में किसान को जो हक और अधिकार मिलना चाहिए किसान के नमबर राजनी सब करते हैं किसान के नारे सब देते हैं लेकिन सही माइने में किसान उसके परिवार को भला और भविश अगर बेदर करना कोई चाहता है उन लोगों के पैचान आपको करनी पड़ेगी मैं एक किसान परिवार में पैदा हुआ और मैं इसले बोलता हूँ कि मेरा जर्म गाउ में नहीं हुआ मेरे पता जी एर फोर्स में थे तो जहां जा एर फोर्स का सेशन था वहां हमारे पोस्टिंग होती थी लेकिन जो किसान के दर्द को नहीं समझ सकता जो किसान के मुश्कुल को नहीं समझ सकता वो सरफ बाज़न दे सकता है और मैं ये बात बार बार बोलता हूँ जब तक किसानों के बच्चे गरीब के बच्चे उन कुर्शे उपर नहीं बैठ जाएंगे से प्रदेश की प्रदेश की नित्यान लागों होती है तब तक भी इसका कल्लान प्रदेश का कल्लान नहीं हो सकता है जिसको पता होगा कि मुझसे बैंक से 15 9 रुपई का लोन लेना है उस किसान की चप पर consider जाती है जूति किस्जा है बैंक के टेस्ट करके लाओ नोटराइज करके लाओ ये प्रमान पत्र दो क्या गिर्वी रखोगे दस चक्र काटेगा फिर किसी दलाल को दो पांच जार रुपे पकड़ाएगा तब जाके उसको मिलें के पचाहईजार रुपे यह अखीकत मनिये देश की वज़स्था के अंदर और धन्ना सेट मोटा सामी को उद्योगपती बैंक मेनेजर को फोन कर दे तो दस क्रोड का चेक उसे घर पहुंच जाता है बैंक मेनेजर लिके जाएगा तो इस ब्लेटर में फिलाल इतना है है सचिन पाइलेट इस समय असंबूदित कर रहे हैं बालिंदू जी राकेश मोड़ पुर्गों नौजवान दोस्तों प्यारे बच्चों मैं सबसे पहले आप सभी लोगों का धन्यवाद करना चाहता हूं कि आपने आज हम सब के निमंदरन को सुविकार किया और इस किसान सम्मेलन में आप यहां समलित हुए हैं पिछले दो-तिन दिनों से इसी प्रकार के किसान सम्मेलन हम लोगों ने पहले नागौर में किये और कल मैं हनवानगर जिले में था पीली बिंगा में बहां पर भी हमने किसानों को एकत्रित संगटित और आगे बढ़ने के रास्ति के तरफ उनको उनसे बातें की उनकी बात जब मुझे आने का मौका मिला है आप सबने अपार्स नहीं और प्रेम दिया है मैं आप सबका कायल रहूंगा लेकिन आज जिस मुद्धे को लेकर हम पूरे परदेश में सभी किसानों को उनके जीवन में जो परिवर्ट अलाने की उम्मीद हम देखना चाहते हैं किसानों के जीवन में किसानों के परिवार में किसानों के भविश्च के लिए हम लोग क्या कर सकते हैं 75 साल बाद आज भी सरकारे आई और चली गई लेकिन इस देश में सबसे मेहनती, सबसे मांदार लेकिन दुर्भा के वर्ष सबसे वंचित कोई वर्ग है तो वो किसान वर्ग है इस देश में दोती हाई जन्ता जमीन पर काम करती है धर्थी का सीना चीर का रनाज पैदा करती है 130 करों लोगों का पेट पालते है उस किसान को जो मान सम्मान साहिता सयोग मदद मिलनी चाहिए उसके बच्चों को जो भविश मिलना चाहिए वो मिल नहीं रहा और मैं सवाल पूछना चाहता हूँ उन लोगों से जो दिल्ली में 8 साल से सरकार में बैठे है ये वो भाजबा के साथ ही है तो चुनाप पचार में बोलते थे कि हम किसान की आमनी दुग नि कर देंगे बोलो कहा की निगा बीजेपी ने हमने तो नहीं कि आपको वादा करने के लिए लेकिन बीजेपी के साथियों ने कहा आप वोट दो हम किसान की आमनी दुगनी कर देंगे सारे किसान बैठें मैं आपसे पूछना चाहता हूँ किसी की आमनी दुगनी होई किसानों की अगर कुछ दुगनी जुगनी हो रही है तो खाद की कीमत पेट्रोल की डीजल की बीज की यूरिया की बिजली की ये सारी किमते आस्वान छू रही हैं कोई भला आदमी केंद की सरकार आकर ये बोलने को तयार नहीं है कें महंगाई कम करने की कोशिश भी करेंगे आप उनसे पूछो गैस का सिलिंडर बारास रुप्रेगा क्यों बिकरा है तो कहते हिंदुस्तान और पाकिस्तान आप पूछो किसान आज भुकमरी के कहार बखडा है जो दो तीन बीगे में खेदी करते हैं उस पे क्या बचता लगारा यह सवाल पूछो तो केन के सरकार के लोग बीजबी के साथी बोलते हैं हिंदुस्तान पाकिस्तान मुसलमान हिंदू मंदिर मजजिद इसी चर्चा में लोगों को समेटना चाहते हैं लेकिन मैं चाहता हूँ हम सब चाहते हैं किसान को एक ऐसी रूप रेका देनी जरूरी है किसान को मदद अगर आप नहीं कर सकते हो तो किसान पर जो प्रहारा आप ने किया था ये तीन जो काले कानून बनाए थे अपनी जिद्वें मनाए थे और एक साल तक किसानों ने देश के राजधानी में धरने दिये परदेशन किया चक्का जाम किया तो एक साल के बाद जब चुनाम आने वाले थे तो हाथ जोड़ के बोला ये तीनों कानून वापिस ले रहे हैं मैं इसे पूछना चाहता हूँ कि किसके कहने पे तो आपने कानून बनाए थे और किसके कहने वे आपने वापस ले लिए सेकड़ों किसानों की जान चली गई इस देश में किसान को जो हक और अधिकार मिलना चाहिए किसान के नमब राजनी सब करते हैं किसान के नारे सब देते हैं लेकिन सही माइने में किसान उसके परिवार को भला और भविश अगर बेतर करना कोई चाहता है उन लोगों के पैचान आपको करनी पड़ेगे मैं किसान परिवार में पैदा हुआ और मैसले बोलता हूँ कि मेरा जर्म गाउ में नहीं हुआ मेरे पता जी एर फोर्स में थे तो जहां जा एर फोर्स का सेशन था माहा हमारे पोस्टिंग होती थी लेकिन जो किसान के दर्दों नहीं समझ सकता जो किसान की मुश्कुल नहीं समझ सकता वो सिर्फ बाशन दे सकता है और मैं यह बार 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 बोलता हूं जब तक किसानों के बच्चे गरीब के बच्चे उन कुर्सों पर नहीं बैढ़ जाएंगे जहां से बेश की परदिश की नीते अलाग होती है तब पर बेश का कल्णा परदिश का कल्णा नहीं हो सकता जिसको पता होगा कि मुझे बैंक स गर 50,000 रुपे का लोन लेना है उस किसान की चपल घिज जाती है जूती घिज जाती है बैंक के चकर काटते काटते हैं दो बार क्लर्क मिलेगा बोलेगा टेस्ट करके लाओ नोटराइस करके लाओ ये प्रमान पत्र दो क्या गिर्वी रखोगे 10 चकर काटेगा फिर किसी दला जाल को 25,000 रुपे पकड़ाएगा तब जाके उसको मिलें के 50,000 रुपे ये अखिकत मनिये देश की अस्था के अंदर और और धन्ना सेट मोटा सामी को उद्योगपती बैंक मेनेजर को फोन कर दे तो 10 क्रोड का चेक उसी घर पहुंचाता है बैंक बैंक बैंजर लिके जा बालिंदू जी, राकेश मोरदिया जी, मनीश यादव साहब, सुभाश मील जो खंडेला से आए हैं, मंच पर उपस्तित, सभी नितागन और इस किसान सम्मिलन में मौजूद, मेरे किसान भाईयों, माताओ, भेनों, बुजर्गों, और जवान दोस्तों, प्यारे बच्चो मैं सबसे पहले, आप सभी लोगों का धन्यवाद करना चाहता हूँ, कि आपने आज हम सब के निमंदरन को सुभिकार किया, और इस किसान सम्मिलन में आप यहां सम्मिलित हुए हैं पिछले दो-तिन दिनों से इसी प्रकार के किसान सम्मिलन हम लोगों ने पहले नागोर में किये, और कल मैं हनवानगर जिले में था, पीली बिंगा में, बहां पर भी हमने किसानों को एकत्रित, संगटित, और आगे बढ़ने के रास्ति के तरफ उनको उनसे बातें की, उनक अब जब मुझे आने का मौका मिला है, आप सबने अपार्स नहीं और प्रेम दिया है, मैं आप सब का कायल रहूंगा, लेकिन आज इस मुद्धे को लेकर हम पूरे परदेश में सभी किसानों को उनके जीवन में, जो परिवर्त अलाने की उम्मीद हम देखना चाहते हैं, जाली गई, लेकिन इस देश में सबसे मेनती, सबसे मांदार, लेकिन दुर्भा के पर सबसे वंचित कोई वर्ग है, तो वो किसान वर्ग है, इस देश में दो तीहाई जन्नता जमीन पर काम करती है, धर्ति का छीनाचीर का रहनाज पैदा करती है, 130 करों लोगों का पेट पालते हैं वह सवार पूच्छा पूल को जो मान सम्मान साहिता सयोग मदद us seguinte उसके बच्रों को भविष्विस्विल ना चाहिए वह मिल नहीं रहा है मैं सवाल पूच्छना चाहता हूं उन लोगों से जिली में 8 साल से सब्सक्रार में बैठें यह भाजबा के साथ ही है जो चुनाव पचार में बोलते थे कि हम किसान की आमनी दूग नी कर देंगे बोलो कहा के निकाब बीजेपी ने हमने तो नहीं कहा आपको वदा करने के लिए लेकिन बीजेपी के सजाहतियों ने कहा आप वोड़ दो ह हम किसान की आमनी दुगनी कर देंगे कि सारी किसान बैठें मैं आप से पूछना चाहता हूं किसी की आमनी दुगनी होई किसानों की अगर कुछ दुगनी चोगनी हो रही है भुकमरी के कार बखड़ा है जो दो तीन भीगे में खेदी करते हैं उसमें क्या बचाता होगा यह सवाल पूछो तो केन की सरकार के लोग बीजेपी के साथ ही बोलते हैं हिंदुस्तान पाकिस्तान मुसल्मान हिंदू मंदिर मस्जिद इसी चर्चा में लोगों को समेटना च चाहता हूं हम सब चाहते हैं किसान को एक ऐसी रूप रेखा देनी जरूरी है किसान को मदद अगर आप नहीं कर सकते हो तो किसान पर जो प्रहारा आपने किया था ये तीन जो काले कानू बनाये थे अपनी जिद्व मनाये थे और एक साल तक किसानों ने देश की राजधान यान शाNा वाने वाले थे तो हाद जोड़ के बोल आप ये तींअगानुन वापिस ले रहे छाना और हम सब्सक्रान कोठा कि मिर्णा चाएं ऑर किसके कहने आपने वापिस ले लिए सेंकड़ों किसानों की जान चली गई कि इस देश में किसान को जोह और अधिकार मिलना चाहिए किसान के नम्रानी सब करतें किसान के नारे सब अधे लिकिन से मारिय में किसानने परिवार को भला और भविष अगर पैतर करना कोई चाहता है उन लोगों के पैचान आपको करनी पड़ेगी मैं किसान परिवार में पैदा हुआ और मैं इसले बोलता हूं कि मेरा जर्म गाउं में नहीं हुआ मेरे पता जी एर फोर्स में थे तो जहां जा एर फोर्स का सेशन था माहा हमारे पोस्टिंग होती थी लेकिन जो किसान के दर्द को नहीं समझ सकता जो किसान की मुश्कल को नहीं समझ सकता वो सरफ बाशन दे सकता है और मैं यह बार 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 बोलता हूं जब तक किसानों के बच्चे गरीब के बच्चे उन कुर्शों पर नहीं बैठ जाएंगे चाहं से इस देश की प्रदेश की नीतिया लाग होती है तब तक बेश का कलना प्रदेश का कलना नहीं हो सकता जिसको पता होगा कि मुझे बैंक से गर 50,000 रुपे का लोन लेना है उस किसान की चपल गिज़ जाती है जूती गिज़ जाती है बैंक के चकर काटते काटते हैं दो बार क्लर्क मिलेगा आप बोलेगा टेस करके लाओ नोटराइस करके लाओ ये प्रमान पत्र दो क्या जोगपती बैंक मेनेजर को फोन कर दे तो दस क्रोड का चेक उसी घर पहुंचाता है बैंक मेनेजर लिके जाए तो इस में फिलाल इतना है सचिन पाइलेट इस समय असंबूदित करता है वालिंदू जी राकेश मोरदिया जी मनीश यादव साहब सुभाश मील जो खंडेल अगरे बच्चों मैं सबसे पहले आप सभी लोगों का धन्यवाद करना चाहता हूं कि आपने आज हम सब के निमंदरन को सुभिकार किया और के सUNGर्ट में आप यहां सम्लित हुए है पिछले दो-तिन दिनों से इसी प्रकार के किसान समेलन हम लोगों ने पहले नागौर में किये और कल में हनुआन गर जिले में था पीली बिन्गा में बहाँ पर भी हमने किसानों को एकत्रित संगटित और आगे बढ़ने के रास्ति के तरफ उनको उनसे बातें की उनकी बा पर जब जब मुझे आने का मौका मिला है आप सबने अपार्स नहीं और प्रेम दिया है मैं आप सबका कायल रहूंगा लेकिन आज जिस मुद्ध को लेकर हम पूरे परदेश में सभी किसानों को उनके जीवन में जो परिवर्ट अलाने की उम्मीद हम देखना चाहते हैं किसानों के जीवन में, किसानों के परिवार में, किसानों के भविश के लिए हम लोग क्या कर सकते हैं 75 साल बाद आज भी सरकार हम और चली गई लेकिन इस देश में सबसे महनती, सबसे मांदार लेकिन दुर्बा के अबस सबसे वंचित कोई वर्ग है तो वो किसान वर्ग है इस देश में दो ती हाई जन्दा जमीन पर काम करती है धर्दी का छीना चीर का रहनाज पैदा करती है 130 करूलों का पेट पालते है उस किसान को जो मान सम्मान साहिता सयोग मदद मिलनी चाहिए उसके बच्चों को जो भविश मिलना चाहिए वो मिल नहीं रहा और मैं सवाल पूछना चाहता हूँ उन लोगों से जो दिल्ली में आठ साल से सरकार में बैठे है ये वो भाजबा के साथ ही हैं जो चुनाब पचार में बोलते थे कि हम किसान की आमनी दुगनी कर देंगे बोलो कहा की निकाब बीजेपी ने हमने तो नहीं का आपको वादा करने के लिए लेकिन बीजेपी के साथियों ने कहा आप वोट दो हम किसान की आमनी दुगनी कर देंगे कि सारे किसान बैठे हैं मैं आपसे पूछना चाहता हूँ किसी की अमने दुखनी हुई किसानों की अगर कुछ दुखनी जोगनी हो रही है तो खाज की कीमत पेटरोल की डीजल की बीजकी यूरिया की बिजली की ये सारी किमतियासमान चू रही है कोई भला आदमी केम की सरकार का आख ये बोलने को तयार नहीं है के महंगाई कम करने की कोशिश भी करेंगे आप उनसे पूछो गैस का सिलिंडर 12 रुपे का क्यों भिकरा है तो कहते हिंदुस्तान और पाकिस्तान आप पूछो किसान आज भुक पीज़ेपे के साथी बोलते हैं हिंदुस्तान पाकिस्तान मुसल्मान हिंदू मंदिर मस्जिद इसी चर्चा में लोगों को समेटना चाहते हैं लेकिन मैं चाहता हूं हम सब चाहते हैं किसान को एक ऐसी रूप रेखा देनी जरूरी है किसान को मदद अगर आप नहीं कर सक और एक साल तक किसानों ने देश की राजधानी में धरने दिये प्रदर्शन किया चक्का जाम किया तो एक साल के बाद जब चुनावाने वाले थे तो हाथ जोड़ के बोला यह तीनों कानून वापस ले रहे हैं अब मैं जब पूछना चाहता हूं कि किस के कहने पर तो अपन मिलना चाहिए किसान के नमबर राजनीद सब तरते हैं किसान के नारे सब देते हैं लेकिन सही माइने में किसान उसके परिवार को भला और भविश अगर बेटर करना कोई चाहता है उन लोगों के पैचान आपको करनी पड़ेगी मैं किसान परिवार में पैदा हुआ और मैं इसले बोलता हूँ कि मेरा जर्म गाव में नहीं हुआ मेरे पता जी एर फोर्स में थे तो जहां जा एर फोर्स का सेशन था माहा हमारे पोस्टिंग होती थी लेकिन जो किसान के दर्द को नहीं समझ सकता जो किसान की मुश्कुल को नहीं समझ सकता वो सरफ भाशन दे सकता है और मैं ये बात बार बार बोलता हूं जब तक किसानों के बच्चे गरीब के बच्चे उन कुर्शे उपर नहीं बैठ जाएंगे जांसे इस देश की को नहीं हो सकता जिसको पता होगा कि मुझे बैंक से गर 50,000 रुपे का लोन लेना है उसके सान की चपल गिस जाती है जूती किस जाती है बैंक के चकर काटते काटते हैं दो बार क्लर्क मिलेगा बोलेगा टेस्ट करके लाओ नोटराइस करके लाओ ये प्रमान पत्र दो क्या किर्वी रखोगे दस चकर काटेगा फिर किसी दलाल को दो पांच जारुपे पकड़ाएगा तब जाके उसको मिले के पचाहई जारुपे ये अखीकत मनिये देश की विश्था के अंदर और धन्ना सेट मोटा सामी को उद्योगपती बैंक मेनेजर को फोन कर दे तो दस क्र सपर उपस्तित सभी नितागन और इस किसान सम्मिलन में मौजूद मेरे किसान भाईयों माताओं भेनों बुजर्गों नौजवान दोस्तों प्यारे बच्चों मैं सबसे पहले आप सभी लोगों का धन्यवाद करना चाहता हूं कि आपने आज हम सब के निमंदरन को सुवि पहले नागौर में किये और कल मैं हनवानगर जिले में था पीली बिंगा में बहां पर भी हमने किसानों को एकत्रित संगटित और आगे बढ़ने के रास्ति के तरफ उनको उनसे बातें कि उनकी बात को सुना अपनी बात को रखा शेकावटी की इस दर्ती पर बीरों की जम का कायल रहूंगा लेकिन आज जिस मुद्ध को लेकर हम पूरे परदेश में सबी किसानों को उनके जीवन में जो परिवर्त लाने की उम्मीद हम देखना चाहते हैं किसानों के जीवन में किसानों के परिवार में किसानों के भविश के लिए हम लोग क्या कर सकते हैं 75 साथ बाद आज भी सरकारे आई और चली गई लेकिन इस देश में सबसे मेहनती, सबसे मानदार, लेकिन दुरभा गिवष सबसे वंचित कोई वरग है, तो वह किसान वरग है इस देश में दो तीहाई जन्ता जमीन पर काम करती है धर्टी का चीना चीर का रहनाज पैदा करती है 130 करोड़ों का पेट पालते हैं उस किसान को जो मान सम्मान साहता सायोग मदद मिलनी चाहिए उसके बच्चों को जो भविश मिलना चाहिए वो मिल नहीं रहा और मैं सवाल पूछना चाहता हूँ उन लोगों से जो दिल्ली में आठ सा से सरकार में बैठे है यह वो भाजबा के साथ ही हैं जो चुनाब पचार में बोलते थे कि हम किसान की आमनी दुग नहीं कर देंगे मैं आपसे पूछना चाहता हूँ किसी की अंदनी दुग नहीं किसानों की अगर कुछ दुगनी चौगनी हो रही है तो खाद की कीमत पेट्रोल की डीजल की बीच की यूरिया की बिजली की ये सारी कीमते आस्मान चू रही है कोई भला आदमी केन की सरकार का आकर ये बोलन है तो कहते हिंदुस्तान और पाकिस्तान आप पूचो किसान आज भुकमरी के गार बख़डा जो जो दो-तीन बीगे में खेदी करते हैं उसमें क्या बचता होगा क्या बचाता होगा ये सवाल पूछो तो केन की सरकार के लोग बीज़ेपे के साथ ही बोलते हैं हिंदुस्तान, पाकिस्तान, मुसल्मान, हिंदू, मंदिर, मस्जिद, इसी चर्चा में लोगों को समिटना चा अगरते हो, तो किसान पर जो प्रहारा आपने किया था, ये तीन जो काले कानून बनाए थे, अपनी जिद्में बनाए थे, और एक साल तक किसानों ने देश की राजधानी में धरनें दिये, परदर्शन किया, चक्का जाम किया, तो एक साल के बाद जब चुनाम आने वाद ले लिए सेकड़ों किसानों की जान चली गई इस देश में किसान को जो हक और अधिकार मिलना चाहिए किसान के नमबर राजनी सब तरते हैं किसान के नारे सब देते हैं लेकिन सही माइने में किसान उसके परिवार को भला और भविश अगर बेटर करना कोई चाहता है उन लोगों के पैचान आपको करनी पड़ेगी कि मैं किसान परिवार में पैदा हुआ और मैंसे बोलता हूं कि मेरा जर्म गाव में नहीं हुआ मेरे पता जी एरफोर्स में थे तो जहांजा एरफोर्स का स्टेशन था महां हमारे पोस्टिंग होती थी लेकिन जो किसान के दर्द को नहीं समस्सकता जो खिसान के मुष्कल नहीं समझ सकता बहल सरफ बाशन दे सकता है और मैं ये बार-बार बोलता हूं जब तक खिशानों के बच्चे गरीब के बच्चे उन कुर्शों पर नहीं बैढ़ जाएंगे जहां से इस देश की परदेश की नीटे लाग होती है तब तक डेश का कल्णान परदेश का कल्णान नहीं हो सकता जिसको पता होगा कि मुझे बैंक से गर 50,000 रुपे का लोन लेना है उस किसान की चपल गिज जाती है जूती गिज जाती है बैंक के चकर काटते काटते हैं दो बार क्लर्क मिलेगा बोलेगा टेस्ट करके लाओ नोटराइज करके लाओ ये प्रमान पत्र दो क्या गिर्वी रखोगे दस चकर काटेगा फिर किसी दलाल को दो पांच जार रुपे पकड़ाएगा तब जाके उसको मिलेंके 5000 यह अखीकत मनिये देश की विएस था के अंदर और और धन्ना सेट मोटा सामी कोई उद्योग पती बैंक मेनेजर को फोन कर दे तो दस क्रोड का चेक उसी घर पहुंचाता है बैंक मेनेजर लिके जाएगा तो इस बिलेटर में फिलाल इतना है सचिन पाइलेट इस समय संब भाईयों, माताओं, भेनों, बुजर्गों, नौजवान, दोस्तों, प्यारे बच्चों, मैं सबसे पहले आप सभी लोगों का धन्यवाद करना चाहता हूं कि आपने आज हम सब के निमंदरन को सुविकार किया और इस किसान सम्मिलन में आप यहां सम्मिलित हुए हैं पिछले दो-तिन दिनों से इसी प्रकार के किसान सम्मिलन हम लोगों ने पहले नागौर में किये और कल मैं हनवानगर दिले में था पीली बिन्गा में बहाँ पर भी हमने किसानों को एकत्रित संग्टित और आगे बढ़ने के रास्ति के तरफ उनको उनसे बातें की उनकी बात को सुना अपनी बात को रखा शेखावटी की इस दर्ती पर बीरों की जमीन है एतिहासी की मिट्टी है और यहां पर जब जब मुझे आने का मौका मिला है आप सबने अपार्स ने और प्रेम दिया है मैं आप सब का कायल रहूंगा लेकिन आज इस मुद्टे को लेकर हम पूरे परदेश में सभी किसानो को उनके जीवन में जो परिवरत लाने की उम्मीद हम देखना चाहते हैं किसानों के जीवन में किसानों के परिवार में किसानों के भबश्च के लिए हम लोग क्या कर सकते हैं 75 साल बादा आज भी सरकार है और चली गई लेकिन इस देश में सबसे मेहनती सबसे मांदार लेकिन दुर्भा के वर्ष सबसे वंचित कोई वर्ग है तो वह किसान वर्ग है इस देश में दोत की हाई जन्ता जमीन पर काम करती है धर्टी का चीना चीर का रहनाज पैदा करती है 130 करों लोगों का पेट पालते हैं उस किसान को जो मान समान सहयता सयोग मदद मिलनी चाहिए उसके बच्चों को जो भविश मिलना चाहिए वो मिल नहीं रहा है और मैं सवाल पूछना चाहता हूँ उन लोगों से जो दिल्ली मे आठ साथ से सरकार में बैठे हैं यह वो भाजबा के साथ ही है जो चुनाब पचार में बोलते थे कि हम किसान की आमनी दुगनी कर देंगे बोलो कहा कि निगा बीजेपी ने हमने तो नहीं का आपको वादा करने के लिए लेकिन बीजेपी के साथियों ने कहा आप वोट दो हम किसान की आमनी दुगनी कर देंगे इसारी किसान बैठे हैं मैं आपसे पूछना चाहता हूं किसी की आमनी दुगनी होई किसानों की अगर कुछ दुगनी चौगनी हो रही है तो खाद की कीमत पेट्रोल की डीजल की बीच की यूरिया की बिजली की ये सारी कीमत के आस्वान छू रही हैं कोई भला आदमी केन की सरकार का कर ये बोलने को तयार नहीं है कि ये महंगाई कम करने की कोशिश भी करेंगे आप उनसे पूछो गैस का सिलिंडर 12 रुपे का क्यों विकरा है तो कहते हिंदुस्तान और पाकिस्तान आप पूछो किसान आज भुकमरी के कहार बखड़ा है जो दो तीन भीगे में खेदी करते हैं उस पे क्या बचता होगा क्या पालता होगा क्या बचाता होगा ये सवाल पूछो केन की दर के लोग बीजिपी के साथ ही बोलते हैं हंदुस्तान पाकिस्तान मसल्मान हिंदू मंदिर बजजच है इसी सामें लोगों को समीट नचाहते हैं मैं चाहता हूं हम सब चाहते हैं किसान को एक ऐसी रूप रेखा देनी जरूरी है किसान को मदद अगर आप नहीं कर सकते हो तो किसान पर जो प्रहार आप ने किया था ये तीन जो काले कानूर बनाये थे अपनी जिद्व मनाय थे और एक साल तक किसानों ने देश की राजधानी में धरनें दिये परदेशन किया चक्का जाम किया तो एक साल के बाद जब चुनाम आने वाले थे तो हाथ जोड़के बोला ये तीनों कानून वापिस ले रहे हैं अब मैं इसे पूछना चाहता हूं क कि किसके कहने पर तो अपने कानून बनाए थे और किसके कहने पर आपने वापिस ले लिए कि सेंकड़ों किसानों की जान चली गई इस देश में किसान को जो हक और अधिकार मिलना चाहिए किसान के नमबर राजनी सब करते हैं किसान के नारे सब देते हैं लेकिन सही माइने में किसान उसके परिवार को भला और भविश अगर बेतर करना कोई चाहता है उन लोगों के पैचान आपको करनी पड़ेगी मैं किसान परिवार में पैदा हुआ और मैसले बोलता हूँ कि मेरा जर्म गाउ में नहीं हुआ मेरे पता जी एर फोर्स में थे तो जहां जा एर फोर्स का स्टेशन था माहा हमारे पोस्टिंग होती थी लेकिन जो किसान के दर्द को नहीं समझ सकता जो किसान के मुश्कुल को नहीं समझ सकता वो सरफ भाशन दे सकता है और मैं यह बार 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 बोलता हूं जब तक किसानों के बच्चे गरीब के बच्चे उन कुर्शें पर नहीं बैठ जाएंगे जहां से बेश की परदेश की नीतिया लाग होती है अब तक डेश का कलनान प्रदेश का कलनान नहीं हो सकता जिसको पता होगा कि मुझे बैंक किसे घर 50,000 रुपे का लोन लेना है उस किसान की चपल किस जाती है जूती किस जाती है बैंक के चकर काटते काटते हैं दो बार क्लर्क मिलेगा बोलेगा टेस्ट करके लाओ नोटराइस करके लाओ ये प्रमान पत्र दो क्या गिर्वी रखोगे 10 चकर काटेगा फिर किसी दला जाल को 25,000 रुपे पकड़ाएगा तब जाके उसको मिलें के 5,000 रुपे ये अखिकत मनिये देश की वज़स्था के अंदर और को धन्ना सेट मोटा सामी को उद्योग पती बैंक मेनेजर को फोन कर दे तो 10 क्रोड का चेक उसे घर पहुंच जाता है बैंक मेनेजर लिके जा बालिंदू जी, राकेश मोरदिया जी, मनीश यादव साहब, सुभाष मील जो खंडेला से आए हैं, मंच पर उपस्तित, सभी नितागन और इस किसान सम्मिलन में मौजूद, मेरे किसान भाईयों, माताओं, भेनों, बुजुर्गों, नौजवान दोस्तों, प्यारे बच मैं सबसे पहले, आप सभी लोगों का धन्यवाद करना चाहता हूँ, कि आपने आज हम सब के निमंदरन को सुविकार किया, और इस किसान सम्मिलन में आप यहां सम्मिलित हुए हैं, पिछले दो-तिन दिनों से इसी प्रकार के किसान सम्मिलन हम लोगों ने पहले नागोर मे किये, और कल मैं हनवानगर जिले में था पीली बिंगा में, बहाँ पर भी हमने किसानों को एकत्रित, संगटित और आगे बढ़ने के रास्ति के तरफ उनको उनसे बातें किये, उनकी बात को सुना, अपनी बात को रखा, शेखावटी की इस दर्ती पर बीरों की जमीन है, और यहाँ पर जब जब मुझे आने का मौका मिला है, आप सब ने अपार्स ने और प्रेम दिया है, मैं आप सब का कायल रहूंगा, लेकिन आज जिस मुद्ध को लेकर हम पूरे परदेश में सभी किसानों को उनके जीवन में जो परिवर्त लाने की उम्मीद हम देखना च सकते हैं, 75 साल बाद आज भी, सरकारे आई और चली गई, लेकिन इस देश में सबसे महनती, सबसे मानदार, लेकिन दुर्भागिवर्स सबसे वंचित कोई वर्ग है, तो वो किसान वर्ग है, इस देश में दोती हाई जनता जमीन पर काम करती है, धरती का सीना चीर का रहना पैदा करती है, 130 करों लोगों का पेट पालते हैं, उस किसान को जो मान, सम्मान, साहिता, सयोग, मदद मिलनी चाहिए, उसके बच्चों को जो भविश मिलना चाहिए, वो मिल नहीं रहा, और मैं सवाल पूस का चाहता हूँ, उन लोगों से दिल्ली में 8 साल से सरकार में बै हमने तो नहीं का आपको वादा करने के लिए, लेकिन बीजिपी के स्जातियों ने कहा, आप वोट दो, हम किसान की आमनी दुगनी कर देंगे, सारी किसान बैठें, मैं आप से पूछना चाहता हूँ, किसी की आमनी दुगनी होई किसानों की, अगर कुछ दुगनी चौगन का आप ये बोलने को तयार नहीं है, कि महंगाई कम करने की कोशिश भी करेंगे, आप उन से पूछो, गैस का सिलिंडर 12 रुपे का क्यों बिक रहा है, तो कहते हिंदुस्तान और पाकिस्तान, आप पूछो किसान आज भुकमरी के कार बख़डा है, जो दो तीन बीगे में खेदी करते हैं, उस पर क्या बचता होगा, क्या बचाता होगा, यह सवाल पूछो, तो केन की सरकार के लोग बीज़ेपे के साथी बोलते हैं, हिंदुस्तान, पाकिस्तान, मुसल्मान, हिंदू, मंदिर, मस्जिद, इसी चर्चा में लोगों को समेटना चाहते हैं, लेकिन मैं चाहता हूँ, हम सब चाहते हैं, किसान को एक ऐसी रूप रेखा देनी जरूरी है, किसान को मदद अगर आप नहीं कर सकते हो, तो किसान पर जो प्रहारा आपने किया था, यह तीन जो काले कानू बनाये थे, अपनी जिद्व मनाये थे, और एक साल तक किसानों ने देश हाद जोड़के बोला, यह तीनों कानून वापिस ले रहे हैं, मैं इसे पूछना चाहता हूँ, कि किसके कहने पर तो अपने कानून बनाये थे, और किसके कहने पर आपने वापिस ले लिए, सेंकड़ों किसानों की जान चली गई, इस देश में किसान को जो हक और अधिकार मिलना चाहिए, किसान के नमबर आजनी सब करते हैं, किसान के नारे सब देते हैं, लेकिन सही माइने में किसान उसके परिवार को भला और भविश्य अगर बेदर करना कोई चाहता है, उन लोगों के प्रचान आपको करनी पड़ेगी, मैं किसान परिवार में पैदा हुआ, और मैं से बोलता हूँ कि मेरा जर्म काउ में नहीं हुआ, मेरे पता जी ऐर फोर्स में थे, तो जहां जायर फोर्स का सेशन था माहं इपोस्टिंग होती थी, लेकिन जो किसान के दर्दों नहीं समझ सकता, तो किसान के मुश्कुल औन ही समझ सकता है, उर मैं यह बार बार उन कुर्सियों पर नहीं बैढ़ जाएंगे जहां से देश की प्रदेश की नीतिया लाग होती है तब तक देश का कलना प्रदेश का कलना नहीं हो सकता जिसको पता होगा कि मुझे बैंक से गर 50,000 रुपे का लोन लेना है उसके सान की चपल गिस जाती है जूती कि जाती है ब लेके 50,000 रुपे यह अखीकत मनिये तेश की वहस्था के अंदर और को धन्ना सेट मोटा सामी को उद्योगपती बैंक मेनेजर को फोन कर दे तो दस क्रोड का चेक उसी घर पहुंचाता है बैंक मेनेजर लिके जाए तो इस बलेटर में फिलाल इतना है सचिन पाइलेट इस मेरे किसान भाईयों, माताओं, भेनों, बुजर्गों, नौजवन, दोस्तों, प्यारे बच्चों मैं सबसे पहले आप सबी लोगों का धन्यवाद करना चाहता हूं कि आपने आज हम सब के निमंदरन को सुविकार किया और इस किसान सम्मिलन में आप यहां सम्मिलित हुए पिछले दो-तिन दिनों से इसी प्रकार के किसान सम्मिलन हम लोगों ने पहले नागौर में किये और कल में हनवानगर जिले में था पीली बिंगा में बहां पर भी हमने किसानों को एकत्रित, संगटित और आगे बढ़ने के रास्ति के तरफ उनको उनसे बातें की, उनकी ब पर जब जब मुझे आने का मौका मिला है, आप सबने अपार्स नहीं और प्रेम दिया है, मैं आप सबका कायल रहूंगा, लेकिन आज इस मुद्धे को लेकर हम पूरे परदेश में सभी किसानों को उनके जीवन में जो परिवर्त लाने की उम्मीद हम देखना चाहते हैं, किसानों के जीवन में, किसानों के परिवार में, किसानों के भविश्य के लिए हम लोग क्या कर सकते हैं, 75 साल बाद आज भी सरकारे आई और चली गई, लेकिन इस देश में सबसे महनती, सबसे मांदार, लेकिन दुरभा के पर सबसे वंचित कोई वर्ग है, तो वो किसान इस देश में दो तिहाई जन्ता जमीन पर काम करती है, धरती का चीना चीर का रहनाज पैदा करती है, 130 करड़ लोगों का पेट पालते हैं, उस किसान को जो मान सम्मान, साहता, सयोग, मदद मिलनी चाहिए, उसके बच्चों को जो भविश्य मिलना चाहिए, वो मिल नहीं र के साथी हैं, जो चुनाब पचार में बोलते थे, कि हम किसान की आमनी दुग नि कर देंगे, बोलो कहा की निगाव बीजेपी ने, हमने तो नहीं का आपको वादा करने के लिए, लेकिन बीजेपी के साथियों ने कहा, आप वोड़ दो, हम किसान की आमनी दुग निग कीमत, पेटरोल की, डीजल की, बीज की, यूरिया की, बिजली की, ये सारी कीमते आस्मान छू रही हैं, कोई भला आदमी केंद की सरकार का कर ये बोलने को तयार नहीं है, कि ये महंगाई कम करने की कोशिश भी करेंगे, आप उन से पूछो, गैस का सिलिंडर 12 रुपे का क् तो कहते हैं हिंदुस्तान और पाकिस्तान, आप पूछो किसान आज भुकमरी के एक आर बखड़ा है, जो दो तीन बीगे में खेदी करते हैं, उस पे क्या बसता होगा, क्या पालता होगा, क्या बचाता होगा, ये सवाल पूछो, तो केन की सरकार के लोग, बीज़े पे के साथी बोलते हैं हिंदुस्तान, पाकिस्तान, मुसल्मान, हिंदू, मंदिर, मस्जिद, इसी चर्चा में लोगों को समेटना चाहते हैं, लेकिन मैं चाहता हूँ, हम सब चाहते हैं, किसान को एक ऐसी रूप रेखा देनी जरूरी है, किसान को मदद अगर आप नहीं कर सकते हो तो किसान पे जो प्रहारा आपने किया था ये तीन जो काले कानून बनाए थे अपनी जिद्व मनाए थे और एक साल तक किसानों ने देश की राजधानी में धरने दिये पदर्शन किया चक्का जाम किया तो एक साल के बाद जब चुनाम आने जाले थे तो हाथ चोड़के बोला ये तीनों कानून वापिस ले रहे हैं मैं इसे पूछना चाहता हूँ कि किसके कहने पे तो आपने कानून बनाए थे और किसके कहने पे आपने वापिस ले लिए कि सेंकड़ों किसानों की जान चली गई कि इस में किसान को हॉक और अधिकार मिलना चाहिए किसान के नमरानीद parallel किसान ना के सब करते है किसान के नारे सब देते हैं लेकिन सही मायने में Radiobakनेbin में कि किसान ऊसके परिवार को भला और भविश अ trend को चाहता है उन PITACI AIR FOURS में थे तो जहां चाशा AIR FOURS का सेशन था महा हमारे पोस्टिंग होती थी लेकिन जो किसान के दर्टों नहीं समझ सकता जो किसान की मुश्कूल नहीं समझ सकता वो सिर्फ भाशन दे सकता है और मैं ये बात बार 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 बोलता हूं जब तक किसानों के बच्चे गरीब के बच्चे उन कुर्षियों पर नहीं बैठ जाएंगे जहां से इस बेश की परदेश की नितिया लाग होती है तब तक बेश का कल्णान परदेश का कल्णान नहीं हो सकता जिसको पता होगा कि मुझे बैंक से गर 50,000 रुपे का लोन लेना है उस किसान की चपल किस जाती है जूती किस जाती है बैंक के चकर काटते काटते हैं दो बार क्लर्क मिलेगा बोलेगा टेस्ट करके लाओ नोटराइस करके लाओ ये प्रमान पत्र दो क्या गिर्वी रखोग कोई उद्योगपती बैंक मेनेजर को फोन कर दे तो दस क्रोड का चेक उसी घर पहुंचाता है बैंक मेनेजर लिके जाता है तो इस में फिलाल इतना ही है सचिन पाइलेट इस समय असंबूदित कर रहे हैं वालिंदू जी राकेश मोरदिया जी मनीश यादव साहब सुभा प्रपस्तित सभी नितागन और इस किसान सम्मिलन में मौजूद मेरे किसान भाईयों माताओं भेनों बुजर्गों नौजवान दोस्तों प्यारे बच्चों मैं सबसे पहले आप सभी लोगों का धन्यवाद करना चाहता हूं कि आपने आज हम सब के निमंदरन को सुविका किया और इसके सान समिलन में आप यहां समलित हुए हैं दो-тीन दिनों से इसी पठागा के किसान सम्मिलन हम लोगोंने पहले नागहर में किये और कल में हनवान नर्जिले में अपधीली मिनणा में वहां पर पर भी हमने किसान को एकत्रित संगटित और आगे बढ़ने है एतिहासी की मिट्टी है और यहां पर जब जब मुझे आने का मौका मिला है आप सबने अपार्स ने और प्रेम दिया है मैं आप सब कायल रहूंगा लेकिन आज इस मुद्टे को लेकर हम पूरे परदेश में सभी किसानों को उनके जीवन में जो परिवर्त लाने की उमीद हम देखना चाहते हैं किसानों के जीवन में किसानों के परिवार में किसानों के भविश्च के लिए हम लोग क्या कर सकते हैं 75 साल बाद आज भी सरकारे आई और चली गई लेकिन इस देश में सबसे मेनती सबसे मांदार लेकिन दुर्भा के वश्च सबसे वंचित कोई वर्ग है तो वह किसान वर्ग है इस देश में दो तिहाई जन्ता जमीन पर काम करती है धर्टी का सीना चीर का रहनाज पैदा करती है 130 करों लोगों का पेट पालते हैं उस किसान को जो मान सम्मान साहिता सयोग मदद मिलनी चाहिए उसके बच्चों को जो भविश मिलना चाहिए वो मिल नहीं रहा और मैं सवाल पूछना चाहता हूँ उन लोगों से जो दिल्ली में 8-7 सरकार में बैठे हैं ये वो भाजबा के साथ ही हैं जो चुनाब पचार में बोलते थे कि हम किसान की आमनी दुगनी कर देंगे बोलो कहा कि निगा बीजेपी ने हमने तो नहीं कहा आपको वादा करने हुए किसानों की अगर कुछ दुगनी जोगनी हो रही है तो खाद की कीमत पेट्रोल की डीजल की बीज की यूरिया की बिजली की ये सारी कीमत आस्मान चूर रही हैं कोई भला आदमी केन की सरकार का ये बोलने को तयार नहीं है कि ये महंगाई कम करने की कोशिश भी आप उनसे पूछो गैस का सिलिंडर 12 रुपे का क्यों बिक रहा है तो कहते हिंदुस्तान और पाकिस्तान आप पूछो किसान आज भुकमरी के कार बखड़ा है जो दो तीन बीगे में खेदी करते हैं उस पर क्या बचता होगा क्या बचाता होगा यह सवाल पूछो तो केन की सरकार के लोग बीज़ेपे के साथ ही बोलते हैं हिंदुस्तान पाकिस्तान बुसल्मान हिंदू मंदिर मस्जिद इसी चर्चा में लोगों को समेठना चाहते हैं यो कि मैं चाहता हूं हम सब चाहते हैं किसान को एक ऐसी रूप रेखा देनी जरूरी है किसान को मदद अगर आप नहीं कर सकते हो तो किसान पर जो प्रहारा आपने किया था ये तीन जो काले कानून बनाए थे अपनी जिद्म मनाए थे और एक साल तक किसानों ने देश के राजधानी में धरने दिये पदर्शन किया चक्का जाम किया तो एक साल के बाद जब चुनाम आने वाले थे तो हाथ जोड़के बोला ये तीनों कानून वापिस ले रहे है अब मैं जिसे पूचना चाहता हूँ कि किसके कहने पे तो अपने कानून बनाए थे और किसके कहने वे आपने वापिस ले लिए सेंकड़ों किसानों की जान चली गई इस देश में किसान को जो हक और अधिकार मिलना चाहिए किसान के नमबर राजनी सब करते हैं किसान के नारे सब देते हैं लेकिन सही माइने में किसान उसके परिवार को भला और भविश अगर बेतर करना कोई चाहता है उन लोगों के पैचान आपको करनी पड़ेगी मैं किसान परिवार में पैदा हुआ और मैं इसलिए बोलता हूँ कि मेरा जर्म गाउं में नहीं हुआ मेरे पता जी एर फोर्स में थे तो जहां जाए एर फोर्स का सेशन था माहा हमारे पोस्टिंग होती थी लेकिन जो किसान के दर्द को नहीं समझ सकता जो किसान के मुश्कुल को नहीं समझ सकता वो सरफ बाशन दे सकता है और मैं ये बात बार बार बोलता हूँ जब तक किसानों के बच्चे गरीब के बच्चे उन कुर्शों पर नहीं बैढ़ जाएंगे जहां से इस बेश की परदेश की नीतिया लाग होती है तब तक बेश का कल्णान परदेश का कल्णान नहीं हो सकता जिसको पता होगा कि मुझे बैंक से घर 50,000 रुपे का लोन लेना है उस किसान की चपल घिज जाती है जूती घिज जाती है बैंक के चकर काटते काटते हैं दो बार क्लर्क मिलेगा बोलेगा टेस्ट करके लाओ नोटराइस करके लाओ ये प्रमान पत्र दो क्या गिर्वी रुपे पकड़ाएगा तब जाके उसको मिलेंगे 5000 रुपे ये अखीकत मनिये देश की वज़स्था के अंदर और को धन्ना सेट मोटा सामी को उद्योग बैंक मेनेजर को फोन कर दे तो दस क्रोड का चेक उसी घर पहुंचाता है बैंक मेनेजर लिखे जाए तो इस बने में फिलाल इतना ही है सचिंद पाइलेट इस समय असंभूदित कर रहे हैं बालिंदू जी राकेश मोर्दिया जी मनीश यादव साहब सुभाश मील जो खंडेला से आए हैं मंच पर उपस्तित सभी नितागंड और इस किसान सम्मिलन में मौजूद मेरे किसान भाईयों मात भेनों बुजूर्गों नौजवान दोस्तों प्यारे बच्चों मैं सबसे पहले आप सभी लोगों का धन्यवाद करना चाहता हूं कि आपने आज हम सब के निमंदरन को सुविकार किया और इस किसान सम्मिलन में आप यहां सम्मिलित हुए हैं पिछले दो-तिन दिनों से इसी प्रकार के किसान सम्मिलन हम लोगों ने पहले नागौर में किये और कल मैं हनवानगर जिले में था पीली बिन्गा में बहां पर भी हमने किसानों को एकत्रित संगटित और आगे बढ़ने के रास्ते के तरफ उनको उनसे बातें की उनकी बा जब मुझे आने का मौका मिला है आप सबने अपार्स नहीं और प्रेम दिया है मैं आप सबका कायल रहूंगा लेकिन आज जिस मुद्ध को लेकर हम पूरे परदेश में सभी किसानों को उनके जीवन में जो परिवर्ट अलाने की उम्मीद हम देखना चाहते हैं किसानों के जीवन में किसानों के परिवार में किसानों के भविश्च के लिए हम लोग क्या कर सकते हैं 75 साल बाद आज भी सरकारे आई और चली गई लेकिन इस देश में सबसे मेहनती, सबसे मांदार, लेकिन दुर्भा के पर सबसे वंचित कोई वर्ग है, तो वो किसान वर्ग है इस देश में दो तीहाई जन्नता जमीन पर काम करती है धती का छीना चीर का रानाज पैदा करती है 130 करोड़ों का पेट पालते है उस खिसान को जो मान समान साहता सयोग मदद मिलनी चाहिए उसके बच्चों को जो भविश मिलना चाहिए वो मिल नहीं रहा और मैं सवाल पूछना चाहता हूँ उन लोगों से जो दिल्ली में आठ साल से सरकार में बैठे है ये वो भाजबा के साथी हैं जो चुनाब पचार में बोलते थे कि हम किसान की आमनी दुगनी कर देंगे बोलो कहा कि निकाभी जबी ने हमने तो नहीं का आपको वादा करने के लिए लेकिन बीजेपी के साथियों ने कहा आप वोट दो हम किसान की आमनी दुगनी कर देंगे सारी किसान बैठे है मैं आपसे पूछना चाहता हूँ किसी की आमनी दुगनी होई किसानों की अगर कुछ दुगनी चौगनी हो रही है तो खाद की कीमत पेट्रोल की डीजल की बीच की यूरिया की बिजली की ये सारी कीमते आस्मान छू रही है कोई भला आदमी केम की सरकार काकर ये बोलने को तयार नहीं है कि ये महंगाई कम करने की कोशिश भी करेंगे आप उनसे पूछो गैस का सिलंडर 12 रुपे का क्यों बिक रहा है तो कहते हिंदुस्तान और पाकिस्तान आप पूछो किसान आज भुकमरी के गार बखड़ा है जो दो तीन भीगे में खेदी करते हैं उसमें क्या बचता होगा क्या पालता होगा क्या बचाता होगा ये सवाल पूछो तो केंड की सरकार के लोग बीज़ेपी के साहथ भी बोलते हैं हिंदुस्तान, पाकिस्तान, मुस्लमान, बंदो, मंदृ, मज्जिद, इसी चर्चा में या लोगों को समीटना चाहते हैं लेकिन मैं चाहता हूं, हम सब चाहते हैं किसान को एक ऐसी रूपरे खादन ने जरूरी है किसान को मदद अगर आपने कर सकते हो तो किसान पर जो प्रहारा आपने किया था ये तीन जो काले कानून बनाये थे अपनी जिद्व मनाये थे और एक साल तक किसानों ने देश के राजधानी में धरने दिये पदर्शन किया चक्का जान किया तो एक साल के बाद जब चुनाम आने वाले थे तो हाथ जोड़के बोला ये तीनों कानून वापिस ले रहे हैं कि मैं इसे पूछना चाहता हूँ कि किसके कहने पे तो आपने कानून बनाये थे और किसके कहने पे आपने वापिस ले लिए सेंकड़ों किसानों की जान चली गई इस देश में किसान को जो हक और अधिकार मिलना चाहिए किसान के नमबर राजनी सब करते हैं किसान के नारे सब देते हैं लेकिन सही माइने में किसान उसके परिवार को भला और भविश अगर बेदर करना कोई चाहता है उन लोगों के पैसान आपको करनी पड़ेगी मैं एक किसान परिवार में पैदा हुआ और मैं इसलिए बोलता हूँ कि मेरा जर्म गाउ में नहीं हुआ मेरे पता जी एर फोर्स में थे तो जहांजा एर फोर्स का सेशन था माहा हमारे पोस्टिंग होती थी लेकिन जो किसान के दर्दों नहीं समझ सकता जो किसान की मुश्कुल नहीं समझ सकता वो सरफ भाशन दे सकता है और मैं ये बात बार बार बोलता हूँ जब तक किसानों के बच्चे गरीब के बच्चे उन कुर्शों पर नहीं बैठ जाएंगे चाहां से इस देश की परदेश की नीतिय अलाग होती है जिसको पता होगा कि मुझे बैंक से घर 50,000 रुपे का लोन लेना है उस किसान की चपल घिस जाती है जूति घिस जाती है बैंक के चकर काटते काटते का दो बार क्लरक मिलेगा बोलेगा टेस्ट करके लाओ नोटराइज करके लाओ ये प्रमान पत्र दो क्या गिर्वी पकड़ाएगा तब जाके उसको मिलेंके 5000 रुपे यह अखीकत मनिये देश की वज़स्था के अंदर और धन्ना से मोटा सामी को उद्योग पती बैंक मेनेजर को फोन कर दे तो दस क्रोड का चेक उसी घर पहुंचाता है बैंक मेनेजर लिके जाए तो इस बलेटर में फिल सम्मिलन में मौजूद मेरे किसान भाईयों माताओं भेनों बुज़र्गों नौजवान दोस्तों प्यारे बच्चों मैं सबसे पहले आप सभी लोगों का धन्यवाद करना चाहता हूं कि आपने आज हम सब के निमंदरन को सुविकार किया और इस किसान सम्मिलन में आप य कि बिनना में बहाँ पर भी हमने किसानों को एकत्रित संगटित और आगे बढ़ने के रास्ति के तरफ उनको उनसे बातें की उनकी बात को सुना अपनी बात को रखा शेखावड़ी की इस दर्ती पर वीरों की जमीन है एतिहासी की मिट्टी है और यहां पर जब जब मुझ कि परदेश में सबी किसानों को उनके जीवन में जो परिवर्त लाने की उमीद हम देखना चाहते हैं किसानों के जीवन में किसानों के परिवार में किसानों के भविश के लिए हम लोग क्या कर सकते हैं 75 साल बाद आज भी सरकार हैं और चली गई लेकिन इस देश में सबसे मेहनती सबसे मांदार लेकिन दुर्भा के पर सबसे वंचित कोई वर्ग है तो वो किसान वर्ग है इस देश में दो तीहाई जन्ता जमीन पर काम करती है धर्दी का छीना चीर का रनाज पैदा करती है एक सो तीस करों का पेट पालते हैं उस किसान को जो मान समान साहिता सयोग मदद मिलनी चाहिए उसके बच्चों को जो भविश मिलना चाहिए वो मिल नहीं रहा और मैं सवाल पूछना चाहता हूँ उन लोगों से जो दिल्ली में आठ साल से सरकार में बैठे हैं ये वो हमने तो नहीं का आपको वादा करने के लिए लेकिन बीजेपी के स्जातियों ने कहा आप वोट दो हम किसान की आमनी दुगनी कर देंगे कि सारी किसान बैठे हैं मैं आपसे पूछ रहा चाहता हूँ किसी की आमनी दुगनी होई किसानों की अगर कुछ दुगनी जोगनी हो रही है तो खाद की कीमत पेट्रोल की डीजल की बीच की यूरिया की बिजली की ये सारी कीमते आस्मान छू रही हैं कोई भला आदमी केन की सरकार का कर ये बोलने को तयार नहीं है कि ये महगाए कम करने की कोशिश भी करेंगे आप उनसे पूछो गैस का सिलिंडर 12 रुपे का क्यों बिक रहा है तो कहते हिंदुस्तान और पाकिस्तान आप पूछो किसान आज भुकमरी के कार बखड़ा है जो दो तीन बीगे में खेदी करते हैं उस पे क्या बसता होगा क्या पालता होगा क्या बचाता होगा यह सवाल पूछो तो केन की सरकार के लोग बीज़ेपी के साथी बोलते हैं हिंदुस्तान पाकिस्तान मुसल्मान हिंदू मंदिर मजजिद इसी चर्चा में लोगों को समेटना चाहते हैं लेकिन मैं चाहता हम हम सब चाहते हैं किसान को एक ऐसी रूप रेखा देनी जरूरी है किसान को मदद अगर आप नहीं कर सकते हो तो किसान पर जो प्रहारा आपने किया था यह तीन जो काले कानून बनाए थे अपनी जिद्व मनाए थे और एक साल तक किसानों ने देश की राजधानी में धरने दिये पदर्शन किया चक्का जाम किया तो एक साल के बाद जब चुनाम आने वाले थे तो हाथ जोड़के बोला हम यह तीनों कानून वापिस ले रहे हैं अब मैं इसे पूछना चाहता हूं कि किसके कहने पर तो आपने कानून बनाए थे और किसके कहने पर आपने वापिस ले लिए सेंकड़ों किसानों की जान चली गई इस देश में किसान को जो हक और अधिकार मिलना चाहिए किसान के नंबर нрав राज नीद सब करते है किसान के नारे सब देते थे सब हैं कि किसान उसके परिवार को भला और भविश अगर बैदर करना कोई चाहता है और लोगों के पैचान आपको करनी पड़े कि है मैं किसान परिवार है पैदा हूआ है और मैसिने बोलता हूँ कि मेरा ज़र्म गांवे नहीं हुआ मेरे पटा ये यह फोर्स में थे तो जहाँ चाह एर फोर्स का सेशन ना महां हमारे पोस्टिंग होती थी कि McMaster लेकिन जो किसान के दर्द ने समझा सकता जो किसान के मुष्किल को हुश्ण। नहीं समझ सकता तो जो सरफ भाचण這邊 है और मैं यह बात बार बार बूलता हूं जब जब तक किसानों के बच्चे गवीब के बच्चे उन कुर्षयों पर नहीं बैढ़ जाएंगे जांसे इस देश की परदेश की नीतिया लाग होती है तब तक देश का कालान परदेश का कालान नहीं हो सकता जिसको पता होगा कि मुझे बैंक से अगर 50,000 रुपे का लोन लेना है उस किसान की चपल घिस जाती है जूती घिस जाती है बैंक के चकर काटते काटते हैं दो बार क्लर्क मिलेगा बोलेगा टेस्ट करके लाओ नोटराइस करके लाओ ये प्रमान पत्र दो क्या गिर्वी पकड़ाएगा तब जाके उसको मिलें के 5000 रुपे ये अखीकत मनिये देश की वहस्था के अंदर और और धन्ना सेट मोटा सामी को उद्योग पती बैंक मेनेजर को फोन कर दे तो 10 क्रोड का चेक उसी घर पहुंचाता है बैंक मेनेजर लिके जाए तो इस प्लेटर में फि सबी नितागन और इस किसान सम्मिलन में मौजूद मेरे किसान भाईयों माताओं भेनों बुजर्गों नौजवान दोस्तों प्यारे बच्चों मैं सबसे पहले आप सबी लोगों का धन्यवाद करना चाहता हूं कि आपने आज हम सब के निमंदरन को स्विकार किया और इस क पहले नागौर में किये और कल मैं हनवानगर जिले में था पीली बिंगा में बहाँ पर भी हमने किसानों को एकत्रित संगटित और आगे बढ़ने के रास्ते के तरफ उनको उनसे बातें की उनकी बात को सुना अपनी बात को रखा शेखावटी की इस पर बीरों की जमीन है एतिहासी की मिटी है और यहाँ पर जब जब मुझे आने का मौका मिला है आप सबने अपार्स नहीं और प्रेम दिया है मैं आप सबका कायल रहूंगा लेकिन आज इस मुद्धे को लेकर हम पूरे परदेश में सभी किसानों को उनके जीवन में जो परिवर्त लाने की उम् के लिए हम लोग क्या कर सकते हैं 75 साथ बाद आज भी सरकारे आई और चली गई लेकिन इस देश में सबसे मैनती सबसे मांदार लेकिन दुर्भागिवस्ट सबसे वंचित कोई वर्ग है तो वो किसान वर्ग है इस देश में दो तीहाई जन्नता जमीन पर काम करती है धरती का चीनाचीर का रहनाच पैदा करती है 130 करड़ों का पेट पालते हैं उस किसान को जो मान सम्मान साहिता सयोग मदद मिलनी चाहिए उसके बच्चों को जो भविश्ट मिलना चाहिए वो मिल नहीं रहा और मैं सवाल पूछना चाहता हूं उत लोगों से दिल्ली में 8 साल से स आव बीचेपी ने हमने तो नहीं का आपको वादा करने के लिए लेकिन पीटेपी के स्यातियों ने कहा आप वोट दो हम किसान के आमकी दूगनी कर देंगे सारी किसान बैठें मैं आप से पूछना चाहता हूं किसी की आमकी दूगनी होई किसानों की अगर कुछ दुगनी जौगनी हो रही है तो खाद की कीमत पेट्रोल की डीजल की बीच की यूरिया की बिजली की यह सारी कीमते आस्मान चूरही हैं कोई भला आदमी केंद की सरकार काकर यह बोलने को तयार नहीं है कि यह महंगाई कम करने की कोशिश भी करेंगे आप उनसे पूछो गैस का सिलिंडर 12 रुपे का क्यों बिक रहा है तो कहते हिंदुस्तान और पाकिस्तान आप पूछो किसान आज भुकमरी के कहार बखड़ा है जो दो तीन बीगे में खेदी करते हैं उस पे क्या बचता होगा क्या पालता होगा क्या बचाता होगा यह सवाल पूछ तो केन की सरकार के लोग बीज़ेपे के साथी बोलते हैं हिंदुस्तान पाकिस्तान मुसल्मान हिंदू मंदिर मजजिद इसी चर्चा में लोगों को समेटना चाहते हैं लेकिन मैं चाहता हूँ हम सब चाहते हैं किसान को एक ऐसी रूप रेखा देनी जरूरी है किसान को मदद अगर आप नहीं कर सकते हो तो किसान पर जो प्रहारा आपने किया था ये तीन जो काले कानून बनाए थे अपनी जिद्वा मनाए थे और एक साल तक किसानों ने देश के राजधानी में धरने दिये नहीं है थे प्रथर्शन किया चक्क rozp किया तो एक साल के बात चुनाम आने वाले थे तो हाथ चोड़के बोला ये तीनों कानून वापिस ले रहे हैं हम मैं अछे पूछना चाहता हूँ कि किस के कहने पे तो आपने चानून बनाए थे और किसके कहने वे आपने वापिस ले लिए कि सेंखडों किसानों की जान चली गई कि इस देश में किसान को जो हक और अधिकार मिलना चाहिए किसान के नमबर राजनी सब करते हैं किसान के नारे सब देते हैं लेकिन सही माइने में किसान उसके परिवार को भला और भविश अगर बैतर करना कोई चाहता है उन लोगों के पहचान आपको करनी पड़ेगे मैं किसान परिवार में पैदा हुआ और मैसले बोलता हूँ कि मेरा जनम गाव में नहीं हुआ मेरे पता जी एर फोर्स में थे तो जहां जा एर फोर्स का सेशन था माहा हमारे पोस्टिंग होती थी लेकिन जो किसान के दर्द को नहीं समझ सकता जो किसान की मुश्कुल को नहीं समझ सकता वो सिरफ भाज़न दे सकता है और मैं यह बात बार बार बोलता हूं, जब तक किसानों के बच्चे, गरीब के बच्चे, उन कुर्शों पर नहीं बैठ जाएंगे, जहां से इस देश के प्रदेश की नीतिया लाग होती है, तब तक देश का कल्णान प्रदेश का कल्णान नहीं हो सकता, जिसको पता होगा, कि मुझे बैंक से गर 50,000 रुपे का लोन लेना है उस किसान की चपल किस जाती है जूती किस जाती है बैंक के चकर काटते काटते हैं कि दो बार क्लर्क मिलेगा बोलेगा टेस्ट करके लाओ नोटराइस करके लाओ ये प्रमान पत्र दो क्या गिर्वी रखोगे दस चक्र काटेगा फिर किसी दलाल को दो पांच जारुपे पकड़ागा तब जाके उसको मिले के पचाहई जारुपे यह अखिकत बनिये देश की सब्सक्राइब करना चाहता हूं कि आपने आज हम सब के निमंदरन को स्विकार किया और इसके सांद सम्मिलन में आप यहां सम्मिलित हुए हैं पिशले दो तिन दिनों से इसी प्रकार के किसांद सम्मिलन हम लोगों ने पहले नागौर में किये और कल मैं हनवानगर जिले में था पीली बिंगा में बहाँ पर भी हमने किसानों को एकत्रित संगटित और आगे बढ़ने के रास्ति के अपनी बात को रखा शेकावटी की इस दर्ती पर वीरों की जमीन है एतिहासी की मिट्टी है और यहां पर जब जब मुझे आने का मौका मिला है आप सबने अपार्स नहीं और प्रेम दिया है मैं आप सब का कायल रहूंगा लेकिन आज इस मुद्टे को लेकर हम पूरे पर आप किसानों के जीवन में किसानों के परिवार में किसानों के भविश के लिए हम लोग क्या कर सकते हैं 75 साल बाद आज भी सरकार आइं और चली गई लेकिन इस देश में सबसे मेहनती सबसे मांदार लेकिन दुर्भा के पर सबसे वंचित कोई वर्ग है तो वह किसान वर्ग है इस देश में दोती हाई जन्ता जमीन पर काम करती है धर्टी का सीना चीर का रहनाज पैदा करती है 130 करों लोगों का पेट पालते हैं उस किसान को जो मान सम्मान सहयोग मदद मिलनी चाहिए उसके बच्चों को जो भविश मिलना चाहिए वो मिल नहीं रहा है और मैं सवाल पूछना चाहता हूं और लोगों से दिल्ली में 8 साल से सरकार में बैठे हैं यह वो भाजपा के साथी हैं जो चुनाब पचार में बोलते थे कि हम किसान की आमनी दुगनी कर देंगे बोलो कहा कि निगा भीजएपी ने हमने तो नहीं का आपको वादा करने के लेकिन बीजएपी के साथियों ने कहा आप वोट दो हम किसान की आमनी दुगनी कर देंगे हैं सारी किसान बैठे हैं मैं आप से पूछना चाहता हूं किसी की आमनी दुगनी हुई किसानों की अगर कुछ दुगनी चौगनी हो रही है तो खाद की कीमत पेटरोल की डीजल की बीच की यूरिया की बिजली की ये सारी कीमत आसबान चूरही हैं कोई भला आदमी केंद की सरकार का कर ये बोलने को तयार नहीं है कि ये महंगाई कम करने की कोशिच भी करेंगे आप उनसे पूछो गैस का सिलंडर 12 रुपे का क्यों बिक रहा है तो कहते हिंदुस्तान और पाकिस्तान आप पूछो किसान आज भुकमरी के कार बखडा है जो दो तीन भीगे में खेदी करते हैं उस पे क्या बचता होगा क्या पालता होगा यह सवाल पूछो तो केन की सरकार के लोग बीजेपे के साथ ही बोलते हैं हिंदुस्तान पाकिस्तान मुसल्मान हिंदू मंदिर मस्जिद इसी चर्चा में लोगों को समेटना चाहते हैं लेकिन मैं चाहता हूँ हम सब चाहते हैं किसान को एक ऐसी रूप रेखा देनी जरूरी है किसान को मदद अगर आप नहीं कर सक और एक साल तक किसानों ने देश की राजधानी में धरनें दिये पदर्शन किया चक्का जाम किया तो एक साल के बाद जब चुनाम आने वाले थे तो हाथ जोड़के बोला ये तीनों कानून वापिस ले रहे हैं अब मैं इसे पूचना चाहता हूं कि किसके कहने पे तो अपने कानून बनाए थे और किसके कहने पे आपने वापिस ले लिए सेंकड़ों किसानों की जान चली गई इस देश में किसान को जो हक और अधिकार मिलना चाहिए किसान के नमर राजनी सब करते हैं किसान के नारे सब देते हैं लेकिन सही माइने में किसान उसके परिवार को भला और भविश अगर बैदर करना को चाहता है उन लोगों के पैचान आपको करनी पड़ेगी मैं किसान परिवार में पैदा हुआ और मैं से बोलता हूँ कि मेरा जर्म गाउ में नहीं हुआ मेरे पता जी एर फोर्स में थे तो जहांजा एर फोर्स का स्टेशन था वहां हमारे पोस्टिंग होती थी लेकिन जो किसान के दर्द को नहीं समझ सकता जो किसान की मुश्कुल नहीं समझ सकता वो सब भाशन दे सकता है और मैं ये बार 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 बोलता हूँ जब तक किसानों के बच्चे गरीब के बच्चे उन कुर्शे उपर नहीं बैठ जाएंगे जहां से इस देश की परदेश की नीतिय अलाग होती है तब तक डेश का कलना प्रदेश का कलना नहीं हो सकता जिसको पता होगा कि मुझे बैंक से गर 50,000 रुपे का लोन लेना है उस किसान की चप्टल घिज जाती है जूती घिज जाती है बैंक के चक्र काटते काटते दो बार क्लर्क मिलेगा बोलेगा टेस्ट करके लाओ नोटराइज करके लाओ ये प्रमान पत्र दो क्या गिर्वी रखोगे तस चक्र काटेगा फिर किसी दलाल को दो पांच जार रुपे पकड़ागा तब जाके उसको मिलेंके पचाई जारुपे यह अखीकत मनी है देश जी राकेश मोरदिया जी मनीश यादव साहब सुभाश मील जो खंडेला से आए हैं मंच पर उपस्तित सभी नितागन और इसके सांच सम्मिलन में मौजूद मेरे किसान भाईयों माताओं भेनों बुज़ुर्गों नौजवान दोस्तों अप्यारे बच्चों मैं सबसे प पिछले दो-तिन दिनों से इसी प्रकार के किसान सम्मिलन हम लोगों ने पहले नागोर में किये और कल में हनवानगर जिले में था पीली बिन्गा में बहाँ पर भी हमने किसानों को एकत्रित संगटित और आगे बढ़ने के रास्ति के तरफ उनको उनसे बातें की उनकी बा का मिला है आप सबने अपार्स नहीं और प्रेम दिया है मैं आप सबका कायल रहूंगा लेकिन आज इस मुद्धे को लेकर हम पूरे परदेश में सभी किसानों को उनके जीवन में जो परिवर्त लाने की उम्मीद हम देखना चाहते हैं किसानों के जीवन में किसानों के परिवार में किसानों के भविश के लिए हम लोग क्या कर सकते हैं 75 साल बाद आज भी सरकारे आई और चली गई लेकिन इस देश में सबसे मेनती सबसे मांदार लेकिन दुरभा के बश्च सबसे वंचित कोई वर्ग है तो वकिसान वर्ग है इस देश में दो तिहाई ज़नता जमीन पर काम करती है धर्ती का सीना चीर का रनाज पैदा करती है 130 प्रोडों का पेट पालते है उस किसान को जो मान समान साहिता सयोग मदद मिलनी चाहिए उसके बच्चों को जो भविश मिलना चाहिए वो मिल नहीं रहा और मैं सवाल पूछना चाहता हूँ उन लोगों से जो दिल्ली में 8 साल से सरकार में बैठे हैं ये वो भाजबा के साथ ही है तो चुनाब पचार में बोलते थे कि हम किसान की आमनी दुगनी कर देंगे बोलो कहा की निकाब बीजेपी ने हमने तो नहीं का आपको वादा करने के लिए लेकिन बीजेपी के साथियों ने कहा आप वोट दो हम किसान की आमनी दुगनी कर देंगे सारी किसान बैठे हैं मैं आप से पूछना चाहता हूँ किसी की आमनी दुगनी होई किसानों की अगर कुछ दुगनी चौगनी हो रही है तो खाज की कीमत पेटरोल की डीजल की बीच की यूरिया की बिजली की ये सारी किमते आस्वान चू रही है कोई भला आदमी केंद की सरकार काकर ये बोलने को तयार नहीं है कि ये महंगाई कम करने की कोशिश भी करेंगे आप उनसे पूछो गैस का सिलिंडर 12 रुपे का क्यों बिक रहा है तो कहते हिंदुस्तान और पाकिस्तान आप पूछो किसान आज भुकमरी के एक आर बखड़ा है जो दो तीन बीगे में खेदी करते हैं उस पे क्या बसता होगा क्या पालता होगा क्या बचाता होगा यह सवाल पूछो तो केन की सरकार के लोग बीज़ेपे के साथ ही बोलते हैं हिंदुस्तान, पाकिस्तान, मुसल्मान, हिंदू, मंदिर, मस्जिद इसी चर्चा में लोगों को समेटना चाहते है लेकिन मैं चाहता हूँ हम सब चाहते है किसान को एक ऐसी रूप रेखा देनी जरूरी है किसान को मदद अगर आप नहीं कर सकते हो तो किसान पे जो प्रहारा आपने किया था ये तीन जो काले कानून बनाए थे अपनी जिद्व मनाए थे और एक साल तक किसानों ने देश की राज़धानी में धरने दिये परदेशन किया चक्का जाम किया तो एक साल के बाद जब चुनाम आने वाले थे तो हाथ जोड़के बोला ये तीनों कानून वापिस ले रहे हैं अब मैं इसे पूछना चाहता हूँ कि किसके कहने पे तो आपने कानून बनाए थे और किसके कहने हैं आपने वापिस ले लिए सेंकड़ों किसानों की जान चली गई इस देश में किसान को जो हक और अधिकार मिलना चाहिए किसान के नमबर राजनी सब करते हैं किसान के नारे सब देते हैं लेकिन सही माइने में किसान उसके परिवार को भला और भविश अगर बेटर करना कोई चाहता है उन लोगों के पैचान आपको करनी पड़ेगी मैं किसान परिवार में पैदा हुआ और मैं इसले बोलता हूँ कि मेरा जर्म गाउ में नहीं हुआ मेरे पता जी एर फोर्स में थे तो जहां जा एर फोर्स का सेशन था माहा हमारे पोस्टिंग होती थी लेकिन जो किसान के दर्द को नहीं समझ सकता जो किसान की मुश्कुल को नहीं समझ सकता वो सिर्फ भाज़न दे सकता है और मैं ये बात बार बार बोलता हूं जब तक किसानों के बच्चे गरीब के बच्चे उन कुर्शे उपर नहीं बैठ जाएंगे जहां से इस देश की परदेश की नीतिय लाग होती है तब तक देश का कल्णान परदेश का कल्णान नहीं हो सकता जिसको पता होगा कि मुझे बैंक से गर 50 जार उपे का लोन लेना है उसके सानकी चपल जाती है जूति कि जाती है बैंक के चकर काटते काट दो बार क्लर्क मिलेगा बोलेगा टेस करके लाओ नोटराइस करके लाओ ये परमान पत्र दो क्या गिरभी रखो के 10 चकर काटेगा फिर किसी दलाल को 25 रुप जाता है बैंक बेनेजर लिके जाए तो इस बलेटर में फिलाल इतना है सचिन पाइलेट इस समय असंबूदित कर रहे हैं बालिंदू जी राकेश मोर्दिया जी मनीश यादर साहब सुभार शमील जो खंडेला से आए हैं मंचपर उपस्तित सभी नितागन और इस किसान सम्म में मौझूद मेरे किसान भाईयों माताओं भेनों बुजर्गों नौजवान दोस्तों प्यारे बच्चों मैं सबसे पहले आप सभी लोगों का धन्यवाद करना चाहता हूं कि आपने आज हम सब के निमंदरन को सुविकार किया और इस किसान सम्मिलन में आप यहां समलित ह हुए हैं पिछले दो-तिन दिनों से इसी प्रकार के किसान सम्मिलन हम लोगों ने पहले नागौर में किये और कल में हनवानगर जिले में था पीली बिन्गा में बहाँ पर भी हमने किसानों को एकत्रित संगटित और आगे बढ़ने के रास्ति के तरफ उनको उनसे बातें क कि उनकी बात को सुना अपनी बात को रखा शेखावटी की इस दर्ती पर बीरों की जमीन है एतिहासी की मिट्टी है और यहां पर जब-जब मुझे आने का मौका मिला है आप सबने अपार्स नहीं और प्रेम दिया है मैं आप सब का कायल रहूंगा लेकिन आज इस देश में सबी किसानों को उनके जीवन में जो परीवर्ट लाने की उम्मीद हम देखना चाहते हैं किसानों के जीवन में, किसानों के परीवार में, किसानों के भवश्च के लिए हम लोग क्या कर सकते हैं, 75 साल बाद आज भी सरकारे आई और चली गए लेकिन इस देश में सबसे मेंनती, सबसे मांदार, लेकिन दुर्भा के पर सबसे वंचित कोई वर्ग है तो वो किसान वर्ग है इस देश में दोती हाई जन्नता जमीन पर काम करती है धर्ती का छीना चीर का रहनाज पैदा करती है 130 करूलों का पेट पालते है उस किसान को जो मान सम्मान साहता सयोग मदद मिलनी चाहिए उसके बच्चों को जो भविश मिलना चाहिए वो मिल नहीं रहा और मैं सवाल पूछना चाहता हूँ उन लोगों से जो दिल्ली में आठ साथ से सरकार में बैठे है ये वो भाजबा के साती हैं जो चुना पचार में बोलते थे कि हम किसान की आमनी दुग्णी कर देंगे भवो कहा की निगा भीजएपी ने हमने तो नहीं का आपको वादा करने के लिए लेकिन भीजएपी के साथियोंने कहा आप वोट दो, हम किसान की आमनी दुगनी कर देंगे सारी किसान बैठे हैं मैं आप से पूछना चाहता हूँ किसी की आमनी दुगनी होई किसानों की अगर कुछ दुगनी चौगनी हो रही है तो खाद की कीमत पेटरोल की, डीजल की, बीच की, यूरिया की, बिजली की ये सारी किमते आस्वान चू रही है कोई भला आदमी केंद की सरकार काकर ये बोलने को तयार नहीं है कि ये महंगाई कम करने की कोशिश भी करेंगे आप उनसे पूछो, गैस का सिलिंडर 12 रुपे का क्यूं बिकरा है तो कहते हिंदुस्तान और पाकिस्तान आप पूछो किसान आज भुकमरी के कहार बखड़ा है जो दो-तीन बीगे में खेदी करते हैं किया बसता होगा, क्या पालता होगा, क्या बचाता होगा ये सवाल पूछो तो केन की सरकार के लोग BZP के साथी बोलते हैं हिंदुस्तान, पाकिस्तान, मुसल्मान हिंदू, मंदिर, मस्जिद इसी चर्चा में लोगों को समेटना चाहते है लेकिन मैं चाहता हूं हम सब चाहते हैं किसान को एक ऐसी रूप रेखा देनी जरूरी है किसान को मदद अगर आप नहीं कर सकते हो तो किसान पर जो प्रहारा आपने किया था ये तीन जो काले कानू बनाए थे अपनी जिद्व मनाए थे और एक साल तक किसानों ने देश के राज़भानी में धर ने दिये पदर्शन किया चक्का जाम किया तो एक साल के बाद जब चुना माने वाले थे तो हाथ जोड़के बोला ये तीनों कानून वापस ले रहे हैं मैं इसे पूछना चाहता हूँ कि किसके कहने पे तो आपने कानुन बनाए थे और किसके कहने पे आपने वापिस ले लिए जैक रोकिसानों की जान चली गई इस देश में किसान को जो हक और अधिकार मिलना चाहिए किसान के नमब राजनी सब करते हैं किसान के नारे सब देते हैं लेकिन सही माइने में किसान उसके परिवार को भला और भविश अगर बेदर करना कोई चाहता है उन लोगों के पैचान आपको करनी पड़ेगी कि मैं किसान परिवार में पैदा हुआ और मैं से बोलता हूं कि मेरा जर्म गाव में नहीं हुआ मेरे पता जी एर फोर्स में थे तो जहां था एर फोर्स का स्टेशन था माहा हमारे पोस्टिंग होती थी कि जो किसान के दर्द को नहीं समझ सकता जो किसान के मुष्किल नहीं समझ सकता वो सिरफ भाशन दे सकता है और मैं यह बात बार बार बोलता हूँ जब तक किसानों के बच्चे गरीब के बच्चे उन कुर्षयों पर नहीं बैठ जाएंगे जहां से इस देश की परदेश की नीतिया लाग होती है तब तर देश का कलान परदेश का कलान नहीं हो सकता जिसको पता होगा कि मुझे बैंक से घर 50 जार रुपे का लोन लेना है उ उसके सान की चपल घिज जाती है जूती घिज जाती है बैंक के चकर काटते का दो बार क्लर्क मिलेगा बोलेगा टेस्ट करके लाओ नोटराइस करके लाओ ये प्रमान पत्र दो क्या गिर्वी रखोगे दस चक्र काटेगा फिर किसी दलाल को दो पाज़ार रुपे सब्सक्र करना चाहता हूं कि आपने आज हम सब के निमंदरन को सुविकार किया और इस किसान समयलन में आप यहां समलित हुए है पिछले दो तिन दिनों से इसी प्रकार के किसान समयलन हम लोगों ने पहले नागोर में किये और कल में हनवानगर जिले में था पीली बिंगा में बहाँ पर भी हमने किसानों को एकत्र पर बीरों की जमीन है एतिहासी की मिट्टी है और यहां पर जब जब मुझे आने का मौका मिला है आप सबने अपार्स नहीं और प्रेम दिया है मैं आप सब का कायल रहूंगा लेकिन आज इस मुद्ध को लेकर हम पूरे परदेश में सबी किसानों को उनके जीवन में जो पर करेवार में किसानों के भविश के लिए हम लोग क्या कर सकते हैं 75 साल बाद आज भी सरकार आई और चली गईंगी लेकिन इस देश में सबसे मेनती हैं सबसे मांदार लेकिन दुर्भा के लुट सबसे वंचित कोई है तो वो किसान वर्ग है इस देश में दो तिहाई जन्ता जमीन पर काम करती है धर्टी का छीना चीर का रहनाज पैदा करती है 130 करूलों का पेट पालते है उस किसान को जो मान समान साहता सयोग मदद मिलनी चाहिए उसके बच्चों को जो भविश मिलना चाहिए वो मिल नहीं रहा और मैं सवाल पूछना चाहता हूँ उन लोगों से जो दिल्ली में आठ साल से सरकार में बैठे है ये वो भाजबा के साथ ही है जो चुनाप पचार में बोलते थे कि हम किसान की आमनी दुगनी कर देंगे बोलो कहा कि निगा बीजेपी ने किसी की आमनी दुगनी होई किसानों की अगर कुछ दुगनी जोगनी हो रही है तो खाद की कीमत पेटरोल की डीजल की बीच की यूरिया की बिजली की ये सारी कीमते आस्मान चू रही है कोई भला आदमी केंड की सरकार का करें बोलने को तयार नहीं है के महंगाई कम करने की कोशिश भी करेंगे आप उनसे पूछो गैस का सिलिंडर 12 रुपे का क्यों बिक रहा है तो कहते हिंदुस्तान और पाकिस्तान आप पूछो किसान आज भुकमरी के कहार बखड़ा है जो दो तीन बीगे में खेदी करते हैं उस पे क्या बचता होगा क्य कुछे इसी चर्चा में लोगों को समिटना चाहते हैं लेकिन मैं चाहता हूं हम सब चाहते हैं किसान को एक ऐसी रूप रेखा देनी जरूरी है किसान को मदद अगर आप नहीं कर सकते हो तो किसान पर जो प्रहार आपने किया था ये तीन जो काले कानू बनाये थे अपनी जिब में मनाए थे और एक साल तक किसानों ने देश की राजधानी में धरने दिये पदर्शन किया चक्का जाम किया तो एक साल के बाद जब चुनाम आने वाले थे तो हाथ जोड़ के बोला ये तीनों कानून वापिस ले रहे हैं मैं उसे पूसना चाहता हूं कि किसके कहने पे तो आपने कानून बनाये थे और किसके कहने आपने वापिस ले लिए जेंकरों किसानों की जान चली गई इस देश में किसान को जो हक और अधिकार मिलना चाहिए किसान के नमब राजनी सब करते हैं किसान के नारे सब देते हैं लेकिन सही माइने में किसान उसके परिवार को भला और भविश अगर बेदर करना कोई चाहता है उन लोगों के पैचान आपको करनी पड़ेगी मैं किसान परिवार में पैदा हुआ और मैं से बोलता हूँ कि मेरा जर्म गाउ में नहीं हुआ मेरे पता जी एर फोर्स में थे तो जहां जा एर फोर्स का सेशन था वहां हमारे पोस्टिंग होती थी लेकिन जो किसान के दर्दों नहीं समझ सकता जो किसान की मुश्कोल नहीं समझ सकता वो सरफ भाशन दे सकता है और मैं यह बार बार बह बोलता हूं जब तक किसानों के बच्चे गरीब के बच्चे उन कुर्शे ओपने बैठ जाएंगे जहांसे इस देश की परदेश की नीतिय लागा होती है तब तक देश का कलान परद कर दो बार क्लर्क मिलेगा बोलेगा टेस्ट करके लाओ नोटराइस करके लाओ ये प्रमान पत्र दो क्या गिर्वी रखोगे दस चक्र काटेगा फिर किसी दालाल को दो पांच जारुपे पकड़ाएगा तब जाके उसको मिलें के पचाहई जारुपे यह अखीकत मनिये चिन पाइलेट इस समय असंभूदित कर रहे हैं बालिंदू जी राकेश मोर्दिया जी मनीश यादव साब सुभाश मील जो खंडेला से आए हैं मंच पर उपस्थित सभी नितागन और इस किसान संभिलन में मौजूद मेरे किसान भाईयों, माताओं, भेनों, बुजूर्गों, नौजवान दोस्तों, प्यारे बच्चों मैं सबसे पहले आप सबी लोगों का धन्यवाद करना चाहता हूँ कि आपने आज हम सब के निमंदरन को सुविकार किया और इस किसान संभिलन में आप यहां संभिलित हुए है पिछले दो-तिन दिनों से इसी प्रकार के किसान संभिलन हम लोगों ने पहले नागौर में किये और कल मैं हनवानगर जिले में था पीली बिन्गा में बहाँ पर भी हमने किसानों को एकत्रित संगटित और आगे बढ़ने के रास्ति के तरफ उनको उनसे बातें की उनकी बात को सुना अपनी बात को रखा शेखावटी की इस दर्ती पर बीरों की जमीन है एतिहासी की मिट्टी है और यहाँ पर जब जब मुझे आने का मौका मिला है आप सबने अपार्स नहीं और प्रेम दिया है मैं आप सब का कायल रहूंगा लेकिन आज इस मुद्टे को लेकर हम पूरे परदेश में सभी किसानों को उनके जीवन में जो परिवर्त अलाने की उम्मीद हम देखना चाहते हैं किसानों के जीवन में किसानों के परिवार में किसानों के भविश के लिए हम लोग क्या कर सकते हैं 75 साल बाद आज भी सरकारे आई और चली गई लेकिन इस देश में सबसे मेहनती, सबसे मांदार, लेकिन दुर्भागिवर्ष सबसे वंचित कोई वर्ग है, तो वो किसान वर्ग है इस देश में दो तिहाई जनता जमीन पर काम करती है धर्दी का सीना चीर का रानाज पैदा करती है 130 करों लोगों का पेट पालते हैं उस किसान को जो मान सम्मान साहिता सयोग मदद मिलनी चाहिए उसके बच्चों को जो भविश मिलना चाहिए वो मिल नहीं रहा और मैं सवाल पूछना चाहता हूं उन लोगों से दिल्ली में 8 सा से सरकार में बैठें यह वो भाजपा के साथ ही हैं जो चुनाब पचार में बोलते थे कि हम किसान की आम दूगनी कर देंगे बोलो कहा कि निगाब बीज़ेपी ने हमने तो नहीं का आपको वादा करने के लिए लेकिन बीज़ेपी के साहतियों ने कहा आप वोट दो हम किस मैं आपसे पूछना चाहता हूं किसी की आम दूगनी होई किसानों की अगर कुछ दुगनी चौगनी हो रही है तो खाद की कीमत पेट्रोल की डीजल की बीज की यूरिया की बिजली की ये सारी कीमते आस्मान छू रही हैं कोई भला आदमी केन की सरकार का आकर ये बोलने को तयार नहीं है कि ये महंगाई कम करने की कोशिश भी करेंगे आप उनसे के पूछो गैस का सिलिंडर 12 रुपे का क्यों बिकरा है तो कहते हिंदुस्तान और पाकिस्तान आप पूछो किसान आज भुकमरी के कहार बखडा है जो दो-तीन बीगे में खेदी करते हैं उस पे क्या बचता होगा क्या फालता होगा ये सवाल पूछो तो केन के सरकार के ल मुसल्मान, हिंदू, मंदिर, मस्जिद इसी चर्चा में लोगों को समेटना चाहते हैं लेकिन मैं चाहता हूं हम सब चाहते हैं किसान को एक ऐसी रूप रेखा देनी जरूरी है किसान को मदद अगर आप नहीं कर सकते हो तो किसान पे जो प्रहार आपने किया था ये तीन जो काले कानून बनाए थे अपनी जिद्व मनाए थे और एक साल तक किसानों ने देश के राजधानी में धरने दिये पदर्शन किया चक्का जाम किया तो एक साल के बाद जब चुनाम आने वाले थे तो हाथ जोड़के बोला ये तीनों कानून वापिस ले रहे हैं मैं इस किसके कहने पर तो आपने कानून बनाए थे और किसके कहने पर आपने वापिस ले लिए सेंगड़ों किसानों की जान चली गई इस देश में किसान को जो हक और अधिकार मिलना चाहिए किसान के नमबर राजनी सब करते हैं किसान के नारे सब देते हैं लेकिन सही माइने में किसान उसके परिवार को भला और भविश अगर बेटर करना कोई चाहता है उन लोगों के पैचान आपको करनी पड़ेगी मैं किसान परिवार में पैदा हुआ और मैं इसलिए बोलता हूँ कि मेरा जर्म गाउ में नहीं हुआ मेरे पता जी एर फोर्स में थे तो जहां जा एर फोर्स का स्टेशन था माहा हमारे पोस्टिंग होती थी लेकिन जो किसान के दर्द को नहीं समझ सकता जो किसान की मुश्कुल नहीं समझ सकता वो सरफ भाशन दे सकता है और मैं यह बार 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 बोलता हूं जब तक किसानों के बच्चे गरीब के बच्चे उन कुर्शे अपर नहीं बैठ जाएंगे जहां से इस देश की परदेश की नीतिया लाग होती है तब तक देश का कल् जिसको पता होगा कि मुझे बैंक से कर 50 रुपे का लोन लेना है उस किसान की चपल कि जाती है जूती कि जाती है बैंक के चकर काटते काटते हैं दो बार क्लर्क मिलेगा बोलेगा टेस्ट करके लाओ नोटराइस करके लाओ ये प्रमान पत्र दो क्या गिर्वी रखोगे 10 सब्सक्र काटेगा फिर किसी दलाल को 25 रुपे पकड़ागा तब जाके उसको मिलें के पचाहईजार रुपे ये अखीकत मनिये देश की उस्था के अंदर और और धन्ना सेट मोटा सामी को उद्योग पती बैंक मेनेजर को फोन कर दे तो 10 क्रोड का चेक उसी घर पहुंच सबी नितागन और इस किसान सम्मिलन में मौजूद मेरे किसान भाईयों माताओं भेनों बुजर्गों नौजवान दोस्तों प्यारे बच्चों